हेलो एवरीवन, स्वागत है पीडब्ल्यू OnlyIAS में। I am your teacher Aditya Tiwari for polity. आज chapter number 23, that is the parliament, लोकतंत्र का मंदिर, सबसे बड़ा हाईएस्ट टेंपल ऑफ डेमोक्रेसी, ये सब कुछ है। और ये चैप्टर का लिंकेज आगे आने वाले टॉपिक्स में आपको बहुत दिखेगा। हिम्मत बांधे रखना, चैप्टर लंबा है, सो लेक्चर भी थोड़ा लंबा ही होगा। और जाहिर है क्योंकि laxmikant से ज्यादा ही आपके लिए डेटा मैं लेके आता हूं, सो ये चैप्टर की लेंथ से मत घबराना। इसके क्वेश्चंस आप देखोगे भर भर के आए हैं क्वेश्चंस, हर साल, ऑलमोस्ट हर साल पूछे ही जा रहे हैं। और पूछना जरूरी भी है क्योंकि ये वो टॉपिक है, ये वो चैप्टर है, ये वो जगह के बारे में डिस्कशन हो रहा है जो आपने रॉकस्टार मूवी में अब जब कुन फाया कुन गाना सुना था, उसमें एक लाइन आती है, जब कहीं पे कुछ नहीं था तो यही था, जब कोई बॉडी नहीं थी, कोई, कोई, अ, AWBI, कोई भी, कोई भी एनआईबी, कोई कुछ भी, जब, अ, कोई बॉडी एजेंसी अथॉरिटी नहीं होती है तो होती है parliament. Parliament का रोल सबसे पहले आता है। यही देश के नायक हैं, देश के खलनायक हैं। तो यूपीएससी ने भी भर भर के क्वेश्चंस पूछे हैं। ये क्वेश्चंस को हम आगे बाद में डिस्कस करेंगे। हम शुरू कर रहे हैं अपनी कहानी हमारे चैप्टर की शुरुआत से। तो सर हमें तो ये बताओ, क्या parliament क्या, क्या है ये? अब आप क्योंकि ये लेक्चर देख ही रहे हो उस दिन जिस दिन बहुत, जो बहुत ही स्पेशल डे है, इत्तेफाक से जिस दिन आप ये लेक्चर देख रहे हो, हमारी parliament की जो पुरानी बिल्डिंग है हम उसको मूव कर रहे हैं नई बिल्डिंग में। खैर ये बहुत ही एक अहम मौका भी है ये याद करने का कि इस बिल्डिंग की हिस्ट्री क्या है। आपको एक फैक्ट बताऊं, ये कहीं है भी नहीं। ट्वेंटी एट्थ जनवरी, अगर आपको याद हो ये डेट 1950, इस दिन कुछ हुआ था। हमारा ग-, हमारा, हमारा गणतंत्र भारत दो दिन का हुआ था, वो तो ठीक है, पर इस दिन हुआ था सुप्रीम कोर्ट का इनॉग्रेशन। ठीक है, जो याद है एक ब्रिटेन एक, एक एक्ट लेके आया था 1935 में। उस एक्ट में हमारे यहां एक फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया की बात हुई थी। हमने बाद में उसका नाम बदला, हमने कहा नहीं हम तो नहीं बोल रहे फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया, हम बोलेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। तो इस डेट को जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का इनॉग्रेशन होता है और सुप्रीम कोर्ट के पास उस समय कोई अपनी प्रेमिसेस नहीं थी, तो ये चल रही थी हमारे parliament के प्रेमिसेस में। हमारा सुप्रीम कोर्ट जो एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी है, बिल्कुल सेपरेट वर्टिकल है अपने आप में, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी। तो उस समय ये आप ये सोचो कि इस बिल्डिंग में जहां पे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बैठी है, जहां पे पहली हमारी लोकसभा बैठी है, हमारा पहला इलेक्शन आम चुनाव होने के बाद पहली लोकसभा आई है चुन के, वहीं पे एक ब्लॉक में हमारे यहां, हमारे यहां पे सुप्रीम कोर्ट ही बैठा करती थी। और 1950 से लेके 1958 तक, हमारे सुप्रीम कोर्ट ने यहां से फंक्शन किया है। सो, खैर ये एक ऑस्पिशियस डे है जब हम इस बिल्डिंग से आगे बढ़ रहे हैं नए Parliament, नए, नए Parliament बिल्डिंग की तरफ। और क्योंकि ये टॉपिक आया ही ऐसे मौके पे है जब Parliament में एक स्पेशल सेशन होने जा रहा है, और अभी तक मतलब ये जिस, अ, डेट तक ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तो Parliament के स्पेशल सेशन का एजेंडा नहीं पता है किसी को, पता नहीं किस मुद्दे पे बात हो, यूसीसी पे बात होगी, मणिपुर पे बात होगी, चाइना पे बात होगी, इंडिया के नाम के ऊपर बात होगी, या बात होगी कि हम मणिपुर का, रशिया का, इन सबका कैसे, अ, कैसे जवाब दें, क्या करें। खैर जो भी हो आगे देखा जाएगा आगे आने वाले दिनों में, चंद ही दिन की बात है। अब हम शुरू करते हैं अपने चैप्टर को। भारत एक डेमोक्रेसी है, बिल्कुल है, सब मानते हैं। और यहां पे ये जो लोग बैठे हैं ये हमारे रिफ्लेक्शन है पब्लिक विल के, मतलब लोगों की मांग के, लोगों की आवाज के, लोगों की जो जहन में उनकी जो इच्छाएं हैं, आकांक्षाएं हैं, यहां जो लोग बैठे हैं जो हमारे प्रतिनिधित्व कर रहे हैं वो लोग हमारे पब्लिक विल का रिफ्लेक्शन है। अब ऐसा ही क्यों? क्योंकि इस तरीके से हम पार्टिसिपेट करते हैं खुद डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में, और हमारी कंसेंट ली हुई है, हमारी कंसेंट एज सिटीजन्स हमने कंसेंट दी है कि आप सब मिलके जाओ Parliament में, इन दोनों हाउसों में बैठे रहो और हमारे लिए निर्णय लो। हम, क्योंकि हम लोगों को, आम लोगों को अपनी जिंदगी जीनी है, अपना जीवन वहन करना है, तो ये ऐसे लोग हमने चुन के बिठाए जो यहां पे गए और इन्होंने जाके हमारे लिए निर्णय लिए हैं, हमारे नाम पे निर्णय लिए हैं, हमारे आशीर्वाद से निर्णय लिए हैं। अब लोग क्यों, लोग क्यों डिसाइड करें, ऐसा कौन सा बड़ी चीज है? क्यों हर, हर कंट्री में तो ऐसा नहीं होता कि लोग डिसाइड कर रहे हैं। कुछ कंट्रीज ऐसी हैं जहां पे कोई लोगों की सुनी नहीं जा रही है। खैर वो देश अपने परेशानी से जूझ भी रहे हैं। हमारे यहां जो हमने परेशानियां देखी थी उस वजह से हमने Parliament को चुना है। अब क्या रीजन है कि भाई लोग चुने? तो जब आप याद करो हमारा मो-, हमारा, हमारा मॉडर्न हिस्ट्री, हमारा कॉलोनियल रूल, तो आपको ये फोटो दिख रही है, इस फोटो से आपको, आपके पास कम से कम नहीं तो 20 पॉइंट तो आ ही चुके हैं मॉडर्न हिस्ट्री के, कि एक अंग्रेज विलायती बाबू बैठा है, उसके आगे एक हमारा भारतीय कोई, अ, कोई उस समय का ये कोई सर्वेंट है जो यहाँ पे इनके, इनके कुछ, आ, सेवा कर रहा है, जो भी कर रहा है। तो एक, एक, एक चीज समझ में आ गई कि ये जो समय है ये समय हमारा नहीं था, ठीक है, ये समय इन लाड साहिब का था। तो ये इस समय इन लाड साहिब के नीचे हम लोग डर के रहते थे, ठीक है, हम ब्रिटेन गवर्नमेंट के हम अधीन थे, गुलाम थे, और हम अग्री नहीं करते थे उनके कई सारे फैसलों से। कुछ भी आ रहे हैं, कुछ भी लगा रहे हैं, कोई भी नया अर्ल आया है, नया कोई, अ, ड्यूक आया है, कोई नया वाइसरॉय आया है, कोई गवर्नर जनरल आ रहे हैं, कुछ भी लगा रहे हैं, अपने मन की कर रहे हैं, क्योंकि हम उनके नहीं हैं और वो हमारे नहीं हैं। तो ये बहुत ज्यादा हमारे साथ डिफरेंसेस थे। आ, हर सिटी में सिविल लाइंस जो होती थी, जिस, उसका मतलब है कि वहां पे अंग्रेज लोग रहते थे उस शहर के उस एरिया में।
वो अपने आप को हमेशा कटा हुआ ही मानते थे इंडिया से, मतलब इंडियंस इन जनरल से। तो जब हम लोगों ने इनको बहुत ज्यादा बोलना शुरू किया कि सर मत करो ऐसा, ये करो वो करो, तो इन लोगों ने हमको फिर जेल में भी भरा, हमको सजाएं भी दी, हमको काला पानी की सजा दे दी, कुछ भी कर दिया हमारे साथ। मतलब जब भी हमने क्रिटिसाइज किया इनके डिसीजंस को, वी फेस्ड ग्रेव डेंजर। हमने बहुत ज्यादा मुश्किलें, बहुत ज्यादा मुश्किलों का सामना किया। जब फ्रीडम मूवमेंट आया, फ्रीडम मूवमेंट ने यह कहानी पलट दी। हमने कहा अब नहीं सुन रहे हैं आपकी। नेशनलिस्ट जो थे, they began openly criticising the British government and making demands. फिर ये चालू हो गए। इन्होंने कहा तुम कब से देख रहे हैं आप लोगों को, कुछ भी कर रहे हो, कब तक करोगे, कब से आए हो, क्यों लगे पड़े हो लूटने में, जाओ यहां से। नहीं, ये लोग नहीं जा रहे हैं। तब फिर हमारा, हमारा इंडिपेंडेंस का मूवमेंट, हमारा, हमारा स्ट्रगल शुरू होता है और हम उनसे मनवाते ले, हम उनसे मनवाते रहे कई समय तक, हम उनसे मनवा लिया आखिरकार कि हमें आजाद करो, जाओ यहां से। जब ये, जब ये चले गए यहां से, तब हमने देखा कि लोगों के सपने, लोगों की आकांक्षाएं, उनके एस्पिरेशंस, उनके ड्रीम्स, ये सारों को फुलफिल करने के लिए एक अपनी बॉडी होनी चाहिए, अपने लोगों से चुनी हुई बॉडी होनी चाहिए। तो फ्रीडम स्ट्रगल के कई ऐसे सिद्धांत हैं जो संविधान में सम्मिलित भी हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज, ठीक है, फंडामेंटल राइट्स। तो ये कई सारे संविधान में ऐसे आ, आदर्श भी हैं जो फ्रीडम स्ट्रगल को जिन्होंने इंस्पायर किया उन आदर्शों ने। हमने उनको देखा कि ये जो dream aspiration of the freedom struggle were made concrete in the constitution, इसको अपनाने के बाद अब लेकिन संविधान को मनवाना भी है, संविधान को चलवाना भी है, भैया हमें कुछ तो करना पड़ेगा। And we laid down the principle of universal adult franchise कि ये शुरू करा दो, कम से कम लोग वोट देना शुरू कर देंगे। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, मैं ये वर्ड पहले ही बोल चुका हूं, यूनिवर्सल सबके लिए, एडल्ट वयस्कों के लिए, फ्रेंचाइज मतलब आपकी हिस्सेदारी, आपका वोट देने का हिस्सा, आपका वोट देने का नैतिक कर्तव्य, ये देना ही देना है, क्योंकि आपके ऊपर ही गवर्नेंस चल रही है। इसीलिए आपकी जिम्मेदारी भी है कि भाई आप अपने वोट का, मत का प्रयोग करो, जाके वोट दो, अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनवा के भेजो। तो अब यहां पे हमारा क्वेश्चन यही आ गया कि Parliament क्यों? अब Parliament में हमारे पीपल हैं और उनके रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, कुल मिला के यही बात है। Parliament के तीन अंग हमको कई हमको कई समय से पता है, लोकसभा भी है, प्रेसिडेंट भी है और राज्यसभा भी है। हम यहां बैठे हैं, ठीक है। हमने क्या किया, हमने अपने स्टेट के विधानसभाओं के मेंबर्स भी चुने हैं डायरेक्टली, जब हम एमएलए का चुनाव करते हैं। हमने चुन के भेजे हैं लोकसभा के मेंबर्स भी, जो हमारा प्रतिनिधित्व करते हैं सेंटर लेवल पे। अब यहां जब हमने बैठ के दोनों तरफ चुनाव किया है, इधर भी और इधर भी, तो यहां से हमारे चुन के गए ये लोकसभा के मेंबर्स जो लोकसभा में जाके बैठेंगे ग्रीन फ्लोर पे। अब इधर से जाके बैठते हैं हम, ये ये जो लोग गए हुए हैं एमएलएज, ये एमएलएज ये चुनते हैं राज्यसभा के मेंबर्स, ठीक है। अब ये लोग इनका भी चुनाव करते हैं राष्ट्रपति जी का, एमपीज भी एमएलएज भी। तो हमारी डेमोक्रेसी, हमारा Parliament का, हमारा नीड हमारी फुलफिल होती है इस तरीके से। Now coming to एक इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि हमारा जो वाई का आंसर है ये है to select the national government, कि कोई तो रूल करे, जो रूल करेगा वो रूल कहां से कर पा रहा है, जब उसके पास लोगों का आशीर्वाद है, ठीक है। तो to select the national government, to control, guide and inform the government, ये भी चाहिए, एंड लॉ मेकिंग प्रोसेस, ये तीनों ये तीनों चीजें ये तीनों चीजें हासिल करवाने के लिए हमारा है Parliament. जरूरी है, नहीं होगा तो एक ऑटोक्रेटिक बॉडी हो जाएगी जिसको कोई बताएगा ही नहीं, जिसको कोई पूछे, जिससे कोई पूछेगा ही नहीं, और जो किसी की नहीं पूछेगी वो बॉडी। तो ऐसी कामों को पूरा करवाने के लिए एक Parliament की जरूरत पड़ी, वो हमने स्थापित करवा लिया। नाउ इस हमारे डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल सिस्टम में हम देख रहे हैं parliament occupies occupies a pre-eminent and central position, pre-eminent and central position मतलब सब सबके बीच में जो पूरा जो पूरा जैसे हम कहते हैं ना आ, सोलर सिस्टम, तो सोलर सिस्टम में सूरज है, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, यहां पे हमारा Parliament बैठा है। Parliament के इर्द गिर्द सब कुछ घूम रहा है। Parliament हमारे हमारा फोकल पॉइंट है और वहीं से हमारा सब कुछ आगे पीछे उसके घूम रहा है। So because we adopted the parliamentary form of government, that is the Westminster model of government, जो यूके की होती है, ये यूके का हाउस है और यहां पे हम देख रहे हैं कि यूके के लॉर्ड्स बैठे हुए हैं और इनका मॉडल था वेस्टमिंस्टर, वहां पे जो बिल्डिंग का नाम है, उस एरिया का नाम है, उसी नाम पे एक सरकार मानी जाती है। वेस्टमिंस्टर मॉडल ये होता है कि जहां पे दो हाउसेस होंगे, जहां पे एक थ्रोन होगा अलग से। खैर ठीक है, वो इनका है। हमने देखा ये लोग हम पे रूल करते रहे हैं, तो इनका जो सिस्टम है चला हुआ आ ही रहा है, ठीक है, थोड़ा बहुत अपने हिसाब से चेंजेस करेंगे, इसको अपना लेंगे। Now parliament हमारी एक लेजिस्लेटिव ऑर्गन है ऑफ द यूनियन गवर्नमेंट, चाहे यूके की बात करो चाहे इंडिया की बात करो, दोनों कंटेक्स्ट में बात सेम है। नाउ आर्टिकल 79 से 122 तक जो पार्ट 5 में आ रहा है, ऑफ कोर्स हमें पता है, तो इस पार्ट 5 में हमारे संविधान में सारी बातें डील करी गई हैं Parliament के ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, कॉम्पोजिशन के बारे में, ड्यूरेशन के बारे में, ऑफिसर्स के बारे में, प्रोसीजर्स, प्रिविलेजेस, पावर्स, इन सब के बारे में पढ़नी है सारी एक एक करके। अभी पढ़ना शुरू करते हैं और हम उससे पहले यह देख लेते हैं कि एक बार भैया Parliament में क्या है। तो Parliament के तीन अंग सामने आ गए हमारे, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट। अब यहां पे क्या हो रहा है, Lok Sabha, this represents the people of India as a whole. यहां पे ये जो साढ़े पांच सौ लोग हैं, अभी आगे देखेंगे पूरी कंपोजिशन, सब कुछ आगे, मेंबरशिप, सारी बातें आगे हैं। तो यहां के ये जो मेंबर्स हैं, ये लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं देश को, देश के नागरिकों को एज अ होल। ये जो राज्यसभा है, this represents the states and the UTs of the Indian Union. States को एक आप इनविजिबल पर्सन के रूप में देख लो अभी इस समय, तो आपको दिख जाएगा कि स्टेट्स अट्ठाईस ये इतने सारे स्टेट्स, हमारी सातों आठों हमारी यूटीज हमारी जितनी भी हैं, तो ये सारों का रिप्रेजेंटेशन आएगा राज्यसभा में।
हमने दोनों तरीके से पूरे देश को रिप्रेजेंट करवा लिया एक Parliament में। नाउ राष्ट्रपति जी हाउस, किसी भी हाउस के मेंबर नहीं होते हैं, बट एक इंटीग्रल पार्ट होते हैं Parliament के। अच्छा ठीक है, तो क्यों भैया, क्यों ऐसा क्यों जब आप ये किसी हाउस के मेंबर नहीं रहे? और इनको चुनने की जो प्रक्रिया है उसमें एक एलिजिबिलिटी होती है कि आपको लोकसभा के मेंबरशिप की एलिजिबिलिटी आपके पास ऑलरेडी हो। मतलब कोई राष्ट्रपति जो बनने जा रहा है, जैसे मैडम मुर्मू जी, जब राष्ट्रपति जी की जब इन्होंने अपना नामांकन दिया होगा तो इन्होंने पहली एक रिक्वायरमेंट फुलफिल करी होगी, वो ये थी कि उनके पास एलिजिबिलिटी हो लोकसभा का मेंबरशिप पाने की, कि वो लोक, कि वो अगर राष्ट्रपति ना होती तो क्या वो एमपी ऑफ लोकसभा हो सकती थी? यस, अगर हो सकती थी तो ठीक है, फिर आप राष्ट्रपति का अपना नामांकन कर सकते हो। यानी आपने एक, एक रिक्वायरमेंट तो फुलफिल करवा ली कि जो भी राष्ट्रपति जी की कुर्सी पे बैठेगा वो लोकसभा का मेंबरशिप की उसकी हैसियत तो होनी ही चाहिए। मतलब किसी ना किसी तरह वो जनता का प्रतिनिधि, भाई प्रतिनिधि होने की आ, जो क्राइटेरिया है उसको पूरा कर ले। तो ये राष्ट्रपति जी अगर हाउस के मेंबर नहीं है पर ये इंटीग्रल पार्ट है Parliament के, क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब ये हुआ कि जब भी कोई विधेयक होता है, कोई बिल होता है, वो विदाउट प्रेसिडेंट्स असेंट वो एक्ट नहीं बन सकता, वो लॉ नहीं बन सकता जब तक राष्ट्रपति जी का असेंट, उनकी मंजूरी, उनकी हां जब तक नहीं मिले किसी विधेयक, किसी बिल को, तब तक वो बिल ही है, तब तक वो एक एक्चुअल कानून नहीं है। दूसरा, ये कई ऐसे फंक्शन निभाते हैं जैसे प्रोसीडिंग ऑफ द Parliament के, के दौरान, जैसे क्या क्या ये हाउस बुलवाते हैं, हाउस को प्रोरोग करते हैं, हाउस को डिसॉल्व कर देते हैं, ऑर्डिनेंस लिवाते हैं, कई ऐसे रोल इनको निभाने पड़ते हैं। दैट मींस ये भूमिका निभा रहे हैं Parliament के एक अंग की, डेफिनेटली निभा रहे हैं। नाउ ये याद रखना, 54 में ये हुआ था कि Hindi names of Rajya Sabha and Lok Sabha पहली बार अडॉप्ट हुए थे, क्योंकि उससे पहले तक हम council of states, lower house यही बोल रहे थे, हमें बाकी जरूरत नहीं पड़ी। पर चौवन में आजाद होती, हम, हमको लगा यार सात साल हो गए, लोगों को समझ में नहीं आएगा अगर हम ऐसे बोलते रहेंगे तो। सो, इसका तब उस समय हमने सोचा कि यार हाँ, लोगों के लिए लोक लोकसभा ठीक है, साफ आसान लग रहा बोलने में, और काउंसिल ऑफ स्टेट्स को हमने बोल दिया राज्यसभा, जब लोकसभा है तो राज्यसभा है, upper house, house of elders, कुछ भी कह लो, तो ये हमने नाम वहां से ले लिए। नाउ हमारे जो Indian कॉन्स्टिट्यूशन के फ्रेमर्स थे, तो ऐसा भी हुआ कि उन्होंने देखा यार ब्रिटेन का मॉडल है, बढ़िया चल रहा है, अच्छा लग रहा है देखने में, इनके यहाँ राजा बैठता है, इनके यहाँ स्पीकर होता है, हाउस में, लोअर हाउस में इनका पीएम होता है, ठीक है, फॉलो करते हैं ना। तो यही हुआ हमारा parliamentary form of government. Now यहां पे interdependence between legislative and executive organs हम देखते हैं। मतलब जो लोकसभा राज्यसभा है ये कानून बनाने वाली बॉडियां हैं, और जो सरकार है, जो एग्जीक्यूटिव है, जो मंत्रिमंडल है, जिसके हेड होते हैं पीएम, तो ये हो गया हमारा एक एग्जीक्यूटिव, कार्यपालिका। अब ये दोनों डिपेंडेंट है एक दूसरे से, ये दोनों जुड़े हुए हैं एक दूसरे से।
इंडिया का जो प्रेसिडेंट इन parliament हम वर्ड यूज करते हैं वो आया है ब्रिटेन के क्राउन इन parliament. मैंने आपको याद है, मैंने आपको बताया था king in parliament, king in council, ये वहां से आ रहा है। तो जब जब वहां का जब राजा मोनार्क जो भी हैं, तो वो जब parliament में जाते हैं कोई स्पीच देने, कोई बात कहने, कोई एड्रेस देने, तो हम बोलते हैं कि साहब क्राउन आज parliament में आया है, क्राउन किंग इन parliament आए हैं। और जब राजा अपने पीएम के साथ, अपने आ, मिनिस्टर के साथ बैठ के चर्चा करते हैं, तब हम बोलते हैं कि राजा अभी मिनिस्टर के साथ हैं, राजा अभी सलाह ले रहे हैं, किंग इन काउंसिल। अब यूएस में कुछ चीजें टिपिकल हैं, डिफरेंट हैं। वहां की डेमोक्रेसी बहुत पहले आजाद हुई यूके से, हमसे तो बहुत पहले ही आजाद हो गई। वहां पे उन्होंने पूरी पूरी तौर से सेपरेट कर दिया है और वहां पे लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव ऑर्गन्स को पूरी पूरी तौर से अलग रखा गया है। वहां पे जो एग्जीक्यूटिव है जिसके हेड होते हैं प्रेसिडेंट यूएस के, वो सेपरेट रहते हैं यूएस की कांग्रेस से। हमारे यहां लोकसभा से ही, राज्यसभा से ही निकल के आया है हमारा एग्जीक्यूटिव, नहीं वहां नहीं है। वहां पे एग्जीक्यूटिव अलग चल रहा है, कांग्रेस अलग चल रही है। जो यूएस के सिटीजन्स हैं वो दोनों का ही चुनाव करते हैं, वो लोग वो लो, वो वहां के लोकसभा राज्यसभा के चुनाव करते हैं, वो वहां के राष्ट्रपति का भी चुनाव करते हैं। तो ऐसा होता है, American president is not regarded as a constituent part of the Congress, नहीं है, वो नहीं है। वो अपने एक्ट बनाते हैं, कांग्रेस उसको पास करवाती है, नहीं करवाती है, उसमें अमेंडमेंट कराती है, और दूसरी और दूसरी कहानी है। हमारे यहाँ हमारे यहाँ चीज वही है, जो हमारे एग्जीक्यूटिव बनाएगा वो कानून parliament से पास होना चाहिए, नहीं तो नहीं चल पाएगा। ठीक है, अब ऑर्गेनाइजेशन पढ़ लिया हमने, अब हम देखेंगे कॉम्पोजिशन, हाउस में क्या है। तो हमारे यहां लोग हैं, देश में तो लोग हैं, हमें ये पता है, यहाँ पे सारे हमारे Indian नागरिक हमारे दिख रहे हैं हमको, इतने ही नहीं है, डेढ़ सौ करोड़ हैं, खैर ठीक है। लोग चुनते हैं अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को, मेंबर्स ऑफ लोकसभा होते हैं वो लोग, और वो लोग जाते हैं इस लोकसभा में। ठीक है, अच्छी लग रही है। नाउ ये लोकसभा की एक मैक्सिमम स्ट्रेंथ होनी चाहिए, कितनी होनी चाहिए? तो आर्टिकल 81 ने कह दिया कि not more than 550, 530 plus 20। 530 क्या है? To be chosen by direct election from the territorial constituencies in the states. At present हैं इतने 524। नाउ जो 20 हैं, they are to be chosen in such manner as parliament may by law provide for the representation of UTs. ये यूटीज में जितने हमारे यूटीज हैं, अब कुछ कुछ यूटीज में ऐसा होता है कि वहां पे टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी बनाना जो, आ, जो वहां का क्षेत्रफल है, जो वहां का एरिया है, वो बनाना थोड़ा टिपिकल है, थोड़ा छोटे भी है, दूर है, या इतने स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है उनकी, हिस्ट्री ऐसी है उनकी, तो यहां से जो 20 लोग चुन के आएंगे यूटीज से, अब ये parliament के ऊपर है, parliament ही तय करेगी कि यहां से कौन लोग चुन के आएंगे, किस प्रोसीजर से ये इलेक्ट होंगे, कितने लोग इनको वोट दे रहे हैं, क्या डिलिमिटेशन हो रहा है इनका, अभी आगे आता है डिलिमिटेशन भी आएगा। तो एट प्रेजेंट 524 ये हैं जो सारे देश से आए हैं, और एट प्रेजेंट 19 हैं जो ऐसी यूटी से आए हैं। याद रखना 552 हुआ करते थे पहले, पर एक सौ चौथा, एक सौ चारवां अमेंडमेंट आया, इसने बोल दिया कि ये जो 552 में से जो दो हैं जो एंग्लो इंडियन हुआ करते थे, एंग्लो इंडियन को हम हटा रहे हैं, एंग्लो इंडियन की हमको जरूरत नहीं है। Now 104th Constitution Amendment Act remove the reservation for 2 seats for the Anglo Indian community in the Lok Sabha. इनको हटा दिया गया कि इनका काम अब हो गया, बहुत हो गया, अब जरूरत नहीं है हमको। नाउ स्टेट्स का रिप्रेजेंटेशन, पहली बार देखो जब हम कॉम्पोजिशन पढ़ेंगे तो हम पहले देखेंगे लोगों का हमने रिप्रेजेंटेशन देख लिया अभी कि लोकसभा में जा रहे हैं, अब हम देखेंगे स्टेट्स का रिप्रेजेंटेशन, जो रिप्रेजेंटेटिव आते हैं directly elected by the people from the territorial constituencies in the states, क्योंकि स्टेट से लोग चुन के तो जा ही रहे हैं। Now election is based on principle of universal adult franchise. मतलब क्या है, इस Parliament में हमें समझ में आ रहा है कि यहां पे जो रिप्रेजेंटेशन हो रहा है लोगों का भी है, स्टेट्स का भी है, क्योंकि स्टेट्स की टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज जैसे यूपी ले लो तो यूपी में जो 80 लोकसभा की सीटें हैं, दिस मींस कि यूपी का रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं ये 80 के लोग, ये अस्सी अस्सी लोग जाके वहां पे इंडिविजुअली अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी से चुन के आए हैं। नाउ अब इन्हें जो इनका इलेक्शन होना है, इन लोगों को चुनेंगे कौन? सिटीजन, 18 साल से ऊपर का कोई भी भारतीय नागरिक, वो इनको वोट देगा। नाउ नॉट डिस्को, अब कौन वोट नहीं दे सकता है? Not disqualified under the provisions of the constitution और any law is eligible to vote at such election. मतलब अगर मैंने कोई ऐसा क-, ऐसा कोई कर्म कर दिया है जिसकी वजह से मैं, मेरे ऊपर बैन लगा हुआ है कि मैं वोट नहीं दे सकता, चाहे संविधान के किसी रूल की वजह से, चाहे किसी कानून के उल्लंघन की वजह से, तब मैं कभी भी वोट अगर मैं नहीं दे पा रहा हूं उस केस में मैं इनका चुनाव नहीं कर सकता हूं। बस सिंपल सीधी बात है। सिक्सटी फर्स्ट सी ए ए अमेंडमेंट एक्ट ने यह बोला था कि हम 21 साल की उम्र को 18 कर रहे हैं जो वोट देने की जो लीगल, अ, एज है, ठीक है, हमने कर दिया। नाउ यूटीज के रिप्रेजेंटेशन को देखो, संविधान ने एम्पावर किया है सिर्फ Parliament को to prescribe the manner of choosing the representation of UTs in the Lok Sabha, कि Parliament के पास पावर है। अब ये उन्होंने पावर दिखाई, the UTs direct election to the house of the people bill 1965, ऐसे करके Parliament ने एक एक्ट बनाया, इसी ये एक्ट का नाम है पूरा। तो इस एक्ट ने यह बताया कि यूटीज में चुनाव कैसे होंगे, कौन कराएगा, कितने लोग एक बार में देंगे चुनाव, कितने लोग चुने जाएंगे, ये सारा इस एक्ट के तहत आया है। स्टेट्स का रिप्रेजेंटेशन, यूटीज का रिप्रेजेंटेशन, दोनों चीज हो गई। नाउ आगे देखते हैं इसको, हाँ ठीक है, नॉमिनेटेड मेंबर्स। अब नॉमिनेशन की प्रक्रिया क्यों है ये भाई? नॉमिनेट मतलब नामांकन करना, नॉमिनेट क्यों करना किसी को? तो नॉमिनेट ऐसे किया जाता है कि कोई ऐसा स्पेशल किसी के पास, अ, अगर माइनॉरिटी में कुछ लोग हैं, कुछ लोग एक्सेप्शनली टैलेंटेड हैं, कुछ लोगों का कोई हिस्टोरिकल ऐसा पास्ट रहा है, ठीक है, उनको दे दिया। तो लोकसभा में president can nominate two members from the Anglo Indian community. Anglo Indian कौन होते हैं? एंग्लो इंडियन होते हैं वो लोग जिनके की एंसेस्टर्स फादर की लाइन से एक, अ, यूरोप से या इंग्लिश डिसेंट से आए हैं। तो उनको हम कहते हैं कि इनके जो पिताजी की तरफ के जो लोग थे ये यूरोपियन थे, ये वेस्टर्न वहां के लोग थे, इंडिया में रहे थे, इंडिया में इन्होंने शादियां करी और यहां पे जो इनके बच्चे हुए हम इनको बोलते हैं कि एंग्लो इंडियंस हैं, ये इंग्लिश और इंडियंस का मिक्सचर है। सो, अगर कम्युनिटी रिप्रेजेंट नहीं हो पा रही थी लोकसभा में, तब शुरू में हमने बोला कि इनको हम देंगे एक सेपरेट दो सीटें दे देंगे, अब इनकी आरक्षित रहेंगी, उसमें, उसमें कभी कोई और उस पर कोई और चुनाव नहीं लड़ेगा, दो लोग आएंगे चुन के। अब ये प्रोविजन जब शुरू में आया था तो ये खाली बीस साल चलना था। हमने कहा ठीक है अभी आगे आ ही रहे हैं, दो ही लोग आ रहे हैं, चलने दो, अभी क्या दिक्कत है। तो दो हज़ार बीस तक ये चलता ही रहा, इसके भी और आगे साठ साल और हो गए, हम, हमने इस प्रोविजन को नहीं छेड़ा, कुछ नहीं बोला। पर हमने क्या बोला कि हंड्रेड फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट में हमने कहा कि ऐसा है, अब जरूरत नहीं हम, हम, हमको इनकी। आप देख रहे हो इसमें ये जो साहब हैं ये थोड़े जेंटलमैन लग रहे हैं, थोड़े ऐसे लग रहे हैं कि मैं, अ, इंग्लैंड की वर्दी पहने हुए हैं और वहां की आर्मी की। तो इनकी जो बच्चे हैं ये सारे एंग्लो इंडियन कहलाएंगे क्योंकि इनकी जो स्पाउस थी वो इंडियन थी। तो इन बच्चों को आरक्षण, अगर ये इनके पिताजी भी ऐसे ही थे कि ये, अ, भाई इंग्लिश थे या यूरोपियन थे और इन्होंने इंडियंस किसी इंडियन लड़की से शादी करी, तब उस केस में इनको खुद आरक्षण मिल सकता है लोकसभा में जाने के लिए। और राष्ट्रपति जी नामांकन कर देंगे इनका कि राष्ट्रपति जी ने बोल दिया कि हाँ ठीक है आप दो जने हो, आप चुन लो अपने आपस में से, मुझे बता देना, मैं उनका नॉमिनेशन कर दूंगा, आप चले जाना लोकसभा में, लोकसभा में जाके बैठना। लोकसभा में जाके ये लोग कुछ काम नहीं कर सकते हैं, ठीक है, देख सकते हैं, वहां बैठ सकते हैं, बातें कर सकते हैं, पर कुछ चीजें हैं जो वो, जो वो नहीं करेंगे। कॉम्पोजिशन में हम आगे देखना शुरू करेंगे कि जब हम लोगों ने इनको चुन के भेजा अपने एमएलएस को, आपको ये एमपी के सीएम है, वेस्ट बंगाल के सीएम है, ये हमारे दूसरे सीएम है, तो हमने जब देखा कि इन लोगों को हमने चुन के भेज दिया है, अब जाना है इनको राज्यसभा में, तो राज्यसभा में सीटें कैसे भरी जाएंगी? यही जो लोग चुने हमने ऐसे स्टेट्स में जितने एमएलए हैं, जितने सीएम मुख्यमंत्री कह लो, उनका कैबिनेट कह लो, उनकी विधानसभाएं कह लो, इन लोगों ने चुन के भेजा ऐसे एमपीज को जो बैठेंगे राज्यसभा में। ठीक बात। अब ये आर्टिकल अस्सी कहता है deals with the composition of the council of states, that is the Rajya Sabha of course, और इसने बोला कि ढाई सौ से ज्यादा लोग नहीं हो सकते, टू थर्टी एट होंगे जो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ स्टेट्स होंगे एंड यूटीज होंगे, और इसमें बारह होंगे जो नॉमिनेट किए जाएंगे राष्ट्रपति जी के द्वारा। अब फोर्थ शेड्यूल हमारा बताता है कि how the states and UTs are assigned seats in the Rajya Sabha. जो संविधान में फोर्थ शेड्यूल है एक, एक से लेके बारह तक, उसमें चौथा जो शेड्यूल है वो ये बता रहा है कि कौन से स्टेट को कितनी सीटें मिलेंगी राज्यसभा में। अब ये नंबर फिक्स नहीं है।
और इसका जो चुनाव होता है राज्यसभा में सीट्स का, ये चुनाव, ये चुनाव होता है, प्रक्रिया का नाम है proportional representation by means of single transferable vote. मैं पहले दो बार पढ़ा चुका हूं, एक बार और इसको रिवाइज करते हैं क्योंकि ये टॉपिक कई लोगों के समझ में नहीं आता है। सो, क्या है मुद्दा? रिप्रेजेंटेटिव जो होते हैं ये elected by the elected members of the state legislative assemblies, elected members of the state legislative assemblies. विधानसभा में चुने हुए एमएलए जो गए हैं, यही लोग मिलकर आपस में तय करते हैं कि हम में से कौन जाएगा राज्यसभा का एमपी बनने। नाउ जो वोटर होता है वाइल कास्टिंग his vote, यानी कि ये कोई एमएलए जो अपने स्टेट में बैठा हुआ है विधानसभा में जाके, इनके पास ये होता है कि इनको मिला एक बैलेट। अब इस बैलेट पे ये बताते हैं कि मैं अपना वोट डाल रहा हूं और मैं इंडिकेट कर रहा हूं अपनी preference by marking 1 2 3 4 5 6 जितने भी जो भी है against the name of the candidate in the first phase, the first preference votes are counted. ये तरीका है PRSTV, proportional representation by single transferable vote. For example, तीन ऐसे कंटेस्टेंट हैं, ये खड़े हुए हैं। अब पहले वोटर ने बोला कि साहब मैं चाहता हूं ए बने, अगर ए ना बने तो बी बने, बी ना बने तो सी बने। वोटर टू ने बोला कि नहीं नहीं मैं चाहता हूं बी बने, बी ना बने तो सी बने, नहीं तो ए बने। वोटर थ्री बोलता है कि नहीं नहीं मैं, मैं तो ए ही चाह रहा था, ए नहीं मिले, अगर ए नहीं बनेगा तो सी बनेगा, सी नहीं बनेगा तो बी बनेगा। अब इसमें मैंडेटरी है अपना ये बताना कि मेरी पहली प्रेफरेंस क्या है, फर्स्ट प्रेफरेंस। अगर मैंने फर्स्ट प्रेफरेंस नहीं दी, अगर मैंने खाली ये दे दी, अगर मैंने खाली ऐसा दे दिया, that means मेरा वोट इनवैलिड हो गया, मेरे वोट की कोई अहमियत नहीं रही। मैं ऐसा कर सकता हूं, मैं बाकी कुछ ना लिखूं, मुझे नहीं चाहिए, मुझे ए चाहिए नहीं तो कोई नहीं चाहिए, ठीक है तो चलेगा। पर अगर मैंने ऐसा कुछ कर दिया, that means मैंने गलत किया है, मैंने अपनी पहली प्रेफरेंस नहीं दी है, मेरा वोट इनवैलिड हो गया, मेरा वोट काउंट नहीं होगा। Now each vote will be assigned a value and it is different for individual vote of MP and MLA. हमें पता है ये बात तो कब से पढ़ते आ रहे हैं हम कि एमएलए जो होता है एक छोटे क्षेत्रफल से आता है, एमपी एक बहुत बड़े क्षेत्रफल से आता है, पूरे जिले से, एक जिले में से हो सकता है दो निकले और दो जिलों में से हो सकता है मिला के एक निकले एमपी। तो एमपीज के पास पॉपुलेशन का आशीर्वाद ज्यादा है। अब उनके वोट्स की फिर जब अगर काउंट करोगे तो ऐसे तो एमएलए बहुत सारे हैं देश में और एमपी उतने हैं नहीं, तो इनके सबके वोट्स की अगर नंबर्स काउंट करोगे तो अलग-अलग चले जाएंगे। ऐसे में हमने इनके वोट्स की वैल्यू डिफाइन कर दी है और ये वैल्यू जो है ये अलग-अलग होगी, इंडिविजुअल वोट ऑफ एमपी और एमएलए इनके लिए अलग-अलग होगी। Now for example there are three participants यहां पे हैं for election and person one passes quota after counting all the first preferences, तो वो जीत गया और फिर आगे की प्रोसेस शुरू नहीं होगी। अगर एक बार में हमने देख लिया कि हाँ साहब ए को जो है यहां पे दिख रहा है, अगर ये तो वोटर तीन तक ही है, अभी तो खाली तीन लोगों ने वोट दिए हैं, हो सकता है ये और जाएगा आगे, अभी तो और लंबा चलेगा ये कहानी, बहुत होंगे, जितने वोटर होंगे सबकी अपनी प्रेफरेंस होगी, तो सबके पहले वन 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 देखे जाएंगे, टू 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 ऐसे देखे जाएंगे, ऐसे करके हम काउंट करेंगे।
जब ऐसा होगा कि कोई भी ऐसा कैंडिडेट है ए बी सी यहां जो बने हुए हैं, अगर इनमें से कोई भी कोटा नहीं पार कर पाया, दैट मींस कि भैया प्रोसेस को अब शुरू करो, देखना क्या किया इन लोगों ने, कैसे लोगों ने वोट दे दिया ये। नाउ अगर कोई भी कोटा क्रॉस नहीं कर पा रहा है फिर वोटों का ट्रांसफर होगा। कैसे? एग्जाम्पल के तौर पर लेते हैं V one, V two, V three, V four और वी फाइव। अब कंटेस्टेंट यही है एबीसी, तो एबीसी ऊपर लिख दे रहा हूं मैं, ठीक है। अब वी वन ने बोला मुझे चाहिए था वन टू थ्री, इसने बोला कि मुझे चाहिए था बी वन, ये टू, ये थ्री, इन्होंने बोला मुझे चाहिए था ये वन, ये टू, ये थ्री, इन्होंने बोला कि नहीं मुझे तो ए चाहिए था वन पे और ये चाहिए थे आ, सी चाहिए थे टू पे और ये चाहिए थे थ्री पे। इन्होंने भी ऐसे बोला, इन्होंने बोला वन टू थ्री। अब ठीक है, अब हमने ऐसे मान लेते हैं पांच ही वोटर थे जिन्होंने वोट दिया है और इसमें से हमने देखा ए को कितने बार मिले हैं, वन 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 ऐसे करके, तो हमने ए के यहां काउंट कर दिए, बी के यहां काउंट कर दिए, सी के यहां काउंट कर दिए। ठीक है, जब हम देखेंगे कि यहां जो सी है, जो सबसे कमजोर खिलाड़ी है, ये तो बाहर हो गए, इनका अब गेम ओवर हो गया, अब इनसे ना हो पाएगा। फिर हम देखेंगे सी को जिन लोगों ने प्रेफरेंस दी थी तो उन लोगों ने दूसरे और तीसरे नंबर पर किस किस को रखा था। अब फिर इन वोटों का ट्रांसफर होगा, सी के जो पहले वोट थे वो तो हो गया काम, उनसे अब तो ना हो पा रहा, तो सी का वन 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 सारा कैंसिल कर दो और सी के सी में सी को वन देने वाले लोगों ने टू और थ्री पे किस किस को रखा है उस उसको बांट दो। हम यहां देख रहे हैं कि सी को खाली वन प्रेफरेंस दी एक साहब ने जिनका नाम था वी थ्री. अच्छा ठीक है, तो हमने देखा कि बी को यहां पे एक वोट मिला हुआ है जो सेकंड है, ए को यहां पे एक वोट मिला है जो थर्ड है, तो दोनों को यहां पे एक को सी का एक वोट यहां जाएगा, बी का सी को सी का एक बी वाला वोट यहां जाएगा। नाउ अगर ऐसा होता कि ये पांच लोग थे और इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने बोला अगर ये पांच लोग वो थे जिन्होंने सी को वन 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 दिए थे, यही वो पांच लोग थे जो कह रहे थे कि साहब हमें तो सी चाहिए था। अब यहां पे हम देख रहे हैं वी वन ने बोला था टू और थ्री, टू और थ्री, थ्री और टू, थ्री टू और टू थ्री। ठीक है, अब समझ में आ गया कि हाँ ये वो लोग थे जिन्होंने सी को दिए थे पहले पहले अपनी प्रेफरेंस, पर सी बेचारा निकला कमजोर खिलाड़ी, इनसे ना हो पाया। अब जब इनसे ना हो पाया तब हमने सी को तो कर दिया बाय बाय, आप चलो यहां से, चलो हो गया आपका काम। अब देखते हैं ए को कितने लोगों ने सेकंड प्रेफरेंस पर रखा है, एक, दो और तीन, तो ए को जाएंगे यहां से तीन वोट। ठीक है, अब देखना है बी को सेकंड प्रेफरेंस पे कितने लोगों ने रखा था, तो बी को रखा है खाली दो लोगों ने, ये रहे दो लोग। अब इन दो, अब यानी कि इसके पास जाएंगे दो वोट बी के पास। अब ए हो सकता है इस तीन की वजह से क्रॉस कर जाए, अपना कोटा निकल जाएगा। अगर अभी भी नहीं हुआ तो भैया फिर बी का फिर देखा जाएगा कि भैया बी अगर हो सकता है नहीं पहुंच पा रहा हो, अब बी कमजोर खिलाड़ी है यहां पे, फिर बी के वोट देखे जाएंगे कि भाई अब आगे वोट कहां जा रहा है। ऐसे करके हम देखते हैं कि हमने वोटों का ट्रांसफर किया है, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट, और हमने देख लिया प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन देके इन सब लोगों की चॉइसेस, इन सब लोगों का आ, जो इनकी प्रेफरेंस थी। Ballots of candidates securing the least number of first preference votes are cancelled, इनका तो काम खत्म, and his second preference votes are transferred to other candidates, हो जाएगा। This is repeated till a candidate secures the remaining number of quota, हो जाएगा। किसी ना किसी को तो ऐसे कोटा के तहत इतने ये जब वोटों के ट्रांसफर होंगे, ऐसे ट्रांसफर होते जाएंगे तो कोई तो कोटा क्रॉस करेगा ही करेगा। ठीक है, इजी। नाउ आगे देखो, ये जो सीट्स अलॉट हुई हैं to the states in the Rajya Sabha on the basis of population, ये कैसे हुई हैं? ये नंबर ऑफ रिप्रेजेंटेटिव शो करता है स्टेट टू स्टेट कैसे। अब यहां पे अगर आपको ये आ, शायद ना दिखे, पर मैं आपको ऐसे बता दूं, यूपी, यूपी के पास हैं 31 सीट्स राज्यसभा की। ओके, वाओ, बहुत ज्यादा है। नाउ तो और यहां पे हमारा बेचारा त्रिपुरा है, त्रिपुरा छोटा स्टेट है, उसके पास एक ही सीट है। ऐसे हमारा तमिलनाडु है, तमिलनाडु के पास 18 सीटें हैं। कई ऐसे मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, ये सारे के सारे इनके पास है एक एक सीट। दिल्ली के पास है 3 सीट राज्यसभा में भेजने के लिए। यानी कि ये स्टेट्स और यूटीज का बता रहा है कैसे कैसे इनको डिवीजन दिया गया है, कैसे कैसे इनके पास राज्यसभा में सीटों का एलोकेशन हुआ है। नाउ यूएस में ये चीज नहीं है। यूएस में चाहे वो टेक्सास जैसा जिला हो, सॉरी स्टेट हो, या कोई ऐसा छुटकू सा स्टेट हो, यहां पे भी है, ये रहा एक स्टेट और, सबके पास दो ही दो सीट्स होंगी जो वो अपने सेनेट में भेजते हैं। यूएस में all states are given equal representation in the senate. Senate में वहां पे इक्वल, इक्वल अपना इनका सारा भाई रिप्रेजेंटेशन होगा, चाहे वो टेक्सास जैसा बहुत बड़ा स्टेट हो, चाहे कैलिफोर्निया हो, चाहे कोई नेवाडा हो, चाहे आयोवा हो, कुछ कोई सा भी स्टेट हो, हर स्टेट में से आएंगे खाली दो लोग। 50 स्टेट यानी कि 100 members. US has 50 states and the Senate has 100 members, two from each, each, each states. चाहे पॉपुलेशन किसी भी स्टेट की कितनी भी हो, हमें फर्क नहीं पड़ता। तो US represents true federal nature, absolutely. US बहुत ही ज्यादा फेडरल नेचर शो करता है। हमारे यहां टिल्ट है, थोड़ा यूनिटरी बायस है। नाउ यूटीज का रिप्रेजेंटेशन, यूपीज का प्रतिनिधित्व कैसे होगा? तो यहां के जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, they are indirectly elected by members of an electoral college. क्या करें, यूटीज छोटे, छोटा डिस्ट्रिक्ट है, छोटा जिला है, छोटा ऐसा टेरिटरी है देश का, तो यहां पे, यहां पे एक सेपरेट इलेक्टोरल कॉलेज बनाया जाता है, वैसा ही वैसा इलेक्टोरल कॉलेज जो कि राष्ट्रपति जी के चुनाव के लिए बनवाया जाता है। इलेक्टोरल कॉलेज जो इलेक्ट कराने के लिए ही बनाया गया, कोई कॉलेज नहीं है, कोई डिग्री वाला कोर्स नहीं है ये। यहां पे इस इलेक्टोरल कॉलेज का काम ही ये होता है कि वो इनके यहां से राज्यसभा का एमपी चुनवा के भिजवा दे। चुनाया कैसे जाएगा? चुना जाएगा वही पीआरएसटीवी मेथड के तहत। और हमें पता है कि देश में ऐसी तीन ही यूटीज हैं जिसमें कि हमारे पास विधान भाई कि जिनके पास राज्यसभा का अपना रिप्रेजेंटेशन है। सो, दिल्ली, पुडुचेरी, जम्मू कश्मीर, इन लोगों के पास अपना प्रतिनिधित्व है भाई राज्यसभा में अपना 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 एमपी भेजने का। नाउ जो नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं इनके बारे में क्या कहानी है, तो राष्ट्रपति जी नॉमिनेट करते हैं राज्यसभा में 12 members to the Rajya Sabha from people who have special knowledge. मतलब ऐसे कुछ 12 व्यक्ति जिनके पास बहुत ही ज्यादा स्पेशल नॉलेज है, जिनके पास बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है आर्ट में, लिटरेचर में, साइंस में, सोशल सर्विस में, इनमें ऐसे जो व्यक्तियों ने कुछ अगर बहुत बड़े झंडे गाड़े हैं अपने अपने फील्ड में, तो जाहिर बात है कि उनको हम एक स्थान दें एक अपने हाईएस्ट भैया ये अपने टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी में, तो हमने इसलिए ऐसे लोगों को चुना। क्या है इसका तरीका? क्यों इससे क्या होता है कि जो एमिनेंट पर्सन होते हैं, जो इस फील्ड में बहुत ज्यादा पारंगत हैं, इनको राज्यसभा में प्लेस मिल जाती है without going through process of election. हो सकता है ये लोग ना जीत पाए इलेक्शन, क्या करें, अब पॉपुलर नहीं है पर लेकिन है स्मार्ट। कल को मैं बहुत बड़ा टीचर बन जाऊं, मैं बहुत बड़ा ऐसा मैंने पब्लिक सर्विस कर दी, सोशल सर्विस कर दी, और मैं लिटरेचर में, आर्ट में मेरी बहुत ज्यादा पारंगत हो गया हूं, तो हो सकता है राष्ट्रपति जी मुझसे कह दें आदित्य तुम एक काम करो, तुम जाओ राज्यसभा और जाके चर्चाएं करो, वहां पे बहस करो, वहां पे तुम बनो राज्यसभा के एमपी, हम बन जाएंगे साहब, ठीक है, हम बात नहीं डालेंगे। सो ये बनाए जाएंगे। अमेरिकन सेनेट में ऐसा कोई नॉमिनेशन का कोई, कोई वहां मतलब नहीं है, वहां चुन के आ रहे हो तो ठीक है, नहीं आ रहे हो तो हम नहीं जानते। नाउ इलेक्शंस लोकसभा के कैसे हो रहे हैं, हमें यह पता चल रहा है, कई इसमें तरीके हैं। पहला तो हमें समझ में आना चाहिए जो इलेक्शन हो रहे हैं ये इलेक्ट हो रहे हैं जमीन से, लोग अपने अपने जिलों से, अपने अपने टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी से आ रहे हैं। टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज मीनिंग जो इनका क्षेत्रफल है, जहां ये अपने क्षेत्र में जाके मोटिवेशन देते हैं, जहां पे अपने क्षेत्र में ये काम कराते हैं, भाषण देते हैं, जहां से ये इलेक्ट होके आते हैं। तो हम देख रहे हैं कि मान लेते हैं ये एमपी वन है, एमपी टू है, एमपी थ्री, एमपी फोर, चार मेंबर्स ऑफ parliament हैं। अब हम देख रहे हैं कि ऐसे जो डिस्ट्रिक्ट हैं, पांच छह डिस्ट्रिक्ट हैं, D one, D two, D three, D four, D five और डी सिक्स। अब लेकिन कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो बनी है, कॉन्स्टिट्यूएंसी बनी है कुल मिला के खाली कितनी, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी इतनी बड़ी है, ये कॉन्स्टिट्यूएंसी है, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी ऐसी है ये, तो इससे क्या हो रहा है, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी इतनी बड़ी है और एक कॉन्स्टिट्यूएंसी इतनी बड़ी है, चार कॉन्स्टिट्यूएंसी है। मतलब जो चुनाव हुए, मैं इसको दोबारा मिटा दूं नहीं तो आप देख, नहीं तो समझ नहीं पाओगे आप। मैंने क्या किया, मैंने बताने के लिए आपको ये लिया है ये डायग्राम, ताकि समझ में आ जाए कि एक जिले का मतलब एक एक टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं होता है। हो सकता है दो जिलों को ऐसा हमने जोड़ दिया, एक जिला पूरा थोड़ा सा उसमें छोड़ दिया और एक जिला का इतना हिस्सा ले लिया, ये हिस्सा, ये पूरा बना एक, एक टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी, और यहां से चुन के आया है एक एमपी। सही बात है। अब इसके बाद अगले पे आ जाओ, डी टू का इतना हिस्सा ले लिया, ये जिले हैं डी टू और डी वन का इतना हिस्सा जोड़ा, ये और प्लस डी थ्री कर दिया, डी थ्री का इतना हिस्सा, तो इससे हमने बना दिया एक कॉन्स्टिट्यूएंसी और हमने यहां से एक एमपी चुनवा लिया।
एमपी थ्री को हमने चुना है बहुत बड़ी कॉन्स्टिट्यूएंसी से, इसमें डी फोर पूरा है, डी थ्री का इतना हिस्सा है और डी फाइव का ऑलमोस्ट पूरा हिस्सा है। अब डी सिक्स एक जिला है और डी फाइव का थोड़ा सा एरिया बच रहा था, हमने उसको क्लब कर दिया, हमने उसको चौथी कॉन्स्टिट्यूएंसी बोल दिया और हमारा चौथा एमपी यहां से चुन के आ गया है। तो सारे जिले इक्वल टू टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं होता है, नहीं, ऐसा नहीं है। हमने जिलों को डीलिमिट किया है, ऐसे जितने ये जो बॉडीज हैं, जो जितने हमारे ग्राउंड पे हमारे ये जितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं, हमने इनको ऐसे डीलिमिट किया है। ये डीलिमिटेशन अभी आगे पढ़ते हैं क्या है। तो डीलिमिट करवाने के पीछे कुछ मकसद होते हैं, कुछ सेपरेट पर्पस होता है इसके लिए। अब ये करना जरूरी हो रहा है, क्यों? क्योंकि क्षेत्रफल बढ़ रहा है, क्योंकि सब कुछ हो रहा है। कुल मिला के हम क्या करते हैं, जो संविधान ने जो बोल रखा है हम उसका पालन कर रहे हैं। संविधान कहता है कि पॉपुलेशन का प्रपोर्शन में होनी चाहिए नंबर ऑफ सीट्स, बस ज्यादा पॉपुलेशन होगी तो ज्यादा सीट्स होंगी, साफ बात है। इसीलिए तो नया Parliament बनाया गया, नया जो Parliament जो बिल्डिंग बनी है वो इसलिए तो बनी है क्योंकि जब डिलिमिटेशन होगा और जब ज्यादा और एमपीज बनेंगे तब जाके क्या होगा कि ये वाला जो Parliament अभी जो ओल्ड बिल्डिंग है ये छोटी पड़ जाएगी, कम पड़ेगी। तो ऐसे में हमें चाहिए थे डिलिमिटेशन होने से पहले, नई सेंसस होने से पहले कि हम एक नई बिल्डिंग बना लें जहां पे हजार बारह सौ की सीटिंग हो जाए एक बार में। तो अब संविधान ने क्या बोल रखा था कि आपको तो इंश्योर करनी है यूनिफॉर्मिटी ऑफ रिप्रेजेंटेशन, करनी ही करनी है, हम नहीं जानते कैसे कर रहे हो और करना कैसे है वो भी सुन लो। तो uniformity between different states and uniformity between the different constituencies in the same state, ये करनी है आपको। कैसे करोगे? Ratio of number of seats in Lok Sabha of state upon that population, ये कर दो आप, एक रेशियो निकाल लो, and this should be same for all states. जो ये रेशियो आ रहा है, मान लेते हैं लोकसभा की सीटें आ रही हैं यूपी की 80 और इसकी जो पॉपुलेशन आ रही है नाइनटीन सेवेंटी वन के सेंसस के हिसाब से एक्स वाई जेड जो भी आ रही है, ठीक है। अब ये जो रेशियो निकल के आएगा, ये जो भी करोड़ होगा ये, ये नीचे, तो जो रेशियो ये आ रहा है यही रेशियो त्रिपुरा के लिए भी हो, ये रेशियो एमपी के लिए भी हो, ये रेशियो महाराष्ट्र के लिए भी हो, जम्मू कश्मीर के लिए भी हो, सबके लिए हो, ये रेशियो नहीं बदले। अब आओ नेक्स्ट टॉपिक पे, जब यूनिफॉर्मिटी आपको मेंटेन करनी है एक ही स्टेट में डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंसीज के बीच में, तो आप कैसे करोगे? एक कॉन्स्टिट्यूएंसी की पॉपुलेशन को देख लो और नंबर ऑफ सीट्स अलॉटेड जितनी है वो देख लो, ये रेशियो निकाल लो। ये ratio should be same throughout the state concern, जिस स्टेट की बात हो रही है दोनों। अब ये रेशियो मान लेते हैं आ रहा है पी, तो और ये रेशियो मान लेते हैं आ रहा है क्यू, तो P and Q are not equal, बस। पर ये जो पी है ये सारे स्टेट्स के लिए सेम होना चाहिए, और ये जो क्यू है ये सारे, ये एक स्टेट के अंदर जितने भी, अ, जो टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं ये उसके लिए सेम होना चाहिए। इतनी बात बोल के संविधान ने छोड़ दिया है और आगे जिम्मेदारी दे दी है Parliament को, आगे जिम्मेदारी दे दी है से-, हमारी सेंसस कराने वाली बॉडी को और डिलिमिटेशन कमीशन को।
अब इनका काम है, इनके ऊपर है। नाउ अब जब पॉपुलेशन का जिक्र होता है, पॉपुलेशन यहां पे मतलब होता है means the population as ascertained at the preceding census of which the relevant figures have been published. के जो भी सेंसस हुआ है लास्ट वाला, बस उसके फिगर उठा लो, समझ में आ जाएगा। अगर हमारे यहां सेंसस हो जाए, हम देख लेंगे कि यूपी में जुड़ जाएंगी तेरह सीटें और तमिलनाडु छोड़ देगा दस सीटें। अगर सेंसस हो जाए तो, मतलब सेंसस होने पे दिख रहा है कि यूपी की जो अभी अस्सी सीटें हैं ये बढ़ के हो जाएंगी तिरानवे, और जो हमारा तमिलनाडु है यहां पे उनतालीस से सीटें घट के हो जाएंगी उनतीस। ये ऐसे मैंने डेटा लेके रखा हुआ है, कई ऐसी वेबसाइट ने डेटा पब्लिश किया है जो पॉपुलस स्टेट्स होंगे वहां पे जो टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं वो बढ़ाई जाएंगी, एमपीज और और बढ़ाई जाएंगी, क्योंकि पॉपुलेशन जो है उसी के प्रपोर्शन में होना चाहिए number of seats in Lok Sabha. ये रेशियो मेंटेन करने के लिए हम देखेंगे कि भाई अगर सेंसस होता है तो यूपी की जो अभी अस्सी सीटें हैं ये बढ़ के तिरानवे हो जाएंगी, तिरानवे, और एस्टिमेट हो सकता है दो हज़ार इकहत्तर में कि ये एक सौ नौ हो जाए। दो हज़ार इकहत्तर में, अभी नहीं, बहुत आगे की बात है, तो नाइनटीन सेवेंटी वन में हुआ था, उसके बाद से सौ साल अगर जोड़ के देख लेते हैं तो हमारा तिरानवे से एक सौ नौ हो सकती है। ठीक है, ये अभी खाली आ, सोची हुई बातें हैं, हो सकता है जब होगा तब होगा। जब सेंसस का काम हो जाए पूरा, उसके बाद होता है एक रीएडजस्टमेंट। जब रीएडजस्टमेंट होना होगा, एक बार सेंसस हो जाए उसके बाद रीएडजस्टमेंट होना पड़ेगा for the allocation of seats in the Lok Sabha to the states and for the division of each state into territorial constituencies. फिर हमको चेंज करना पड़ेगा, जो भी जो भी देखे थे हमने डी वन से लेके डी फाइव तक, डी सिक्स तक। अब ऐसे में क्या हो रहा है, जो ये पांच छह जिले थे हमने इनको तोड़ मरोड़ के हमने ऐसा किया, दो जिलों को एक कर दिया, एक जिले का कुछ हिस्सा लेके दूसरे जिले में जोड़ दिया और तीसरे जिले बना दिया। तो ऐसे करके क्या होगा कि कई सारे टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज होंगी वो बढ़ाई जाएंगी, कम भी होंगी, सब कुछ होगा। अब ये इंश्योर करना पड़ता है ताकि पॉपुलेशन का जो प्रोपोर्शनैलिटी वो दिखे इसमें Parliament में, कि पॉपुलेशन के हिसाब से ही है। ऐसा तो नहीं है यूपी से खाली बीस लोग चुन के आ जाएं और सिक्किम से आ जाएं दो सौ लोग चुन के, ये ना हो जाए, बराबर रखना है। सिक्किम छोटा स्टेट है, सिक्किम सिक्किम गोवा ये छोटे छोटे स्टेट्स, यहां से ज्यादा लोग कैसे आ सकते हैं जब वहां लोग ही कम हैं और यूपी बिहार में लोग ज्यादा हैं, तो यहां पे ज्यादा जाहिर बात है कि यहां से ज्यादा लोग चुन, चुनवाने जाने चुनवाने चाहिए, मजबूरी है, क्या करें। अब ऐसे में जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं तमिलनाडु जैसे स्टेट्स, इन स्टेट्स को भुगतना पड़ेगा खामियाजा, क्योंकि इन्होंने क्या किया, इन्होंने पॉपुलेशन कंट्रोल करी, इन्होंने जनता, इन्होंने जनसंख्या पे काबू किया और इनको अच्छा काम करने की सजा मिल गई कि लो अच्छा खासा हमने तो अच्छा काम किया, हमने पॉपुलेशन को कंट्रोल में रखा, कम भी किया, आपने थर्टी नाइन से ट्वेंटी नाइन कर दी सीटें हमारी, हम तो जीत के हार गए, लो क्या हुआ हमारा, सफरिंग फ्रॉम सक्सेस, हार ही गए, जीत सक्सेस से हार रहे हैं। नाउ करेगा कौन? आर्टिकल एटी टू कहता है ये वाला काम कराने की जिम्मेदारी जाती है Parliament के पास, जो इनैक्ट करता है एक डिलिमिटेशन एक्ट, जिसकी वजह से आता है डिलिमिटेशन कमीशन।
ठीक बात है, इनका काम क्या है? अब यही डिलिमिटेशन कमीशन जो आयोग है, ये आयोग बताता है कि कैसे कैसे किसी स्टेट के अंदर जो जिले हैं, इतने सारे जिलों को हम कैसे मर्ज करें, कैसे क्लब करें, कैसे एक जिले से कुछ हिस्सा तोड़ लें और दूसरे हिस्से में मिला दें, ये काम करवाने की जिम्मेदारी एक डिलिमिटेशन कमीशन लेता है। तो जब Parliament को पावर दी आर्टिकल 82 ने, संविधान ने, कि Parliament के पास पावर है, भाई this article 82 empowers parliament to enact a delimitation act after every census. तो Parliament ने क्या किया है, सेंसस जब जब हुआ है 1952, 62, 72, 2002 में डिलिमिटेशन कमीशन एक्ट लाया और डिलिमिटेशन जो कमीशन आया उसने फिर अपना उसने फिर अपना काम दिखाया। उसने कहा कि ऐसे ऐसे इन जिलों को तोड़ो, इन जिलों को एक करो। डिलिमिटेशन का मतलब यही होता है, मींस द एक्ट और प्रोसेस ऑफ फिक्सिंग लिमिट्स और बाउंड्रीज ऑफ टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज, ये जो होंगी इन अ कंट्री और a province having a legislative body. ये जो भी जहां भी जो विधायिका है, जहां से भी चुनवाने हैं लोग, तो वहां पे क्या करेगा ये डिलिमिटेशन जो कमीशन होगा, इस कमीशन का काम ही यही है to fix limits, to fix boundaries करवा देगा भाई, ठीक है, होगा होगा, जब अगला होना होगा तब पता लग जाएगा। अब हमारे फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट ने जो 76 में आया था, इस एक्ट ने ही ये बोला था कि हम एलोकेशन को फ्रीज कर रहे हैं। एलोकेशन क्या? Allocation of seats in the Lok Sabha to the states and the division of each state into constituencies till the year 2000 at the 1971 level. ये क्या हुआ सर? ये इसलिए हुआ 1976 में जो फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट आया, इसने बोला कि देखो अभी 1971 का सेंसस होके चुका है पांच साल पहले, तो इस पांच साल पहले सेंसस हुआ था, इस सेंसस ने कुछ पॉपुलेशन दी हमको कि इस स्टेट में इतने लोग हैं, इस यूटी में इतने लोग हैं, ऐसे ऐसे लोग हैं। अब इस 1971 की फिगर को ही आप मान लो कि ये सच्चाई है, और सन 2000 तक, अगले आने वाले 25-26 सालों तक इस हमें इस इस नंबर को ही हम सच मानेंगे, इसके ऊपर नीचे अभी हम और काम नहीं करेंगे। ठीक है सर। फिर आया एट्टी फोर्थ अमेंडमेंट 2001 में, जब हो गया ये 2000 तक जब फ्रीज कर दिया गया है, तो एट्टी फोर्थ आया 2001 में, जब ये खत्म हो गया फिर अगली बार बात करनी कोई तो करेगा, तो दो, 2001 में फिर Parliament ने बोला ऐसा है, अभी भी समझ में नहीं आ रहा है मैं, अभी इसको और फ्रीज कर दो 25 साल और, तो अब 2026 तक ये सेंसस का जो फिगर है वो 1971 फिगर ही चलेगा। ऐसा क्यों किया गया, इससे हुआ क्या? तो दो चीजें हुई। पहली बात तो तब तक हमें चाहिए था नया Parliament. हम देख रहे हैं कि ये Parliament छोटा पड़ जा रहा था और ये Parliament तब तक बन के रेडी हो जाए, हो भी गया, बहुत बड़े ऑस्पिशियस डे है, आज ही हुआ है। अब और क्या करना है, दूसरा ऑब्जेक्टिव ये है to encourage population limiting measures, कि लोगों को तब तक सचेत करो, स्टेट्स को सचेत करो कि अपने अपने जिलों में, अपने अपने स्टेट्स में काम करें अच्छे से और पॉपुलेशन नियंत्रण पर काम करें, पॉपुलेशन को लिमिट करें। ये जनसंख्या हमारी सबसे बड़ी ताकत है भी और सबसे बड़ा हमारा श्राप भी यही है, क्योंकि जो थैनोस ने जो बोला था मार्वल मूवी में, अवेंजर्स में, कि too many mouths not enough to go around, वो सच्चाई है। क्या किया जाए, हमारे इतने ज्यादा लोग हैं और इतने रिसोर्सेज नहीं हैं, तो इसलिए कम से कम पचास सालों में ऐसा हो जाए कि जो पॉपुलेशन का जो ग्राफ है वो जो ऐसा जा रहा था, ये थोड़ा सा आगे पचास साल बाद थोड़ा सा प्लेटो आना शुरू हो जाए, थोड़ा सा स्टेबलाइज हो जाए, ये ग्राफ थोड़ा सा सीधा होने लगे, ये जो जे कर्व जा रहा था ये एक जगह जाके थमे, पॉपुलेशन का जो ग्राफ बढ़ता जा रहा है एक्सपोनेंशियली, ये ग्राफ थोड़ा सा कर्टेल होना शुरू हो जाए। इसी के लिए ऐसे मेजर्स को तब तक हम अपना लें पचास साल के अंदर हमारे पॉपुलेशन थोड़ा लोग आ, लोग जो जितने पैदा हो रहे हैं ये एक लिमिट के अंदर आ जाए। फिर जो एटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट था दो हज़ार एक का ही, इसने बोला readjustment and rationalisation of territorial constituencies हमें करना पड़ेगा in the states on the basis of population figures of nineteen ninety one census, क्योंकि ये ज्यादा हो जाएगा, ये वाला जो नंबर है ये बहुत आगे पच्चीस साल तक जा ही रहा है। अब ठीक है सर, लेकिन आप भले ही सीट्स लोकसभा में ना बढ़ाओ, पर कम से कम आप एक काम करो कि जो टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, जो जिले हैं और जो ये सब एरियाज हैं, इनको हम दोबारा से रीएडजस्ट कर देते हैं, इनको दोबारा से रैशनलाइज कर देते हैं on the basis of nineteen ninety one census. दस साल पीछे सेंसस होकर चुका है, हम उसका डेटा यूज कर लेंगे, काम हो जाएगा हमारा। नाउ फिर दो हज़ार तीन में आया, क्योंकि दो हज़ार एक में फिर सेंसस हो गया था। दो हज़ार एक सेंसस को हमने फिर बेसिस बना लिया for the delimitation of constituencies. अभी भी लोकसभा में नंबर चेंज नहीं हुआ है, अभी भी क्या हुआ है, बस खाली कि हम बोल रहे हैं कि जो नंबर भले लोकसभा का चेंज मत करो, पर जो पॉपुलेशन बढ़ चुकी है, नाइनटीन सेवेंटी वन बहुत पीछे रह गया है, नाइनटीन सेवेंटी वन से अब हम आगे आ चुके हैं, चालीस साल हो चुके हैं, और अब हमें यह देखना शुरू करना है कि आगे अब इसको क्या और कैसे संभालें। तो जिलों को बांटना शुरू कर देते हैं, रैशनलाइज कर देते हैं, रीएडजस्ट कर देते हैं पॉपुलेशन के हिसाब से टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज को। अब this can be done without altering the number of seats allotted to each states in the Lok Sabha. बस यही किया हमने। अभी लोकसभा में नंबर्स अब चेंज होंगे जब नए parliament बिल्डिंग में जाके हम बैठना शुरू करेंगे और दो हज़ार छब्बीस का सेंसस, सेंसस हो जाएगा। स्टेट्स सॉरी सीट्स जो रिजर्व होती हैं फॉर एससीज एंड एसटीज, ये संविधान ने बोल रखा है कि भाई हम एक काम करेंगे, हम कम्युनल रिप्रेजेंटेशन को बढ़ावा नहीं देंगे, लेकिन हम बोलेंगे कि भाई एससीज और एसटीज की सीट्स लोकसभा में रिजर्व कर दो on the basis of population ratios. करना जरूरी है। क्या करें अब? ये रिजर्वेशन जो था शुरू में तो आया था खाली दस साल के लिए, अब अंटिल नाइनटीन सिक्सटी, क्योंकि उन्नीस सौ पचास का पहला इलेक्शन हुआ है, लेकिन ऐसा हुआ कि इसको हम आगे बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, और वन हंड्रेड फोर्थ अमेंडमेंट ने ये बोला कि ये लास्ट करेगा अंटिल ट्वेंटी थर्टी। साफ बात है। और जहां तक है, जब तक हम ये नहीं देखते कि एससीज और एसटीज का वेलफेयर काफी हो चुका है, एससीज और एसटीज अब काफी ज्यादा पॉलिसी मेकिंग में, पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन में, एडमिनिस्ट्रेशन में अब एससीज और एसटीज का अच्छा खासा रिप्रेजेंटेशन है, तब तक हम रिजर्वेशन को लागू करे रखना चाहेंगे, क्योंकि ये माइनॉरिटीज हैं और बहुत ज्यादा वंचित और शोषित वर्ग रहा है हमारे समाज में, इतिहास गवाह है, इसलिए इनको आरक्षण देना जरूरी है। पर हमने ये मना कर दिया है कि ये नहीं होगा। कम्युनल रिप्रेजेंटेशन मतलब होता है कि खाली एक जाति अपनी ही जाति को वोट दे, दूसरी जाति के कैंडिडेट को वोट ना दे। ये चीज पहले शुरू में बात हो रही थी, आपको हिस्ट्री अगर याद हो, हम बात कर रहे थे जब शुरू में कम्युनल अवार्ड्स, तो कम्युनल अवार्ड्स के दौरान ऐसे एक पीएम थे जिन्होंने सबको देना शुरू कर दिया था, याद है वो पीएम, पहला चैप्टर। तो हमने वहां से देखा कि ये तो प्रॉब्लम हो जाएगी आगे चल के। गांधी जी, अंबेडकर जी, नेहरू जी, पटेल जी, सारे लोगों ने मिलके इस पे खूब चर्चा करी, खूब ज्यादा इस पे बहस करी और इसको हमने सॉल्व कर लिया। हमने बोला कि यार भाई ये ऐसे मत बांटो देश को, ऐसा कर लो कि देश में आरक्षण लगा लो, ये बेटर है, पर हर कोई हर किसी को वोट दे सके। तो who votes elected by all the voters in a constituency, जिसका मतलब नो सेपरेट इलेक्टोरेट्स, कि एक जो टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी है, एक जो क्षेत्रफल है जहां से चुन के आ रहा है कोई एमपी, तो इस जगह से यहां पे भले वो सीट एससी एसटी हो, पर वोट सब लोग दे सकते हैं, हर कोई वोट दे सकता है। Member of SC and ST can contest on a general seat also, यानी कि non reserve seat also. And 84th amendment act ने बोला कि refixing of the reserve seats on the basis of population figures of 1991, and 87th amendment act ने 2003 वाले ने बोला कि रिफिक्स कर रहे हैं ये reserve seats on the basis of 2001 census and not 1991 census. बस इतना किया है। तो इसके लेकिन लोकसभा के नंबर चेंज नहीं किया अभी भी। अब हम ये देख रहे हैं यहाँ पे allocation of seats in parliament for states and UTs and seats reserve for SC and STs in the Lok Sabha. यहां पे अगेन आप यूपी एग्जांपल देख लिया करो, सब समझ में आ जाता है। तो कहां है हमारा यूटी? हाँ ये रहा यूपी। यहां पे 31 सीटें हैं जो राज्यसभा की सीट्स हैं, 80 सीट्स हैं जो लोकसभा की सीट्स हैं, और यहां पे 17 सीट्स हैं जो रिजर्व्ड हैं for schedule caste and schedule tribes के लिए यहां पे नहीं है। शेड्यूल ट्राइब्स के लिए हमको दिख रही हैं 6 सीटें जो एमपी से आ रही हैं। यहां पे 11 सीट है राज्यसभा की, 29 सीट है लोकसभा की, और 4 है एससी की, 6 एसटीज की। ऐसे किया हुआ है यहाँ पे बाइफर्केशन। सो ये वो चार्ट है, ये आपकी बुक में भी है। नाउ जो इलेक्शन हो रहा है वो हो रहा है first past the post system. ये क्या है सर? ये होता है कि कौन बस आगे निकल आए, बस किसी भी तो, किसी भी तरीके से, भले ही वो 20 वोटों से आगे गया है, पर आगे गया मतलब जीत गया वो, बस ऐसे ही। तो राज्यसभा में तो यूज हो रहा है पीआरएसटीवी, पर जो लोकसभा है यहां पे यूज होगा first past the post system. ये क्या है सर? जो बस पहला जो आदमी जो रेखा से आगे निकल आया। अब मान लेते हैं इन चार कॉन्स्टिट्यूएंसीज से चार ऐसे लोग आएंगे, R one, R two, R three, R four. Every member of legislature, यानी कोई विधायिका का कोई मेंबर, चाहे एमपी हो, एमएलए, किसी बात, किसी बात कर लो, पर हम Parliament पढ़ रहे हैं तो एमपी की बात करेंगे। तो जो एमपीज होंगे they represent a geographical area known as constituencies. मतलब ये सारे ऐसे जिले हो सकते हैं, इसमें डी वन बोल लो इसको, डी टू बोल लो इसको, डी थ्री बोल लो इसको, और डी फोर बोल लो इसको। यहाँ पे हो सकता है डी फाइव भी हो, पर मैंने अभी बताया आपको कि ऐसा हमने बाउंड्री बना दी, इसको खींच दिया, ऐसा कर दिया। तो ऐसे करके ये चार ऐसे क्षेत्रफल हैं जहां से लोग चुन के आ रहे हैं। नाउ यहां पे क्या होगा, हर कॉन्स्टिट्यूएंसी से only one representative is elected, बस एक चुना जा रहा है। अब ठीक है, पर कैसे हो रहा है? ये चुना जा रहा है first past the post system की वजह से। क्या होता है इसमें? इसमें ऐसा होता है, party A, party B, party C. अब इन दोनों पार्टियों ने जीते हैं तीस तीस परसेंट और इस अकेले ने जीत लिया है पार्टी बी ने चालीस परसेंट वोट, जी जीत गया। बस जो सबसे पहले सबसे आगे निकल गया वो जीत गया। System who comes, a system where who comes first is declared the winner. बस काम खत्म हो गया इसका, बाकी चीजें हमें नहीं जाननी। Advantage of this method is simplicity, आसान सिस्टम है, समझ में आ रहा है लोगों को, इजी सिस्टम समझ में आ जाता है कि हाँ मतलब ठीक है, वन मतलब वन, टू मतलब टू, बस इन्हें इतना करवा लो, इससे ज्यादा हमें जरूरत भी नहीं है। तो पार्टी भी ऐसे जीत रही है। इसके कोई फायदे नुकसान सब कुछ है। पहले देख लेते हैं जो एम है ऑफ पीआरएसटीवी क्या है, पीआरएसटीवी क्या है। तो भैया ये जो टेरिटोरियल रिप्रेजेंटेशन होता है, जो भी हमने देखा सी वन से लेकर सी फोर तक जो ज्योग्राफिकल एरिया का रिप्रेजेंटेशन हुआ है, तो उसमें कई डिफेक्ट्स हैं, उस डिफेक्ट को सुधारा जा रहा है पीआरएसटीवी में। Now all section of the people get representation in proportion to their number. जब आप पीआरएसटीवी की बात करते हो, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन नाम में ही है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, कि लोगों को उनके नंबर के हिसाब से, जितने वो लोग हैं, चाहे माइनॉरिटी में हो चाहे मेजॉरिटी में हो, तो उन लोगों को उनके नंबर के प्रोपोर्शन के हिसाब से रिप्रेजेंटेशन मिल जाता है। अब ये यूज कहां होता है? This is use for elections of president, vice president, Rajya Sabha में और स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर्स के चुनाव में ये यूज होता है। पीआर जो होता है ये होता है दो तरीके का, एसटीवी और लिस्ट सिस्टम। एसटीवी यूज होता है for these elections. List system हमारे यहां political parties define candidates list and voters vote for a list. ये टिपिकल है यार, थोड़ा सा मुश्किल है। अब संविधान ने इसी को मना कर दिया, हैज नॉट एडॉप्टेड पीआर, भाई अपना ये आम चुनाव में तुम प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन करवाने का मकसद नहीं दिख रहा है, क्योंकि हमारी जनसंख्या, हमारे लोग, हमारा परिवेश बहुत अलग है। Difficulty for the voters to understand the system, ये थोड़ा टफ है। अब लिस्ट सिस्टम में क्या होगा कि जो पॉलिटिकल पार्टी होंगी ये अपनी कैंडिडेट की लिस्ट दे देंगी, देखो साहब ये हमारे, ये हमारे कैंडिडेट्स हैं, इसके हिसाब से वोट दो आप लोग, चलो सारे के सारे। लोगों को नहीं समझ में आएगा, वन टू थ्री कहां तक मार्क, हमें बताओ कौन जिता रहे हो, बस हम उसको जाके वोट दे के आ जाएंगे, बात खत्म हो गई। सो Difficulty for the voters to understand the system which is complicated due to low literacy scale in the country. ये था हमारे यहाँ, क्या करें, प्रॉब्लम थी हमारे यहाँ। हमारे यहाँ लोग ज्यादातर पढ़े लिखे थे ही नहीं। हमारे यहाँ लोगों ने उस समय बस इतना 1 2 3 4 5 6 समझना शुरू किया था, और आप बता रहे हो 1 के बाद 2, 2 के बाद नहीं तो 3, 3 नहीं तो 4, 4 नहीं तो 5। ये चलेंगे वहाँ इजराइल में, स्विट्जरलैंड में, ऐसी जगहों पे, नॉर्वे में, स्वीडन में, यहाँ पे ये चल जाएगा जहाँ पे प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन चालू का, काफी होता है। हमारे यहाँ कैसे कर लोगे, बेल्जियम में या नेदरलैंड्स में करवा लो, वहाँ पे, वहाँ पे वेस्टर्न डेमोक्रेसी है, लोग शुरू से ही वहाँ पे अलर्ट हैं, सब लोग समझते हैं वहाँ पे बात पूरी। हमारे यहाँ भाई जिता के मानो, भाई जो जीत रहा है उसकी बात करो हमसे, बाकियों की बात नहीं हो पाएगी। Now unsuitability to the parliamentary ये भाई, जो गवर्नमेंट होती है वहाँ पे क्या होती है, टेंडेंसी होती है system to multiply political parties leading to instability in government. क्या करें, जब हमारे यहाँ पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में हम खुद ही देखते हैं कि यहाँ पे कई सारी जो पार्टियाँ होती हैं ये आपस में और बढ़ जाती हैं और आपस में गठबंधन कर लेती है, सब कुछ कर लेती हैं, तो सरकार चलाने में वैसे ही मुश्किल आने वाली है। अब आप यहाँ पे लाना चाह रहे हो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, और मतलब सब लोगों की सहमति, सबके अपने अपने प्रेफरेंस सारे के सारे आ रहे हैं, नहीं चल पाएगा। हमें चाहिए सिंगल पार्टी रूल, हमें चाहिए सिंगल एक गवर्नमेंट जहाँ पे कोई गठबंधन कम से कम हो, जहाँ पे प्रॉब्लम कम से कम, कॉन्फ्लिक्ट कम से कम आए, कॉन्फ्लिक्ट नहीं होंगे सरकार चलती रहेगी। ये प्रॉब्लम थी इसकी। नाउ जो P, जो पीआरएसटीवी के और भी डिमेरिट्स हैं, एक तो पहली बात लो क्या करें इसका, इसका कोई इलाज ही नहीं है, इतना एक्सपेंसिव है, 90 करोड़ वोटर, अगर ये लोग अपनी लिस्टें बनाना शुरू कर दें, 1 मेरा 2 3 4, इसके बाद 5 6 7, हो गया, हो लिया इलेक्शन। 6 महीने लग जाएँगे इलेक्शन को पढ़ने में ही कि लोग कितना भयंकर इलेक्शन हुआ है यहाँ पे, नहीं हो पाएगा। And it does not give any scope for organising by elections. जब बाईपोल होते हैं, जब बाई इलेक्शन होते हैं, अगर कोई सीट वेकेंट हो गई, खाली हो गई, फिर कैसे कराओगे इलेक्शन, है होगा ही नहीं उसमें। Now eliminates intimate contacts between voters and representatives, होगा ही नहीं। अगर एक वोटर के पास अगर लिस्ट जा रही है तो वो तो कह देगा नहीं मेरा 1 है, 1 नहीं है तो फिर कोई भी उतारे 2 3 4 5 6 7, देख लेना जो भी होगा। Now promotes minority thinking and group interest. लोग सोचेंगे भाई या तो मेरा 1 हो, 1 नहीं हो तो 2 हो, 2 नहीं हो तो 3 हो, ऐसे करके आगे उसके नीचे मुझे नहीं, उसके आगे मुझे नहीं जाना, मेरी इतनी ही मेरी प्रायोरिटी है। अब जो सिंगल, जो अपना जो नॉर्मल चुनाव होता है फर्स्ट पास द पोस्ट, उसमें ऐसी प्रॉब्लम होगी नहीं। उसमें तो होगा कि हाँ साहब ये मेरा प्रतिनिधि, ये मेरा एमपी होना चाहिए, जो पढ़ा लिखा भी है, जो सिस्टम समझता है, जिस जो उसको काम करने की जील है, जो काम करना चाहता है क्षेत्र में, तो हम उसको भेजेंगे कि जाओ भैया जाके करो। Now PRSTV increases the significance of party system and decreases that of voter. Voter की हैसियत कम हो गई, पार्टी की अपनी चल रही है, पार्टी की लाइंस पे वोट दिए जा रहे हैं कि साहब 1 2 3 4 5 6 ऐसे करके वोट, वोट चल रहे हैं, नहीं हो पाएगा, नहीं करना चाहिए।
हाउस की ड्यूरेशन, ये इंपॉर्टेंट है। अब यहां से शुरू हो रही है एक कहानी लोकसभा की, राज्यसभा की। जब Parliament का ड्यूरेशन की बात आए, पहली बात तो याद रखना कि जो लोकसभा है, ये लोकसभा ये नॉर्मली पांच साल चलेगी, उसके बाद ये डिसॉल्व होगी। अच्छा ठीक है सर, तो क्या क्या हुआ? 83 क्लॉज 2 कह रहा है Lok Sabha shall continue for five years from the date appointed for its first meeting. अगर लोकसभा चुनी जाती है मान लो आज, तो आज से लेके पांच साल जोड़ लो, इस पांच साल के लिए ये लोकसभा चलेगी। पांच साल होते ही इस लोकसभा को हटना पड़ेगा, नई लोकसभा को आना पड़ेगा, ये ऐसे होगा। पर क्या पांच साल से पहले लोकसभा जा सकती है? क्या अगर संविधान ने कह दिया है पांच साल कार्यकाल है तो पांच साल के पहले कोई लोकसभा खत्म नहीं हुई है? ऐसा नहीं है। नाउ राष्ट्रपति on the advice of PM may dissolve at any time, Lok Sabha को भंग करवा सकते हैं, लोकसभा को घोल सकते हैं, डिसॉल्व कर सकते हैं। बट ये जो होगा, जो एडवाइस दी जा रही है, can not be challenge in court of law. अगर पीएम ने कल को राष्ट्रपति जी के कान में डाल दिया कि ये लोकसभा को हटवा दो, मुझे नहीं, मुझे नहीं मांगता ये लोकसभा, तो ये लोकसभा हटा दी जाएगी। पर पीएम का पहले तो पता हो कि हाँ साहब ये जो पीएम है हाउस के लीडर हैं, मेजोरिटी इनके पास है, मेजोरिटी का सपोर्ट है इनके पास, लेकिन फिर भी ये कह रहे हैं कि ये लोकसभा जो है नॉट नॉट गुड, हटाओ उसको, तो ये लोकसभा फिर हटा दी जाएगी। जब इमरजेंसी लगाई गई है तब उस समय क्या होगा कि period can be extended by parliament for one year at a time for any length of time. याद है इमरजेंसी? अब इमरजेंसी के दौरान क्या होगा कि जो लोकसभा का जो टर्म होगा वो एक एक साल के लिए बढ़ाया जाएगा, एक एक साल के लिए, एक बार में एक ही साल के लिए बढ़ाया जा सकता है, पर कितनी बार भी बढ़वा लो फिर आगे चल के। Now not extending in any case beyond period of six month. जब इमरजेंसी खत्म हो गई तब इमरजेंसी खत्म, अगर मान लो आज इमरजेंसी खत्म होती है तो इमरजेंसी खत्म होने के छह महीने बाद, छह महीने के बाद इमरजेंसी लोकसभा को नहीं रहना पड़ सकता, लोकसभा को जाना पड़ेगा। Not extending in any case beyond period of six months after proclamation has ceased to operate. Emergency खत्म, लोकसभा के पास छह महीने और हैं, लोकसभा को फिर हटना पड़ेगा, नई लोकसभा आएगी। बस ये बोला गया है, ये लोकसभा का टेन्योर की बात है। अब यहां आप देखो first Lok Sabha, second, third, fourth, fifth से लेके सेवनटीन्थ लोकसभा ट्वेंटी नाइनटीन से जो अभी तक चल रही है। अगले साल ये लोकसभा जाएगी और नई लोकसभा आएगी, बस ये बात है। ये हमारा ये हमारा डिसोल्यूशन भी इसमें था, सब कुछ था। आओ चलो राज्यसभा पे। राज्यसभा का जो ड्यूरेशन की बात हुई है, आर्टिकल 83 क्लॉज 1 कह रहा है, क्लॉज 2 में बोला गया था लोकसभा के बारे में, क्लॉज 1 में Rajya Sabha, that is the council of states, house of elders, ये लोग shall not be subject to dissolution. Rajya Sabha is a permanent body, ये परमानेंट बॉडी है, कंटिन्यूइंग चेंबर है, ये नहीं जाएगा कहीं भी। पर इसमें से जो लोग हैं तो वन थर्ड ऑफ मेंबर्स लोकसभा इस ये जो अपने राज्यसभा के वन बाय थर्ड मेंबर्स, एक तिहाई लोग हर दूसरे साल हटा दिए जाएंगे। एवरी, एवरी सेकेंड ईयर ये लोग हटाए जाएंगे। अब ये जो हट रहे हैं लोग, they are eligible for re election and renomination any number of times. आप अगर राज्यसभा तक पहुंच पाए, दैट मींस आप बहुत बड़े आदमी हो, दैट मींस आप अच्छे आदमी हो। तो अगर आप राज-, भाई राज्यसभा में एक बार आ गए तो क्या आप दोबारा नहीं आ सकते? बिल्कुल आ सकते हो। अगर अच्छे आदमी हो, अच्छी जगह पे आए, अच्छी जगह से रिटायर हुए और आप दोबारा आना चाहते हो, most welcome, very very welcome, आ जाओ, फिर से आ जाओ, और दफे आ जाओ, खूब आ जाओ, कोई नहीं रोक रहा आपको। नाउ जो आरपीए 1951 है ये कहता है कि जो टर्म ऑफ ऑफिस होगा of a member of Rajya Sabha वो होगा शैल बी 6 इयर्स। 6 इयर्स हुआ, 1/3 मेंबर्स हर 2 साल में हट रहे हैं, तो ऐसे करके राज्यसभा खुद तो टिकी रहती है। मतलब जो कहते हैं ना ह्यूमन बॉडी 7 साल में, एक कहावत है कि ह्यूमन बॉडी 7 साल में सारे सेल रिप्लेस कर लेती है, धीमे धीमे करके कोई ना कोई सेल हमारे डिसॉल्व होते हैं, नए सेल बन जाते हैं, हमें पता भी नहीं चलता। 7 साल में नया ह्यूमन बॉडी बन जाती है, लेकिन हम तो वही हैं, हम तो वही रहेंगे। तो ऐसे करके राज्यसभा वहीं की वहीं रही। राज्यसभा के लोग बीच बीच में से वन थर्ड, वन थर्ड लोग हर दूसरे साल भग रहे हैं, निकल रहे हैं, फिर लोग जोड़ रहे हैं, पर लेकिन राज्यसभा वहीं की वहीं है, राज्यसभा कभी नहीं गई, राज्यसभा रहेगी। एंड जो भाई संविधान है उसने एम्पावर किया है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को to curtail the term of members chosen in the first Rajya Sabha. ये हुआ था। क्या करें, जब पहली बार राज्यसभा बनी 1951 में, तब हमने बोला कि यार अब जो लोग आए हैं, अगर राज्यसभा को परमानेंट मेंबर रहना है, इसका मतलब ये लोग भी रहेंगे परमानेंट। तो हमने कहा नहीं, ऐसा तो नहीं होगा, क्योंकि 83 क्लॉज 1 कह रहा है कि 1/3 मेंबर हर साल, हर दूसरे साल हट जाए, तो 1/3 कौन होंगे पहली बार हटने वाले? उस समय क्या किया गया, उस समय डिसाइडेड बाय लॉटरी। अब उस समय लोग भले थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हमारे, हमारे राष्ट्रपति जी, उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा देखो मैं फेयर, मैं फेयर करूंगा सबके साथ, ये सारे के सारे 250 लोग आप लोग जितने भी हो, आप में से मैं चुनूंगा लॉटरी से 1/3 लोग कौन से होंगे जो पहली राज्यसभा से रिटायर हो रहे हैं। सॉरी, मजबूरन जाना पड़ेगा, ऑल द बेस्ट, आप दोबारा चुन के आ सकते हो, हमें, हमें उससे अच्छा लगेगा और दोबारा आ जाओ चुन के। पर अभी क्योंकि इस, इस चेन को कंटिन्यू करना है, इस चेन को शुरू करना है, तो हम क्या करेंगे, आप में से कुछ को हम एक बार में रिटायर कर रहे हैं और वो चुने गए लॉटरी के द्वारा। किस्मत फूटी थी जिनकी, वो हट गए बेचारे पहली बार में ही, तो हर दूसरे साल गए, आ गए वो चुन के हट के। Now membership of the parliament, parliament के जो मेंबर्स होते हैं उनकी कुछ क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। यानी कि जैसे क्या, पहली बात तो नागरिक हो, अच्छा ठीक है सर, ये कहां आ रहा है, आर्टिकल 84 में आ रहा है। And must make and subscribe to an oath और affirmation before the person authorised by the election commission. कि ये जो लोग मैं, अ, जो एमपीज हैं, ये लोगों को पहली बात तो नागरिक हों, सही बात है, भारत, भारत के बाहर का आदमी क्यों आएगा हमारी Parliament में, नहीं आ सकता है। नाउ अब ये जब लोग आ रहे हैं तो इनको एक शपथ लेनी पड़ेगी, इनको एक प्रतिज्ञा लेनी पड़ेगी, एक कसम खानी पड़ेगी। और वो कसम कैसी है? To bear true faith and allegiance to the constitution of India, संविधान के प्रति सच, अपनी सच्ची निष्ठा, पूरा कर्तव्य सब कुछ करूंगा। To uphold the sovereignty and integrity of India, ये, ये इनको शपथ देनी पड़ेगी। और शपथ कहां लेंगे ये? ये लेंगे एक ऐसे पर्सन के सामने who is authorised by election commission. Election commission ने ऑथोराइज किया है कि आप शपथ लेके पहले शपथ लो तब मानेंगे आपको। राज्यसभा में यहां पे एज लिमिट है नॉट लेस देन थर्टी और लोकसभा में, अ, एज लिमिट है नॉट लेस देन पच्चीस। मतलब पच्चीस साल से छोटा व्यक्ति तो कहीं नहीं जा सकता चुन के। अगर पच्चीस से तीस की बीच, बीच की एज के हो तो आप खाली लोकसभा में जा सकते हो। तीस की उम्र के ऊपर आप राज्यसभा लोकसभा कहीं भी जा सकते हो। And must possess other qualification as prescribed by parliament. समय समय पे parliament कुछ कुछ ऐसे और क्वालिफिकेशन बताता रहता है कि हमें आपको ये भी प्रॉपर करनी है, आपको ये, आपको ये क्वालिफिकेशन के, आपके पास होनी चाहिए, आपके पास ये हक भी होना चाहिए। ठीक है, बता दिया, बता दिया। नाउ आरपीए एक्ट ने कुछ और बताया, he must be registered as a voter in any constituency in India. ठीक है, इस पे एक बात, एक सवाल आ चुका है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर। सुप्रीम कोर्ट के पास एक क्वेश्चन आया था एंड सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि किसी भी दे-, पूरे देश में किसी भी क्षेत्र में से आपके पास वोट देने का अधिकार आपके पास रहना चाहिए। ऐसा ना हो जाए कि आप वोट देने वाले ही ना रहे, कि आप वोटर ही नहीं रहे। आप अगर रजिस्टर्ड वोटर हो देश में कहीं भी, ठीक है, बस चलेगा, आरपीए एक्ट के अनुसार आप एलिजिबल हो। दूसरा, must belong to the SC और ST community to contest on a reserve seat. साफ बात है, जहां पर रिजर्व सीट है, जैसे यूपी में कुछ सीटें हैं, अभी देखी थी हमने कितनी सीटें हैं प-, पहली वाली यूपी में जो रिजर्व्ड है फॉर एससी एंड एसटीज। तो यहां पे क्या है, इन रिजर्व सीट्स पे लड़ने के लिए आपको रिजर्व तो होना ही पड़ेगा ना ऑलरेडी, तो आपको रिजर्व कैटेगरी में तो आना ही पड़ेगा। तो must belong to the SC community और द एसटी कम्युनिटी, कि हमें जब हमारे पास वो कम से कम उतनी क्राइटेरिया तो हो। नाउ आप चुन तो लिए गए, पर आप डिस्क्वालीफाई भी हो सकते हो, क्योंकि आप ऐसा तो नहीं है कि आप बैठ गए तो बैठ ही गए, आपको तो हटना भी पड़ेगा एक समय के बाद। तो आप यू कैन बी डिस्क्वालीफाइड, आपके पा-, आपका, आपसे आपका सदस्यता छीनी भी जा सकती है। कैसे? वो एक सौ दो बताता है, एक सौ दो क्लॉज वन, वो कहता है अगर आप कोई भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड करते हो under the government of India और any state other than an office declared by the parliament by law, कि आपने ऐसा कोई भी अगर सरकारी ऐसा कोई ऑफिस में आप ऑलरेडी हो, मान लो आप इंडियन ऑयल के बोर्ड ऑफ गवर्नर में आप बैठते हो, तो आप थोड़ी फिर आप एमपी रहोगे, नहीं नहीं, फिर आपको हटना पड़ेगा, फिर आप चले जाओगे। अनसाउंड माइंड के हो, थोड़ा सा आपका अगर यहां से मामला ठीक नहीं है और आपका ऊपरी जो माला है वो थोड़ा सा हिल चुका है, दैट मीन्स कि आप लोगों को कैसे प्रतिनि-, आप लोगों का कैसे भाई रिप्रेजेंटेशन कर पाओगे, आप लोगों को रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हो लोकसभा में या रा-, भाई राज्यसभा में, अगर आप इस तरीके से आपका कुछ हो गया है तो। And stand so declared by a competent court, अगर किसी कोर्ट ने ही करार कर दिया कि ये जो फलाने व्यक्ति हैं, ये फलाने व्यक्ति अब अनसाउंड माइंड के हैं, अब इनका थोड़ा सा थोड़ा सा फ्यूज जो है वो हिल गया है। सो अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट, कि आप बैंकरप्ट तो नहीं हो, पता चले आप, आपके पास कुछ भी नहीं है, आप कैसे लोगों की जिम्मेदारी लेके आने लग गए हो, आपकी सॉल्वेंसी कैसी है, सॉल्वेंसी चेक करी जाती है, सॉल्वेंसी कि आप सॉल्वेंट हो कि नहीं। तो not a citizen of India, लो अगर आप एमपी चुन के गए और आपने जाके कनाडा की आपने जाके कनाडा की नागरिकता ले ली, काम खत्म आपका। फिर आप जब कनाडा के नागरिक हो गए तो आप हमारी लोकसभा में कैसे बैठ सकते हो? नहीं बैठ सकते हो। Not a citizen of India और has voluntarily acquired the citizenship of a foreign state और is under any acknowledgement of allegiance और adherence to a foreign state. के जब आप दूसरे किसी राष्ट्र के लिए बातें कर रहे हो, दूसरे किसी राष्ट्र की आपने एक्नॉलेजमेंट ले ली, दूसरे किसी राष्ट्र की नागरिकता ले ली और वहां के इंटरेस्ट की बातें कर रहे हो, तो हमारे तो रहे, आप हमारे तो रहे नहीं, जाओ वहीं जाओ आप, अब हमारे ना एमपी रहोगे ना देश के नागरिक रहोगे, बाय, ऐसे हो जाएगा। Disqualified under any law made by parliament, कि अगर parliament ने कोई लॉ बना रखा है और आपने उसी को तोड़ दिया जिसकी वजह से आप ऑलरेडी डिस्क्वालीफाई हो रहे हो, तो वैसे डिस्क्वालीफाई हो ही गए ना, अब क्या बचा। आरपीए 1951 एक्ट, ये फोटो स्पेशली लाई गई है क्योंकि ये करंट अफेयर का पार्ट बन रहा है। नाउ अब देखते हैं इसको क्या है। अगर आप गिल्टी पाए गए एक ऐसे सर्टेन इलेक्शन ऑफेंसेस और कर, और करप्ट प्रैक्टिसेस के, कि ऐसी कोई आपने हरकतें करी हैं, ऐसी कोई आपने भ्रष्ट काम किए हैं, कोई आप अगर गिल्टी, अगर आपके गिल्ट ऑब्टेन हो गई, कन्विक्शन अगर आ गया, मतलब अभी तक तो कई बार ऐसा होता है हम नेताओं के खिलाफ केसेस देखते हैं, कोर्ट केस चल रहे हैं इनके ऊपर, अगर फाउंड गिल्टी, वर्डिक्ट आ गया कोर्ट का, अगर कोर्ट का फैसला आ गया और आपका अपराध दिख चुका है, कन्विक्ट हो गए हो आप, तब आप इलेक्शन ऑफेंसेस के, किसी आपने कोई इलेक्शन में कोई ऑफेंस किया है, कोई करप्ट आपने प्रैक्टिस करी है, a person who has been convicted of an offence resulting in imprisonment for two और मोर इयर्स, अगर आपने कोई ऐसा काम किया है जो जिसकी वजह से आपके ऊपर जो सजा मिलेगी सर, कोर्ट के द्वारा वो दो साल या उससे ज्यादा होगी, तो आप ऑटोमेटिकली एमपी नहीं रहोगे। हेंस द केस, हेंस अभी ये केस आपके सामने चल रहा है और ये केस अभी और चलेगा आगे। Now failing to submit an account of election expenses within the required time, कि आपने इलेक्शन में जो खर्चे किए थे, आपने जो इतना सारा जो खूब आ, खर्चा किया है, कैंपेन किया है, आपने उसका ब्यौरा नहीं दिया है, तो भी आप बाहर चले जाओगे। Person has an interest in government contracts, works और सर्विसेज, मतलब आपका काम है पैसा कमाना, आप लोगों की सेवा करने तो नहीं आए हो, ठीक है। अगर आपने ये सब कामों में हाथ बटाया है, ये सब कामों में आपका आपका इंटरेस्ट है, तो छोड़ दो, फिर एमपी क्यों बन रहे हो, वही काम कर लो जाके। Now a director, managing agent और holds the office of profit in a corporation in which the government owns at least 25% share. That means ऐसी कोई सरकारी पीएसयू, ऐसी कोई सरकारी, ऐसा कोई पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज, कोई बैंक, कोई नवरत्न कंपनी जिसमें जैसे कोल इंडिया, जैसे स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जैसे गेल, इंडियन ऑयल, ओएनजीसी, तो ये सारी कंपनियाँ हैं, कॉर्पोरेशंस हैं जिनमें सरकार की हिस्सेदारी है। अब ऐसी कोई कंपनी जो कि जिसका कि जिसमें 25% से ज्यादा सरकार की हिस्सेदारी है, मतलब सरकार में, अ, 1/4 से ज्यादा की ओनर है, तो इसका मतलब है अगर ऐसी किसी कंपनी में आप डायरेक्टर हो, कोई मैनेजिंग पोजीशन पे हो, कोई ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड कर रहे हो, तो भी आप एमपी नहीं रहोगे। Person has been dismissed from government services for corruption और डिसलॉयल्टी टू द स्टेट. अगर आप सरकारी सेवाओं में थे ऑलरेडी और आप डिसमिस किए गए इन वजहों से, भ्रष्टाचार, डिसलॉयल्टी, कि आप देश के प्रति आपकी कोई वफादारी नहीं है, that means you are MP तो नहीं हो अब आप। Convicted for promoting enmity between different groups और द ऑफेंस ऑफ ब्राइबरी, के रिश्वतखोरी, ऐसी कोई, ए, आपस में दुश्मनी बढ़वाना, आपस में कोई रंजिशें करवाना, अगर ऐसे में आप पाए गए, आउट, बाहर आप भी गए। प्रीचिंग और practising social crimes like untouchability, dowry, sati, ये अगर ऐसे कुछ आपने काम करवाए, छुआछूत वाले काम, दहेज वाले काम, सती वाले काम, अगर ऐसी कोई आपने ये जो भाई ऐसे सती केसेस, ये वाले केस, अगर ऐसे आप कोई बातें बता रहे हो लोगों को या प्रैक्टिस करवा रहे हो, that means out, over, done, आप, आपके लिए नहीं है ये MP. Now question of disqualification, भाई डिस्क्वालिफिकेशन का क्वेश्चन कहां जाएगा, किसके पास जाएगा? तो आर्टिकल 103 कह रहा है if any question arises as to whether a member has become subject to disqualifications, the question shall be referred to the for the decision of the president and his decision shall be final. राष्ट्रपति जी के पास ये क्वेश्चन जाएगा कि क्या ये जो एमपी आए हैं जिनके खिलाफ हमने ऐसा कोई मामला देख लिया, ये वाला मामला, ये सारे के सारे, तब इसका मतलब है कि ये वाले जो क्वेश्चन अगर उठ के आ गए किसी एमपी के अगेंस्ट और इस एमपी को डिस्क्वालीफाई करना है, तो एमपी को डिस्क्वालीफाई करने का जो क्वेश्चन जा रहा है वो जाएगा राष्ट्रपति जी के पास। अब राष्ट्रपति जी ऑब्टेन करेंगे ओपिनियन ऑफ इलेक्शन कमीशन, और इलेक्शन कमीशन की ओपिनियन लेने के बाद वो वो अपना, वो अपना फैसला देंगे। नाउ इलेक्शन कमीशन की जो ओपिनियन है बाइंडिंग है, साफ बात है, वरना ओपिनियन क्यों ही ले रहे हो, छोड़ दो फिर। And shall act according to such opinion. क्या करें, ठीक है। अब जब इलेक्शन कमीशन की ओपिनियन आ गई कि हाँ सर हमने फाइंड कर लिया है और जो मुद्दे हैं वो सही हैं और इन्होंने कई सारे ब्राइबरी वाले काम किए हैं, कई इन्होंने ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड किए हैं, इनके नाम पे कई बहुत सारे सरकारी कॉन्ट्रैक्ट हैं, ये हैं वो हैं, इसका मतलब ये एमपी करप्ट है, ये एमपी जो है ये गिल्टी है, ये एमपी के पास बहुत सारी ऐसी, आ, खूबियां हैं जो इनको जो इनको डिस्क्वालीफाई कर रही हैं, तो इनको हटवा दो। अब अगर आपने आयाराम गयाराम वाला काम कर दिया, अगर आपने डिफेक्शन वाला काम किया है, दैट मींस 102 क्लॉज 2 आपसे मिलेगा। 102 क्लॉज 2 आपसे कहेगा a person shall be disqualified for being a member of either house of parliament if he so disqualified under the 10th schedule.
ADL, anti defection law, ADL में आ जाएगा हमारा under the ADL, AD, ADA 1985। A person can be disqualified if the person ये, ये, ये काम कर दे तो voluntarily gives up membership of political party on whose ticket he or she got elected. जीते हो एक पार्टी से, चुन के बैठ गए आप जाके लोकसभा में, वहाँ जाके कह रहे हो कि नहीं नहीं मैं तो उस पार्टी का अब नहीं रहा, मैं चला यहाँ से, मैं जा रहा हूँ फलानी पार्टी में। अरे तो आ, तो जीते क्यों, लड़े क्यों उस पार्टी से फिर? तो आपने गलत काम किया है। ये दिस मींस यू डिफेक्टेड, कि आप डिफेक्ट कर गए दूसरी पार्टी की तरफ, यू आर डिस्क्वालिफाइड, आउट, ये नहीं चलेगा। वोट्स और abstains from voting in house contrary to what direction issued by such a political party. Party ने आपको बोला था कि आपको सुबह जाना है भाई 11 बजे, एक बहुत इंपॉर्टेंट बहस होनी है, आपने कहा ठीक है 2 बजे से होगी तब जाऊँगा। पार्टी कह रही है तुमसे बोला है 11 बजे जाओ, 11 बजे जाओ ना, आप बोला नहीं नहीं मैं 2 बजे जाऊँगा। दैट मीन्स अब आप पार्टी के नहीं रहे, आप पार्टी से ऑलरेडी डिफेक्ट कर चुके हो, बस खाली नाम के लिए पार्टी में हो, आपका एक पैर ऑलरेडी बाहर हो, हो चुका है पार्टी के, तो जाओ फिर, रुको ही क्यों, अब नहीं जाओ यहां से। अब चले गए एक बार, that means you defected, that means you are disqualified. साफ बात। An independently elected member, member joins any political party. कई ऐसे मेंबर, कई ऐसे एमपीज हुआ करते थे पहले, कई ऐसे एमएलए होते थे जो क्या करते थे, निर्दलीय जीत गए। निर्दलीय मतलब किसी पार्टी के नहीं है, कोई बहुत बड़ा अपने जिले का सूरमा है, बड़ा उद्योगपति है, बड़ा कोई गवा-, कोई लाट साहेब है, तो ये क्या किए, ये इन, ये निर्दलीय जीत गए, कोई पार्टी का कैंडिडेट इनके आगे वोट नहीं ला पाया, बड़े पुराने अपने शहर के नेता थे, ये थे वो थे। अब जीतने के बाद ये जीते निर्दलीय, फिर ये वहाँ जाके बोले कि ऐसा है आप मुझे दे दो 2 करोड़ रुपए, मैं आपकी पार्टी में आ जाऊँगा। इसका मतलब यार ये तो चीटिंग है यार, ऐसे थोड़ी होगा। तो अगर आपने ऐसा किया that means you are out. A nominated member of house joins any political party after the expiry of 6 months from the date on which he takes his seat. अच्छा, क्या हुआ ये? जो नामांकित मेंबर होते हैं, नॉमिनेटेड मेंबर्स, लोकसभा में तो रहे ही नहीं खैर, तो राज्यसभा में जो मेंबर्स हैं, मान लेते हैं ये लोग लोकसभा, ये लोग गए राज्यसभा में, यहाँ पे जाके इन्होंने बोला कि हम देखो अभी पार्टी के तो नहीं थे, पर हमको बैठे हुए 6 महीने हो चुके हैं, और 6 महीने में हमने किसी पार्टी से दोस्ती कर ली, ज्यादा हमारी बातचीत शुरू हो गई, हम उस पार्टी के साथ जुड़ना शुरू हो गए। दैट मीन्स हमने उस पार्टी का हाथ पकड़ लिया है, जबकि हम चुने गए थे, हम तो चुने भी नहीं गए थे, हम तो खाली नामांकन होके गए थे। आदित्य सर अगर आपके नॉमिनेट होके जाएँ फॉर, फॉर राज्यसभा, और मेरे, अ, social service, arts, literature, science, इन फील्डों में मेरी महारत है, मैं पारंगत हूँ, और मुझे जाके भेजा गया कि मैं एमिनेंट पर्सन हूँ, मेरे पास बहुत ज़्यादा नॉलेज है, मैंने वहाँ जाके किसी पार्टी से हाथ मिला लिया, मैंने कहा सर मैं हूँ, डोंट वरी, मैं रहूँगा आपके साथ। That means I have committed an offence. Offence कौन सा? डिफेक्शन का, और मुझे हटा दिया जाएगा। A nominated member of a house joins any political party after the expiration of 6 months from the date on which he takes his seat. अगर आपने सीट ली और 6 महीने के बाद आपने किसी पार्टी का हाथ मिला लिया, मतलब आप किसी और के हो चुके हो।
आप वो नहीं रहे जो जिसको जिसको बिठाया गया था, आप चेंज हो चुके हो। Now question of disqualification for defection, जब ये डिफेक्शन वाला क्वेश्चन जाएगा, ये क्वेश्चन जाएगा chairman in the case of Rajya Sabha के पास and speaker in the case of Lok Sabha के पास, इनके पास ही जाएगा और ये डिसाइड करेंगे। अब कि हो तो होलोहान केस हुआ था 1992 में, यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि चेयरमैन और या स्पीकर जो भी हो, इनका डिसीजन इन दिस रिगार्ड, जो डिसीजन ले रहे हैं, is subject to judicial review. Decision लेने दो इनको, डिसीजन लेंगे ये, क्योंकि यही उस हाउस के सबसे बड़े ऑफिसर हैं। अब ये डिसीजन ले रहे हैं, क्या ये सही तरीके से ले रहे हैं, क्या ये लॉजिक सही था इनका, क्या इन्होंने कोई आ, इन्हें कोई भेदभाव तो नहीं था, कोई ईर्ष्या तो नहीं थी, कोई इल विल तो नहीं थी। तो ये सारी बातों को चेक करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ऐसा है, इनका डिसीजन भले ही होता रहे, पर डिसीजन जो होगा इस सब्जेक्ट टू जुडिशियल रिव्यू। इस पे फिर जुडिशरी कभी भी इसको क्वेश्चन को उठा सकती है कि इन्होंने ऐसा काम क्यों किया, क्या कर दिया इन्होंने। अब हाउस की सीट्स अगर खाली हों कैसे होगी, तो हाउस की सीट्स को वेकेट कैसे किया जाएगा, वैकेंसी कैसे आएगी, ये तब आ जाएगी जब डबल मेंबरशिप, डबल मेंबरशिप मतलब हाउस की वैकेंसी तब हो सकती है जब आरपीए एक्ट के अनुसार आपके पास दो मेंबरशिप हो। कैसी कैसी, if elected to both houses, अगर आप दोनों हाउस के लिए जीत गए। लो आदित्य सर इतने ज्यादा होशियार आदमी है कि आदित्य सर ने क्या किया, ऐसे जादू चलाया कि वो राज्यसभा के मेंबर भी हो गए, लोकसभा के मेंबर भी हो गए। अब मुझे यह बताना पड़ेगा दस दिन के अंदर कि मैं कौन से हाउस में जाना चाहता हूं। अगर मैंने नहीं बताया दैट मींस मेरी राज्यसभा की सीट चली जाएगी और मैं ऑटोमेटिकली लोकसभा का मेंबर बना दिया गया। मैं इतना बड़ा अच्छा आदमी था कि मैं दोनों जगह जीत चुका हूं। अब मेरे पास ये ऑप्शन है कि मैं बताऊं बस दस दिन के अंदर मुझे जाना है लोकसभा में या मुझे जाना है राज्यसभा में। मैंने अगर नहीं बताया, राज्यसभा की सीट गई मेरी, मुझे ऑटोमेटिक लोकसभा में ही बैठना पड़ेगा। नाउ अगर सिटिंग मेंबर जो है is elected to other house, seat in the first house falls vacant. साफ बात है, आप लोकसभा के मेंबर थे, किसी तरह आप इतने बड़े आदमी बन गए, लोगों ने आपको उठा के उठा के बना दिया दूसरे हाउस का मेंबर, तो मेरी ऑटोमेटिकली पहले वाले हाउस की मेंबरशिप हटा दी गई, क्या करूं मैं। Now if elected to two seats in in a house, अगर मैं एक ही लोकसभा में दो जगह से जीत गया, ऐसे कई कैंडिडेट्स होते हैं हमारे यहाँ जो इंडिया में दो तीन जगहों से लड़ते हैं। नाउ क्या होता है कि ऐसे केस में क्या करना पड़ता है, both the seats become vacant if not intimated, if exercise option for one. अगर नहीं लिया किसी का भी, एक का भी हमने फैसला, मान लो मैं जीत गया आ, दो जिलों से और मैंने बोला कि मैं जिला ए से भी जीता हूं, जिला बी से भी जीता हूं, मैं दो सीट पे बैठूंगा। लोग कहेंगे सर आप एक ही हो, दो सीट पे बैठ के दिखाना जरा हमें कैसे बैठोगे। मैं कहूंगा यार मेरी दो सीटें हैं, तो बोलेंगे नहीं नहीं नहीं, आपको एक सीट ही रखनी पड़ेगी, एक सीट छोड़नी पड़ेगी, तो एक सीट मेरी हो जाएगी कोई सी भी। अब यहाँ पे क्या होगा, अगर मैं नहीं बताऊँ, मैं नहीं बता रहा, मैं नहीं बताऊँगा कौन सी सीट, मुझे, मुझे दोनों जगह के लोग ज्यादा अच्छे लगते हैं, तो मेरी दोनों सीटें गई, both the seats become vacant if not exercise the option for one. अगर मैंने एक का नाम नहीं लिया तो मेरी दूसरी जगह से भी सीट चली जाएगी, ये ऑप्शन है। If a person becomes both a member of parliament and Vidhan Sabha, अगर दोनों जगह के मेंबर बन गए, एमएलए बन गए, एमपी बन गए, तब ऐसे में क्या होगा, the seat in parliament becomes vacant if not resigned from the state, state legislature within 14 days. जैसे अखिलेश जी अपना इस्तीफा दे रहे हैं स्पीकर ओम बिरला जी को, लोकसभा के स्पीकर को, तो क्यों दे रहे हैं? क्योंकि अखिलेश जी, आजम खान जी, इन लोगों ने रिजाइन किया था from Lok Sabha after being elected as MLA. ये बने यूपी में विधानसभा के एमएलए, ऑलरेडी एमपी थे लोकसभा के, तो ये जाके इन्होंने बोला कि सर ऐसा है, हम भले ही लोकसभा के एमपी थे, पर क्योंकि हमारी लखनऊ हमें, हमको जाके बैठना है, हम दिल्ली बार बार नहीं आ सकते, हमको एमएलए ही रहना है, हमारा स्टेट में हमारी पॉलिटिक्स चलती है, तो हम एमपी आके क्या करेंगे यहाँ पे आके दिल्ली में, तो एज ए एमपी, हम एज ए एमपी नहीं रहना चाह रहे हैं, हम जा रहे हैं अपने लक्ष्य, हम जा रहे हैं अपने लखनऊ। तो इन लोगों ने दिया स्पीकर को अपना इस्तीफा। इन्होंने बोला कि सर ये रहा हमारा इस्तीफा, हम अपनी सीट को कर रहे हैं वेकेट, हम छोड़ रहे हैं सीट को, इस सीट पे आ गई वैकेंसी, आप करवा लो इस पे इलेक्शन दोबारा से, bye. Now according to prohibition of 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 membership rules 1950, इसके तहत ये रूल बना है कि अगर कोई शख्स दो जगह का मेंबर बन गया, एमपी बन गया, एमएलए बन गया, तब उसको अपना बताना पड़ेगा कि साहब मैं एमपी, एमपी रहना, अब मैं एमपी रहना चाह रहा हूं। अगर 14 दिन के अंदर नहीं बताया तो एमपी नहीं रहेंगे वो, ठीक है, ये हो जाएगा। अब इसके आगे चलो, फिर आएँगे हमारे एक और मुद्दा है, disqualification. If subject to any disqualify, any, any disqualification, जो वैकेंसी हुई, पहली वैकेंसी तो इस वजह से हो रही है, ये वजह थी कि कहीं और जाके चुन लिए गए, डबल मेंबरशिप की बात हो रही है। अब डबल मेंबरशिप के आगे और क्या तरीके हैं? दूसरे तरीके ये हैं, डिस्क्वालीफाई ही हो गए। लो, जब डिस्क्वालीफाई हो गए, एमपी नहीं रहे, तब एमपी नहीं रहेंगे तो उस सीट पे कोई तो आएगा, जब आएगा तब आएगा, लेकिन वो सीट अब खाली है, तो सीट हो गई vacant. If subject to any disqualification specified in the constitution और आर आरपीए और on the grounds of defection under the tenth schedule. अगर भाई डिफेक्शन हुआ, आरपीए एक्ट का उल्लंघन हुआ, संविधान का उल्लंघन हुआ, किसी भी तरीके से अगर आप एमपी नहीं रहे, दैट मींस बाय वैकेंसी आ चुकी है, जाए यहाँ से, आपने खुद ही इस्तीफा दे दिया। A member may resign by writing to the presiding officer of the house. Lok Sabha के स्पीकर या राज्यसभा के चेयरमैन, किसी को भी आपने अपना इस्तीफा दे दिया, मैंने कहा सर मेरे मुझसे नहीं हो रहा है, मैं जा रहा हूँ, तो इसका मतलब आपने अपनी सीट वेकेट कर दी, छोड़ दी। तीसरा एब्सेंस, अगर आप 60 दिन तक किसी मीटिंग का भागीदार नहीं रहे, किसी मीटिंग में नहीं आए किसी हाउस की, that means without permission the seat falls vacant. क्या आपने ना परमिशन ली थी, आपने कुछ नहीं बताया, आप चले गए लंदन घूमने, आ रहे हो 3 महीने बाद, तब तक पता चला कि आप मेंबर नहीं रहे लोकसभा राज्यसभा के, हो गया आपका बाय। क्योंकि जब आपने बताया नहीं अपने बॉस को, अपने क्लास के मॉनिटर को, अपने क्लास टीचर को कि मैं छुट्टी पे जा रहा हूं, मैं काम पे नहीं आ सकता, और उस समय तक मीटिंगें चल रही हैं, काम चल रहा है, खूब चल रहा है, और आप 60 दिन तक अगर आप नहीं आए ऑफिस में, ना आपने सूचित किया, कुछ किया, that means you are out, आप हो ही नहीं हमारे पार्ट, होते तो हम होते बता के जाते। अब तीसरा, सॉरी पांचवा, कुछ और भी केस होते हैं। If election is declared void by the court, अगर आपका चुनाव गलत हो गया हो, अगर आपका चुनाव में कुछ गड़बड़ी निकली, आपका चुनाव ठीक नहीं है। If expelled by the house, अगर हास ने, अगर सदन ने आपको भगा दिया, जाओ यहां से, चलो छोड़ के जाओ अपनी सीट यहां से, जाओ अभी, ऐसे गुस्से में आपको भगा दिया गया, एक्सपल्शन हो गया आपका। If elected to office of president, अगर आप राष्ट्रपति बना दिए गए। If elected to the, if आप गवर्नर साहब बना दिए गए, that means अब आप एक ऑनरेरी पोजीशन पे हो और बड़ी पोजीशन पे हो। अब आप एमपी क्या करोगे, छोड़ दो एमपी, एमपी सीट छोड़ो, अब ऊंची जगह पे जाओ। Now his oath और affirmation, a member of parliament swears, जब ये अपनी शपथ लेते हैं तो ये बोलते हैं to bear true faith and allegiance to the constitution of India. Sorry थोड़ी मेरा गला ठीक नहीं है। सो, संविधान के प्रति सच्ची निष्ठा, सच्ची श्रद्धा, सच्ची आस्था, सब कुछ रखूंगा। To uphold the sovereignty and integrity of India. Now to faithfully discharge the duty upon which he is about to enter, कि जो जिम्मेदारी मुझे मिलेगी, चाहे वो एमपी लैड स्कीम हो, एमपी लैड स्कीम पता है, एमपी लोकल एरिया डेवलपमेंट, ये। Now a person is liable to a penalty of rupees 500 for each day if he sits or votes as a member in a house before taking or subscribing the oath, oath or affirmation. अगर शपथ नहीं ली, बैठे हुए हो लोकसभा में, शपथ नहीं ले रहे हो, तब तक आपको हर दिन आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी 500 रुपए पर दिन के हिसाब से, आपकी तनख्वाह से कटेगा या आपको जाके भरना पड़ेगा पेनल्टी, वहां पे जाके फाइन भरना पड़ेगा। When he knows that he is not qualified or that he is disqualified for its membership. पता है कि नहीं चुनवा, नहीं चुनवा पा रहे हो खुद को लोकसभा में जनता के द्वारा, लेकिन बैठे पड़े हो। वही, वही वाला किस्सा, पीएम ने बना दिया मुझे मैं, अ, भाई अपना लॉ मिनिस्टर, अब मेरे पास 6 महीने हैं अपनी सदस्यता पाने के लिए। अब मैं जानता हूं कि आई एम नॉट क्वालिफाइड, मैं लोकसभा का मेंबर नहीं बन सकता हूं, पर तब भी जाके बैठा पड़ा हूं मैं, लग जाएगा फाइन, ठीक है, फिर लगाया जाएगा। या मैं डिस्क्वालिफाइड हो चुका हूं लेकिन तब भी जाके बैठ जाता हूं वहां जाके, मैं रोज बैठ रहा हूं वहां जाके, तो रोज लग, तो फिर रोज फाइन भी लगेगा मेरे ऊपर। Now when he knows that he is prohibited from sitting और voting in the house by virtue of any parliamentary law, मुझे पता है कि मैं इस हाउस में मुझे नहीं बैठना चाहिए, कुछ मजबूरियां हैं, कुछ संविधान ने कुछ भाई parliament ने कोई ऐसा लॉ बना रखा है, अब उसकी वजह से अगर मेरे ऊपर ये बैन है कि मैं इस हाउस में ना जाऊं या मैं इस हाउस में जाऊं वोट ना दूं, और जाके मैंने वोट भी दे दिया, तब भी लगेगी पेनल्टी लगेगी मेरे ऊपर, ये लगनी पड़ेगी, ये जरूरी भी है, नहीं तो ऐसे ऐसे राउडी लोग हैं मानते ही नहीं है। अब इनकी सैलरी अलाउंस की बात करो, बहुत ज्यादा आपको इसमें फिगर्स नंबर्स नहीं याद रखने हैं कि लोकसभा के स्पीकर कितनी सैलरी होती है, एमपी की इतनी होती है, ये होती है। आप ये जान लो कि खाली Parliament ही है जो टाइम टू टाइम ये डिसाइड करता है कि एमपी की सैलरी कितनी होनी चाहिए। 54 में क्या हुआ था, Parliament ने ये एक्ट बनाया था, salary allowance and pension of members of parliament act, बस ये पता है। इसके बाद 76 में parliament has provided pension to the members, फिर ये भी शुरू हो गई थी, पेंशन देना शुरू हो गया था, बात खत्म हो गई। इसके बाद आप देखोगे हमारे यहाँ सैलरी 1 लाख से शुरू होती है और इसके बाद सैलरी आगे जाती है 4 लाख तक, ठीक है। तो ये हाउस के मेंबर्स के लिए है ये। अब ये हाउस के मेंबर्स, स्पीकर, इन सब के लिए है। नाउ ये प्रिसाइडिंग ऑफिसर हैं जो Parliament के दोनों हाउसेज में हाईएस्ट ऑफिसर बनाए जाते हैं। लोकसभा में हमारे स्पीकर होते हैं हाईएस्ट, राज्यसभा में हमारे चेयरमैन होते हैं हाईएस्ट। अब इनके नीचे होते हैं डेप्यूटी स्पीकर, इनके नीचे होते हैं डेप्यूटी चेयरमैन। हमारे यहां राज्यसभा में और एक चीज होती है पैनल ऑफ वाइस चेयरपर्सन्स, और यहां पे होते हैं पैनल ऑफ चेयरपर्सन्स। यहां पे डेप्यूटी स्पीकर को हमको, हमारे को ये नॉलेज है कि जो वेकेंट सीट रही है ये पिछले 4 साल से, इसका मतलब ये नहीं है कि कोई एमपी है जो वेकेंट है, नहीं, हमने इन 550 लोगों में से चुना पहले एक स्पीकर, फिर उन स्पीकर के साथ हमको चुनना चाहिए था एक और डेप्यूटी स्पीकर जिसका हमने अभी तक तो चुनाव नहीं करवाया, ठीक है, नहीं करवाया, नहीं करवाया। अब इसके बाद हमें यह देखना है कि इनकी अथॉरिटी क्या है, इनकी पावर्स क्या है, इनके फंक्शन क्या है, क्या क्या काम करते हैं ये। तो पहले जानते हैं लोकसभा के बारे में। जो लोकसभा के स्पीकर होते हैं ये क्या करते हैं, इनका पहले इलेक्शन देखो, कब आए ये, क्यों आए ये, कैसे आए ये। तो ये इलेक्ट हुए हैं by the Lok Sabha itself. Lok Sabha ने इन 550 लोगों ने अपने आप आपस में बैठ के चुनाव, इनका चुनाव किया है और बोला है कि सर अब से आप हो हमारे क्लास के मॉनिटर, जाके बैठो ऊपर। तो elected by the Lok Sabha from amongst its members only, कोई बाहर से नहीं आ सकता है, लोकसभा का मेंबर ही होगा जो लोकसभा का स्पीकर बनेगा। As soon as may be after its first sitting, जब भी नई लोकसभा मिली, अब अगले साल चुनाव है, चुनाव होंगे मान लीजिए मई में, फिर मई के रिजल्ट आएंगे जून में। अब क्या होगा, जुलाई में रिजल्ट, इस रिजल्ट के बाद पहली बार लोकसभा जाएगी। लोकसभा जब ये जाएगी तब वहां पे पहली बार ये लोग बैठेंगे और बात करेंगे कि हम में से कोई बनना चाहिए स्पीकर। पहला स्पीकर कौन है, तो लोग बोलेंगे कि अभी तो पहले जो वरिष्ठ है पहले उनको बना देते हैं सबसे बड़े, आप वरिष्ठ साहब हो, आप ऊपर जाके बैठ जाओ और आप बताओ हम में से कौन चुना जाएगा।
वोटिंग करनी है हमको, ठीक है, फिर उनको, फिर उनको बना के, फिर, फिर उनको स्पीकर बनाया जाएगा पांच साल के लिए। तो speaker remains in office during the life of the Lok Sabha, कि जितनी लोकसभा जितने दिन चलेगी लोकसभा के स्पीकर भी उतने ही दिन चलेंगे, ठीक है। Now he has to vacate his office earlier in any of the following three cases. ये ऐसे कुछ केस हैं जहां पे इनको अपनी सीट पहले छोड़नी पड़ सकती है। कैसे? If he ceases to be member of the Lok Sabha, Lok Sabha के मेंबर ही नहीं रहे तो स्पीकर बन के कैसे, तो स्पीकर कैसे बन सकते हो आप? दूसरे, if he resigns by writing to the deputy speaker, ठीक बात है। If he is removed by resolution passed by a majority of all the then members of the Lok Sabha, that is effective majority. Effective, यहां पे क्या बात हो रही है? यहां पे हो रहा है इनको गद्दी से उतारने की बात हो रही है। अब यहां पे बोला जा रहा है कि या तो ये मेंबर नहीं रहे लोकसभा के, कुछ ऐसा इन्होंने काम कर दिया कि इनकी एमपी सदस्यता ही भंग हो गई, नहीं रहे अब ये। दूसरा, इन्होंने खुद इस्तीफा दे दिया अपने से जूनियर को, डेप्यूटी स्पीकर को, कि ले भैया तू संभाल, मैं चला। तीसरा, जब पूरी लोकसभा खड़े होकर कह दे आउट, हमें नहीं चाहिए आप, ठीक है, तब ये हो सकता है। लेकिन ये तब होगा जब resolution can be moved only after giving 14 days advance notice, कि जब इनको एक एडवांस नोटिस दिया जाए 14 दिन का, कि sir I am sorry, we are sorry, but आपके खिलाफ एक आने वाला है रेजोल्यूशन जिसमें हम आपको हटवा रहे हैं। और इफेक्टिव मेजोरिटी माने उस समय लोकसभा के जितने मेंबर्स हैं वो सारे के सारे मेंबर्स उसमें से मेजोरिटी बोले कि सर हमको ये आदमी नहीं चाहिए, हमको ये शख्स नहीं चाहिए अपना एज अ स्पीकर, हमें कोई और लाके दो, तब ये हटा दिए जाएंगे। स्पीकर का जो ऑफिस है वो वेकेंट भी हो सकता है, और जब वेकेंट होगा तब Lok Sabha will elect another member to fill the vacancy, क्योंकि क्लास मॉनिटर तो चाहिए ही चाहिए, वरना ये तो वो एमपीज हैं, वो एमएलएज हैं जो पता नहीं क्या क्या कर बैठे हैं। तो ये जरूरी है कि एक ऐसा ऊपर, इनके ऊपर एक अथॉरिटी हो, एक ऐसा शख्स हो जो ये बात करे कि इनसे काम कैसे करवाना है, कि इनको कैसे इनको, आ, अपने डिसिप्लिन में रखना है, इनको कैसे इनको एक टो करानी है लाइन, तो ये जरूरी है। Now date of election of the speaker is fixed by the president, कि राष्ट्रपति जी बता देंगे एक काम करो, अब आप लोग मिल लिए हो, अब आप लोग इतने सारे इकट्ठे हो गए हो, परसों के दिन आप लोग चुन लेना अपना स्पीकर। नाउ व्हेन ये वो जो रेजोल्यूशन होगा जिनको इनको हटाने के लिए, for the removal of speaker is under consideration, उस समय स्पीकर कैन नॉट प्रिसाइड, स्पीकर उस समय नहीं जा सकते, उस समय अपने स्पीकर की गद्दी पे नहीं बैठ पाएंगे वो। उस समय उनको बोला जाएगा आप ही के खिलाफ चल रहा है, आपको हटाने की प्रक्रिया, अब आप बैठोगे ऊपर, नहीं नीचे आओ, नीचे बैठो। और इनको बोला जाएगा कि आप नीचे आके बैठो, नॉर्मल जैसे बाकी सारे साढ़े पांच सौ लोग बैठे हैं ऐसे ही आप भी बैठो, आप बोल सकते हो, अपना, अपना, अपना पक्ष रख सकते हो, आप हाउस की प्रोसीडिंग का हिस्सा ले सकते, हिस्सा बन सकते हो, पर आप वोट नहीं दोगे।
Vote in the first instance and not in the case of an equality of votes. कई बार आप आग, आप अभी आगे देखोगे कि कैसे स्पीकर कभी-कभी टाई तोड़ते हैं। टाई माने जब यस और नो वाले लोग एकदम बराबर हो जाते हैं, तब स्पीकर का एक वोट काम आ जाता है। तब आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप अपना पक्ष रखोगे, हम कहेंगे हाँ ठीक है मैं स्पीकर हूं, मुझे हटाने जा रहे हो, मेरा बात तो सुन लो, क्यों हटाने जा रहे हो। तो ये फिर इनसे पूछा जाएगा हाँ साहब अपना, अपना डिफेंस लाओ, अपनी बात बताओ, क्या आपको रखेंगे ना रखें, फिर ये अपनी बात रखेंगे। उस लोकसभा का ये उस समय अपनी उस हाउस की प्रोसीडिंग का पार्ट भी रह सकते हैं, ये वोट दे सकते हैं पहले इंस्टेंस में। जब आप आगे अभी बिल पढ़ोगे तो आपको बताऊंगा कि फर्स्ट इंस्टेंस सेकंड इंस्टेंस क्या होते हैं। तो ये पहले इंस्टेंस में वोट दे सकते हैं। नाउ ये याद रखना, जब भी लोकसभा डिसॉल्व होती है पांच साल बाद या राष्ट्रपति के कहने पे, तब speaker does not vacate his office, वो थोड़े दिन और रहते हैं and continues the till the newly elected Lok Sabha meets. जब ये नई लोकसभा आ जाती है तब इनको हटाया जाता है, क्योंकि कुर्सी ऐसी है, इतनी इंपॉर्टेंट कुर्सी है। ये ऐसे हमारे स्पीकर्स हैं लोकसभा के, from the first Lok Sabha to present, यहां तक के सारे इनके नाम हैं। यहां पे फिफ्टींथ लोकसभा है इंपॉर्टेंट, क्योंकि हम देख रहे हैं मैडम मीरा कुमार जी बनी थी 2009 में हमारी लेडी स्पीकर, ठीक है। नाउ इनके रोल, इनके पावर, इनके फंक्शंस, ये इंपॉर्टेंट है, इसको देखते हैं। स्पीकर लोकसभा के हेड होते हैं, ठीक है। ये लीडर ऑफ हाउस नहीं है, ये याद रखना, लीडर ऑफ हाउस कोई और होता है। वो कौन होता है? लीडर ऑफ हाउस, ये होंगे हाउस के पीएम, ठीक है। ये बात समझ में आई? ये लोकसभा के हेड हैं, ठीक है। लोकसभा के सबसे ऊपर पीठासीन होते हैं ये, ये सभापति होते हैं, ये हमारे ऊपर सबसे ऊपर जो कहते हैं जिन्हें स्पीकर हैं ये। तो अब ये होंगे head of Lok Sabha and its and its representatives, उन सबके ऊपर ये मुखिया हैं। Now he is the guardian of the powers and privileges of the members. जितने लोगों की जितनी उनकी प्रिविलेज हैं, इम्यूनिटीज हैं, पावर्स हैं of members, house as a whole and its communities. क्योंकि कई चीजें ऐसी होती हैं, हाउस का, हाउस की कम्युनिटी, हाउस की कमिटीज होती हैं बहुत सारी, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी होती है, स्टैंडिंग कमेटी होती है, टेम्पररी कमिटीज होती है, एडहॉक कमेटी होती है। तो इन सारी पार्लियामेंट्री कमिटीज के और हाउस इन जनरल साढ़े पांच सौ लोग जितने पूरे हैं, इन सब के मेंबर्स जो भी हैं, इन सब की इन सब की पावर्स, प्रिविलेज, इम्यूनिटी, इनकी जितनी इनके पास पावर है, उन सब का ही लेखा जोखा रखते हैं। ये गार्डियन है उस चीज का। He is the principal spokesman of the house and his decision in all parliamentary matters is final. जो ये कह देंगे वो माना जाएगा, क्योंकि ये प्रिंसिपल स्पोक्स पर्सन है। मतलब ये वो शख्स हैं जो हाउस की बातें जब बोलते हैं तो वो फाइनली बोली जाती, मानी जाती है, सब लोग उसकी सहमति करे हुए होते हैं, चाहे कोई उनकी बात पे बिलीव कर रहा हो नहीं कर रहा हो, इससे मतलब नहीं है, पर अगर स्पीकर ने कहा है तो मतलब उनके पास पावर है। नाउ स्पीकर लोकसभा के पास जो पावर आ रही है उसका सोर्स क्या क्या है? संविधान खुद, ये एक कोड है, rules of procedure and conduct of business of Lok Sabha, ये एक बुक है, ठीक है। ये और दूसरी चीज पार्लियामेंट्री कन्वेंशंस, रीति रिवाज, कस्टम्स, ट्रेडिशंस, वो चीजें कन्वेंशन है। Residuary powers that are unwritten और अनस्पेसिफाइड इन द रूल्स, जिसके बारे में कहीं उल्लेख नहीं है पर पता ही है कि हाँ यूज होती ही होती है। नाउ पावर्स एंड ड्यूटीज इनकी क्या क्या है ये देखते हैं। प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी इनकी सबसे पहले आती है, he maintains order and decorum in the house. House में ऑर्डर रहे, हाउस में डिसिप्लिन रहे, हाउस में तौर तरीका रहे, सब कुछ चीजें फॉलो हो, हाउस का conduct for conducting its business and regulating its proceeding, सारी चीजें करवाते हैं ये। He is the final interpreter of provisions of संविधान, that rules book and the parliamentary precedents within the house. यही है फाइनल इंटरप्रेटर, इन्हीं की बात को माना जाएगा। जो, जो स्पीकर ने समझ ली, कोई संविधान पढ़ा, उन्होंने कहा मुझे ऐसा लग रहा है ये ऐसा ही होना चाहिए, ठीक है, सब लोग बोलेंगे, अब आप बोलोगे तो मान ही लेंगे, आप बड़े हो हमसे, ठीक है। दूसरे ये बताएँगे रूल्स ऑफ प्रोसीजर, ये बताएँगे कि कंडक्ट ऑफ बिजनेस कैसे होना चाहिए लोकसभा में, और ये बताएँगे कि कोई नया पार्लियामेंट्री अगर कोई प्रेसिडेंट रही है, यहाँ प्रेसिडेंट माने कोई पहले की कोई धारणा पहले चली आ रही है, अगर कोई कस्टम रीति रिवाज है तो वो वैसे ही था, उसको वैसे ही मेंटेन करके रखना है। ही एडजॉर्न्स द हाउस और suspends the meetings in the absence of a quorum. Adjourn माने हटा देना, मतलब आज के दिन भंग कर देना, अगली बार मिलेंगे जब मिलेंगे, मैं बताऊँगा कब। तीसरे, ही सस्पेंड्स, सस्पेंड कर दिया हाउस को, अभी नहीं हो पाएगा मीटिंग। क्यों, क्यों नहीं हो सकती मीटिंग? क्योंकि कोरम नहीं है। कोरम क्या होता है? कोरम, कोरम होता है one by tenth, one by tenth membership. Quorum to constitute a meeting of the house is one tenth of the total strength of the house. House की टोटल जो जितनी स्ट्रेंथ है उसमें से दस प्रतिशत लोग ले लो। अगर इतने लोग भी नहीं है, इसका मतलब कि हाउस की मीटिंग नहीं हो सकती है। हाउस में अगर साढ़े पांच सौ लोग हैं तो मतलब पचपन लोग तो चाहिए ही चाहिए जो हाउस की सिटिंग में बैठे हैं, एक किसी भी सिटिंग को बोलने के लिए कि हाँ आज हाउस बैठा है, आज लोकसभा की मीटिंग हुई है। अगर पचास लोग आए हैं, दैट मीन्स हाउस का कोरम नहीं था उस दिन। हाउस उस दिन एक दस पर, दस परसेंट लोग भी नहीं पहुँच पाए थे, इतनी बारिश हो गई, कुछ भी हो गया, जो भी, जो भी बात है, तो मतलब उस दिन वो हाउस नहीं हुआ, उस दिन वो मीटिंग नहीं हो पाई। और क्या ड्यूटीज है इनकी? He does not vote in the first instance. जब किसी बिल पे, किसी मुद्दे पे, किसी बहस पे, किसी कोई टॉपिक पे चर्चा होती है, तब उस समय क्या होता है, पहले तो वोट होता है, सॉरी, हाँ, तो पहले वोट होता है, फिर जब वोट देख लिया गया और देखा गया कि वोट हो गए टाई, मतलब यस भी बराबर है, नो भी बराबर है, दोनों बराबर हो गए, तब ऐसे में स्पीकर साहब अपना एक कास्टिंग वोट देते हैं, वो सेकंड इंस्टेंस हो गया। But can exercise a casting vote in the case of a tie. जहाँ पे टाई हो गया, जहाँ पे ड्रॉ हो गया, उस जगह पे इनका कास्टिंग वोट हो जाता है ताकि मामला सॉल्व हो जाए, ठीक है। He presides over a joint sitting of the two houses of parliament.
जब लोकसभा राज्यसभा के जब दोनों बॉडीज एक साथ किसी दिन मिलती हैं कोई बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे पे, जब कोई डेडलॉक हो जाए किसी ऐसे मुद्दे के ऊपर जिसमें लोकसभा कुछ कह रही है राज्यसभा कुछ और कह रही है, तब उस केस में क्या होगा कि दो हाउसेस को एक साथ एक साथ बुलाया जाएगा। राष्ट्रपति जी बोलेंगे ऐसा है, दोनों के दोनों साथ बैठो, लोकसभा राज्यसभा सारे के सारे लोग। अब जब इतने सारे लोग बैठे हैं और इतने सारे लोगों के अपने अपने स्पीकर और चेयरमैन ऑफ राज्यसभा रहे हैं, तो ये लोग बोलेंगे अब हमारे यहाँ कौन बनेगा ऊपर, कौन बैठेगा ऊपर, तब स्पीकर ऑफ लोकसभा को ही ऊपर बैठना पड़ेगा। राज्यसभा लोकसभा की जॉइंट सिटिंग के दौरान जो स्पीकर ऑफ लोकसभा होते हैं वही जाके बैठेंगे ऊपर। Now can allow a secret sitting of the house at the request of the leader of the house. अगर कोई ऐसी, ऐसा मौका है, ऐसी कोई वजह है जिसकी जो कि इंपॉर्टेंट है और हाउस का मिलना जरूरी है पर पब्लिक की नजर से दूर, सीक्रेट सिटिंग, तब उस समय स्पीकर अलाउ करते हैं कि हाँ आज हाउस को मिलवा लो चुपचाप, बताना मत क्यों, ये बताना मत कहाँ मिलने वाले हैं, क्यों मिलने वाले हैं, कब मिलने वाले हैं। सीक्रेट मीटिंग हो रही है, बोला नहीं गया किसी को भी, तब उनको बुलाया जाएगा। He decides whether a bill is a money bill और नॉट, कि कोई जो विधेयक होता है अगर वो मनी बिल है तो वो उसका अलग प्रोसीडिंग होगी, और वो दूसरा कोई बिल है, फाइनेंशियल बिल है, कुछ और बिल है, ऑर्डिनरी बिल है, फिर अलग होगा। पर डिसाइड कौन करेगा ये बिल कैसा है, ये बताएंगे। ये जो आधार एक्ट था, जो आधार बिल था, तो स्पीकर साहब ने तय किया था कि ये है मनी बिल। अब and his decision on this question is final, बस बोल, बोल दिया तो बोल दिया, है तो है, क्या कर सकते हो आप। Now comes एक और, he decides the questions of disqualification of a member of Lok Sabha और arising on the ground of defection, tenth schedule. ये तय करेंगे कि क्या कोई मेंबर सच में डिफेक्ट कर गया है, और डिफेक्ट अगर कर गया है तो क्या ये, तो क्या ये इसको, इसको डिस्क्वालीफाई किया जाए, इसको हटाया जाए। 1992 में यही चीज बोली थी सुप्रीम कोर्ट ने, decision of speaker in this regard is subject to judicial review. भले ही स्पीकर साहब के पास पावर है, पर उन्होंने डिसीजन क्यों लिया, कैसे लिया, क्या लिया, इस मुद्दे पे हम चर्चा कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट, हमारे यहां ये केस आ सकता है, ठीक है। He acts as the ex officio chairman of Indian parliamentary group. ये क्या होता है सर? पहली बात तो ये बताओ, ex officio meaning by the virtue of the office of, इसको यहां पे लिख ही देते हैं बाय the virtue, मतलब क्या है कि इस ऑफिस में ऑलरेडी हैं, इस वजह से इनको पावर मिली है। बाय the virtue, इस बाबत, by the virtue of office of, ऐसे ये है इसका पूरा मतलब। अब लैटिन वर्ड है, है तो है, तो ये क्या कहता है? ये कहता है कि देखो एक्स ऑफिशियो मीनिंग अगर आप इस ऑफिस पे हो तो ऑलरेडी आप मान लिए जाओगे कि आप आईपीजी के चेयरमैन हो, बस ठीक है। आईपीजी क्या है? It is a link between the parliament of India and various parliaments of the world. जब देश के दू, आ, दूसरे देशों के जब parliament बात करना चाहते हैं तो क्या होता है, जैसे आपको याद होगा अभी यूरोपियन parliament के कुछ मेंबर्स आए थे इंडिया, तो उस समय पे वो पार्लियामेंट्री ग्रुप आया था। ऐसे ही कभी-कभी हमारा क्या होता है, पार्लियामेंट्री ग्रुप हमारा भी कहीं बाहर जाता है ऑलरेडी, क्योंकि अगर स्पीकर ऑफ लोकसभा है वो, इसीलिए वो हमारे इंडियन पार्लियामेंट्री ग्रुप का चेयरमैन माने जाएँगे। जब भी ये दल कहीं बाहर जाएगा, किसी से मीटिंग करेगा, मिलेगा, तब उस समय एज अ चेयरमैन यही प्रिसाइड करेंगे, क्योंकि ये चेयरमैन, क्योंकि ये स्पीकर है लोकसभा के, बस इसी वजह से। और इसी का मतलब होता है एक्स ऑफिशियो। बस he appoints the chairman of all the parliamentary committees of the Lok Sabha and supervises their functioning. हमें पता है कि जब ये कमिटीज बनाते हैं उसमें से अगर ऐसी तीन कमेटियाँ हैं, business advisory committee, rules committee and general purpose committee, इस कमेटी में ये ऑलरेडी खुद चेयरमैन होते हैं। बाकी कमेटियों के चेयरमैन ये बनाते हैं, बाकी कमेटियों का काम भी ये बताते हैं कि सर आप काम करके दे देना, परसों तक रिपोर्ट चाहिए, एक हफ्ते में, ये दो हफ्ते में, ये बता देते हैं। अब इनकी इंडिपेंडेंस और इंपार्शियलिटी के ऊपर कुछ लाइनें हैं। क्या है देखो, क्योंकि ये एक स्पीकर हैं, ये हाउस के ऊपर बैठ रहे हैं, इनको सारी पार्टियों के साथ बातें करनी है, सबको तालमेल करनी है, तो इनको बोला गया है कि सर आप इंडिपेंडेंट हो, आप पार्टी लाइन से ऊपर उठ के काम किया करो, आप ना अब पार्टी के नहीं रहे, अब आप स्पीकर हो लोकसभा के, अब आप सबके क्लास मॉनिटर हो, तो अब आप किसी, आपका कोई स्पेशल दोस्त नहीं होना चाहिए, आपका कोई स्पेशल दुश्मन नहीं होना चाहिए। इसीलिए आप ये अपना काम ईमानदारी से कर सको, बिना किसी डर के कर सको, बिना किसी पार्टी का फेवर लिए कर सको, तो हम आपके टेन्योर को कर रहे हैं सिक्योर। और 94, 96 आर्टिकल यही कहते हैं, he can be removed only by resolution pass by the Lok Sabha by a effective majority. अब अगर आपका टेन्योर सिक्योर है तो मतलब आपको हटाना मुश्किल होना चाहिए, सही बात है। मुश्किल इसीलिए कर दिया गया है, हमने बोला कि इनको हटाने के लिए चाहिए इफेक्टिव मेजोरिटी। इफेक्टिव मेजोरिटी क्या होती है? More than 50% of the total strength of the house present and voting. That means total minus vacant. क्या आ जाएगा समझ में? टी माइनस वी पूरा लिखूं, टोटल, टोटल माइनस वेकेंट, ये समझ में आ गया? अब आ जाएगा, ठीक है। जितने भी सीटें हैं, मान लो अगर 550 सीटें हैं, इसमें से 50 सीटें वेकेंट है, अब बची 500। अब ये 500 में से इफेक्टिव मेजोरिटी कितनी होगी? 50% ऑफ 500, 50% प्लस 1, ठीक है। 251 लोग चाहिए जो ये कह रहे हो कि सर इनको हटाओ, हमसे ना हो पा रहा, ये स्पीकर ठीक नहीं है। फिर removal can be considered and discussed only when it has a support of at least 50 members. जब ये जो रिमूवल का जो रेजोल्यूशन है, ये पहले तो हाउस में चर्चित तब होगा जब 14 दिन का इनके पास चले जाए नोटिस, उसके बाद ये रिमूवल का जो, अ, जो रेजोल्यूशन है कंसिडर भी तब होगा जब 50 लोग इसका समर्थन कर रहे हो कि हाँ सर हम इस बात पे चर्चा करवाना चाहते हैं हाउस में कि क्या इनको स्पीकर रखना है कि नहीं रखना है, इनको हटवाना है कि नहीं हटवाना है, तब इनको हटा दिया जाएगा। अब इनकी सैलरी की बात करो, क्योंकि अगर इम्पार्शल, इम्पार्शल व्यक्ति है, इम्पार्शल है, इंडिपेंडेंट है, तो इनकी सैलरी वैलरी भी पा-, parliament देखेगा। अब ये जो सैलरी अलाउंस जो इनको मिल रहे हैं, they are charge on the CFI, सीएफआई, ठीक है, हमारा जो राजकोष है, हमारा जो खजाना है देश का, तो उसमें से इनका पैसा निकलता है। And this is not subjected to the annual vote of parliament, नहीं है। फिर इनके खर्चे के ऊपर कोई Parliament बार बार वोट नहीं करेगी कि दें कि ना दें, करना है कि नहीं करना है, ये इनको अलाउ है, है तो है। अब ठीक है यार, हमारा हमारे स्पीकर है, स्पीकर है, क्या करें। Work and conduct can not be discussed and criticise in the Lok Sabha except on a substantive motion. ये मोशन अभी आगे आएगा, ठीक है। ये क्या होता है, मतलब कहने का ये है कि इनके काम करने के तौर तरीके के ऊपर कोई ऐसी चर्चा नहीं होगी, कोई क्वेश्चन नहीं उठाया जाएगा, कोई इनसे नहीं बोला जाएगा कि सर ये आपने ऐसा क्यों किया, आपको नहीं करना चाहिए था, हमें नहीं अच्छा लगा, आपने ऐसा बात क्यों बोली, ये सब नहीं डिस्कस होगा अनलेस वो बात हो रही हो एक सब्सटैंटिव मोशन के अंदर। आगे आएगा ये मोशन क्या होता है। Now powers of regulating procedure, हाँ, पावर्स ऑफ रेगुलेटिंग प्रोसीजर और कंडक्टिंग बिजनेस और maintaining order in the house are not subject to by jurisdiction of any court. ये हमारा सेपरेशन ऑफ पावर का एक पॉइंट है। क्या कहता है ये कि जितना भी इनके पास जिम्मेदारी दी गई है कि ये हाउस को रेगुलेट करवाते हैं, हाउस में कंडक्ट जो जो बिजनेस कंडक्ट होता है उसको ऑर्डर मेंटेन करवाते हैं, हाउस का सारा जितना कुछ होता है, तो ये जुडिशल, तो ये किसी कोर्ट में अब ये इस बात पर चर्चा करोगे कि स्पीकर साहब ने किसी को बोलने नहीं दिया, किसी को ज़्यादा बोलने दिया, किसी को नहीं किया, नहीं, नहीं होगा। तो ये एक एग्जाम्पल है ऑफ सेपरेशन ऑफ पावर कि हाँ साहब दोनों की पावर अलग अलग है, जुडिशरी यहाँ पे काम नहीं करती है, जुडिशरी ये क्वेश्चन नहीं पूछेगी स्पीकर ने ऐसा काम क्यों किया, स्पीकर ने इस दिन मॉर्निंग में सेशन क्यों एडजॉर्न कर दिया था, स्पीकर ने इस दिन शाम को मीटिंग क्यों लंबी खींची थी, क्यों, अरे खींची खींची काम था इसलिए खींच ली। Now only exercises the casting vote in tie. यहाँ पे जब भी यस और नो जितने सारे एमपी होते हैं जो लॉबी में खड़े होकर बोलते हैं कि यस सारे के सारे यस, इधर के खड़े होकर बोल रहे हैं नो, अब ये जब बराबर हो जाएंगे तब उसका मतलब है बराबर होने की वजह से अब टाई हो गया है, बिल पे कैसे चर्चा हो, तब स्पीकर साहब का यस या नो का वोट लिया जाएगा। फिर स्पीकर साहब यस या नो का वोट देते हैं एंड इसी की वजह से इनकी पोजीशन को बोला जाता है कि आप सर आप इंपार्शियल होने चाहिए, आप किसी एक तरफ के झुकाव आप, आपके मन में नहीं होना चाहिए। Now given a very high position in the order of precedence, seventh rank. जो ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस मैंने आपको बताया था एक पिछली क्लास में, जिसमें कि हमारे सबसे ऊपर राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, PM, governors of state, former presidents, deputy PM हमारे होते नहीं है, सीजेआई और लोकसभा, यहां पे दोनों को एक जगह पर रखा गया है। मतलब सीजेआई साहब के बराबर इनकी रैंक है, यानी ये बहुत ऊंची रैंक है। अभी कैबिनेट मिनिस्टर्स के ऊपर हैं ये, जो ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस है हमारे देश में, मतलब प्रेसिडेंस का सम्मान, मतलब ऑर्डर कैसे है, सबसे ऊपर सम्मान है हमारे राष्ट्रपति का, हाईएस्ट कुर्सी है, उसके बाद वाइस प्रेसिडेंट, फिर पीएम, फिर उसके बाद गवर्नर्स, फिर फॉर्मर प्रेसिडेंट्स, फिर डेप्यूटी पीएम, और उसके बाद आते हैं हमारे सीजेआई और स्पीकर साहब। तो इसमें ही सेवेंथ रैंक पे आ रहे हैं, मतलब पोजीशन तो बहुत बड़ी है।
ब्रिटेन में स्पीकर जो होता है strictly a non party man, भले ही पार्टी चुन के आया हो, भले ही एक पार्टी के इलेक्शन पे आया हो, जीत के आया हो, एमपी बनाओ, एमपी बनाने के बाद उसको बना दिया गया स्पीकर। अब स्पीकर एक बार अगर बन गए वो, फिर तो उन्हें पार्टी का त्याग करना पड़ेगा। Speaker has to resign from his party and remain politically neutral जब तक वो, अ, हाउस ऑफ कॉमन्स के अपने लीडर हैं, जैसे ये जॉन बर्को के बाद वाले हैं। आपको जॉन बर्को पता है? जॉन बर्को फेमस हैं for some very peculiar way of saying the word order. तो जब वो ऑर्डर वर्ड बोलते हैं तो बहुत ही वो फनी लगता है, बहुत अच्छा लगता है। तो जॉन बर्को थे इससे पहले। और स्पीकर लोकसभा वहाँ के हाउस ऑफ कॉमन्स में परंपरा है कि वहाँ पे ना स्पीकर को, ब्रिटेन में क्या होता है, जब भी स्पीकर का चुनाव होता है तो वहाँ पे स्पीकर का हाथ पकड़ के लेके जाया जाता है कुर्सी तक। मैंने आपको बताया भी था ये चीज कि क्यों, क्योंकि कई स-, ऐसे, ऐसे समय रहे थे, आ, जब ना सा-, छह से सात स्पीकरों को राजा ने मार दिया था, क्योंकि ऐसा हुआ था कि स्पीकर कोई अपना फैसला लेके गए Parliament का राजा के पास, राजा ने फैसला सुना, राजा ने ऊपर देखा, हाँ, नो, और स्पीकर वापस Parliament जा नहीं पाए। स्पीकर, स्पीकर का वहीं के वहीं हो गया काम। तो लोग वहाँ पे डरने लग गए थे, स्पीकर नहीं बनना है भैया, स्पीकर नहीं बनेंगे। तो वहाँ की Parliament शुरू हो क्या करती थी, हाथ पकड़ के बैठाती थी किसी को, तुम बनोगे बनोगे, हाथ पकड़ के खींच के सब लोग लेके जा रहे हैं, स्पीकर गद्दी पे बैठा दिया जानबूझ के। अभी वो परंपरा चल रही है, अब बस फॉर्मली बेचारे हाथ ऐसे छू के लेके जाते हैं, परंपरा है तो है। तो वहाँ पे क्या होता है, जैसे रिजाइंड फ्रॉम लेबर पार्टी, ये जो साहब थे ये लेबर पार्टी से अपने जब, अ, पहले चुन के गए एमपी बन के, फिर इनको बना दिया गया स्पीकर, स्पीकर बने, फिर इनको अपनी लेबर पार्टी से अपना छोड़ना पड़ा। इंडिया में ये चीज इतना अभी फुली डेवलप्ड है नहीं, नॉट फुली एस्टेब्लिश्ड। हमारे यहाँ जो स्पीकर साहब होते हैं वो रहते पार्टी के मेंबर ही हैं। Speaker may or may not resign from the, uh, from the membership of the party on his election to the exalted office. कि हाँ साहब चुन लिए गए तो चुन लिए गए, अब ठीक है, अब जब चुन लिए गए हैं तो फिर अब देखा जाएगा इनको, फिर अब रहना है तो रहो, नहीं रहना है तो छोड़ दो पार्टी, कोई बात नहीं। ये हैं हमारे डेप्यूटी स्पीकर्स। तो ये इनका कार्यकाल था। इस समय कोई डेप्यूटी स्पीकर हमारे यहाँ है नहीं, नहीं है। और डेप्यूटी स्पीकर का भी काम इलेक्शन सिमिलर है, सब कुछ है। Elected by the Lok Sabha itself from amongst its members and elected after the election of the speaker has taken place. जब इलेक्शन हो जाए एक बार स्पीकर का, फिर चुनो डेप्यूटी इनका। Now date of election of the deputy speaker is fixed by the speaker. जब एक बार उनका बॉस जब चुन लेगा फिर ही वो बताएँगे अपने, अपने आने वाले जूनियर का इलेक्शन। पर ये बॉस भले ही हैं, पर प्रॉपर बॉस भी नहीं है ये। अभी देखते हैं कैसे। Deputy speaker remains in office usually during the life of the Lok Sabha. अब ऐसा नहीं है कि ये डेप्यूटी स्पीकर हैं तो ये क्या कोई स्पीकर साहब के जस्ट बराबर में जाके बैठेंगे, नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये है हाउस के मेंबर। अब ये लोकसभा के मेंबर भी रहेंगे और डेप्यूटी स्पीकर अगर बन गए एक बार तो ये चार साल तक बने रहेंगे। He may vacate his office earlier in any of the three, uh, cases. क्या केसेस है? या तो ही ceases to be member of Lok Sabha, same speaker की तरह कहानी है। अगर लोकसभा के मेंबर ही नहीं रहे तो स्पीकर डेप्यूटी स्पीकर बन गए, तुम्हारा क्या हो जाएगा? नहीं हो पाएगा। If he resigns by writing to the speaker, उन्होंने अपने, उन्होंने अपने सीनियर को दे दिया कि लो साहब मैं जा रहा हूँ, मुझे, मेरे से नहीं हो रहा डेप्यूटी स्पीकर, मुझे नहीं रहना। If he is removed by resolution passed by majority of all the then members of the Lok Sabha, effective majority. Now, such a resolution can be moved only after giving 14 days advance, advance notice. Same, बिल्कुल सेम। अब दो केसेस जहां पे ये स्पीकर का काम निभाते हैं, स्पीकर की सारी पावर लेते हैं, जब स्पीकर का ऑफिस खाली हो या स्पीकर साहब छुट्टी पे हो। Also presides over the joint sitting of both the houses of parliament. अगर स्पीकर साहब हैं पर देश में नहीं है, बाहर गए हुए हैं, कहीं और हैं, बीमार हैं, कुछ भी हैं, तब इसका मतलब है कि अब हमें चाहिए डेप्यूटी स्पीकर जो इस समय स्पीकर का रोल निभाए। और अगर हाउसेस की जॉइंट सिटिंग हो गई तो also presides over the joint sitting of both the houses, यही डेप्यूटी स्पीकर। अब डेप्यूटी स्पीकर जो मैंने अभी बोला आपको बॉस है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो डेप्यूटी स्पीकर जो है वो सबॉर्डिनेट है अपने स्पीकर के। नहीं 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 नहीं, डेप्यूटी स्पीकर भी एक आम मेंबर है and he is directly responsible to the house. House के प्रति उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, not towards the speaker. Speaker से भले ही वो एक जूनियर एक लेवल पे हैं, पर वो हाउस के मेंबर हैं। हाउस के मेंबर होने के नाते हाउस के प्रति उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। डेप्यूटी स्पीकर के पास एक स्पेशल प्रिविलेज है, वो ये है कि जब भी उनका अपॉइंटमेंट होगा as a member of parliamentary committee, he automatically becomes its chairman. बस ये है कि अगर मान लो स्पीकर साहब ने क्या किया, स्पीकर साहब ने कमेटी का गठन किया, उस कमेटी में बोला कि एक डेप्यूटी स्पीकर भी है, ये वाला मेंबर है। अब जैसे ही वो मेंबर का नाम लिया गया, ऑटोमेटिकली वो बन गए उस कमेटी के चेयरमैन। बस, entitled to a regular salary and allowance fixed by the parliament, जो इनको मिलेगी मिलेगी इनकी salary, and it is also charge on the CFI. ये होती है। हमको ये पता है, ये शुरुआत की बात है उस समय की, तो हिस्ट्री क्या कहती है इनकी, जब याद है ये नाम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स, तो जीओआई 1919 में ये बोला गया था कि लोकसभा के या आपका जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल है इसमें हम एक स्पीकर डेप्यूटी स्पीकर वाला रोल निभा देते हैं, ठीक है। तो उस समय ब्रिटेन सरकार ने बोला था कि जो इंडिया में जो ये सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल है इसमें क्या होगा, इसमें एक प्रेसिडेंट होगा और डेप्यूटी प्रेसिडेंट होगा। हमने उसका नाम चेंज कर दिया, हमने बोल दिया प्रेसिडेंट डेप्यूटी भाई प्रेसिडेंट नहीं चाहिए हमको, हमको चाहिए स्पीकर, जैसे आपके वहां है लंदन में, हमारे भी ऐसे होना चाहिए, speaker deputy speaker. Institution of speaker deputy speaker originated in India in 1921। इस एक्ट के बाद, ये मॉन्टेग्यू साहब है, चेम्सफोर्ड साहब है, तो इस एक्ट के बाद दो साल बाद हमारे यहाँ पहली बार स्पीकर डेप्यूटी स्पीकर जैसे संस्थानों का पहली बार उत्पत्ति हुई है। अब स्पीकर डेप्यूटी स्पीकर का नाम पहले ये रखा गया था। जब गवर्नर जनरल जब, आ, थे हमारे यहाँ, तो उन्होंने 1921 में पहली बार, 1921 में हमारे जीजीआई कौन थे उस समय पता है? खैर जीजीआई साहब उस समय पहली बार अपॉइंटमेंट किया फ्रेडरिक वाइट का, ये बैठे हैं यहाँ, ये साहब बैठे हैं, तो ये बने हमारे पहले स्पीकर, और सच्चिदानंद सिन्हा जी हमारे बने पहले डेप्यूटी स्पीकर। बहुत बड़े लॉ के ज्ञाता थे ये, बहुत ज्यादा इनकी नॉलेज थी, लॉ के मास्टर थे ये। सो ये बने हमारे पहले deputy speaker. Azad <clears throat> sorry elected जो इलेक्टेड पहली बार, आपको पता है हमारे यहाँ स्पीकर कौन बना है, जो पहली बार लोकसभा या जो हमारा सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल था उसमें पहली बार इलेक्टेड स्पीकर Indian कौन बना था, नाम बताना मुझे उसका। ओके, सो ये है वो क्वेश्चन है आपके लिए। नाउ कम्स हमारा हिस्ट्री क्या है और आगे। जब जीओआई 1935 आ गया उसमें बोला गया था कि जो आपका जो लोकसभा है उसमें आप रख लो एक अपना प्रेसिडेंट रख लो, डेप्यूटी प्रेसिडेंट रख लो। हमने वो नाम इस एक्ट में चेंज करवा लिया। हमने कहा हमने सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली जो आपने बोली है इसमें प्रेसिडेंट डेप्यूटी प्रेसिडेंट नहीं चाहिए, हमको चाहिए स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर। ठीक है, ये जीवी मावलंकर साहब हैं। आपको याद है जब संविधान सभा के दो रोल होते थे उसमें से एक रोल इन्होंने निभाया था। एक रोल जब प्रिसाइड करते थे तो ये वाला रोल होता था वो। नाउ ये जो पुराना नोमेनक्लेचर था प्रेसिडेंट डेप्यूटी प्रेसिडेंट बोलने वाला, ये 1947 तक चलता ही रहा as the federal part of the इस एक्ट वाज नॉट इंप्लीमेंटेड। क्योंकि क्या हुआ था 1935 से 1947 तक हम आजाद तो हुए नहीं, पर ब्रिटेन का एक्ट आ चुका था और ब्रिटेन के 1935 एक्ट में पहली बार बोल दिया गया था कि हाँ एक आपका Parliament होगा, दो हाउसेस होंगे, एक प्रेसिडेंट होगा, एक आपके यहाँ जो है यूपीएससी होगा, एक जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन होंगे, प्रोविंशियल, अ, पीपीएससी होंगे और फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया होगा, आरबीआई होगा। तो उसी में जो हमारे उस एक्ट के जो, जो फेडरल फीचर्स थे, जो हमारे घटक वाले जितने काम करते थे, स्टेट्स वाले, सेंटर स्टेट रिलेशंस वाले, वो वाले पार्ट जो थे तब तक वो इंप्लीमेंट नहीं हुए थे, तब तक खाली यूनियन वाले पार्ट इंप्लीमेंट होते थे। इसलिए हमने बोला कि अभी प्रेसिडेंट डेप्यूटी प्रेसिडेंट वाला नाम यूज कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, अभी चल रहा है। 47 में आजाद हो जाएंगे, जब पूरा पूरा एक्ट लागू हो जाएगा, संविधान हमारा बनना रेडी हो जाएगा, तब जाके हम अपना पूरा काम करना शुरू कर देंगे। ये थे हमारे साहब ए अय्यंगर साहब, हमारे पहले फर्स्ट डेप्यूटी स्पीकर, और ये हमारे बने पहले स्पीकर हमारे आजाद भारत के। पर क्वेश्चन आपके लिए ये है, इलेक्टेड स्पीकर हमारे कौन हुए थे पहले जो चुन के बैठे? सो, आगे चलो, पैनल ऑफ चेयरपर्संस जो अभी पीछे बात करी थी, speaker, deputy speaker, panel of chairpersons. अब लोकसभा के रूल्स में लिखा हुआ है, a panel of up to 10 chairpersons is nominated by the speaker from amongst its members. मतलब क्या है कि लोग जो हैं, जो चुन के गए हुए हैं मेंबर्स ऑफ, uh, लोकसभा, तो इनमें से 10 लोग ऐसे होंगे जो कि स्पीकर साहब चुनेंगे और इनको बोलेंगे कि ये पैनल है। अब जब स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर दोनों में से कोई नहीं है, एब्सेंट है, then any one of these 10 people ये कर सकते हैं प्रिसाइड उस लोकसभा की सिटिंग के ऊपर।
over the house and have the same powers as a speaker when so presiding. जब ये उस हाउस के ऊपर बैठे हुए हैं और अपने आ, पूरा काम कर रहे हैं, ऑर्डर ऑर्डर कर रहे हैं उसमें, और सारे लोगों को बोल रहे हैं हाँ साहब अब आप बोलो, अब आप बोलो, अब आपका बताओ यस या नो करवाना है कि नहीं, तो ये पूरा काम निभा रहे हैं उस समय स्पीकर का। अब जब ये ऐसा हो रहा होगा, he holds office until a new panel of chairpersons is nominated. जब इन दस में से कोई एक व्यक्ति हमने चुन लिया, उसको बोल, इन ये दस लोगों का एक समूह है, ये पैनल ऑफ चेयरपर्सन, इनमें से एक व्यक्ति बैठ गया ऊपर जाके, अब वो पैनल अधूरा है, हमने बोला अब नया पैनल लाओ अभी के अभी तुरंत, तो he holds office until a new panel of chairpersons is nominated. In the absence of a member of the panel, the house can select another person to act as a speaker. ये कभी ज्यादा आपको यूज होता दिखेगा नहीं, क्योंकि स्पीकर हमेशा रहते ही हैं, डेप्यूटी स्पीकर भी हमेशा रहते ही हैं, डेप्यूटी स्पीकर हमारे यहाँ है नहीं। अब डेप्यूटी स्पीकर अगर नहीं है तो उनकी एवज में स्पीकर कोई रोल निभाना पड़ेगा, क्योंकि जब तक डेप्यूटी स्पीकर नहीं है तब तक स्पीकर तो रहेंगे ही रहेंगे, दोनों नहीं हो तब जाके इनका काम, इनका जिम्मेदारी आएगी। ये बहुत नीचे है, ठीक है। When the office of speaker और डेप्यूटी स्पीकर is vacant, जब ये दोनों ऑफिस खाली हों तब a member of panel of chairpersons can not preside. No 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 no, जिसने आपको नॉमिनेट किया है वो बॉडी, वो बॉडी सिर्फ एब्सेंट होगी तब आप काम करोगे। अगर वो ऑफिस वो वेकेंट है, फर्क है दोनों में, एब्सेंट और वेकेंट, ये पता है ना, एक एब्सेंट होता है एक वेकेंट होता है। एब्सेंट में मतलब आप एनरोल्ड हो, बस आप क्लास में आए नहीं हो उस दिन, और वेकेंट माने आप क्लास का हिस्सा ही नहीं हो, आप क्लास में ही नहीं रहे, आप स्कूल छोड़ के चले गए हो, तब उसको कहते हैं कि वो सीट वेकेंट है, ठीक है। तो जब आपकी सीट वेकेंट है तब आपके जूनियर पैनल चेयरपर्सन्स ये लोग जाके नहीं बैठ सकते। आपकी सीट खाली एब्सेंट होनी चाहिए, बस आप आ नहीं पाए हो, देश में हो नहीं, कहीं बीमार हो, कोई बात चल रही है, तब करना है। अब बात करते हैं स्पीकर प्रोटेम। स्पीकर प्रोटेम क्या है? ये एक वर्ड है अपना, तो ये क्या करता है, ये जो लास्ट लोकसभा होगी इलेक्शन के जस्ट पहले वाली, उसमें क्या होगा, जो स्पीकर ऑफ लास्ट लोकसभा होंगे वो अपना ऑफिस इमीडिएटली नहीं करते हैं। अब ठीक है, speaker of last Lok Sabha vacates his office immediately before the first meeting of the newly elected Lok Sabha. ठीक है, राष्ट्रपति क्या करेंगे, ये अपॉइंट करेंगे एक member of Lok Sabha as a speaker pro tem, जो नई लोकसभा आई है उसमें से। अब usually the senior most member, जो आपको मैंने बताया सबसे वरिष्ठ आदमी, सबसे वरिष्ठ एमपी जो होंगे, उनको बोला जाएगा सर आप सीनियर हो, जाके जरा एक दो दिन बैठो जरा। आप एक दो दिन बैठोगे उतने में हमारे यहाँ कोई स्पीकर का इलेक्शन हो जाएगा, हम फिर आपको हटा देंगे, उनको जाके बैठाएंगे। Now senior most member is selected for this. अब ऐसे में president himself administers oath to this speaker pro tem, ये जो चुने गए हैं। अब Main duty is to administer oath to new members. बस इन्हीं की जिम्मेदारी पकड़ा दी गई, जितने ये नए मेंबर्स आए हैं इनको सर, इनको सर शपथ दिलवाओ बस। Also enables the house to elect the new new speaker. ये काम करना होता है। जब new speaker is elected by the house, the office of the speaker pro tem ceases to exist. इनका काम खत्म हो गया। Hence this office is temporary office existing for a few days. Temporary नाम है इसलिए प्रोटेम भी बोला गया इनको। नाउ लोकसभा के स्पीकर को पढ़ लिया हमने, अब हम पढ़ेंगे राज्यसभा के चेयरपर्सन। ये होते हैं आर्टिकल 89 क्लॉज 1 की बदौलत हमारे खुद उपराष्ट्रपति। जो देश के उपराष्ट्रपति हैं वो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन हैं राज्यसभा के। और ये हमने कहां से सीखा है? किसी और एक कंट्री के हमने वीपी को देखा, हमने कहा अच्छा इनके यहां ये सेनेट के होते हैं चेयरमैन, हम, हम, हमको ऐसा चाहिए। ठीक है, वो कंट्री कौन सी है? जब ये उपराष्ट्रपति जी एक्ट एज प्रेसिडेंट और discharges the function of the president, तब he does not perform the duties of the office of chairman of Rajya Sabha. साफ बात है, आप एक ही पर्सन हो, एक बार में एक ही जगह रह सकते हो। या तो आप उपराष्ट्रपति हो तो आप, तो आप राज्यसभा के चेयरमैन हो ऑटोमेटिक, या फिर जब आप राष्ट्रपति जी की भूमिका निभा रहे हो, राष्ट्रपति जी का रोल निभा रहे हो, उनके फंक्शन डिस्चार्ज कर रहे हो, तब आप उपराष्ट्रपति वाला काम नहीं कर सकते जो कि एक चेयरमैन और राज्यसभा करता है। ठीक है, तो अब यह समझ में आ गया कि ये तो है। अगर इनको हटाना हो, अब बात करो इनके मुद्दे की कि जब इनका, जब राज्यसभा का मन हट चुका है इनसे और ये, आ, अब इन्होंने काउंसिल ऑफ स्टेट्स ने कह दिया है वी डोंट वांट यू, तो chairman of Rajya Sabha can be remove from his office only if he is remove from the office of VP. पहले उनको वाइस प्रेसिडेंट की गद्दी से उतारो, तब वो राज्यसभा की गद्दी से उतरेंगे। Now VP can not preside over a sitting of the Rajya Sabha as its chairman when a resolution for his removal is under consideration. Same बात है, आपको हटाने का काम हो रहा है और आप बोल रहे हो मैं ही बैठूंगा इस मीटिंग के ऊपर, नहीं हो सकता, सॉरी, आप ही को हटाने की बात हो रही है वहां पे, जाओ यहां से। अब speaker has two special power which are not enjoyed by the chairman. जो लोकसभा के स्पीकर होते हैं उनके पास दो पावर होती हैं। क्या होती हैं? Speaker decides whether a bill is a money bill और नॉट। ये वाला क्वेश्चन कि ये लोकसभा के स्पीकर के पास ही पावर होती है, वो ये डिफाइन करते हैं कि क्या ये जो बिल आया है, विधेयक आया है मेरे सामने सरकार की तरफ से, ये बिल जो लोकसभा में डिस्कशन होने वाला है, क्या ये एक मनी बिल है? और मनी बिल है तो ठीक है, नहीं है तो फिर क्या है ये? ये डिस्कशन खाली स्पीकर के पास होता है। And his decision on this question is final, done, समाप्त, बोल दिया बोल दिया। Now speaker presides over a joint sitting of both houses of the parliament. जहां डेडलॉक होगा, जहां पे दो हाउसेस आपस में भिड़ जाएंगे कि नहीं हम तो आगे कह रहे हैं तुम ना क्यों कह रहे हो, तब ऐसे केस में डेडलॉक के समय पे जॉइंट सिटिंग होगी। जॉइंट सिटिंग में स्पीकर ऑफ लोकसभा ही प्रिसाइड करते हैं, राज्यसभा के चेयरमैन नहीं करेंगे। Chairman can not vote in the first instance. Same question, जब पहली बार में जब वो वोटों की यस नो काउंटिंग करवा रहे हैं, ऐसे में खुद ही अपना वोट दे दे पहले ही, नहीं हो सकता। वो वोट तब देंगे जब there is an equality of votes. वो कास्टिंग वोट देंगे, वो टाई तोड़ने के लिए, टाई ब्रेकर वोट देंगे अपना, ड्रॉ तोड़ने के लिए। सैलरीज एंड अलाउंस इनको जो मिलती है are also fixed by the parliament. ये याद करना, वाइस प्रेसिडेंट को, ये मैंने वाइस प्रेसिडेंट चैप्टर में पढ़ाया था कि वाइस प्रेसिडेंट को सैलरी मिलती है as the chairman of Rajya Sabha, not of vice president. नहीं, उनको जो सैलरी या जो अलाउंस जो आ रहे हैं वो आ रहे हैं because of the office of chairman of Rajya Sabha, ठीक है। और इनकी सैलरी जो अलाउंस जो भी आ रही है ये भी हमारे खजाने से ही आ रही है, और it is not up for parliament to debate और डिस्कस। Parliament पहले ही तय कर देती है, हर साल एनुअल वोट उस पर नहीं होता है जैसे बाकियों के लिए होता है। डेप्यूटी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा, अब डेप्यूटी स्पीकर ऑफ लोकसभा नहीं है चार साल से, पर ये हैं, इनको रखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ऐसे इंस्टेंस हो सकते हैं जब राष्ट्रपति जी को कहीं बाहर जाना पड़े और उपराष्ट्रपति जी को राष्ट्रपति वाले रोल निभाने पड़े। अब ऐसे केस में राज्य, अब ऐसे केस में राज्यसभा जो एक कंटिन्यूअस चेंबर है वहां पे चेयरमैन खाली हो चुका है, वहां पे चेयरमैन नहीं रह सकता है क्योंकि वो राष्ट्रपति की भूमिका निभा रहा है। अब यहां पे डेप्यूटी स्पीकर, यहां पे आएंगे डेप्यूटी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा। तो 89 क्लॉज 2 यही बात बोलेगा कि Rajya Sabha shall choose a member of the council to be deputy chairman and so often as the office becomes vacant the council shall choose another member of deputy chairman. के जैसे ही हो, जब भी हो, काउंसिल को, काउंसिल ऑफ स्टेट्स को अपना एक डेप्यूटी चेयरमैन ढूंढना पड़ेगा, चुनना पड़ेगा, और ये डेप्यूटी चेयरमैन की ऑफिस जब खाली हो जाएगी तब जरूरत है कि आप एक दोबारा से डेप्यूटी चेयरमैन दूसरा ढूंढ के रखो, रेडी करके रखो। Deputy chairman vacates his office in the following three cases. Same case वहीं के वहीं की तरह, या तो वो मेंबर ऑफ राज्यसभा ना रहे, या उन्होंने रिजाइनेशन, या उन्होंने अपना रिजाइन दे दिया है राज्यसभा के चेयरमैन को। अब या फिर he is removed by resolution passed by a majority of all the then members of the Rajya Sabha. Such a resolution can be moved only after giving 14 days advance notice. Same चीज वही की वही, जो चीज वहां थी वो यहां भी चलेगी। डेप्यूटी चेयरमैन के परफॉर्म, के, के इनके रोल देखो क्या क्या है। Perform the duties of the chairman office when, अब डेप्यूटी चेयरमैन है, चेयरमैन साहब है नहीं, चेयरमैन साहब की कुर्सी खाली है। When the vice president acts as the president और discharges the function of the president, ठीक है, तब डेप्यूटी चेयरमैन की जिम्मेदारी बन जाएगी कि ये जाएं राज्यसभा में और चेयरमैन ऑफ राज्यसभा की भूमिका निभाएं। तीसरा, when the chairman is absent from the sitting of the house, के चेयरमैन हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं, पर बीमार हैं या देश के बाहर हैं, गए हुए हैं, है नहीं तो क्या करें। अब ऐसे केस में डेप्यूटी चेयरमैन की जिम्मेदारी है कि वो जाएं राज्यसभा के चेयरमैन के ऑफिस में और वहां पे जाके प्रिसाइड करें राज्यसभा के ऊपर। Deputy chairman is not subordinate to the chairman, same like deputy speaker of Lok Sabha, same है, दोनों चीजें सेम आ रही हैं यहां पे, and he is directly responsible to the Rajya Sabha. ये वही जो ढाई सौ लोग, जो, जो मैं आपको बता रहा हूं, ये जो ढाई सौ लोग यहां बैठे हैं, ये सारे के सारे, अब इसमें बीच में एक चेयरमैन है, ठीक है, पर इस चेयरमैन के साथ नहीं है डेप्यूटी चेयरमैन। वो भले ही इनसे एक जूनियर हैं, इनके ना होने पे रोल निभा रहे हैं चेयरमैन का, पर ऐसा नहीं है कि वो डेप्यूटी चेयरमैन खाली इसके चेयरमैन के साथ ही बैठेंगे, उन्हीं से बात करेंगे और किसी से बात नहीं करेंगे। नहीं, वो राज्यसभा के मेंबर हैं, राज्यसभा को रिस्पॉन्सिबल हैं, वो राज्यसभा के प्रति वो जवाबदेही है उनकी है। ठीक है बात, ये बात समझ में आ गई। When the chairman presides over the house, deputy chairman एक नॉर्मल मेंबर की तरह बैठेंगे, any other, any other member of the house, और बैठे रहेंगे, चुपचाप सुनते रहेंगे। ये बात हो गई।
Entitled to a regular salary and allowance which is fixed by a parliament and charge on the CFI. बस ये याद रखना, जितने बड़े ऑफिसर्स हैं ये सारे बड़े ऑफिसर्स की सैलरी, अलाउंस, एक्सपेंसेस ये सारे इनकर होते हैं हमारे सीएफआई पे। अब panel of vice chairpersons of Rajya Sabha important आ गया। यहां पे बात हो रही है जैसे पैनल ऑफ, अ, चेयरपर्सन्स थे लोकसभा में, ऐसे ही यहां पर आएंगे और under the rules of Rajya Sabha the chairman nominates from उसके मेंबर्स में से ही a panel of vice chairpersons. क्या करेंगे ये? Any one of them can preside over the house in the absence of both chairman और डेप्यूटी चेयरमैन। जब इन दोनों में से कोई ना हो तब जाके ये पैनल ऑफ वाइस चेयरपर्सन्स इनमें से कोई एक, कोई एक प्रिसाइड करेगा रा-, हाउस की सिटिंग के ऊपर। The person has the same powers as the chairman when so presiding. जब उसी की पावर का यूज कर रहा है, उसी गद्दी बैठा है, तो पावर तो वो मिलेंगी मिलेंगी। Person holds office until a new panel of chairpersons is nominated. के अब इनमें से किसी को उठा के, ओ, भाई उठा के बैठा दिया गया है। अब जब ये बैठ गए तो वो पैनल जो है वो डिसरप्ट हो गया है। फिर इनके बैठते से ही एक नया पैनल दोबारा चुनना पड़ेगा उन्हीं मेंबर्स में से। In the absence of a member of the panel the house can select another person to act as the chairman. फिर तो ठीक है, हाउस के ऊपर ही है, वो चाहे जिसको उठा के बिठा दें। When the office of chairman और डेप्यूटी चेयरमैन इज वेकेंट, जब वेकेंसी हो गई हो, एब्सेंट नहीं है, वेकेंट है, खाली है, गद्दी है ही नहीं वहां पे, कोई है ही नहीं वहां पे बैठने के लिए। A member of the panel can not preside. Same Lok Sabha की तरह ये दोनों स्लाइडें एकदम सेम जा रही हैं। The president appoints a person to perform the duties of the chairman, और फिर उनकी जिम्मेदारी है कि एक नया चेयरपर्सन ढूंढवाया जाए, नया चेयरपर्सन आए। अब आपका रोल आ गया यहां पे, सेक्रेटेरिएट ऑफ Parliament. जो Parliament होता है दोनों हाउसेस के पास अपने अपने has separate secretarial staff for its own, जो उनको असिस्ट करते हैं कई सारे काम कराने में। दो there can be some post which are common to both the houses. हो सकता है कुछ होंगे जॉइंट सिटिंग भी करानी होती है, कभी-कभी एक हाउस दूसरा हाउस में कोई सामान भिजवाना होता है, कोई फाइल जानी होती है, कोई, आ, आ, बिल, गैजेट या नोटिफिकेशन कुछ भी जाना होगा, सर्कुलर जाना होगा। तो रिक्रूटमेंट इनका और इनका service condition they are regulated by parliament itself, क्योंकि Parliament के ही काम करने हैं, Parliament के लोगों में ही बैठना है। अब सेक्रेटेरिएट का एक हेड होगा जो होगा सेक्रेटरी जनरल। अब सेक्रेटरी जनरल एक परमानेंट ऑफिसर, परमानेंट ऑफिसर है and is appointed by the presiding officer of the house. जो अपने अपने हाउसेस के दोनों जो भाई प्रिसाइडिंग ऑफिसर हैं वो जाके यहां पे हेल्प करेंगे, वो जाके यहां पे चुनवाएंगे कि हमें कौन सा सेक्रेटरी जनरल चाहिए, कौन सा आईएएस, आईपीएस, आईएफएस ऑफिसर होगा, जो आईआरएस, आईआरटीएस, सारे जितने सारे हमारे ऑल इंडिया सर्विस हैं उनमें से ही चुने जाएंगे। और ये लोग बैठ के इनका जो एक मुखिया होगा सेक्रेटरी जनरल, आप जैसा कोई, तो वो काम करवाएगा। फिर पूरे हाउस का सारा सेक्रेटेरियल जितना, जितना क्लरिकल वर्क है, जितना लिखा पढ़ी का काम है, वो सारे आप ही को करवाने। क्योंकि आप सोचो ना, एमपीज जितने हैं ये, ये इनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कुछ नहीं है, कुछ नहीं मांगी गई है इनसे, इनको कुछ नहीं बोला गया कि आप कम से कम इतने पढ़े लिखे होने चाहिए, नहीं, फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, आप जनता के प्रतिनिधि हो, बस होते रहो, इतना ही काम है आपके लिए।
आप जैसे फ्यूचर ऑफिसर्स को ही ये काम करवाना पड़ेगा और सारे यस नो बुलवाना, सारी जिम्मेदारी पूरे हाउस संचालन हो रहा है कि नहीं हो रहा अच्छे से, वो आपकी जिम्मेदारी आपके ऊपर आएगी। अब चलते हैं Parliament के लीडर्स के ऊपर। सबसे पहले लीडर ऑफ द हाउस, मैंने आपको बताया था लोकसभा के स्पीकर हैं हाउस के हेड, ठीक है, ये हैं हाउस के लीडर, फर्स्ट लीडर यही है। अब leader of the house means the prime minister, of course the prime minister. और अगर ये, अगर, अगर ये मेंबर नहीं है लोकसभा के, another minister who is a member of Lok Sabha and is nominated by the PM to function as the leader of the house, क्योंकि ऐसा हो सकता है पीएम ही ना हो भैया लोकसभा के member. So leader of the house in the Rajya Sabha कौन होंगे? Minister and a member of the Rajya Sabha and is nominated by the PM to function as such. उनका मन है, पीएम ने बोल दिया कि मेरा ये जो मंत्री है ये राज्यसभा का मेंबर भी है और मेरा मंत्री है, तो मैं इसको बनाता हूं, हाँ मतलब, अ, हाउस का लीडर दूसरे हाउस वाला जो राज्यसभा है, ठीक है। He exercises direct influence on the conduct of business. फिर ये गाइड भी करते हैं, पूरा डिटेल बताते हैं कि क्या होना है, कौन से बिल हम लाने वाले हैं, परसों आएगा, आज नहीं समय, ये कल आएंगे, ये कराएंगे, सारी बातें ये करवाएंगे। The office of leader of the house is not mentioned in the constitution but in the rules of the house. ठीक है, रूल्स ऑफ हाउस जो ब्लू बुक मैंने आपको दिखाई थी, ग्रीन बुक, उसमें आता है सारा। ठीक है, फिर आगे चलो, अब इसमें एक और आएगा इंपॉर्टेंट जो है लीडर ऑफ ऑपोजिशन। ये इंपॉर्टेंट है, इसको हम बोलते हैं माइनॉरिटी लीडर, और ये जो हैं लीडर ऑफ हाउस, ये होंगे मेजॉरिटी लीडर। ये ब्रिटेन के वर्ड हैं, सॉरी ये यूएस के वर्ड हैं, यूएस के। अब यूएस में जो लीडर ऑफ द हाउस होता है उसको बोलते हैं मेजॉरिटी लीडर, और जो लीडर ऑफ ऑपोजिशन होगा उसको बोलेंगे माइनॉरिटी लीडर। ठीक है भैया, आसान है समझने में, आसान लग रहा है। ये क्या करते हैं, लीडर ऑफ ऑपोजिशन पार्टी, जो दूसरी पार्टी है जो विपक्ष में बैठी है, जो सत्ता पक्ष में नहीं है, और उस पार्टी के पास वन टेंथ से ज्यादा सीटें तो हैं ही है कम से कम, having not less than one tenth seats, मतलब वन टेंथ यानी दस परसेंट से ज्यादा सीट्स हैं उसके पास, तो उसके किसी लीडर को बोल दिया जाएगा कि आप हो लीडर ऑफ ऑपोजिशन। ठीक है, अब इनका काम देखो आप, मेन फंक्शन है to provide a constructive criticism of the policies of the government and to provide an alternative government. कि जब भी कोई सरकार जाने वाली हो तो ऑपोजिशन लीडर ये बता दे कि मैं हूं, मैं चला सकता हूं। अब ये चीज हम देखते हैं यूके में कुछ और तरीके से होती है। शैडो कैबिनेट याद है? शैडो कैबिनेट वो क्या करती है, उसके शैडो कैबिनेट के शैडो पीएम भी होते हैं, शैडो मिनिस्टर्स भी होते हैं। तो वहां पे अब हमारे यहाँ शैडो वर्ड नहीं यूज होता है, हमारे लीडर ऑफ ऑपोजिशन होता है। अब the leader of opposition in the Lok Sabha and the Rajya Sabha were accorded statutory recognition in 1977 and इनको कैबिनेट मिनिस्टर की रैंक मिलती है, इनको अलाउंस, सैलरीज वगैरह सब अच्छा मिलता है। So where there are two or more parties in opposition to the government having the same numerical strength, अब ऐसे हो सकता है एक ही पार्टी ऐसी नहीं है जो अपोजिशन में बैठी हुई है, उसके पास वन टेन से ज्यादा सीटें हैं, हो सकता है और दूसरी पार्टी भी हो। तो जब ऐसे केस में अब जब दो तीन पा-, दो से ज्यादा पार्टियाँ हैं जो ये कह रही हैं कि हमारे पास टेन परसेंट से ज्यादा सीट्स हैं पर हम मेजोरिटी में नहीं हैं, हम सत्ता में नहीं हैं, पर हम भी चाहते हैं हमारा लीडर जो हो अपोजिशन, अ, जो हमारा नेता हो वो बनाए आपका एलओपी, वो, वो बने हाउस का एलओपी, लीडर ऑफ अपोजिशन। तो ऐसे में चेयरमैन और the speaker shall recognise any one of the leaders of such party as the leader of opposition. फिर स्पीकर या चेयरमैन जो होता है, जो हाउस का प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है, उसके, उसके दायित्व पे है, उसके, उसके विवेक पे है कि वो किसको चुन रहा है, कि कौन होगा leader of opposition. And such recognition shall be final and conclusive. खत्म बात, जो बोल दिया सो बोल दिया, चेंज नहीं होगा इसमें। ये याद करना कि ये कैबिनेट रैंक होती है, कैबिनेट रैंक, भले ही कैबिनेट के मेंबर नहीं है ये, पर इनको पूरी पूरी, आ, वो मिलती जरूर है, आ, क्या बोलते हैं, सैलरी, अलाउंस, और इनके सारे ऑफिसेज, एक्सपेंडिचर, इनको क्लरिकल स्टाफ भी मिलता है इनको सारे काम वाम कराने के लिए। तो अब चलते हैं एक नई चीज के ऊपर, व्हिप। व्हिप का हिंदी में वर्ड होता है चाबुक चलाना, हंटर चलाना जो कहते हैं। तो व्हिप वर्ड, अब देखो पार्लियामेंट्री भाषा में ना, वैसे तो, अ, व्हिप माने क्या होगा, एक रिटन ऑर्डर कह लो इसको, कि साहब ऑर्डर आ गया है, फरमान आ गया है, पार्टी ने कहा है कि सुबह पहुँचना है, मीटिंग होनी है और सारे एमपीज पहुँचेंगे अपने जितने हैं और इनको सबको एक साथ हाँ ना सब बोलनी है जो भी करनी है। तो व्हिप जो होता है पार्लियामेंट्री पार्लेंस में, पार्लेंस माने बोलचाल में, तो पार्लियामेंट्री भाषा में व्हिप माने एक written order, is a written order that party members must be present for an important vote. कि अब जैसे स्पेशल सेशन होने वाला है तो ऐसे में पार्टीज ने अपने अपने एमपीज को बुलवा दिया होगा, पहले ही बोल दिया होगा कि तुम्हें जाना है और सरकार अगर ऐसी बात करे तो तुम ऐसी बात बोलना, ऐसी बात करे तो ऐसी बात बोलना, ठीक है। और that they vote only in a particular way. अब एक नेता ने, पार्टी के बड़े नेता ने बोल दिया है तो सारे के सारे जितने छो-, जितने और जितने एमपीज हैं वो सारे के सारे सर झुकाए खड़े हैं कि ठीक है सर, ओके, हम पार्टी लाइंस फॉलो करेंगे, हम पार्टी जो बात बोलेगी हम उसको मानेंगे। अब ये टर्म आया ही है ब्रिटिश प्रैक्टिस से ऑफ व्हिपिंग, व्हिपिंग इन मतलब ऐसे हंटर चाबुक चलाना, whipping in law makers to follow the party line. ठीक है साहब, मानी, मानना पड़ेगा, ब-, जब पार्टी ने जिस, जिस पार्टी ने हमको चुन के बिठवाया है उस पार्टी का सम्मान तो करना ही पड़ेगा। So office of whip is mentioned neither in the constitution of India nor in the rules of the house nor in a parliamentary statute, कहीं भी नहीं है इसका जिक्र। But this is based on the convention of the parliamentary governance. ये है ही है, रहेगी तो रहेगी, हर जगह ये यूज होती है, चाहे यूएस हो, चाहे यूके हो, चाहे इंडिया हो, हर जगह। अब पार्टीज क्या करती हैं, they appoint a senior member from amongst their house contingents to issue whips.
जो पार्टीज के, अ, जैसी जैसी पार्टीज होती है पॉलिटिकल पार्टीज, तो अब इनमें, तो अब इनमें से एमपी चुन के जाते हैं। जो एमपी जीत गया वो ज-, वो जाएगा अपने Parliament में। अब जो एमपी जीत गए इनमें से जो सीनियर मेंबर होंगे, जो बड़े मेंबर होंगे, जो ग-, जो, जो कद्दावर नेता होते हैं, जो सीनियर वरिष्ठ नेता, तो इनको बोला जाता है कि सर आप हो विप, आप संभाल के रखना जितने हमारे एमपी गए हैं, ये भटक ना जाएँ, ये बिदक ना जाए रास्ते में, तो इनको संभाल के रखना है, इनसे हाँ ना बुलवानी है, आपकी जिम्मेदारी है। अब इस मेंबर को बोला जाता है, इस कॉल्ड है चीफ विप, ये चीफ विप है। अब ये सबसे बड़ी चाबुक है, and he is assisted by additional whips, additional whip भी इनके साथ, और दो तीन नेता होंगे जो एमपी हैं इसी पार्टी के, जो इनको हेल्प करते रहेंगे। The members are suppose to follow the directives given by the whip and otherwise अगर नहीं गए तो disciplinary action can be taken. Party फिर उनसे, फिर उनसे, आ, पेनल्टी भी ले लेगी उनसे, पार्टी उनको कभी बोल देगी आप, आप पार्टी की मीटिंग्स में नहीं आओगे, पार्टी उनको किसी भी तरह उनको पनिश कर सकती है। चीफ विप जो होता है गवर्नमेंट का इन द लोकसभा, ये होता है मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स, साफ बात है, ठीक है। और राज्यसभा में कौन होगा? Minister of state for parliamentary affairs. सीधी बात, इजी बात है, समझने में आसान है। अब chief whip is directly responsible to the leader of the house, होगा ही होगा। जो मिनिस्टर है पा-, जो इनका पार्लियामेंट्री अफेयर्स, और वो, अ, पूरे Parliament के सारे लाइनें टो करवा रहा है, तो वो लीडर ऑफ द हाउस का तो बात माननी पड़ेगी ना, उसको तो डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल होगा ही होगा। वो कहा सर ठीक है, आपने बोला है मैं परसों तो सारे एमपी बुलवा लूँगा, आ जाएँगे सारे के सारे। चीफ विप जो होता है of a recognise party and recognise group, ये दो नए वर्ड आ गए, ये क्या है पहले सुन लो भाई। रिकॉग्नाइज पार्टी होगी every party which has a strength of not less than 55 members in respect of Lok Sabha and 25 members in respect of Rajya Sabha. ऐसी <coughs> I'm sorry, ऐसी रिकॉग्नाइज पार्टी, ऐसी पार्टी जिसके लोकसभा में हो कम से कम 55 मेंबर या लोक या, या राज्यसभा में हो 25 मेंबर, ठीक है, यानी कि 1/10, तो उसको हम बोलते हैं कि ये पार्टी रिकॉग्नाइज पार्टी हो गई। अब रिकॉग्नाइज ग्रुप क्या होगा? Every party which has a strength of not less than 30 members in respect of Lok Sabha and 15 members in respect of Rajya Sabha. 30 और 15, जो इन, जो इतने अगर नंबर्स हैं इनके पास, एमपीज हैं लोकसभा राज्यसभा में, तो ये कहलाते हैं, अ, बाय रिकॉग्नाइज ग्रुप, और ये हो जाएगी रिकॉग्नाइज पार्टी। अब इनके जो चीफ विप होंगे, chief whip of recognise party and recognise group is entitled to telephone and secretarial facilities. देनी चाहिए, सही बात है। चीफ विप हो, आपको 50 काम है, आप सारे एमपी से बातें, अ, बातें करते हो, सबको बुलाते हो, सबसे काम करवाते हो, आपको सारे के सारे आपके, अ, नोट्स और फाइल्स सारी आपको यस नो पहुंचवानी होती हैं अपने सारे एमपीज के पास, तो जरूरी है कि आपको टेलीफोन की सुविधा मिले, आपको सेक्रेटेरियल फैसि-, आपको फैसिलिटी मिले, आपको नीचे एक आध दो सेक्रेटरी भी हों जो आपका काम करवा दें, ये सब होता है। Leaders and chief whips of recognise parties and groups in Parliament act 1998, ये पूरा एक्ट है, बस इसी नाम से ये, इसी नाम से ये एक्ट है और इसी एक्ट के बदौलत इनको ये सब मिला हुआ है। टेलीफोन अलाउंस मिला है, सेक्रेटेरियल फैसिलिटी मिली है। अब चलो Parliament के सेशंस के पास।
Parliament के सत्र जो होते हैं, तो पहला होता है बुलाना कि आओ तो सही पहले, जब ये आते हैं बुलाया जाता है सारे एमपीज को, आ जाओ हम आपको समन ब-, समन कर रहे हैं। जब कोर्ट समन भेजती है किसी को कि कोर्ट बुला रही है तुम्हें, जल्दी पहुंचो, तो उसको कहते हैं समन, मतलब समन भेजना, किसी को बुलवा रहा है, कोई अथॉरिटी उसको बुलवा रही है। अब process of calling, process of calling all members of the parliament to meet, के इनको बुलाया जा रहा है भाई आ जाओ। और राष्ट्रपति जी summons each house of the parliament from time to time, राष्ट्रपति जी बुलवाते हैं, चलिए आइए आइए आइए, सब लोग को मिलके बैठना है, बातें करनी है। और बोला गया है कि gap between two sessions of the parliament can not exceed six months. Parliament अगर एक बार मिली, एक सेशन मिल गई, ठीक है, अब इसके बाद जो अगला सेशन होगा वो उस सेशन के बीच में छह महीने का गैप इससे ज्यादा नहीं हो जाना चाहिए। इसीलिए कहते हैं मतलब कम से कम Parliament को साल में दो बार तो मिलना ही पड़ेगा। और नॉर्मली हमारे यहाँ Parliament हमने देखा है कि तीन बार तो मिलती ही है। बजट सेशन जो होता है, मानसून सेशन होता है और विंटर सेशन होता है, ठीक है। बजट होता है फरवरी में, ये मानसून होता है जुलाई सितंबर में, और विंटर होता है नवंबर दिसंबर में, ठीक है। फिर दिसंबर के बाद फिर आ जाता है फरवरी, फरवरी से लेके मई, मई के बाद जुलाई में आ जाता है, जुलाई के बाद दिसंबर में आ जाता है, ठीक है, ये हो गया। अब चलते हैं, जब समनिंग हो रही है तो एक सेशन कॉल हुआ है, एक सेशन हो रहा है, session is in progress, session माने सत्र चल रहा है। Session of parliament is the period spanning between the first sitting of the house. House पहली बार मिला जैसे फरवरी से लेके मई, तो एक फरवरी को मिल गया मान लो हाउस। अब एक फरवरी से लेके अंटिल वो हाउस को जब तक प्रोरोग किया गया है, प्रोरोग माने उस हाउस को बोल दिया अब जाओ यहां से, चलो अब अगली बार मिलेंगे, मई के बाद अब मिलेंगे जुलाई में। तो फरवरी से लेके हो सकता है मई ना हो, आ, मार्च में खत्म हो जाए, अप्रैल में ही खत्म हो जाए, ऐसा होता नहीं है पर मान लो हो सकता है प्रोरोग जल्दी हो गया, हाउस या तो प्रोरोग हो गया या लोकसभा का वो आखिरी सेशन था पांच साल वाला और हाउस को डिसॉल्व भी कर दिया गया। तो यानी कि इस दौरान फरवरी, एक फरवरी से लेके इस डेट तक या इस डेट तक वो एक सेशन कहलाएगा। अब इस सेशन के बीच में house meets every day to transact business, फिर ये हर दिन मिलते हैं सबके सब जितने बैठे हैं यहाँ पे, ये सब इनको आना पड़ेगा क्योंकि अब इनका काम चालू है, इसी बात की इनको तनख्वाह मिल रही है यहां आने के लिए। The period spanning between the prorogation of a house and its reassembly in a new session is called recess. कैसे, क्या कह रहा हूं मैं? मैं ये कह रहा हूं जो फरवरी से लेके मई, अगर ये मई नहीं है, ये अप्रैल है, ये मार्च में ही प्रोरोग हो गया है, तो फरवरी से लेके इस ड्यूरेशन को बोलेंगे सेशन। और मई से लेके जुलाई के बीच में जब कुछ नहीं हो रहा है तो इसका मतलब है ये है रिसेस का टाइम, छुट्टी, इंटरवल, उसका टाइम। रिसेस माने जो स्कूल में जो इंटरवल होता है, ये वहां से आया है, ठीक है, ये बात हो गई। अब इसके बाद आगे चलते हैं, हम बोल रहे हैं एडजॉर्नमेंट। हाउस आ चुका है, सेशन हो गया है, पर समझ में नहीं आ रहा कि काम कैसे हो रहा है, इनसे इनसे काम हो भी पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है। फिर हमने क्या किया, हमने हाउस को देखा, हमने कहा अच्छा इनका सेशन चल रहा है, ये सेशन में हर दिन मीटिंग हो रही है और every day each meeting of a day consist of two sittings.
दिन के जो मीटिंग होती है उसमें दो सिटिंग बोल देते हैं। एक हो गई मॉर्निंग सिटिंग जो होगी 11 से लेके 1 बजे तक, दूसरी होगी पोस्ट लंच, 1 से लेके 2 के बीच में इनका लंच चलता है, लंच है एमपीज का, उस समय काम नहीं होगा। फिर लंच के बाद आएंगे, उसको बोलेंगे पोस्ट लंच, लंच के बाद अब सिटिंग हो रही है दूसरी, ठीक है, ये होगा। Sitting of parliament can be terminated by adjournment और एडजॉर्नमेंट सिने डाई। अब ये क्या हुआ सर कि ये हो रहा है सिटिंग ऑफ parliament, जो ये सिटिंग हुई है चाहे मॉर्निंग में चाहे इवनिंग में, ठीक है, 2 से लेके 6, अगर इस सिटिंग को रोकना है, इस सिटिंग को भंग करना है, इस सिटिंग को मना करना है कि अब, अब मत मिलो, अभी नहीं मिलने की जरूरत है, जाओ यहां से, तो हम उसको बोलते हैं कि हाउस को एडजॉर्न कर दिया गया है, एडजॉर्नमेंट आया है, एडजॉर्नमेंट मोशन लागू हो गया है, अब हाउस अभी नहीं मिलेगा। एडजॉर्नमेंट सिने डाई भी हो सकता है, अभी आगे देखते हैं क्या है वो सिने डाई, और प्रोरोगेशन और डिसोल्यूशन। प्रोरोग करना माने हाउस को ऑफिशियली बोलना कि अब हाउस जा चुका है, अब हाउस अगली बार मिलेगा, पता नहीं जब मिलेगा, बताएंगे। एडजॉर्नमेंट क्या है? एडजॉर्नमेंट सस्पेंड कर देता है, भाई सस्पेंड कर देता है work in a sitting for a specified time which may be hours, days और वीक्स। के एडजॉर्नमेंट आया, एडजॉर्नमेंट माने सस्पेंशन ऑफ वर्क, सस्पेंड कर दिया है, अब काम नहीं हो पा रहा, स्पीकर साहब परेशान हो गए, एमपीज ने इतना हुड़दंग किया है, इतना राउडीपना किया है कि ये काम नहीं हो सकता है यहाँ पे। अब स्पीकर साहब ने कहा हाउस इज एडजॉर्न्ड, ठीक है, तो मीटिंग इज एडजॉर्न्ड हो गई, खत्म, अब जाओ यहां से। अब अगली बार जब मिलेंगे हम बता देंगे कब मिलेंगे, हो सकता है कुछ घंटे बाद मिल जाए, हो सकता है कुछ दिन बाद मिले, कुछ हफ्ते बाद मिल जाए, कुछ भी हो सकता है, नहीं जानते। नेक्स्ट चलते हैं adjournment sine die, terminating a sitting of parliament for an indefinite period. कई दफे हमने देखा है कि स्पीकर साहब जब गुस्सा हो जाते हैं, नाराज हो जाते हैं, और वो देखते हैं कि पार्लियामेंट्री जो मेंबर्स हैं मान ही नहीं रहे हैं, लड़ाई कर रहे पड़े आपस में, हुड़दंग हो रहा है और खूब राउडीपना हो रहा है, चिल्ला रहे हैं, चीख रहे हैं, तो ऐसे में स्पीकर साहब बोलते हैं कि हाउस का काम नहीं हो सकता है, हाउस की सिटिंग फेल हो गई, बेकार में तुम लोग बहस कर रहे हो, कुछ नहीं हो पा रहा, अब मैं कर रहा हूं एडजॉर्नमेंट सिने डाई, आप लोग थोड़ा डिसिप्लिन होके आओ, आप लोग को सजा मिलती है कि आप लोग अब तब मिलोगे जब आप लोग सीख के आओगे कैसे बात करनी है, ठीक है। फॉर एन इनडेफिनिट पीरियड बोल दिया, जाओ जाओ, जाओ यहां से। Power of adjournment as well as adjournment sine die lies with only the presiding officer of the house. चाहे ये हो चाहे ये हो, फर्क नहीं पड़ता, दोनों में से ये ही कर सकते हैं, तीसरा कोई नहीं कर सकता है अपने अपने हाउस में। नाउ कैन ऑल्सो, ये जो लोग हैं can also call a sitting of the house before the date और time to which it has been adjourned. जहां के लिए मान लो बोल दिया गया एडजॉर्न हो गए हैं 3 दिन के लिए, अब 3 दिन में हो सकता है पहले ही बोल दें कि एक काम करो कल मिल लेते हैं दोबारा से, हो सकता है ये भी पॉसिबल है, फिर ये दोबारा मिलवा भी सकते हैं, इन्हीं के पास ये पावर भी है। एंड और at any time after the house has been adjourned sine die. अब एडजॉर्नमेंट सिने डाई में तो बताया ही नहीं है कब मिलना है अगली बार, पर हो सकता है ये बताना चाहें कि एक काम करो, अब जब ज्यादा हो गई सजा ज्यादा हो गई, काम करते हैं अगले हफ्ते फिर मिल लेते हैं, तो हो सकता है अगले हफ्ते मिल लिए, एक महीने बाद मिल लिए, क्या फर्क पड़ रहा है। प्रोरोगेशन, प्रोरोग करना। जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं जब वो डिक्लेयर कर देते हैं house is adjourned sine die, कि हाउस को अब एडजॉर्न कर दिया गया है, नहीं पता कब तक के लिए, when the business of the session is completed, तो अब सत्र खाली है, ठीक है, कोई नहीं है यहां पे, मतलब कि क्या है, रिसेस चल, भाई रिसेस लागू हो चुकी है और एडजॉर्नमेंट सिने डाई हो गया है, मई आ चुकी है, जुलाई आने में अभी वक्त है, तब ऐसे में क्या, ऐसे में बोल दिया गया एडजॉर्नमेंट सिने डाई। अब जब अगली बार समन किया जाएगा तब आना, पर तब तक के लिए हमने, हमें नहीं पता कब आना है। ऐसे में फिर ये रिसेस हो जाती है, उसकी चंद ही दिन बाद राष्ट्रपति जी within the next few days a prorogation puts an end to a session. राष्ट्रपति जी अपने यहां से एक सर्कुलर जारी करते हैं कि हाउस इज प्रोरोग्ड, बस प्रोरोग करना ये होता है, ठीक है। ये करते हैं प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट ये याद करना, बस। प्रोरोगेशन का ऑर्डर राष्ट्रपति जी के यहां से आता है। एडजॉर्नमेंट, एडजॉर्नमेंट सिने डाई का ऑर्डर लोकसभा या, या speaker of Rajya Sabha, sorry chairman of Rajya Sabha के यहां से आता है। Article 85 clause 2 A, president issues a notification for prorogation of the session. President can also prorogue the house while in session. कर सकते हैं अगर सेशन में है हाउस और स्पीकर साहब ने बोल दिया कि जाओ यहां से, एडजॉर्नमेंट सिने डाई नहीं बताना। अब हाउस का सेशन अभी चल रहा था, मई में खत्म होता, पर मार्च में ही स्पीकर जी अड़ गए कि तुमसे काम नहीं हो रहा, अब मैं नहीं कराने दे रहा काम, हो गया। तब ऐसे में क्या होगा, राष्ट्रपति बोलेंगे अच्छा ठीक है आपने सिने डाई कर दिया है, नहीं बता रहे हो कब तक करना है, मैं प्रोरोग कर रहा हूं हाउस, ठीक है, हाउस इज प्रोरोग। अब फर्क देख लो एक बार एडजॉर्नमेंट में और प्रोरोगेशन में क्या फर्क है। एडजॉर्नमेंट कहता है it only terminates a sitting and not a whole session of the house. Prorogation में it not only terminates a sitting but also a session of the house. Session माने फरवरी से लेके मई, ऐसा पूरा वाला, पूरा बजट सेशन, पूरा मानसून सेशन, पूरा ऐसा वाला, ठीक है। It is done by presiding officer of the house, it is done by the president of India. It does not affect the bills or any other business pending before the house and the same can be resumed when the house meets again. मतलब कि ये है कि अगर एडजॉर्नमेंट ही हुआ है खाली, तो जो जितने बिल हैं पेंडिंग, कुछ काम बचे हुए हैं, वो सारे काम जो हैं वो खत्म नहीं हो जाते, वो काम दोबारा रिज्यूम हो सकते हैं जब हाउस दोबारा मिलता है। प्रोरोगेशन में क्या होगा, it also does not affect the bills और any other business pending before the house. However, however all pending notices other than those for introducing bills lapse on prorogation and fresh notices have to be given for the next session. मतलब क्या होता है कि अगर प्रोरोग हो गया, मई में खत्म हो गया, अब जुलाई में मिलना है, तो जुलाई में आने पे जो ये पुराने नोटिसेस थे ये आपको दोबारा से रीइंट्रोड्यूस करने पड़ेंगे लोकसभा में और आपको दोबारा से पूरी प्रोसेस करवानी पड़ेगी। Other than those for introducing bills, अगर कोई विधेयक लाना है उसके लिए कोई नोटिस गया हुआ था, उस नोटिस को दोबारा नहीं लाना है, पर अगर कोई दोबारा नया काम करवाना था, छोटा मोटा काम था, उसके नोटिस आपको दोबारा से देने पड़ेंगे।
बस ब्रिटेन में क्या है, prorogation brings to end and all bills और any other business pending before the house. मतलब वहां पे और ज्यादा टाइम वेस्ट हो रहा है। मतलब वहां पे अगर कोई बिल है वो लैप्स हो गया, वो बिल पास नहीं हो पाया था हाउस ऑफ कॉमन्स से, तो और हाउस ऑफ कॉमन्स हो गया प्रोरोग, अब प्रोरोग होने के बाद वो मिल रहा है दो तीन महीने बाद, अब वो बिल दोबारा रीइंट्रोड्यूस होगा। हमारे यहां बिल रीइंट्रोड्यूस नहीं हो रहा है, बाकी सारे काम रीइंट्रोड्यूस हो रहे हैं। अब चलते हैं हाउस को भंग करना है, ठीक है। जब हाउस को भंग होना है तो कौन सा हाउस भंग होगा? भाई जाहिर बात है ये तो हो नहीं सकता, ये तो परमानेंट चैम्बर है, ये तो नॉट सब्जेक्ट टू डिसोल्यूशन है, ये तो हो ही नहीं सकता। यहां का सब काम हो जाएगा। डिसोल्यूशन यहां पॉसिबल है, dissolution ends the very life of the existing Lok Sabha, हो गया इनका काम, अब ये नहीं जा सकते। And a new house is constituted after general elections are held, हो गया। क्या तरीके हैं? दो तरीके हैं। पहला ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन जब पांच साल हो जाएं, on expiry of its tenure of five years. दूसरा, जब राष्ट्रपति जी डिसाइड कर दें to dissolve the house, which he is authorised to do, जो उनके पास अधिकार है। Once the Lok Sabha is dissolved, अगर ये एक बार डिसॉल्व हो गई बिफोर अपने टाइम से पहले, देन ये डिसोल्यूशन इज इररिवोकेबल, फिर ये नहीं हो सकता अरे अरे राम गलती हो गई दोबारा बुला लो, नहीं अब तो गई तो गई। अगर लोकसभा भंग तो मतलब भंग, अब चांस ही नहीं है, कोई रास्ता नहीं बचा है। जब लोकसभा डिसॉल्व हो जाती है तब क्या होगा, क्या क्या खत्म हो जाएगा? All business including bills, motions, resolutions, notices, petitions, सारी चीजें सब की सब पेंडिंग बिफोर इट और its committees, they all lapse, इनका सब काम खत्म। अब ये वर्ड इंपॉर्टेंट है यहां पे, लैप्स, सबका सब लैप्स हो गया, सबका सब खत्म हो गया। जितने ये सारी इतनी चीजें जो खोल के रखी थी लोकसभा ने उस समय, जो पेंडिंग थी, जो काम पूरे नहीं किए, डन, अब नहीं हो सकता। अब यहां पे दे, अगर ये सारे काम दोबारा करने हैं to be pursued further, they must be reintroduced in the newly constituted Lok Sabha, क्योंकि जिस लोकसभा के पास ये पावर थी वो कर लेती अपने समय पे, क्यों नहीं किया हम नहीं जानते। अब नई लोकसभा आई है, वो उसके पास अपने नए एजेंडे होंगे, नए काम होंगे। अगर ये वाले काम करवाने हैं दोबारा इंट्रोड्यूस करो ये सारे इस, इस, इस लोकसभा, नई लोकसभा में फिर से। यहां क्या होगा, क्या लैप्स नहीं होगा? Some pending bills and all pending assurances that are to be examined by the committee on government assurance. कुछ ऐसे पेंडिंग बिल, ठीक है, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट बिल हो सकते हैं जो गवर्नमेंट कुछ एश्योरेंस देती है, सिक्योरिटीज देती है, कुछ ऐसे वादे आश्वासन देती है। तो जो एक स्पेशल कमेटी होती है, कमेटी ऑन गवर्नमेंट एश्योरेंसेस, अगर उसके पास कोई बिल बचा रह गया है, कोई ऐसा एश्योरेंस रह गया है, कोई सर्कुलर रह गया है, वो नहीं लैप्स होगा। और भी देख लेंगे इस पे आगे क्या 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 है बिल की पोजीशन, क्या क्या है, the position with respect to lapsing of bills क्या है।
ये ये सारे लैप्स हो जाएंगे, ये नहीं होंगे। क्या नहीं होंगे अभी देखते हैं। तो पहले ये देखो क्या क्या लैप्स हो जाएंगे। Bill pending in the Lok Sabha lapses, बस जो बिल लोकसभा गया या लोकसभा से ओरिजिनेट हुआ और लोकसभा ने पास नहीं करी है, पास नहीं किया, उसके पहले लोकसभा खत्म हो गई, तो बिल वहीं के वहीं डेड। मतलब whether originating in the Lok Sabha और transmitted to it by the Rajya Sabha, ठीक बात है। मतलब राज्यसभा ने वो बिल भिजवा दिया था लोकसभा में कि जरा इस पे विचार करना, हम कर चुके हैं। अब लोकसभा ने विचार किया, विचार करते करते में लोकसभा मर गई गई तो वो बिल भी गया, वो हो गया उसका काम। अब bill pass by the Lok Sabha but pending in the Rajya Sabha lapses. मतलब लोकसभा ने बिल पास करके भेज दिया था राज्यसभा, राज्यसभा ने कहा हम थोड़ा विचार कर लें इस पर, रुक जाओ। इतने देर में लोकसभा चली गई बेचारी। अब लोकसभा चली गई तो उनका भेजा हुआ वो बिल भी चला गया, अब नया अब नहीं हो पा रहा। इसीलिए बहुत सारे बिल जो इंपॉर्टेंट बिल होते हैं, जो सरकार लानी, जो सरकार को लाने होते हैं, बहुत बार सरकार ऐसे इंपॉर्टेंट बिल राज्यसभा में लेके आती है, क्योंकि राज्यसभा में लाए हुए बिल ऐसे लैप्स नहीं होते। नाउ क्या नहीं, क्या नहीं लैप्स होगा? अब bill not pass by the two houses due to disagreement, दोनों हाउस में मतभेद है, लोकसभा राज्यसभा अड़े हुए हैं, हम नहीं तुम नहीं, हम नहीं तुम नहीं, ऐसे हो रहा है। And if the president has notified the holding of a joint sitting, और राष्ट्रपति जी ने बोल रखा है कि ज्वाइंट सिटिंग करवा लो, पर ज्वाइंट सिटिंग नहीं, ज्वाइंट सिटिंग नहीं हो पाई और लोकसभा डिसॉल्व हो गई, तब वो बिल लैप्स नहीं होगा। ठीक है, ये याद रखना, ये सब आ सकता है, कहीं भी अटक सकता है क्वेश्चन। ऑल बिल मतलब a bill, a bill pending in the Rajya Sabha but not passed by the Lok Sabha. ठीक है, एक बिल है जो राज्यसभा में गया हुआ है और राज्यसभा में पेंडिंग है वो बिल, पर लोकसभा ने पास नहीं किया है वो, इट डज नॉट लैप्स। ठीक है, अब bill pass by both houses but pending assent of the president, जब दोनों हाउस से पास हो चुका है, लोकसभा राज्यसभा दोनों ने मंजूरी दे रखी थी और वो बिल राष्ट्रपति जी के पास है, राष्ट्रपति जी का मोहर लगना बाकी था, पर लोकसभा भंग हो गई, तब ऐसा नहीं है कि वो बिल खत्म हो गया, नहीं, अब वो बिल दोनों हाउसेस की असेंट लेके बैठा हुआ है, दोनों हाउसेस की मंजूरी के साथ गया है, दैट मींस उस बिल में पावर है, उस बिल में आ, लोक, लोकतांत्रिक मत है, तो अब वो बिल नहीं लैप्स होगा। अब bill pass by both houses but return by the president for reconsideration of houses does not lapse. जब दोनों हाउसेस ने बिल पास कर दिया है और राष्ट्रपति जी ने वो बिल लौटा दिया इस वजह से कि इस पर थोड़ा विचार कर लो, तब वो बिल लैप्स नहीं हो रहा है, भले लोकसभा चली जाए फिर वो बिल बिल है। अब कोरम, जो कोरम पीछे आया था वन टेंथ, मिनिमम नंबर, ऐसा सबसे कम number required to be present in the house before it can it can transact any business. अब क्या मिनिमम नंबर है? कम से कम दस परसेंट लोग आ जाएं, चाहे कोई सा भी हाउस हो। अगर दस परसेंट लोग हैं अगर ऐसे इतने वन टेंथ मेंबर्स हैं जो टोटल नंबर है पूरे हाउस की स्ट्रेंथ का, अगर उतने लोग आ गए एक दिन भी, तो प्रिसाइडिंग ऑफिसर बोल सकता है कि हाँ आज सदन सेशन में है। मतलब क्या है, लोकसभा के 55 मेंबर और राज्यसभा के 25 member. If any business is to be conducted, कम से कम इतने लोग आ जाएं अपने अपने हाउसेज में। अगर इससे भी कम लोग पहुंचे अपने अपने हाउस में तो वो कोरम प्रेजेंट नहीं है उस दिन। उस दिन पूरे पूरे मेंबरशिप, उस दिन पूरी 10% लोग भी नहीं आए तो कैसे काम करा लोगे इनसे। अब if there is no quorum, अगर कोरम नहीं है तो प्रिसाइडिंग ऑफिसर की ड्यूटी है either to adjourn the house, या तो हाउस को एडजॉर्न कर दे कि नहीं हो पा रहा काम, एडजॉर्न करो, सस्पेंड करो काम, अब नहीं हो पाएगा, और to suspend the meeting until there is a quorum, कि मीटिंग सस्पेंड कर दी, अब क्या, अब क्या बचा क्या है, जब इतने भी लोग नहीं आ रहे तो कैसे करवा लोगे। अब जब लोग आ गए तो इनसे कराना क्या है, इनसे दिलाना है वोट, इनसे वोटिंग होगी अंदर ये लोग बैठ के। अब कितने ही सारे ऐसे मुद्दे होते हैं, ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो हाउस की सिटिंग के दौरान कई ऐसे चर्चाएं होती हैं जो सबके सब डिसाइड होते हैं मेजॉरिटी से कि कितने लोग हाँ या ना कह रहे हैं, कितने लोग पक्ष में हैं किसी फैसले के, किसी मुद्दे के, किसी बिल के, किसी एक्ट के। तो वो सारे लोगों की हाँ या ना देखी जाती है, एक्सक्लूडिंग द स्पीकर और द चेयरमैन, जो भी हो, ठीक है, तो उनकी हाँ या ना ली जाएगी। अब कुछ ऐसे मैटर हैं जिसमें जो कि भैया जिसमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मेजॉरिटी चाहिए होती है, स्पेशल मेजॉरिटी कहते हैं, एब्सोल्यूट इफेक्टिव मेजॉरिटी कहते हैं, तो वो मेजॉरिटी अलग से मेंशन है संविधान में, और वो सिंपल मेजॉरिटी नहीं है, फिर वो आएगी स्पेशल मेजॉरिटी की, फिर वो कहलाएगी, वो कहलाएगी इफेक्टिव मेजॉरिटी कहलाएगी। अब ऐसे कुछ पॉइंट्स जो हम ये देख रहे हैं कि वोटिंग प्रोसीजर कैसे हो रहा है हमारे यहाँ। जब कोई डिबेट कंक्लूड हो जाती है, ठीक है, डिबेट हुई लोकसभा में, और वहां पे क्या हुआ, वहां पे आ, नेता प्रतिपक्ष ने, नेता पक्ष ने खूब अपने विचार रखे, लड़ाई हुई, बहस हुई, खूब हुई। अब इसके बाद जब डिबेट खत्म हो गई, इसके बाद स्पीकर बोलेंगे कि हम इस क्वेश्चन को आ, वोट पे कर रहे हैं कि भाई वोट पे लोग राजी हैं कि नहीं है। फिर इसके बाद जो लोग हाँ बोल रहे हैं, जो लोग फेवर में हैं, वो बोलेंगे आइज आइज आइज, ये ए यस नहीं है, इसका मतलब है आइज। और जो लोग मोशन के अगेंस्ट हैं वो बोलेंगे नेज, नोज, कुछ भी बोल लो इसको, ठीक है। तो ऐसे काउंट होता है। ये देखो, ये ए यस नहीं है, ये ए या, या, या एन ओ एस नहीं है, आइज, नोज, एब्सेंटीज, टोटल और कितना टाइम लग चुका है, ये सब देखा जाता है। सो, ये होता है। ऐसे एक ऑटोमेटिक वोट काउंटर होता है वहां पे, इक्विपमेंट होता है, तो वो मशीन का यूज भी होता है, और वो मशीन रखी रहती है लोकसभा में, राज्यसभा में, दोनों जगह, और उस मशीन पे ही देखा जाता है कितने लोग हाँ या ना बोल चुके हैं। जब पूरा कंक्लूजन हो जाता है पूरी वोटिंग का, सब कुछ का, उसके बाद स्पीकर साहब बोलेंगे I think the ayes have it या I think the noes have it, कुछ भी बोल सकते हैं वो। अब यहां पे ये बोल तो रहे हैं आई थिंक, पर वो काउंट करके ही बोल रहे हैं, जो नंबर दिख रहा है उनको वो उसी हिसाब से बोल रहे हैं। अब स्पीकर साहब ने अपनी जो ओपिनियन दी है, ये, ये आई थिंक मतलब एक ओपिनियन है ये। अब पुराने समय की बात करो, जब नाइनटीन फोर्टीज फिफ्टीज में, तो उस समय कोई वोटिंग मशीन नहीं होती है, उस समय कोई ऐसा कोई कंप्यूटर है नहीं। अब वहां पे क्या है, खाली स्लिप वगैरह होती होगी, पेन पेंसिल होती होगी। अब उस समय से सोचो, वहां पे अब स्पीकर साहब ऊपर बैठे अपनी कुर्सी पे, वहां पे देख रहे हो साढ़े पांच सौ लोग हैं। वो साढ़े पांच सौ लोग एक जगह लॉबी में खड़े होकर बोल रहे हैं आईज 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 आईज, एक जगह बोल रहे हैं लोग खड़े होकर नो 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 नो, नहीं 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 नहीं, ऐसे। तो ऐसे में स्पीकर साहब दूर से देख लेंगे, बोलेंगे कि I think ayes have it. अब ऐसे में या तो इनकी ओपिनियन को कोई चैलेंज नहीं कर रहा है कि I think ayes have it, अगर नहीं कर रहा है तो वो दोबारा बोलेंगे द आईज हैव इट या noes as the case may be have it. जब इनकी ओपिनियन को चैलेंज किया जा रहा है, जब इनकी ओपिनियन पे बोला जा रहा है कि ये जो बोल रहे हैं इन्हें भी नहीं पता है, रुक जाओ दोबारा देखो कितने कितने इन्होंने उल्टा बोल दिया है कि आईज नहीं नेज हैव इट, अगर उल्टा बोल दिया होगा तो या इस केस में इनकी ओपिनियन के ऊपर सवाल उठ रहा है, इनकी ओपिनियन इज बीइंग चैलेंज्ड। अब उसमें बोला जाएगा कि लॉबी खाली करो। ऐसा होता है पार्लियामेंट्री जब वोटिंग होती है तो लॉबी बना दी गई होती है, यस वालों की, नो वालों की, ऐसी करके। तो फिर स्पीकर साहब बोलेंगे लॉबी खाली करो पूरी, जहां आप लोग थे वहां से हटो वहां से। फिर साढ़े तीन मिनट के बाद फिर से क्वेश्चन का फिर से वोट होगा, फिर से सेकंड टाइम एक वोटिंग होगी। अब इसके पास भी डिक्लेयर करना पड़ेगा, इसके बाद declare whether in his opinion the ayes और द नोज हैव इट। अब देखते हैं क्या होता है। अगर इनकी ओपिनियन इज अननेसेसरीली क्लेम्ड, अगर इनकी ओपिनियन एक अननेसेसरी कोई क्लेम कर रहा है कि नहीं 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 देख लो इनकी क्या बोलते जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं ये स्पीकर साहब, then ask the members for ayes and noes and to rise in their places on account being taken and declares. मतलब क्या है कि अगर इसके बाद भी इनकी ओपिनियन पे कोई अननेसेसरीली क्लेम कर रहा है कि नहीं मालिक सही नहीं कह रहे हो आप, आपको नहीं पता है हाउस की आप मेंबरशिप देख ही नहीं रहे हो, कितने लोग हाँ कह रहे हैं कितने ना कह रहे हैं, तो ऐसे केस में क्या करेंगे, अब ये बोलेंगे अपनी अपनी जगह खड़े हो जाओ, जहां आप लोग, जहां आप लोग आपकी सीट है वहीं के वहीं खड़े हो जाओ, और मैं काउंट करूंगा यस वाले कितने और नो वाले कितने, जैसे क्लास में होता है, ठीक है। अब जब इनकी ओपिनियन इज अगेन चैलेंज्ड तो ऐसे में क्या होगा, वोट्स विल बी रिकॉर्डेड। अब वोट्स रिकॉर्ड करवाओ, अब इनसे लिख के लो, इनसे कौन हाँ ना कौन सा कह रहा है, चाहे वो स्लिप पे लिख के लो, चाहे वो ऑटोमेटिक वोट रिकॉर्डर पे लिख के लो, जो आपने मशीन देखी पीछे लाल वाली एलईडी वाली, ठीक है, वो होगी। फिर आगे आएंगे हम मेथड्स ऑफ वोटिंग। जो वोट होता है, वोट देने का तरीका, या तो वो वॉइस वोट होगा, ठीक है, वॉइस वोट माने बोल के मुंह से ही कर दिया। अब सिंपल मेथड है for deciding a question put by the speaker on a motion made by a member, के कोई मोशन है, किसी आ, कोई मेंबर ने कोई मोशन प्रस्ताव किया है कि साहब मैं प्रस्ताव करता हूं कि हाउस उस पर विचार करे, और लोगों ने और आ, फिर स्पीकर साहब ने बोल दिया कि बताओ कितने लोग राजी हैं इसमें बात करने में। अब जितने लोग राजी होंगे वो खड़े होकर बोल देंगे हाँ हम राजी है राजी, बात करो बात करो पहले, ठीक है। Then the question before the house is determined by ayes और नोज एज द केस में भी, साफ बात है। अब डिवीजन।
बंटवारा कैसे हो रहा है। Now methods of holding a division क्या है? By operating the automatic vote recording equipment, ये रहा ऐसा वाला। By distributing the ayes and no slip in the house, yes और नो की स्लिप दे दी, बताओ कौन कौन यस लिख रहा है, कौन कौन नो लिख रहा है। By members going into lobbies, जो ये लॉबीज मैंने बताई थी यस और नो वाली, चाहे इधर चले गए चाहे उधर चले गए, ठीक है। अब however the method of recording of votes in the lobbies have become obsolete, क्योंकि लॉबीज में जाने की जरूरत ही नहीं है। जब ये ऑटोमेटिक वोट रिकॉर्डिंग मशीन आ चुकी है हमारे यहाँ, हमारी लोकसभा इतनी एडवांस हो चुकी है, सबको आईपैड मैकबुक सब मिल चुका है, क्या करना है फिर ये सब इन चीजों का। अब चलो सीक्रेट बैलेट पे। सीक्रेट बैलेट क्या है? During an open voting period, जब लोग खड़े होकर चीखते हैं यस नो एब्सेंट जो भी करते हैं, तो उसमें तो जरूरत ही नहीं है। The individual results are shown by the three colours, सामने दिख जाता है, green for yes, red for no, yellow for abstain. कि मैं बैठा हुआ हूं, मैं सेशन में आया हूं, पर मैं वोट नहीं डाल रहा, मैं बस देखूंगा सारे यस नो वालों को, मैं, मेरी वोट में हिस्सेदारी नहीं है। On the individual result display panel, ये ऐसे दिखता है वहां पे, जो रिजल्ट पैनल जो आपने अभी देखा था एलईडी वाला। अब सीक्रेट वोटिंग क्या चीज है? फ्लैशेस ओनली व्हाइट लाइट, बस ये व्हाइट लाइट दिखाता है, ये हरी लाल पीली नहीं दिखाएगा, ये सफेद दिखाएगा कि हाँ वोट काउंट हुआ है। अब वोट कैसा है, यस नो है, वो नहीं बता पाएगा ये, क्योंकि सीक्रेट, अ, जो वोटिंग हुई है वो सीक्रेट हुई है। अब recording of votes by distribution of slips, जब स्लिप्स बांट के, पर्चियां बांट बांट के जब यस नो काउंट होता है, तब ऐसे में क्या method of recording of votes by members on yes and no slips क्या है? सडन फेलियर ऑफ द, ये कब हो सकता है? जब ये वो, ये जब मशीन खराब हो जाए, ठीक है, सडन फेलियर हो गया इसका, नहीं हो पा रहा इससे, या at the commencement of the new Lok Sabha, जब नई लोकसभा आई है, बिल्कुल नई की नई, ताजी ताजी इलेक्शन हो चुके हैं, नई लोकसभा आ चुकी है, and seats division numbers have been allotted to the members, ये इसके पहले ही before the seats and divisions allot हुए हैं, तो कौन से लोग कहां बैठेंगे, कौन से राइट लेफ्ट कहां बैठेंगे, उस समय नहीं पता है, उस समय खाली पर्ची से होगा। Now physical count of members in their places instead of a formal division, जब फिजिकल काउंट करवाना होता, बताओ कितने लोग हां कह रहे हो, सच बताओ, तो if in the opinion of the speaker a division is unnecessarily claimed, के जो ड-, जो भाई स्पीकर को लग रहा है कि ये जो मैंने जो डिवीजन की बात करी है इन लोगों की समझ में नहीं आ रही है कि किस तरफ हाँ किस तरफ ना, तब ऐसे में ये बोल सकते हैं कि जितने लोग हैं जो हाँ कह रहे हैं अपनी जगह खड़े हो जाओ, पहले देखो कौन कौन कहाँ कहाँ है, और ये मुझे देख के बताओ कितने लोग हाँ हो गए टोटल। अब ऐसे केस में जो स्पीकर साहब के आगे जो एक वेल बना होता है, जो हमने कई अभी पीछे देखी है parliament की फोटो, तो ऐसी ऐसी होती है, ये ऐसी सीटिंग होती है ऐसी सारी, अब इस सीटिंग में स्पीकर साहब यहां बैठते हैं, यहां वाली जो जगह होती है, ये टेबल पे आपने लोग देखे होंगे कई सारे, तो ये टेबल पे जो लोग बैठते हैं ये हैं आपके जैसे फ्यूचर ऑफिसर्स, ठीक है। अब ये जो यहां ऑफिसर बैठे हैं इन्हीं लोग पे जिम्मेदारी आती है सारी, यही लोग बताते हैं कि स्पीकर साहब लोग नहीं मान रहे हैं, एमपी साहब मान नहीं रहे, किसी की भी नहीं सुन रहे हैं। तब ये स्पीकर साहब फिर ऑर्डर ऑर्डर करते हैं जोर से और बोलते हैं कि देखो जो वोट सही से नहीं देगा वो मैं उसका वोट काउंट नहीं करूंगा, उसकी बातें रिकॉर्ड पे नहीं जाएंगी, उसकी बातें कहीं नहीं काउंट होंगी। तब फिर ये क्या करवाते हैं, खड़े होकर अपने सीट से बोलते हैं सब खड़े हो जाओ, जो जो यस बोल रहे हैं और जो जो नो बोल रहे हैं फिर वो बाद में खड़े होते हैं, फिर ऐसे काउंट होता है, फिजिकल काउंट हो रहा है ये। अब कास्टिंग वोट जो हमने देखा था कि जहां भी डिवीजन हुआ है and number of yes and no's are equal, तब ऐसे केस में it is it is by decided by the casting vote of the speaker, कि फिर इनकी मजबूरी है कि वोट देके उस टाई ब्रेकर को तोड़ना, उस टाई को तोड़ना। हाउस की लैंग्वेजेस, जो Parliament में लैंग्वेज यूज हो रही है, हिंदी और इंग्लिश, ये क्वेश्चन काफी समय से रहा है, आज पता नहीं कब से रहा है ये क्वेश्चन। अब संविधान ने तो दोनों ही कह रखी है, to be the language for the transacting business of the parliament. अब जो इंग्लिश थी वो कुछ ही साल के लिए थी, फिर बाद में बोला गया नहीं नहीं इसको तो और रखना पड़ेगा आगे भी। अब प्रिसाइडिंग ऑफिसर ये परमिट कर सकते हैं कि कोई मेंबर जो है एमपी है वो हाउस को एड्रेस कर ले अपनी लोकल मदर टंग में, जो उनकी अपनी भाषा है। प्रिसाइडिंग ऑफिसर की मर्जी है, चाहे तो वो मना कर दें चाहे तो वो हाँ कह दें। अब facilities are available for simultaneous interpretation of speeches. जब आप देखते हो कि एमपीज अपने कान में ईयरफोन लगा के बैठे हुए हैं, तब ऐसे में क्या हो रहा है कि वो हाउस की बातें तो सुन ही रहे हैं हाउस के मेंबर्स की, ऐसे कुछ लोग हैं जो Parliament में पीछे बैठ के काम कर रहे हैं, आपके जैसे ऑफिसर्स, तो वो क्या कर रहे हैं उन एमपीज के लिए जो कान में ईयरफोन लगाए हुए हैं उनके लिए भाषा का ट्रांस, ट्रांसलेशन कर रहे हैं, इंटर, इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं कि अगर कोई अगर कोई एमपी है वो अपनी लोकल भाषा में बोल रहा है जो आपके समझ में नहीं आ रही है, तो ऐसे में आप क्या सुनोगे नहीं क्या उसकी बात सुनोगे आप भी, पर आप क्या करोगे, आप उस भाषा का ट्रांसलेशन सुनोगे किसी और के थ्रू, वो भी आपकी जिम्मेदारी बनेगी ऐसे ट्रांसलेटर अपॉइंट करना। नाउ एट शेड्यूल में कई सारी भाषाएं लिखी है हमारी, अब उसमें हर भाषा तो हर किसी को नहीं आती है, अब बाईस सौ भाषाएं हैं, अब जब वो भाषाएं नहीं आती हैं किसी को तब हिंदी और इंग्लिश तो आती है, अब क्या करें, फिर उस भाषा को ट्रांसलेशन मिल जाता है हिंदी और इंग्लिश में बाकी सारे एमपीज के लिए। ये याद करना, English was to be discontinued as a floor language after the expiration of 15 years. जब 15 साल हो जाते तब इसको इंग्लिश को हम हटा देते, पर फिर हमने ऑफिशियल लैंग्वेजेस एक्ट 1963 लेके आए और बोला गया कि नहीं नहीं इंग्लिश को तो अलाउ करो, क्योंकि ऐसे कई देश के ऐसे नागरिक हैं, ऐसे लोग हैं जो समझ नहीं पा रहे हैं खाली हिंदी। ठीक बात है, इंग्लिश होनी जरूरी है, इंग्लिश रखना सही है। Now rights of ministers and AGI, attorney general of India.
इनकी भी जिम्मेदारियां देखो, अब इनके अधिकार भी हैं। मिनिस्टर्स के पास अधिकार, ये हम पिछले क्लास में भी देख चुके हैं कि मिनिस्टर्स और अटॉर्नी जनरल के पास ये अधिकार होता है कि वो हाउस की सिटिंग में जा सकते हैं, हाउस के प्रोसीडिंग का हिस्सा बन सकते हैं, वहां पे जाके बोल सकते हैं, right to speak and take part in in the proceedings of either house, any joint sitting of both the houses and any committee of parliament जिसके वो मेंबर हैं, तो without being entitled to vote. अब हो सकता है उस कमेटी में, उस कमेटी में वोट ना दे पाए वो, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, पर अगर वो उस कमेटी में जा सकते हैं तो बोल सकते हैं, अपनी बात रख सकते हैं, उसका हिस्सा बन सकते हैं। ऐसा क्यों है? इसके पीछे का रीजनिंग ये दी गई है कि मिनिस्टर अपने हाउस की प्रोसीडिंग का हिस्सा बन सके जिसके वो मेंबर नहीं है, उस हाउस में जाके अपनी बात कह सके, अपनी सरकार की बात कह सकें। एक minister who is not a member of the house can participate in the proceeding of both the houses. सही बात है, आप उस लेजिस्लेचर का हिस्सा हो जहां से आप निकल के आए हो, तो जाहिर बात है कि आपको वहां जाना ही चाहिए और आप वहां जाके अपनी बात, अपनी सरकार की बात पूरी तरह रख सको। पर क्या आप हमेशा जा सकते हो अगर आप मेंबर नहीं हो तो? एक person can remain a minister for six months without being a member of the house, ठीक है, पर छह महीने के भीतर अगर मेंबर नहीं बना किसी हाउस का, दैट मींस वो मिनिस्टर भी नहीं रहेगा। नाउ चलते हैं lame duck session. Lame duck माने बेवकूफ बत्तख, तो ठीक है, अब इसका मतलब कुछ और हो सकता है, हिंदी में इसका मतलब ऐसा लग रहा है, पर इसका मतलब ये नहीं है, लेम डक मतलब कुछ और, कुछ और ही होगा। अब ये क्या है? ये रेफर करता है वो आखिरी session of the existing Lok Sabha after a new Lok Sabha has been elected. नई लोकसभा का चुनाव हो चुका है, नए साढ़े पांच सौ एमपीज ढूंढ लिए गए हैं, चुन लिए गए हैं, पर अभी भी लोकसभा का एक लास्ट सेशन बचा रह गया है, आखिरी बार बाय बोल के जा रहे हैं वो लोग, बाय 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 कर रहे हैं वो, ठीक है। अब लेम डक्स क्या कर रहे हैं, वो मेंबर्स एग्जिस्टिंग लोकसभा के who could not get re-elected to the new Lok Sabha, तो बेचारे चुन नहीं पाए, हार गए। एक बार एमपी बने, पांच साल बने रहे, फिर उसके बाद दोबारा चुनाव लड़ने गए थे और हार गए बेचारे। जब हार गए तो वो कहलाते हैं लेम डक, कि अब इनसे ना हो पाएगा, ये आखिरी बार बैठे हैं या उसके बाद ये जा रहे हैं कॉमन नागरिक बनने, ठीक है, अब ये मेंबर ऑफ parliament नहीं रहेंगे। तो इसका क्या पर्पस क्या है इसका? To pass the vote on account to enable the government to carry on till the new Lok Sabha was constituted. Simple बात है कि एक लोकसभा का एक लास्ट काम रह जाता है वोट ऑन अकाउंट। कुछ हो सकता है ना, पैसे का मुद्दा होता है, कुछ पैसे का सैंक्शन करवाना होता है, ऐसे केस में लास्ट लोकसभा का सेशन रह जाता है, उसे ही कहते हैं लेम डक सेशन, बस और कुछ नहीं, इसके, इसके इसमें ज्यादा कुछ है भी नहीं। सो, फिर आते हैं, अब आ जाओ मेजोरिटीज पे। पहली बात तो सिंपल मेजोरिटी। मेजोरिटी क्या है? मेजोरिटी माने बहुतायत, बस साफ बात कि मेजोरिटी में कौन है, कितने लोग मेजोरिटी में हाँ ना कह रहे हैं। अब जो आर्टिकल हंड्रेड है वो कहता है कि जब तक अलग से ना बोला गया हो, जब तक पहले से अलग से मेंशन नहीं किया, otherwise except as otherwise provided in the constitution. जितने भी मुद्दे होंगे, जितने क्वेश्चन होंगे, जितने सिटिंग होंगे हाउस के, वो सारे के सारे, आ, सारे के सारे सॉल्व किए जाएंगे through a majority of votes of the members present and voting. जितने लोग उस दिन आए हैं उनके सब जो, जो उनमें से प्रेजेंट हैं और जो उनमें से वोट दे रहे हैं, कुछ लोग ऐसे होंगे जो एब्सटेन, जो एब्सटेन करेंगे, वोट नहीं देंगे, बैठे हैं लेकिन बस बोलेंगे हम इस हिस्सा इस मुद्दे का हिस्सा नहीं बनना चाह रहे हैं, हाँ या ना हम नहीं बोलेंगे, हम बस बैठे रहेंगे। तो अब जो वोट नहीं दे रहे हैं उनको अलग और कर दो। अब जो बचे प्रेजेंट एंड वोटिंग उनको काउंट करो, उसमें से फिफ्टी परसेंट प्लस वन जितने वो लोग हैं, तो उसको वो लोग अगर जो वोट दे रहे हैं वो मेजोरिटी, और वो आ रही मेजोरिटी, हम उसको कहते हैं सिंपल मेजोरिटी। साफ बात है। मतलब पांच सौ लोग हैं, ठीक है, पांच सौ में से आए उस दिन दो सौ लोग। अब दो सौ में से ऐसे कुछ लोग हैं, ट्वेंटी लोग जो कह रहे हैं हम आए तो हैं पर हम वोट नहीं देंगे, यानी टोटल उस दिन की इफेक्टिव जो प्रेजेंस बनी है लोगों की वो बनी है वन एट्टी लोग। अब ये वन एट्टी लोग प्रेजेंट हैं जो वोट भी देना चाह रहे हैं। अब यानी कि हमें चाहिए सिंपल मेजोरिटी के लिए इक्यानवे लोग। आई बात समझ में? क्यों इक्यानवे क्यों? इसका आधा प्लस वन, बस ये बात। ऑर्डिनरी मेजोरिटी और फंक्शनल मेजोरिटी और वर्किंग मेजोरिटी, इसका ही नाम है, सिंपल मेजोरिटी का नाम है। बस आसान भाषा, सरल भाषा। अब चलो कहां कहां यूज होती है ये? ये यूज होती है for passing ordinary bills, money bills and financial bills. साफ बात, अभी आगे आएंगे bills. Passing of adjournment motion, NCM, confidence motion, censure motion and motion of thanks, सबके सब ये भी आ, ये भी हैं आगे। Removal of the vice president in the Lok Sabha. Rajya Sabha में तो चाहिए मेजोरिटी बढ़िया वाली, पर राज्यसभा अपना पास करवा के भेज चुकी है लोकसभा। लोकसभा ने कहा कि जब आपने अपना क्लास टीचर हटाना ही है तो आप हटा ही चुके हो, तय मन बना ही चुके हो, तो हम क्या हमारे सिंपल मेजोरिटी ले लो, बोलो हमारी तरफ से हाँ ही होगी, ठीक है आपको हटाना है आप जानो। Approval of the imposition of the president's rule, जब प्रेसिडेंट रूल लगवाना है किसी स्टेट में तो फिर अपना simple majority. Approval of the proclamation of financial emergency, simple majority. Election of speaker and deputy speaker of Lok Sabha, simple majority. Election of the deputy chairman of Rajya Sabha, simple majority. Passing of a resolution by the Lok Sabha for disapproving the continuance of national emergency, जब नेशनल इमरजेंसी हटानी हो तब सिंपल मेजोरिटी चाहिए। नाउ इफेक्टिव मेजोरिटी क्या हुई? Majority of total membership of the house excluding the vacant seat, T minus V, यानी कि अगर टोटल मेंबरशिप है 245 और वेकेंट है 25, तो इसका मतलब हो गई इफेक्टिव मेजोरिटी 220। अब 220 का 50% प्लस 1 दैट इज 111, ये होती है हमारी इफेक्टिव मेजोरिटी। ये भी अलग जगह यूज होती है। ये कहां यूज होती है?
इसको बोलते हैं majority of all the then members of the house. ये रिक्वायर होती है for the removal of VP in the Rajya Sabha, क्योंकि राज्यसभा की क्लास के मॉनिटर हैं वो। अब वहाँ जाके अगर वो उनको हटाया जा रहा है, that means वहाँ के ज्यादा लोगों को सपोर्ट चाहिए, इफेक्टिव मेजोरिटी। फिर यहाँ इनको जरूरत पड़ेगी राज्यसभा में। Removal of deputy chairman of Rajya Sabha, ठीक है, इन्हीं की जगह है, इन्हीं की, इन्हीं की क्लासरूम है वो। Removal of the speaker and deputy speaker of Lok Sabha, अपने अपने क्लासरूम के क्लास इंचार्ज को हटवाया जा रहा है, तो ये वाली मेजोरिटी यूज हो रही है। एब्सोल्यूट मेजोरिटी, एब्सोल्यूट माने दिखाओ मेजोरिटी पहले, हम नहीं जानते कितनी। अब majority of the total membership of the house irrespective of the fact whether there are vacant seats और एब्सेंटीज, हम नहीं जानते वेकेंट हो चाहे एब्सेंट हो, जो, जो हो जितने हो, टोटल मेंबरशिप जितनी है उसका 50% कर दो। ये तब दिखानी होती है जब सरकार बनाई जा रही होती है। जब मोदी जी ने अपनी पहली मेजोरिटी दिखाई होगी तब उस समय इन्होंने दिखाया होगा लोकसभा में अपना मेजोरिटी 272 क्रॉस नंबर किया होगा। और राज्यसभा में ये वाली मेजोरिटी को कहते हैं 123, क्योंकि 245 है, 245 का आधा कर दो, 50% प्लस 1, सिंपल। नेक्स्ट कम्स, इसके स्पेशल मेजोरिटी आती है। इसके आगे स्पेशल मेजोरिटी के काम अलग-अलग है। Special majority meaning majority of total membership, house की टोटल मेंबरशिप का तो 50% होना ही चाहिए, प्लस जितने लोग उस दिन आए हैं और प्रेजेंट एंड वोटिंग है, जो लोग प्रेजेंट भी हैं और वोट भी दे रहे हैं, वो कम से कम 2/3 लोग हों। अब ये मेजोरिटी स्पेशल है। अब इसकी टाइप 1 है ये। Now this, ये कहां का रिक्वायर होती है? For the amendment of constitution, संविधान संशोधन। फिर रिमूवल ऑफ द जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाना है, सुप्रीम कोर्ट के हाई, सॉरी हाई कोर्ट के जजेस को हटाना है, सीएजी साहब को हटाना है, सीईसी साहब को हटाना है, एसईसी साहब को हटाना है, या पार्लियामेंट्री अप्रूवल देना है for the national emergency proclamation, तब इसका यूज होगा। फिर type 2 emergency, sorry, special majority, so ये यूज होती है 2/3 majority of the total membership of each house for a very unfortunate incident which is required for the impeachment of the president. God forbid, खुदा ना खास्ता, भगवान ना करे किसी दिन राष्ट्रपति जी को जब इंपीच कराना हो, महाभियोग अभियान चलवाना हो, तब पूरे हाउस की, दोनों हाउस मिला के बता रहा हूं, दोनों हाउस में अपना सेपरेट सेपरेट, दोनों हाउस में चाहिए 2/3 मेजोरिटी ऑफ टोटल मेंबरशिप, तब ये हटाए जाएँगे। नाउ लोकसभा में special majority as per article 61 is 364, 543 का 2/3। अब इसमें राज्यसभा में 61 का, सॉरी 164 है, ठीक बात है। टाइप 3 मेजोरिटी देख लो स्पेशल वाली, 2/3 majority of the members present voting in Rajya Sabha is required in the following cases. दो केस में जब कोई नई सर्विस बनानी हो for the, for the creation of a new all India services, तब राज्यसभा में इसका क्रिएशन के ऊपर एक चर्चा शुरू हो सकती है। अगर 2/3 मेंबर प्रेजेंट वोटिंग राज्यसभा में ये बोल रहे हो कि सर हमें एक चाहिए नई ऑल इंडिया सर्विस, मान लो कल एक नई सर्विस आ जाए, I A I S, Indian artificial intelligence services. अच्छा ठीक है, ये नई सर्विस है, अभी तक कभी नहीं सुना इसके बारे में, पर राज्यसभा ने रिकमेंड किया है कि हम चाह रहे हैं ऐसी सर्विस के बारे में बात हो, क्योंकि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आने वाली है और ये होने वाली है, इसको रेगुलेट करना चाहिए, ये काम आएगी सरकार के, जो भी है, ठीक है। तो ऐसी सर्विस बनवाने के लिए केवल राज्यसभा ऑथोराइज्ड है। दूसरा, parliamentary legislation on matters in the state list. जो स्टेट लिस्ट है उस स्टेट लिस्ट में जो टॉपिक्स हैं उनके ऊपर कानून Parliament नहीं बनाता है, पर अगर बनाना हो तो खाली काउंसिल ऑफ स्टेट्स, खाली राज्यसभा ही ऑथोराइज्ड है। टू थर्ड मेजोरिटी से ये पास करवा दे और बोल दे कि Parliament को ऑथोराइज कर रहे हैं, Parliament बना दे स्टेट लिस्ट पर कानून, मान लेंगे लोग, मानेंगे अपने आप। Now let's come to the devices of parliamentary proceedings. मतलब अब Parliament चल कैसे रही है, जो वहां पे डेली के काम हो रहे हैं, किस तरीके से दिन शुरू होता है, वहां पे कैसे काम खत्म होता है, एक बार वो देखना जरूरी है। क्या हो रहा है, ग्यारह से लेके छह बजे तक की हाउस की सिटिंग होती है। हमें पता है दो सेशन हो-, अ, दो सिटिंग होती है एक दिन में, एक होती है मॉर्निंग सिटिंग होती है, एक होती है पोस्ट लंच सिटिंग। तो एक से दो तक का तो लंच होता है, इस बीच में क्या ही काम कर लोगे। अब ग्यारह से बारह के बीच में होता है हमारा क्वेश्चन आवर। ये थ्योरेटिकल है, दो हज़ार चौदह में हामिद अंसारी जी ने इसमें चेंज कर दिया था, अभी देखते हैं उसको आगे। बारह से एक के बीच में होता है जीरो आवर, फिर एक से दो में लंच, और रेगुलर बिजनेस जो हाउस का नॉर्मल होता है वो शुरू हो जाता है एक बजे से कुछ पहले ही, मतलब जीरो आवर का कुछ हिस्सा हम ले ही लेते हैं। तो देखो क्या हुआ क्या था सन दो हज़ार चौदह में हुआ ये कि राज्यसभा के जो चेयरमैन थे हामिद अंसारी जी, उन्होंने क्या बोला, उन्होंने कहा ये जो क्वेश्चन आवर है मैं इसको बारह बजे शिफ्ट कर रहा हूं, मैं इसको ग्यारह बजे से शुरू नहीं कर रहा हूं। ग्यारह बजे उन्होंने जीरो आवर कर दिया। अब बारह बजे से क्वेश्चन आवर शुरू, अ, अ, चेंज हुआ है। तो ये राज्यसभा का क्वेश्चन आवर जीरो आवर दिखा रहा है, इसमें चेंज टाइमिंग दिखा रहा है कि कैसे चेंज हुआ था। नॉर्मली क्या होता है, zero hour starts immediately after the question hour, पर दो हज़ार चौदह से ये चेंज हो गया था राज्यसभा में। अब ये मूव ही इसलिए हुआ था, ये क्यों किया था, to prevent the disruption of question hour, क्योंकि क्वेश्चन आवर में बार-बार लड़ाई झगड़े हो रहे थे आपस में, स्टार अनस्टार क्वेश्चन हो गया आंसर के बीच में, मिनिस्टर्स और बाकी, अ, जो प्राइवेट मेंबर्स थे उनमें आपस में लड़ाइयां हो रही थी। हुआ क्या, खैर छोड़ो, जो हुआ सो हुआ। क्वेश्चन आवर पे आओ। तो क्वेश्चन आवर पे आके क्या हम, हमने देखा कि जो पहला घंटा होता है नॉर्मली, तो क्वेश्चन आवर के पहले <clears throat> मतलब दिन के पहले घंटे में क्वेश्चन आवर में आ, जो Parliament के मेंबर्स होते हैं वो पार्लियामेंट्री सिटिंग में क्वेश्चंस पूछते हैं मिनिस्टर्स से, और मिनिस्टर्स को यूजुअली वो आंसर देना पड़ता है। क्वेश्चंस तीन तरीके होते हैं, स्टार क्वेश्चंस, अनस्टार्ड क्वेश्चंस और शॉर्ट नोटिस क्वेश्चंस। तो स्टार्ड क्वेश्चन समझ में आ रहा है कि यहां पे एक एस्ट्रिक्स मार्क लगा हुआ है, मतलब ऐसा, ये स्टार, स्टार तो नहीं है पर चलो स्टार अच्छा सा लगा देते हैं, ऐसा वाला स्टार, ठीक है, ये स्टार क्वेश्चन है। अब इसका आंसर स्टार लगाने का मतलब ये है कि इसका आंसर देना ही देना पड़ेगा। It requires an oral answer and hence supplementary questions can follow.
मतलब अगर क्वेश्चन पूछा किसी, किसी, किसी एमपी ने कि मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स या मिनिस्टर ऑफ कोल या मिनिस्टर ऑफ रेलवेज जो भी हैं, आप फलानी चीज कर रहे हो, मुझे इसका आंसर दो, और स्टार लगा के दे रहा हूं मैं। अब स्पीकर साहब की जिम्मेदारी है कि इस क्वेश्चन को पुटअप करवाएं, इस क्वेश्चन का आंसर मुझे चाहिए मिनिस्टर से, और मिनिस्टर साहब जब इसका जवाब देंगे तो मैं सप्लीमेंट्री क्वेश्चन इनसे पूछूंगा ही पूछूंगा, क्योंकि ओरली दे रहे हैं, सामने दे रहे हैं मेरे। अब अनस्टार क्वेश्चनों में क्या होगा? अनस्टार क्वेश्चनों में it requires a written answer कि मिनिस्टर की कि मिनिस्टर की जवाबदेही है, बिल्कुल है, मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल है लोकसभा को, पर वो क्या कर सकते हैं, वो लिखित में जवाब देके छोड़ देंगे, ठीक है, वो जाएंगे नहीं लोकसभा में, हो सकता है उनकी किरकिरी हो जाए, हो सकता है उनसे सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछ लिया जाए जिसके लिए वो रेडी ना हो, तो supplementary questions can not follow, नहीं हो सकते। Short notice questions, short notice questions are asked by giving a notice of less than 10 days. बस 10 दिन पहले उसका नोटिस दे दिया कि मैं ये क्वेश्चन पूछने वाला हूं 10 दिन के अंदर और मुझे इसका आंसर दे देना, बस साफ सीधी बात। जो स्टार्ड क्वेश्चन होते हैं, questions can be also be asked to the private members also. मतलब एक एमपी मैं हूं <clears throat> नॉर्मली और मैं दूसरे एमपी से ही बात कर सकता हूं, मैं कह सकता हूं मुझे आपसे आंसर चाहिए लोकसभा में और आपको लोकसभा में आंसर देना पड़ेगा। अब क्या होता है जब हम स्टार क्वेश्चन अनस्टार्ड क्वेश्चन करते हैं तो इसको हमने अलग-अलग तरीके से कलर कोडिंग कर रखी है, ग्रीन, व्हाइट, लाइट पिंक, ऐसी स्टार्ट की ये, अनस्टार्ट की ये, शॉर्ट नोटिस की ये। और जो प्राइवेट मेंबर से क्वेश्चन पूछना पड़ेगा उसको हमने येलो मार्क कर रखा है, बस साफ सिंपल बात, इसलिए ताकि एक दूसरे से डिफरेंस दूर से ही दिख जाए, क्योंकि हर एक मेंबर को ये कॉपी दी जाती है या ये उनके आईपैड पे या मैकबुक पे ये, ये, ये दिखाई देता है कि क्या-क्या हाउस की उस, उस दिन की प्रोसीडिंग बची है, क्या-क्या क्वेश्चन आवर की बात होनी है, कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाने हैं, क्या-क्या जवाब मिलेंगे। तो उन सबको एमपी तो दूसरे दिख जाए कि हाँ ये वाला स्टार्ट क्वेश्चन है, इसका तो आंसर सुनना है, क्या मिनिस्टर देने वाले हैं जवाब। अब चलते हैं जीरो आवर पे। जीरो आवर कहीं हमारे मेंशन तो है नहीं रूल्स में, प्रोसीजर में, कहीं भी किसी कॉन्स्टिट्यूशन कहीं भी नहीं है, ये इंडिया ने अपना बना रखा है अपने आप से। और हमने क्या कर रखा है, it's an informal device available to the members to raise various matters of urgent public importance, कि कोई देश में मुद्दा होने वाला है या हो चुका है या हो रहा है, उसके ऊपर सरकार से बात करनी है कि मालिक बात करो इस पे, कब तक छुपके, कब तक छुप के जाओगे, कब तक हमसे छुपोगे, हमारे सामने तो आओगे लोकसभा में, हम पूछेंगे आपसे question. Now zero hour starts immediately after the question hour, बस ये है। पर 2014 से ये चीज चेंज हो गई है, याद रखना। आपकी बुक भले ही कहती रहे कि जीरो आवर जो है क्वेश्चन आवर के बाद आ रहा है, पर 2014 में राज्यसभा की प्रोसीडिंग में ये उल्टा हो चुका है। सो, और ये लास्ट करता है until the agenda for the day, that is जो रेगुलर बिजनेस जो लेना है हाउस को उस दिन का इज टेकन अप। तो हो सकता है वो जीरो आवर का कुछ हिस्सा भी टेक ओवर कर ले जो रेगुलर बिजनेस है वो, और जरूरी नहीं है कि एक घंटा पूरा चले ही चले जीरो आवर। जैसे 11 से 12 तो हमारा फिक्स है कि ये चलेगा क्वेश्चन आवर, 12 से 1 में जीरो आवर है, पर हो सकता है जीरो आवर का कुछ हिस्सा हमने यहाँ यूटिलाइज कर लिया, हमने बोल दिया यहीं से शुरू कर रहे हैं पूरे 6 बजे तक का सेशन, ठीक है, हो जाएगा। आगे चलो, अब आगे देखो हम मोशन।
मोशन माने हाउस को मूव करना, हाउस को एक फॉर्मल प्रपोजल देना, एक, अ, इश्तेहार देना, एक ये बोलना कि सर हम ये प्रपोज कर रहे हैं, इस बात पे चर्चा होनी चाहिए। A motion is a formal proposal made by a member in the house of parliament. कोई भी मेंबर ये चीज दे सकता है to initiate a debate और a decision on a matter. कैसा मैटर? कोई भी मैटर पब्लिक इंपॉर्टेंस का, कोई भी मैटर जो द-, जो जनहित में हो, देश हित में हो, और हाउस जो पूरा सदन है वो इस पे अपना डिसीजन एक्सप्रेस करता है, अपनी ओपिनियन देता है on various issues through the adoption और रिजेक्शन ऑफ मोशंस। ये हाउस दे-, अ, ऐसे ही अपना दिखाता है कि हम सदन, हम लोग इस पे चर्चा करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, और हमारी मंजूरी इसी से दिख जाती है कि क्या हम मिशन, क्या हम मोशन को अप्रूव कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। ठीक है, बाय आइदर मिनिस्टर्स और प्राइवेट मेंबर्स, कोई भी ला सकता है ये मोशन। अब तीन तरह के हम मोशन देखते हैं, दैट इज सब्सटैंटिव मोशन। याद है सब्सटैंटिव अभी पीछे आया था, सब्सटैंटिव क्या था, वहाँ आ गया ये, ये रहा सब्स्टिट्यूट मोशन और सब्सिडरी मोशन। सब्सटैंटिव समझ में आ रहा है, जो सब्सटैंशियल है, जो जिसमें तत्व पहले से ही दिख रहा है, मतलब self contained independent proposal dealing with a very important matter like impeachment of president. समझे, मतलब कोई बड़ी चीज है, इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट या रिमूवल ऑफ सीईसी, ऐसे कुछ मैटर जो अपने आप से समझ में आ गए, अरे ये क्यों आए हैं, इनका आने का मकसद ही क्लियर हो गया आते ही। Now substitute motion, substitute motion क्या है? Motion that is moved in substitution of an original motion and proposal an alternative to it. के कोई ऑलरेडी मोशन चल रहा था, उसके एवज में, उसके बदले में हमने सब्स्टिट्यूटिव, हमने एक सब्स्टिट्यूट मोशन लेके आए हैं उसके ऑल्टरनेटिव में। Now if adopted by the house it supersedes the original motion. जिस ओरिजिनल मोशन के लिए ये आया था और ये वाला अगर पास हो गया तो ओरिजिनल मोशन को छोड़ दिया जाएगा, इसको उठा लिया जाएगा। सब्सिडरी मोशन क्या है? सब्सिडरी मतलब साथ में, motion that by itself has no meaning, has no meaning and can not state the decision of the house without reference to the original motion और प्रोसीडिंग्स ऑफ द हाउस। पीछे जाओ, वहाँ पे जाओ, वहाँ पे जाके देखो ओरिजिनल मोशन क्या था। अब उस ओरिजिनल मोशन को याद करो और तब इसको पढ़ो, तब समझ में आएगा सब, अ, सब्सिडरी मोशन क्या चीज है। ठीक है, ये तीन तरह के हम मोशन देख रहे हैं। आगे बढ़ेंगे इसमें सब्सिडरी मोशन को हमने और ज्यादा खोला हुआ है। हमने बोला है एक होता है एंसिलरी मोशन, एक होता है सुपरसीडिंग मोशन, एक होता है अमेंडमेंट मोशन। क्या है ये सब? एंसिलरी माने साथ में और एक चिपका हुआ, additional. It is used as the regular way of proceeding with the various kinds of business. Superseding माने जो सुपरसीड कर ही रहा है। It is the, it is moved in the course of debate on another issue and seeks to supersede that issue. के इशू कुछ और चल रहा था, डिबेट उस पर हो रही थी, सुपरसीडिंग मोशन एक आया सब्सिडरी फॉर्म में, इसने बोला सर इस पे भी डिबेट करो, और इसी पे डिबेट होनी शुरू हुई, उसको छोड़ दिया। Amendment, it seeks to modify और substitute only a part of the original motion. ठीक बात है।
समझ में आ रही है कि ओरिजिनल मोशन कोई और था, उसमें कुछ ऐड ऑन करना था, उसमें कुछ अमेंडमेंट लाना था, तो हम ले आए। क्लोजर मोशन। क्लोजर मोशन क्या है? It is a motion moved by a member to cut short the debate on a matter before the house. के हाउस के पास कोई डिबेट का मैटर था, कोई मैटर, कोई डिबेट का मैटर था, उस पर डिबेट चल रही थी। फिर एक मेंबर साहब उठे, किसी कोई एमपी, उन्होंने कहा सर मैं क्लोजर मोशन चाह रहा हूं, इस डिबेट को खत्म किया जाए, बहुत हो गया। अगर ये मोशन अप्रूव हो गया then debate is stopped forthwith and the matter is put to vote. हो गया, अब बोल दिया, हो गई डिबेट, बहुत देर से चल रही थी, अब हो गई वो। चार तरीके से हम क्लोजर मोशन देखते हैं, क्या क्या है। सिंपल क्लोजर, खत्म कर दो बात को, closure by compartment, kangaroo closure and guillotine closure. एक एक करके शुरू करते हैं। Simple closure, it is one when a member moves that the matter having been sufficiently discussed be now put to vote. कि पूरी इसकी मीटिंग, पूरी डिबेट इसकी अच्छे से हो गई है, अब इसको छोड़ो। Closure by compartments, that is clauses of a bill or a lengthy resolution are grouped into parts before the commencement of the debate. कि पहले ही हमने तय कर लिया कि एक विधेयक आने वाला है, ठीक है, अब हाउस के सामने, अब इस विधेयक के, इस बिल के कुछ कुछ क्लॉज हैं, इन क्लॉज को हमने एक साथ ग्रुप कर दिया ए बी सी डी। अब इस ए के अंदर A one, A two, A three, A four, A five ऐसे होंगे। फिर हम क्या बोल रहे, हम क्या करेंगे, हम क्लोजर बाय कंपार्टमेंट बोलेंगे कि सर एक बार में इस पूरे पार्ट की डिबेट खत्म करो, यहीं कहीं, अब अगले पार्ट पर चलो, ठीक है। Debate covers the part as a whole and the entire part is put to vote एक साथ। नाउ कैंगरू क्लोजर क्या है? Only important clauses are taken up और बाकियों को छोड़ दिया जाता है, बाकियों को स्किप कर दो, छोड़ दो, छोटे मोटे हैं, क्या करोगे। And the intervening clauses are skipped over and taken as passed, ठीक है, बस। गिलोटीन मोशन, गिलोटीन माने जो आपने फ्रांस में, आ, जो डेथ पेनल्टी के लिए अगर वो सजा वाला वो देखा होगा इक्विपमेंट, वो क्या होता है, उसमें किसी अपराधी का सिर लगाया जाता है ऐसे और ऊपर से ब्लेड गिरता है बहुत जोर से, तो वो सिर जो होता है वो धड़ से अलग हो जाता है। उस जो ब्लेड जो गिरता है ऐसे, आ, इसको मैं बना के दिखाऊं आपको, अगर वो गिलोटीन किसे कहते हैं, तो गिलोटीन होता है ऐसा, मतलब यहाँ पे आदमी का सिर है, ये सामने से व्यू दिख रहा है इसका। अब इसमें ऐसे एक ब्लेड है, ठीक है, अब ये जो ब्लेड है, ये ब्लेड ऊपर से गिरता है, तो ये जो सिर है ये टप्प से गिर जाता है बाहर, और ये यहां पड़ा हुआ है, ठीक है, ये ऐसा होता है गिलोटीन, ये ब्लेड ऊपर से गिरता है। अब गिलोटीन क्या, जो हमने वर्ड यूज किया है, गिलोटीन का मतलब ऐसा है कि when the undiscussed clauses of a bill or a resolution are also put to vote along with the discussed ones due to want of time.
जब समय नहीं रहा और बिल पे डिस्कशन लंबा जा रहा है, हो ही नहीं पा रहा है, मेन मुद्दे पे बात ही नहीं हो पाई, पहली बात होती रही, तब ऐसे में क्या किया, गिलोटिन मोशन बोला गया, हम गिलोटिन मोशन का प्रस्ताव करते हैं स्पीकर महोदय प्लीज इसके ऊपर विचार किया जाए। स्पीकर महोदय ने कहा करो विचार, ठीक है, गिलोटिन मोशन ले आए और 50 लोगों ने कहा कि हाँ ले आओ ले आओ सर, डन ओके। 50 माने कुछ भी हो सकता है, मेजोरिटी हो सकती है। अब जब गिलोटिन मोशन आ गया तो बिल पे चर्चा खत्म हो गई वहीं की वहीं, जो फालतू मुद्दों पे चर्चा हो रही थी पहले करते रह गए, वही मेन मुद्दे पे बात ही नहीं आ पाई, उसके पहले गिलोटिन क्लोजर आ गया और वो और वो बिल सीधे अब वोटिंग पे चला गया है, बस डिबेट खत्म हो गई वहीं की वहीं। और क्यों? क्योंकि भैया समय ही कमी है, बस सीधी बात ये है। प्रिविलेज मोशन, प्रिविलेज मोशन क्या है? ए मेंबर, कोई MP can initiate this motion when when they believe a minister has violated the privileges. कि जब किसी मेंबर को लगता है कि मैंने फलाने मिनिस्टर से सवाल पूछा था और इस मिनिस्टर ने क्रूशियल इंफॉर्मेशन को विदहोल्ड कर लिया है या प्रोवाइड किया है इनएक्यूरेट एंड मैनिपुलेटेड फैक्ट्स, मतलब इसने हाउस की प्रिविलेज ब्रीच करी है, मतलब इसने आ, जो सदन की जो गरिमा है उसको भंग किया है, तोड़ा है, तब एक प्रिविलेज मोशन का प्रस्ताव करता है कोई भी मेंबर। अब इसका एम क्या है? मेन एम तो इसका यही है, this motion is to express disapproval and criticise the respective minister's action. साफ बात है, हम आपको क्रिटिसाइज करना चाह रहे हैं, हमने आपसे सवाल क्या पूछा था, आपने जवाब जाने क्या ही दिया है, तो ये उसके लिए हो गया प्रिविलेज मोशन। नेक्स्ट आ जाओ, कॉलिंग अटेंशन मोशन। नाम से समझ में आ रहा है, अटेंशन बुलाना चाह रहे हैं। अब it is introduced in the parliament by a member to call the to call the attention of a minister to a matter of urgent public importance. अब मिनिस्टर ऑफ कोल है या मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर है, मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन है, तो ऐसे में हम इन मिनिस्टर का ध्यान लाना चाह रहे हैं, ध्यान केंद्रित करना चाह रहे हैं किसी एक स्पेशल मुद्दे पे जो देश में चल रहा है, जनहित में, देश हित में, और मिनिस्टर का ध्यान लाने के लिए हमने कॉलिंग अटेंशन मोशन का यूज किया है। And to seek an authoritative statement from him on that matter. हमें आपसे इस पे एक स्टेटमेंट चाहिए कि सर इसका आंसर दो सर, बहुत हो गया, और हमें इसका आंसर लेने के लिए बैठे हुए हैं आपके सामने, जल्दी दो। नाउ ये भी एक Indian इनोवेशन है, ये याद रखना, and has been in existence in 1954। देख रहे हो कब से यूज कर रहे हैं इसको, कि ध्यान केंद्रित करवाना है मिनिस्टर साहब का, उन्हें पता ही नहीं है, उन्हें होश ही नहीं है, उन्हें कौन बताए जाके, कोई बता ही नहीं रहा जा जाके, तो इसलिए इसलिए मेंबर्स यूज करते हैं इस इस मोशन का। नाउ ये मेंशन है हमारे rules and procedure, rules of procedure में। अब ये इंपॉर्टेंट बन गया है क्योंकि कई बार हमने देखा है मिनिस्टर्स का ध्यान इससे हमने आकर्षित किया है। एडजॉर्नमेंट मोशन, एडजॉर्नमेंट मोशन ये भी सदन का जो जो सदन में सरकार होती है उसका ध्यान लाने के लिए कि हम आपसे बात करना चाह रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है, मुद्दा बहुत जरूरी है और आप होगे अपने कहानी में लगे हो, तो to draw the attention of the house to a definite matter of urgent public importance. पूरे सदन का ध्यान हमें लाना है इस मुद्दे पे। देश में इतना बड़ा बवाल चल रहा है और जाने हम कहां हैं, बात ही नहीं कर रहे हैं। इसलिए हम हाउस के जब अटेंशन बुलवाना चाहते हैं, हम, अ, कई एमपीज एडजॉर्नमेंट मोशन का ही प्रस्ताव कर देते हैं कि सर हम प्रस्ताव कर रहे हैं कि मोश-, सदन को भंग ही कर दो इस बात पे कि भैया लोग क्या करें, लोग हम इतनी देर से चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं और सदन है कि पूरा हाउस सुनता ही नहीं है। तो ऐसे मोशन को needs the support of 50 members to be admitted. 50 लोग तो चाहिए जो ये सपोर्ट कर रहे हो कि सब एडजॉर्न करो, नहीं करो, न-, नहीं, नहीं आगे बात हो पाएगी जब तक ये नहीं होगा। तो it interrupts the normal business of the house और ये एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिवाइस है, ये यूज करना पड़ता है। क्या करें अब, ये यूज कैसे करें और कौन नहीं कर सकता है? तो भाई Rajya Sabha is not permitted to make use of the device. क्यों भैया ऐसा क्यों? इसलिए क्योंकि it involves an element of censure against the government. अब अगर ये सेंशर है गवर्नमेंट के अगेंस्ट, दैट मींस कि वो गवर्नमेंट के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, और वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं only responsible to the Lok Sabha. तो इसलिए राज्यसभा के पास ये मोशन का ऑप्शन ही नहीं है। क्या करें अब, मजबूरी है उनकी कि उनको बस ये चीज देखनी सुननी पड़ेगी। और खाली लोकसभा में ऐसे मेंबर्स उठते हैं और बोल देते हैं, 50 लोग अगर इकट्ठे होकर बोलते हैं कि सर इस पे हम सदन का ध्यान आकर्षित करवाना चाहते हैं, पर क्योंकि सरकार नहीं सुन रही है, सदन ध्यान नहीं दे रहा है, देश में आग लगी हुई है, हम चाहते हैं कि हम पचासों लोग सपोर्ट कर रहे हैं इस मोशन को और प्लीज, अ, सदन को भंग किया जाए, इसको इंटरप्ट किया जाए और मेन मुद्दे पे ध्यान आए सरकार का। Now discussion on an adjournment motion should last for not less than 2 hours and 30 minutes. 2.5 घंटे कम से कम डिस्कशन इस पर चले, जरूरी है। अब कब नहीं हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता है, तो देख लो। It should raise a matter which is definite, factual, urgent and of public importance. ठीक है, ये रिस्ट्रिक्शन है। एडजॉर्नमेंट मोशन इंपॉर्टेंट है, बड़ा बड़ा मोशन है, और एडजॉर्नमेंट स्पीकर साहब के डोमेन के बाहर से आ रहा है। पावर तो स्पीकर साहब के पास है एडजॉर्न करने की, पर स्पीकर साहब के मन से नहीं हुआ है, बाहर से आ रहा है, एमपीज लोग बोल रहे हैं। तो अब एमपीज लोग अगर बोल रहे हैं, that means it is not absolute power, वो लोग जो एंजॉय कर रहे हैं। तो अब उनके लिए देखो इतना मैटर होना चाहिए, बिल्कुल डेफिनेट है, इंपॉर्टेंट, परफेक्ट मैटर है, पूरा कंप्लीट मैटर है, फैक्चुअल है, सही बात है, है हुआ है इसलिए, और अर्जेंट है, जब देख रहे हो रोज अभी इसी घंटे की बात है, अभी करनी है बात, और पब्लिक इंपॉर्टेंस की बात है। दूसरा, it should not cover more than one matter, एक मैटर बस, definite one. It should be restricted to a specific matter of recent occurrence and should not be framed in general terms. ऐसा नहीं कि बस आप बोल रहे हो कि देश में महंगाई बहुत है, अरे तो महंगाई के तो पॉइंट्स तो बताओ, महंगाई के आ-, फिगर्स तो बताओ, नंबर्स तो बताओ, तब ऐसे। Now it should not raise a question of privilege, कि मैं, अ, अ, इनके मिनिस्टर्स की या हाउस की प्रिविलेज की बात ना आ जाए, बस क्या आप वहीं रह गए, उतनी ही उड़ान है आपकी, आप खाली हाउस की प्रिविलेज की बात के, के बारे में बात कर रहे थे और आपने आगे की सोची नहीं देश की। It should not revive discussion on a matter that has been discussed in the same session, कि वहीं के वहीं अभी दो, दो हफ्ते पहले बात करी थी उस पर, फिर आप उठ के खड़े हो गए उसी मुद्दे पे बात कर रहे हो, नहीं हो सकता। It should not deal with any matter that is under adjudication by court. अगर कोर्ट में चल रहा है मामला, उस पर सदन क्या मीडिया भी बात नहीं करनी चाहिए उसके ऊपर, क्योंकि कोर्ट में मैटर चल रहा है और पब्लिक ओपिनियन एक चीज बन जाती है, फिर कोर्ट का फैसला जो आता है वो या तो इन्फ्लुएंस हो सकता है या उस कोर्ट के फैसले पे ज्यादा लोग गलत तरीके से टिप्पणी कर सकते हैं, इसलिए कोर्ट में लंबित मामले के ऊपर टिप्पणी करना नहीं चाहिए। Now it should not raise any question that can be raised on a distinct motion. मतलब कोई ऐसा मुद्दा जिस पे आप एक अलग से एक मोशन ला सकते थे, आपने आप लाए नहीं, पर आप कह रहे हो एडजॉर्नमेंट एडजॉर्नमेंट, ऐसा नहीं होता, ठीक है, ये हो गया। अब चलो नो कॉन्फिडेंस मोशन 75 कहता है, इंपॉर्टेंट है, पहले पढ़ भी चुके हैं 75 कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं shall be collectively responsible to the Lok Sabha. साफ बात, ठीक है। इसका मतलब है कि मिनिस्ट्री जो है, प्राइम मिनिस्टर प्लस उनके मंत्री दल, तो ये सारे के सारे ऑफिस में तब तक रह सकते हैं जब तक ये एंजॉय कर रहे हैं confidence of the majority of the members of Lok Sabha, कि जब इनके पास सदन के मैक्सिमम मेजोरिटी लोगों का, अ, सपोर्ट है तभी तक ये अपना ऑफिस में मजे ले सकते हैं, अपने ऑफिस में काम कर सकते हैं, they can enjoy confidence of the majority, बस ठीक है। Lok Sabha can remove the ministry from office by passing an NCM, no confidence motion, बस नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो गया, सरकार गई, सरकार नहीं रह सकती फिर। अब motion needs a support of 50 members to be admitted. अब एनसीएम जब मोशन आए तब आए, पर मोशन को एडमिट करने के लिए ही कम से कम 50 लोग हों, ज्यादातर ऑपोजिशन ही होगी ऑफकोर्स, सत्ता दल थोड़ी बोलेगा हमारे खिलाफ एनसीएम लेके आओ, तो ऑपोजिशन के कम से कम 50 मेंबर हों जो ये बोले कि भैया एनसीएम लाना है हमको, नो कॉन्फिडेंस मोशन, अविश्वास प्रस्ताव। अब इसके बाद विश्वास प्रस्ताव, अब जब ये अविश्वास है तो विश्वास कहीं ना कहीं आना चाहिए, पर विश्वास प्रस्ताव कहीं मेंशन नहीं है, ना संविधान में ना रूल्स बुक में, बस है, बना लिया है। Now it came up as a new procedural device to cope with the emerging situations of coalition government, fractured mandate. ये जब हंग Parliament होती है, माइनॉरिटी गवर्नमेंट होती है, कोalition गवर्नमेंट होती है, इस केस में क्या होता है कि बहुत ही वेफर थिन मेजॉरिटी, पापड़ जैसी पतली मेजॉरिटी, पापड़ जैसी पतली, मतलब जरा सी, मतलब 272 अगर मेजॉरिटी है तो कुल मिला के सब लोगों ने गठजोड़ मिला मिलू के ये लोग लेके आए हैं 275। लो देख रहे हो, कुल मिला के तीन ऐसे बस एमपीज हैं जो इनके साथ हैं। अगर 4 से 5 एमपी भी चले गए मतलब इनकी सरकार गई।
आउट, नहीं है इनके पास मेजोरिटी लोकसभा की, ये चले जाएंगे। Now it is passed when the governments formed with wafer thin majority have been called upon by the president to prove their majority on the floor of the house. कि इनको जब राष्ट्रपति जी कहते हैं मुझे डर लग रहा है तुम्हारी सरकार में, तुमसे हो ना पाएगा, पहले मेजोरिटी दिखाना जरा एक बार जाके। अब जब ये जाके मेजोरिटी वहां दिखाते हैं और इन्होंने कह दिया देखो साहब दो सौ बहत्तर चाहिए थी, हम दो सौ चौहत्तर ले आए, एक गायब हो गया था हमारा बस। तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, मैं फिर से, मैं फिर से मांगूंगा जब भी आपको देनी पड़ेगी मेजोरिटी दोबारा से, हाँ ठीक है दे देंगे। तब तक जब तक इनकी मेजोरिटी चल रही है तब तक इनकी सरकार टंगी रह सकती है। ये इसीलिए प्रूव करते हैं कॉन्फिडेंस मोशन। जब हमारी ये सरकार थी, नरसिम्हा राव जी की सरकार थी को और हमारी यूपीए सरकार थी, कोलिशन सरकारें थी, तो इसमें क्या होता है कि कई बार सरकारों को दिखाना पड़ता है अपनी कॉन्फिडेंस कि हमारे पास सत्ता, हमारे पास सत्ता में रहने का मैंडेट है, क्योंकि लोकसभा हमको मेजोरिटी दिए हुए है, लोकसभा का कॉन्फिडेंस है हमारे पास। नाउ इसका पासेज, अगर ये पास हो गया, it indicates the government's continued mandate to govern, कि हाँ सरकार के पास है पावर आ गई। अब पढ़ते हैं सेंशर मोशन। सेंशर माने सेंशर, कट लगाना, एक जगह रोकना किसी को। तो सेंशर में नो कॉन्फिडेंस में कुछ फर्क है कि देखते हैं क्या है। Censure motion, it should state the reasons for its for its adoption in the Lok Sabha, कि क्यों ला रहे हो सेंशर सरकार के खिलाफ, किस बात पे ला, सरकार को क्यों बंदिश, क्यों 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 आ, एक जगह बांध रहे हो, एक एक उसमें बांध रहे हो किसी और बंदिशों में। एनसीएम के लिए it need not state the reasons, नहीं बताना रीजन, बस हमें ये दिखाना है कि सरकार के पास मेजोरिटी है कि नहीं, हम नहीं जानते। अब सेंसर में हमें ये बताना पड़ेगा, it can be moved against an individual minister, कि किसी एक अकेले मंत्री पे या ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स पे या पूरे एंटायर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स पे, किस पे लगाना है सेंसर। यहां NCM moved against the entire council of ministers, यहां तो नहीं कोई किसी एक मंत्री मंत्री कुछ नहीं, यहां पूरा मंत्रिमंडल के खिलाफ लगता है कि हमें नहीं भरोसा है आप पे। It is moved for censuring the council of ministers for specific policies and actions, कि कोई उनकी स्पेसिफिक कोई नीति ऐसी है, कोई कानून ऐसा है, कोई एक्शन ऐसा लिया है उन्होंने जो कि हजम नहीं हो रहा है Parliament को और खासकर ऑपोजिशन को, तो वो लोग क्या कर रहे हैं, वो लोग एक सेंसर मोशन पकड़ाना चाह रहे हैं सरकार को कि देख लो हमने आप पे एक आ, आपको ना सेंसर बोर्ड की तरह हमने आपको काट दिया, आपकी एक क्लिप काट दी। Now it is moved for asserting for ascertaining the confidence of Lok Sabha in the council of ministers. ये पूरा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का पूरा कॉन्फिडेंस दिखाता है लोकसभा का कि भाई है कि है भी कि नहीं इनके पास कॉन्फिडेंस, ये दिखाएगा। If it is pass in the Lok Sabha तो council of ministers need not resign from the office, जरूरी नहीं है जाएं। अगर ये पास हो गया, अगर ये पास हो गया that means it's game over, यहीं के यहीं गेम खत्म हो गया है, पलड़ा भारी पड़, हल्का पड़ चुका है सरकार का, पलड़ा जा चुका है। ठीक है, अब आते हैं मोशन ऑफ थैंक्स पे। ये आया है ब्रिटेन से ही आया ये भी, तो वहाँ ब्रिटेन में क्या होता है, वहाँ पे एक होता है, आ, स्पीच फ्रॉम द थ्रोन। मतलब क्या है कि जो वहाँ के, जो ब्रिटेन के जो मोनार्क हैं, जब वो स्पीच देते हैं तो speech from the throne, from, from the throne, throne माने सिंहासन, थ्रोन, बस ये ब्रिटेन का वर्ड है। वहाँ के बस ठीक है, वहाँ के लोग ज्यादा मोनार्की को बहुत मानते हैं, बहुत फॉलो करते हैं, ठीक है, हमारे यहाँ नहीं मानते। Now first session after each general election, जब एक आम चुनाव हो जाते हैं उसके बाद पहला जो सेशन आता है लोकसभा का। दूसरा, जब हर फाइनेंशियल ईयर का पहला सेशन जो होता है उसमें एड्रेस करते हैं राष्ट्रपति जी। और जब राष्ट्रपति जी एड्रेस करते हैं तो उसमें ये बताते हैं कि साहब मेरी सरकार ने पिछले साल क्या-क्या किया, या आने वाली सरकार जो होगी मेरे नाम पे जो सरकार बना रहे हैं ये लोग क्या-क्या करने वाले हैं, बजट में क्या लाएँगे, नई नीति क्या लाएँगे, नई रेल पटरी कहाँ बिछाएँगे, सब बातें, ठीक है। अब ये सब जब वो बोल देंगे ना तो राष्ट्रपति जी तो बोल के चले गए। अब इसके बाद क्या होगा, at the end of this discussion the motion is put to vote, motion of thanks, के पीएम साहब ने थैंक यू बोला है राष्ट्रपति जी को, थैंक यू मेरे लिए, मेरी सरकार के लिए आपने इतनी तारीफ करी है। अब जो आपने तारीफ करी है ना, इसी पे विचार करेंगे पूरे लोकसभा मिलके। अब लोकसभा इस पे विचार करेगी और इस पे वोट होगा। अगर ये मोशन फेल हो गया, अगर ये मोशन पे मेजोरिटी नहीं ला पाई सरकार, गॉन, ओवर, डस्टेड, जीरो, खत्म। The motion must be pass in the house, otherwise it amounts to the defeat of the government. गई, नहीं हो पाएगा उसके आगे फिर काम। No day yet named motion, वाह कितना छोटा सा नाम है, और नाम किस चीज का है जिसका नाम ही नहीं है। तो no day yet named motion क्या है कि it is a motion that has been admitted by the speaker but no date has been fixed for its discussion. नहीं दिया है नाम। अभी मैंने, मैं स्पीकर हूँ, मेरे सामने आया एक मेंबर कह रहा है सर मुझे इस बात पे बात करवानी है सदन की, देख लो कब करवाओगे। स्पीकर साहब ने कहा हाँ ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बाद में, ठीक है, रख लिया अपने पास। अब रिजेक्ट नहीं किया है, उसको नहीं बोला है कि नहीं नहीं डिस्कशन नहीं होगा, पर कब होगा ये नहीं बताया, तो इसको इसलिए कह दिया है no day yet named motion. अब डायलेटरी मोशन, डायलेटरी माने motion for the adjournment of the debate on a bill, motion, resolution etcetera, किसी भी चीज पे बोल दिया कि देखो ऐसा है, आ, ये जो डिबेट इतनी चल रही थी इस बिल पे, विधेयक पे, मोशन पे, रेजोल्यूशन पे, किसी पे भी, इस डिबेट को खत्म करो, हो गया। अब या फिर मोशन टू रिटार्ड और डिले द प्रोग्रेस। रिटार्ड माने इसका, यहाँ पर रिटार्ड मतलब बेवकूफ नहीं है, रिटार्ड का मतलब है slow down, slow down, slow down, ठीक है। रिटार्ड करना, थोड़ा सा स्लो करना, डेसेलरेट करना, ब्रेक लगाना। Now motion to slow down और delay the progress of business under consideration of the house. अब ये कौन लाना चाहेगा? Opposition of course, and can be moved by a member at any time after the motion has been made.
अब मोशन तो हो गया, उसके बाद कभी भी ले आए वो मेंबर, उनका मन है, ठीक है, लेते लेके ही आते हैं वो लोग। Point of order, point of order का मतलब क्या है? A member can raise a point of order when the proceedings of the house do not follow the normal rules of procedure. के जब कोई मेंबर बोल रहा है कि सर मुझे दिख रहा है मिनिस्टर साहब आ, सही तरीके से रूल फॉलो नहीं कर रहे हैं, या आपने खुद सही तरीके से रूल फॉलो नहीं किया है, और मैं चाहता हूं कि इस चीज पे पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे एक पॉइंट ऑफ इंफॉर्मेशन देना चाह रहा हूं मैं, एक एडिशनल पॉइंट ऑफ डिसिप्लिन है जो फॉलो नहीं हो रहा है, इसको फॉलो करवाओ। तो पॉइंट ऑफ ऑर्डर जो होगा it should relate to interpretation और enforcement of the rules of the house. ठीक है, इस चीज की तरफ इशारा करें कि रूल्स ऑफ द हाउस का इंटरप्रिटेशन कैसे हो रहा है और रूल्स ऑफ द हाउस का एनफोर्समेंट कैसे हो रहा है, या फिर ये point of order should relate to such articles of the constitution that regulate the business of the house. ठीक है, संविधान के भी कुछ ऐसे आर्टिकल हैं जो ये बता रहे हैं कि कैसे लोकसभा का या हाउस का, भाई इसका राज्यसभा का कैसे काम कैसे काम चलन कैसे होना है। अगर वो फॉलो नहीं हो रहा है, संविधान का सही तरीके से पालन नहीं हो रहा है, तब एक मेंबर ये ला सकता है और कह सकता है कि साहब कैसे हो रहा है, देखो आप लोग क्यों कर रहे हो ऐसे गलत काम कर रहे हो, आप लोग सही तरीके से procedure establish by law follow नहीं कर रहे हो। अच्छा ठीक है भैया, पॉइंट ऑफ ऑर्डर सुन लिया आपकी, मानेंगे, अगली बार से नहीं करेंगे ऐसा। Now it should raise a question that is within the cognizance of the speaker, कि स्पीकर की नॉलेज में हो और वो क्वेश्चन उठाया जा रहा है। अब usually raised by an opposition member in order to control the government. आप खड़गे जी को देख रहे हो, खड़गे जी बोल रहे हैं कि साहब नहीं नहीं नहीं, पॉइंट ऑफ ऑर्डर मेरा ये है कि पूरी तरीके से हाउस पे डिबेट नहीं हो रही है हाउस में, और बिल ऐसे ही पास हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, ऐसा वो बोल रहे हैं। नाउ एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिवाइस है ये, and it suspends the proceedings before the house, no debate is allowed on a point of order. क्यों करोगे डिबेट जब उस पर कोई डिबेट करने के लिए है ही नहीं, मिनिस्टर अपने मेंबर ने अपनी बात कह के छोड़ दी। अब half an hour discussion, half an hour meaning समझ में आ रहा है कि कोई छोटी चीज के ऊपर होगा। It is meant for discussing a matter of sufficient public importance. Urgent public importance अलग हो गया, अर्जेंट माने बहुत बड़ी आपदा, त्रासदी, एकदम ऐसी है कि बस संभालो इसे। दूसरी है सफिशिएंट पब्लिक इंपॉर्टेंस, कि सफिशिएंट है, टाइम ले सकते हो उस पर आप, और थोड़ी देर डिस्कशन इस पे इस पे बनता है। Which has been subjected to a lot of debate and the answer to which needs elucidation on a matter of fact. कि इस पे डिबेट बहुत हो चुकी है, सब कुछ हो चुका है, पर इस पे अभी भी हमें एक प्रॉपर, हमें एक कंक्लूसिव आंसर नहीं मिला है और इस पे एलेबोरेट करने के लिए तो स्पीकर इस पे अलॉट कर सकते हैं, तीन दिन दे सकते हैं हफ्ते के, और हाफ एन आवर डिस्कशन इस पे हो सकता है। इसके लिए कोई फॉर्मल मोशन भी नहीं लाना है, कोई वोटिंग भी नहीं करनी है इसके लिए। Short duration motion, short duration discussion sorry, also known as two hour discussion, as the time allotted for such discussion should not exceed two hours. Time ही नहीं है इन लोगों पे, बहुत काम है। Now MPs can raise such discussions on a matter of urgent public importance.
Sufficient public importance, urgent public importance. Now speaker can allot 2 days in a week for such discussions. यहां पे 3 दिन, यहां पे 2 दिन। There is neither a formal motion before the house nor voting. Same जैसे उसके लिए वैसे इसके लिए भी। अब ये देखो आगे कि जब स्पेशल मोशन है, स्पेशल मेंशन एक आता है, मैं ये स्पेशल मेंशन क्यों अलग से मेंशन करना पड़ रहा है भाई, कहीं इसकी जगह है ही नहीं। Now a matter which is not a point of order which can not be raised during in these, किसी में भी इसकी बात नहीं हो सकती है। कहां कहां? क्वेश्चन आवर में इसकी बात नहीं हुई, हाफ एन आवर में इसकी बात नहीं हुई, शॉर्ट ड्यूरेशन में नहीं हुई, एडजॉर्नमेंट मोशन में बात नहीं हुई, कॉलिंग अटेंशन इसमें नोटिस में बात नहीं हुई, या किसी और रूल ऑफ द हाउस में इसकी चर्चा नहीं हो पाई, तब ऐसे केस में, और जो पॉइंट ऑफ ऑर्डर भी नहीं है, तो ऐसे केस में हम इसको बोलते हैं स्पेशल मेंशन करवा दो सर, इसका जरूरी है discussion. It can be raised under the special mention in the Rajya Sabha. Yes, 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 yes. Its equivalent procedural device in the Lok Sabha is known as notice, rule 377. बस ये है नाम है, नाम हो सकता कहीं टपक जाए आपके एग्जाम में, ये नाम मत भूल जाना यार, नाम रहेंगे। अब चलते हैं रेजोल्यूशन। रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन माने बहुत सिंपल भाषा में, जैसे आप न्यू ईयर पर रेजोल्यूशन लेते हो कि आप प्रण लेते हो कि मैं इस साल यूपीएससी क्लियर करके रहूंगा, या मैं रिजॉल्व लेता हूं, मैं आज प्रण ले रहा हूं, प्रतिज्ञा ले रहा हूं कि भाई मैं करके मानूंगा। तो इसी तरह रेजोल्यूशन भी हाउस के कुछ होते हैं और ये कई चीजें बता देते हैं। ये, ये बता देते हैं capable of expressing a decision of the house, के डिसीजन बता दिया, बता दिया। अब सिलेक्शन चाहिए ही चाहिए आपको। आपने न्यू ईयर पे सुबह उठे, आपने बोला ये साल है मेरा लास्ट, में मेहनत करूंगा, अगले साल में सिलेक्ट, बस ठीक है। तो resolution is a self contained independent proposal submitted for the approval of the house and drafted in such a way, इस तरीके से लिखा गया है कि जो अपने आप से बता दे कि हाउस का डिसीजन क्या है, अगर एक्सेप्ट हो गया तो। Members can move resolutions, MPs, minister भी हो सकते हैं, नॉन मिनिस्टर भी हो सकते हैं, to draw the attention of the house और the government to matters of general public interest. Interest की बात है, और हाउस ने, हाउस ने रेजोल्यूशन लिया, हाउस ने बता दिया कि साहब हम इस पे डिस्कशन चाहते हैं, हम इस पे अपना हाउस का रिजॉल्व बता रहे हैं आपको कि हाउस का रिजॉल्व क्या है। जैसे Lok Sabha adopts resolution appealing for peace in Manipur, example के तौर पे। Now a member who has moved a resolution और अमेंडमेंट टू ए रेजोल्यूशन, एक मेंबर जिसने रेजोल्यूशन का प्रस्ताव दिया है या जिसने रेजोल्यूशन में अमेंडमेंट का प्रस्ताव दिया है, can not withdraw it, no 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 no, दे दिया तो दे दिया। अब except by leave of the house, house की परमिशन, पूरे हाउस की परमिशन चाहिए। कह रहे मैं गलती हो गई, मुझे नहीं चाहिए था रेजोल्यूशन, मैं, मैं थोड़ा चेंज करना है, नहीं नहीं नहीं, अब पहले हाउस की पूरी परमिशन लो, लीव लो कि अब नहीं करोगे ये, ठीक है, दोबारा करोगे तो अच्छे से करोगे, तब उसको आप उसको विड्रॉ कर सकते हो। क्या होता है इससे हासिल? अ डिक्लेरेशन ऑफ ओपिनियन और रिकमेंडेशन, कि जब हाउस डिक्लेयर करता है एक ओपिनियन कि हम चाहते हैं मणिपुर में पीस हो, मणिपुर में स्टेबिलिटी हो, to record either approval और disapproval by the house of an act और पॉलिसी ऑफ द गवर्नमेंट। ठीक है, गवर्नमेंट की एक पॉलिसी के ऊपर अपना अप्रूवल भी देना और डिसअप्रूवल भी देना, दोनों चीजें रेजोल्यूशन से प्रूव हो सकती हैं, दिख सकती हैं। It can convey a message और कमेंड या रिकमेंड, अर्ज और रिक्वेस्ट एन एक्शन, कि हाउस बोल सकता है हम रिकमेंड कर रहे हैं, हम कमेंड कर रहे हैं, ऐसा एक्शन लिया जाए, हम अर्ज भी कर रहे हैं, या call attention to a matter और situation for consideration of the government, कि सरकार के, अ, ध्यान को आकर्षित करवाने के लिए एक तरफ। अब रेजोल्यूशन और मोशन में फर्क चीज है, क्या होता है? ऑल रेजोल्यूशंस, जितने रेजोल्यूशन होते हैं they are substantive motion. Substantive माने वो जिनमें अपना तथ्य होता है, जिनमें अपना प्रॉपर सब्सटैंशियल होते हैं वो। Every resolution is a particular type of motion, सही बात है, ठीक है, किसी ना किसी तरह का तो मोशन होता ही है। पर उल्टा याद रखना, all motions are not necessarily put to vote of the house, all motions are not resolutions. Now whereas all the resolutions are required to be voted upon. Resolution पे तो वोट होना पड़ेगा, क्योंकि रेजोल्यूशन हाउस की मंशा दिखा रहा है, हाउस का जनरल ओपिनियन दिखाना चाह रहा है, हाउस का जनरल, अ, एक्सप्रेशन देना चाह रहा है। अब रेजोल्यूशन को हमने तीन तरीके से क्लासिफाई किया है, that is private members resolution, government resolution और statutory resolution. Meaning private member माने जैसे राघव चड्ढा जी, तो राघव चड्ढा जी एक प्राइवेट रेजोल्यूशन मेंबर एक प्राइवेट मेंबर रेजोल्यूशन लेके आए हैं to streamline the judicial appointment, ठीक है। अब ये मिनिस्टर नहीं है, सत्ता में नहीं है, ये एक नॉर्मल एमपी है। अब one that is moved by a private member other than a minister and discussed only on alternate Fridays and in the afternoon settings. Rule है, फैक्ट है, अब है तो है, ऐसा ही रहेगा। अब इसके बाद one that is moved by a minister, उसको बोलेंगे गवर्नमेंट रेजोल्यूशन, ठीक बात है। अब ये भी तीन तरीके के होते हैं, कैसा? Resolution approving international treaties, convention और agreements of which the government is a party, कि गवर्नमेंट वहाँ साइन करके आ चुकी है यार, अब नहीं उसको चेंज कर सकते हैं। गवर्नमेंट बाहर गई, यूएन में गई, यूएस में गई, यूके में गई, कहीं ना कहीं गई और वहाँ पे जाके साइन करके आई है सरकार। नाउ रेजोल्यूशन डिक्लेयरिंग और approving certain policies of the government, कि जो सर्टेन पॉलिसी बता रहा है सरकार की, कि हम सरकार की ये नीति है, हम इसको एंडोर्स कर रहे हैं, हम मिनिस्टर होके। Now resolution approving recommendation of certain committees, resolution approving certain recommendation, जो खुद कैबिनेट कमेटी थी, पार्लियामेंट्री की कोई कमेटी थी, अगर उसकी कोई कमेटी के रिकमेंडेशन को अप्रूव करवाना है तो भी स-, सरकार के मंत्री उसको ला सकते हैं, वो हो गया गवर्नमेंट रेजोल्यूशन। अब स्टैट्यूटरी रेजोल्यूशन, स्टैट्यूटरी माने आइदर बाय अ प्राइवेट मेंबर और बाय अ मिनिस्टर।
ठीक बात है। It is in pursuance of provisions in the constitution और एन एक्ट ऑफ parliament. जो स्टैट्यूट के लिए आया है, किसी स्टैट्यूट माने किसी कानून के लिए, किसी लॉ के लिए। जैसे Lok Sabha adopts resolution appealing for peace in Manipur, साफ बात है, अपील कर रहे हैं पीस के लिए मणिपुर में, देखो जैसे होती है। अब आते हैं यूथ parliament पे। यूथ parliament एक नया कंसेप्ट है एंड यूथ parliament स्कीम जो शुरू हुई थी वो started on the recommendation of fourth all India whips conference. तो यहाँ पे ये बात हुई थी कि हम नई जनरेशन को, नए यंग बच्चों को कैसे एक्वेंट करें, कैसे उन्हें बताएं कि उनके एक्नॉलेजमेंट में डालें कि कैसे सरकार चलती है, कैसे parliament काम करती है, सब कुछ। तो ये उसके ऑब्जेक्टिव है, to acquaint the younger generations with practices and procedures and the procedures of parliament, कि हम और आप जैसे यंग बच्चों को कैसे बताया जाए, कैसे सिखाया जाए, या और हमसे छोटे बच्चों को 15, 16, 17, 18 साल के बच्चों को कैसे समझाया जाए कि कैसे काम हो रहा है, कैसे काम चलता है, इतना बड़ा लोकतंत्र का मंदिर कैसे काम करता है। Now to imbibe the spirit of discipline and tolerance cultivating character in the minds of youth. ठीक है, ऐसी चीजें उनके दिमाग में डालनी है कि डिसिप्लिन आना चाहिए उनके दिमाग में, उनके दिमाग में टॉलरेंस कल्टिवेटिंग कैरेक्टर आना चाहिए कि उनके आ, वो टॉलरेट करना सीखें। तीसरा, to inculcate in the student community the basic values of democracy and to enable them to acquire a proper ये अपना perspective for the functioning of democratic institutions, कि उनके लिए एक पर्सपेक्टिव आ जाए उनके दिमाग में कि ऐसी सोच आ जाए कि हाँ ऐसे हमारे यहाँ काम होता है और डेमोक्रेसी की वैल्यूज उनके अंदर आ सकें सबके अंदर। फिर जो मिनिस्ट्री होती है पार्लियामेंट्री अफेयर्स की, वो प्रोवाइड करती है सारे नेसेसरी ट्रेनिंग, सारे नेसेसरी जितने एनकरेजमेंट चाहिए होते हैं स्टेट्स को to introduce this scheme in their particular states, in their respective states. Now start करते हैं parliament के लेजिस्लेटिव प्रोसीजर के साथ, मतलब बिल्स। कुल मिला के बिल्स की बात हो रही है, जो इनका लेजिस्लेटिव काम है, एक्चुअल जो काम है कि बिल्स बनाना, कानून बनाना। अब जो बिल्स होते हैं, विधेयक जिन्हें आप कहते हो, तो इन बिल्स को हमने कई तरीके से क्लासिफाई किया है। हमने क्लासिफाई किया है कि वो बिल कौन पेश कर रहा है, पब्लिक बिल है वो, सरकारी अगर बिल है मिनिस्टर ने पेश किया है, या प्राइवेट बिल है, या हमने कि वो किस तरीके से पास हो रहा है, वो एक ऑर्डिनरी बिल की तरह पास हो रहा है, मनी बिल की तरह पास हो रहा है, फाइनेंशियल बिल की तरह पास हो रहा है, या एक संविधान संशोधन अधिनियम के तहत पास हो रहा है, या उसके बिल या उसमें कंटेंट क्या है कि ओरिजिनल बिल है वो एकदम नया ही है, सोचा नहीं किसी ने, पहली बार आया दिमाग में। अमेंडिंग बिल है, किसी को किसी चीज को अमेंड कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है, कोई किसी लॉ को हटा रहा है, किसी को और रिपील कर रहा है, वैलिडेट कर रहा है। बिल्स टू रिप्लेस ऑर्डिनेंस, अगर अध्यादेश को रिपीट को रिप्लेस कर रहा है, या कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल है, और मनी एंड फाइनेंशियल बिल्स है। इस तरीके से सारे बिल्स का क्लासिफिकेशन है। अब एक एक करके शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि बिल ला कौन रहा है। या तो वो पब्लिक बिल होगा या प्राइवेट बिल होगा। प्राइवेट माने कोई भी ऐसा मेंबर कोई भी ऐसा मेंबर, कोई भी मेंबर ऑफ Parliament जो मिनिस्टर नहीं है, ठीक है, वो अगर बिल ला रहा है तो उसको बोलेंगे प्राइवेट मेंबर बिल। और public use to use birth certificate as single document for multiple purposes. Example है कि सरकार लेके आई है अगर, ठीक है, अगर कोई मिनिस्टर लेके आया है, प्राइम मिनिस्टर हो या बाकी कोई उनके मंत्री दल में से कोई अगर मंत्री ने वो बिल, वो बिल पेश किया है तो उसको पब्लिक बिल बोला जाएगा। फर्क देखते हैं, ये Parliament में एक मिनिस्टर ही लाते हैं, ये कोई भी मेंबर ला सकते हैं अदर देन अ मिनिस्टर, साफ बात। Now it reflects the policies of the government, ठीक है, सरकार की ये नीति है, सरकार ये चाहती है। अब it does not reflect the stand of government on public matter, सही बात है। कोई प्राइवेट मेंबर है, कोई जैसे मनेका गांधी जी हैं, अगर वो एक एनिमल क्रुएल्टी पे बिल लाना चाहें, अब वो मिनिस्टर तो नहीं है, तो अब अगर वो बिल ला रही हैं तो वो अपनी पर्सनल कैपेसिटी में लेके आ रही हैं, वो एक प्राइवेट मेंबर के तौर पे लेके आ रही हैं। प्राइवेट मेंबर के पास it has a lesser chance to be approved by the parliament, क्योंकि Parliament की मेजोरिटी जो सरकार के साथ है, हो सकता है वो ना हो प्राइवेट मेंबर के साथ। दूसरा, it has greater chance to be approved by the parliament, क्योंकि Parliament की मेजोरिटी ही सरकार के साथ होगी, तभी वो सरकार है ही वहां पे, मेजोरिटी नहीं है तो सरकार ही गई। नाउ इट्स रिजेक्शन, अगर इसका रिजेक्शन हुआ, this amounts to the expression of want of parliamentary confidence. अब लेके आओ, अगर आपने सरकारी बिल कोई पेश किया था और वो बिल Parliament में पास नहीं हो पाया, दिस मींस कि अब जरूरत है ये और सिद्ध करने की कि क्या मेजोरिटी सरकार के साथ है भी कि नहीं, ठीक है। तो and may lead to its recognition, to its, to its resignation, अगर बात बिगड़ जाए तो। इसका रिजेक्ट, इसका, इसका रिजेक्शन अगर हो गया by the house, it has no implication on the government, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई कॉन्फिडेंस की के बारे में कोई बात नहीं हो रही। Now its introduction in the house requires seven days notice, कि सात दिन में नोटिस दे दिया, सात दिन में हम लेके आ रहे हैं उसको। तो, इसमें तीस दिन का नोटिस, इसमें तीस दिन का नोटिस देना पड़ेगा कि मैं प्राइवेट मेंबर हूं सर, मैं ऐसा बिल लेके आना चाह रहा हूं, मैं तीस दिन पहले ही नोटिस दे रहा हूं, ओके ठीक है। It is drafted by the concern department in concurrence with the law department, क्योंकि लॉ डिपार्टमेंट की जरूरत पड़ती ही पड़ती है, कानून बन रहा है, कानून बन रहा है तो लॉ डिपार्टमेंट को तो बैठना ही पड़ेगा, सारे एंगल, अ, नाप तोल के, सारी, अ, जो लॉ की जो लैंग्वेज है उसको लिख के सब कुछ करके। यहां पे it is a sole responsibility of the member concern, जिसका मन है वो लेके आ रहा है, वो जाने, अपने हिसाब से लेके आए, अपने हिसाब से करे उसको। अब ऑर्डिनरी बिल से शुरू करते हैं। तो ऑर्डिनरी बिल को जब तक एक्ट बनना होता है, जब तक उसको स्टैट्यूट बुक में जब तक वो आएगा, तो स्टैट्यूट बुक माने जो एक्ट्स की जो पूरा लिस्ट है, तो उस लिस्ट में आने से पहले उसको ये पांच कदम चलने पड़ेंगे। First reading, second reading, third reading, bill in the second house और असेंट ऑफ द प्रेसिडेंट। साफ बात है। सेकंड रीडिंग में और भी तीन स्टेज आती हैं, stage of general discussion, committee stage, consideration stage. ये सारे आगे हैं अभी, पर मोटे-मोटे तौर पे आप इसको यहीं देख लो, समझ में आ जाएगा क्या हो रहा है।
कि एक बिल है, ठीक है, वो अभी पहले हाउस में बैठा हुआ है वो बिल, अभी यहाँ पे उसकी फर्स्ट रीडिंग होगी, यहाँ पे उस बिल को खाली इंट्रोड्यूस किया जा रहा है इन द लोकसभा और राज्यसभा, कहीं भी यहाँ पे डिस्कशन नहीं होगा इस स्टेज पे। फिर आ गए सेकंड रीडिंग पे। सेकंड रीडिंग में हम बोलेंगे कि हाउस इसको डिस्कशन के लिए टेकअप कर सकता है कि लाओ दिखाओ क्या है तुम्हारे बिल में, लाओ पढ़ें जरा। अब सेकंड रीडिंग में ये चीज हो जाए, डिस्कशन भी हो जाएगा, ये भी हो सकता है कि इसको सेलेक्ट कमेटी या ज्वाइंट कमेटी के पास भेज दिया जाए। ये क्या चीज है सर? सेलेक्ट कमेटी माने उस हाउस की अपनी कमेटी, उस कमेटी में कुछ एमपीज होंगे उसी हाउस के, वो होगी सेलेक्ट कमेटी। ज्वाइंट कमेटी होगी जिसमें दोनों हाउस है, लोकसभा राज्यसभा दोनों के एमपीज मिला के एक कमेटी बनाई गई जिसको बोलते हैं ज्वाइंट कमेटी। अब इस ज्वाइंट कमेटी के पास या इस सेलेक्ट कमेटी के पास ये बिल जा सकता है। अब ये कमेटी उस बिल को डिटेल्ड एनालिसिस कर देगी, हर एक उसके कल पुर्जे खोल देगी, एक एक तार तार उसका अलग अलग कर देगी बिल का। Now this committee examines the bill and reports it back to the house. ये उसको लेके आएगी वापस। ये हमने कह दिया कि लो साहब चौबीस, हमने चौबीस दिन में या चौ-, चौबीस घंटे में, जितने भी समय में हो सकता है, ये उन्होंने उस बिल को खोल खाल के रख दिया है, अब इसको लाके दे दिया है Parliament को, ठीक है। अब इसके बाद हाउस उसके बाद दोबारा देखेगा, house looks at the bill clause by clause कि लाओ कमेटी ने क्या पढ़ा है, लाओ देखें कमेटी की रिकमेंडेशन क्या थी, अच्छा ये थी, ठीक है, तो कमेटी और क्या चाहे, और क्या कहना चाह रही थी, इसको हटाना चाह रही थी, इसको हटा देते हैं। अब इस पर चर्चा होगी, डिबेट होगी, डिस्कशन होगा, सब कुछ होगा। Each clause is discussed and voted upon separately. Second reading बहुत जरूरी हो जाती है। सेकंड रीडिंग में इतने सारे काम हो गए। थर्ड रीडिंग में मोटी मोटी तौर पे ये पूछा जाएगा कि क्या ये बिल चाहिए कि नहीं चाहिए, बस ये बता दो, ठीक है, वोटिंग होगी। अब members present in the house they vote, फिर ये वोट देंगे अपना, ये बोलेंगे कि साहब हम इस बिल को कर रहे हैं रिजेक्ट, डन, ओवर, नहीं चाहिए हमें ये बिल, बिल गया, बिल इज रिजेक्टेड, यहीं की यहीं इस बिल का खात्मा हो गया, इस बिल की सा-, इस बिल की सारी सांसें यहीं की यहीं रुक गई। अब अगर, अगर मेजॉरिटी ऑफ मेंबर्स ने इस बिल को पास कर दिया, ऑर्डिनरी बिल की बात हो रही है यहाँ पे, अभी कोई और दूसरे बिल की बात नहीं हो रही जिसमें स्पेशल मेजॉरिटी या कोई और तगड़ी चीज हो रही है, नहीं, ऑर्डिनरी बिल की बात हो रही है और एक हाउस ने पारित कर दिया है। अब इसकी, इसकी दास्तान और शुरू होगी, ये जाएगा send to the second house, गया सेकंड हाउस गया अभी है, वहां पे भी जाके इन बेचारे बिल के पास पूरी यही लड़-, यही लड़ाई दोबारा इसको लड़नी है, ठीक है। अब ये यहाँ पे फर्स्ट रीडिंग वाला हमारा ये, ये काम है, जब पहले, अ, ये जब पहले हाउस में, सेकंड हाउस में भी आके the three stages are repeated, फिर से वही की वही तीन स्टेज दोबारा रिपीट हो रही हैं। ये विजिबल है कि नहीं? अगर विजिबल नहीं है तो मैं पढ़ पढ़ के बोल रहा हूं, ये वही लिखा हुआ है यहाँ पे, आप PDF में इसको देख सकते हो, डोंट वरी। फिर जब ये, जब ये सेकंड हाउस में गया है, सेम कहानी हो रही है, first reading, second reading, third reading. अब इसके बाद थर्ड रीडिंग के बाद अब बिल के पास चार रास्ते हैं, ठीक है। सेकंड हाउस चार ऑप्शन एक्सरसाइज करवा सकता है। सेकंड हाउस कोई सा भी हो सकता है, लोकसभा या राज्यसभा। अगर बिल राज्यसभा में गया है, म-, से निकला है तो जाएगा लोकसभा, वो सेकंड हाउस बन गया। अगर बिल लोकसभा में पैदा हुआ है और गया है राज्यसभा, तो राज्यसभा बन गया सेकंड हाउस। अब चार चीजें हो सकती हैं। चार में से पहली क्या है? बिल इज रिजेक्टेड, खत्म, done. Bill is kept pending, छोड़ दिया, बिल्कुल अटकाए रखा है, ना हाँ ना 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 कुछ, कुछ नहीं बोला है। फिर तीसरा कि हाउस ने कुछ सजेशन भेजे हैं और बोला है कि इस पर हम सजेस्ट कर रहे हैं इस बिल, इस बिल में से ये वाला क्लॉज हटा दो या हमारी तरफ से ये क्लॉज ऐड कर दो, तो हमने सजेशन दे दिया। In this case the bill goes back to the previous house. Previous house में जाके फिर वही कहानी, वही डिस्कशन। अब चौथा बिल पास हो जाए, बस ये हो सकता है। बिल पास हो गया तब ये जाएगा राष्ट्रपति जी के टेबल पे और राष्ट्रपति जी के पास ये बिल प्रेजेंट होगा। राष्ट्रपति जी के पास भी तीन ऑप्शन दिखा रहा है ये। क्या है ऑप्शन? राष्ट्रपति जी अपनी असेंट विदहोल्ड कर लें, राष्ट्रपति जी अपनी मंजूरी ना दें, बैठ उस बिल को लिया, नहीं बोल रहे कुछ, नहीं दे रहे। प्रेसिडेंट असेंट दे दें अपनी, बिल एक्ट बन गया। या प्रेसिडेंट उस बिल को वापस लौटा दें कि आप दोनों हाउसों ने पास कर दिया है इसको, पर मेरी तरफ से ये रिकमेंडेशन है, मेरी कुछ बात मान लो, मेरी एडवाइस मान लो, इस पर दोबारा सोच लो। अब चला गया बिल रिकंसिडरेशन, फिर गया दोनों हाउसेस के पास। अब bill goes back to the parliament. Now houses make या डोंट मेक अमेंडमेंट्स, जो राष्ट्रपति जी ने बोले हैं। अगर bill goes back to the president after the reconsideration, then the president has to give assent. फिर राष्ट्रपति जी के पास ऑप्शन नहीं बचा और bill will become an act. राष्ट्रपति जी के चाहने ना चाहने का फिर फर्क नहीं पड़ता। उनकी एक बात हमने सम्मानपूर्वक सुन ली, एक बार हमने उनकी बात का ख्याल कर लिया और हमने कह दिया कि हाँ ठीक है, आपकी बात सुन रहे हैं। चलो फर्स्ट रीडिंग में क्या हो रहा है। फर्स्ट रीडिंग में जो ऑर्डिनरी बिल है, it can be introduced in either house of the parliament, साफ बात है, ठीक है। It can be introduced either by a minister और बाय एनी अदर मेंबर, कोई भी ला सकता है इसको, किसी की भी मर्जी है, ऑर्डिनरी बिल की बात हो रही है। अब member who wants to introduce the bill has to ask for the leave of the house. Leave of the house मतलब छुट्टी नहीं है, लीव माने परमिशन कि हाउस सदन मैं पूरे आप लोगों की सबकी सहमति और, अ, इसमें सपोर्ट चाहता हूं और मेरी तरफ से यह है कि मैं एक बिल लेके आना चाह रहा हूं, ठीक है। इस समय डिस्कशन नहीं होगा, इस समय खाली मैं बिल का टाइटल पढ़वा रहा हूं और बिल को गैजेट में इंट्रोड्यूस करवा रहा हूं, सब कुछ करवा रहा हूं, ठीक है। No discussion on the bill takes place at this stage. Now if a bill is publish in the gazette, gazette माने राजपत्र, जो गैजेट होता है भारत का राजपत्र, अगर बिल उसमें पब्लिश हो ही गया before its introduction, then the leave of the house to introduce the bill is not necessary. सही बात है, जब भारत के राजपत्र में वो बिल जा चुका है तब फिर क्या मतलब रह गया है हाउस के सदन का, क्योंकि राजपत्र माने ऑफिशियल लेटर, ऑफिशियल दस्तावेज सरकार का, सॉरी स्टेट का। तो it is all set for the first reading. अब फर्स्ट रीडिंग होगी, क्या होना है, सेकंड रीडिंग में पहुंच गए हम। Bill receives not only the general but also the detailed scrutiny and assumes its final shape. कि अब बिल की असली हैसियत देखी जाएगी कि लाओ बताओ तुम में क्या है, कितना तुम में तथ्य है, लाओ पढ़ें देखते हैं। अब स्टेज इसकी एक और आती है टू ए, जो है स्टेज ऑफ जनरल डिस्कशन।
जनरल डिस्कशन में क्या होगा कि लाओ बताओ, चर्चाएं करते हैं आपस में, इस पूरे बिल की प्रिंटेड कॉपी सारे मेंबर्स को बांट दी जाएगी and the principles of the bill and its provisions are discussed generally, but the details of the bill are not discussed. कैसे कर लोगे डिटेल एक एक बिल का डिस्कशन, डिटेल डिस्कशन? बिल होता है पांच सौ हजार पेजेस का, एक एक्ट बनने से पहले वो बिल ही होता है। तो अब इतना detail discussion, clause by clause, technical सारे इतने एस्पेक्ट हैं, नहीं हो पाएगा डिस्कशन। मोटे मोटे प्रिंसिपल पे बात करो हमसे, ठीक है। वो एमपी हैं, वो चुन के आए हैं, उन पे ज्यादा उन्हें नहीं सोच विचार करना है, उन्हें मोटी मोटी बात बताओ एक बार में, ठीक है। तो यहां वो डिस्कशन हो गया। अब ये डिस्कशन के बाद ये बिल जा रहा है, house can take any one of the following four actions. क्या कर सकते हैं? It may take the bill into consideration immediately और ऑन सम अदर फिक्स्ड डेट। बताओ आज ही करें कि कभी और कर लें। It may refer the bill to a select committee of the house, house की एक सेलेक्ट कमेटी होगी। It may refer the bill to a joint committee of the two houses, दोनों हाउसेस की एक कमेटी बना दो, जॉइंट कमेटी, उनके पास जा रहा है ये bill. It may circulate the bill to elicit public opinion, उन्होंने बिल को पब्लिक कर दिया है, जनता के सामने रख दिया है। जैसे अभी एक बिल आया था आ, पशुओं के अराउंड, तो उस पशुओं के अराउंड जो बिल था उसको पब्लिक के ओपिनियन के लिए दिया गया था और काफी उस पर रोष हुआ, काफी उस पर लोग नाराज हुए थे कि हमारे कुत्तों का, बिल्लियों का, गधों घोड़ों का सबका एक्सपोर्ट हो रहा है बाहर की जगहों पे, ये नहीं होने देंगे हम। तो फिर उस बिल को वापस ले लिया गया, ठीक है। अब सेलेक्ट कमेटी क्या है? Consist of members of the house where the bill has originated, उसी हाउस की उसी हाउस के मेंबर्स की कमेटी, कुछ दस बारह मेंबर चुन लिए, उनको बोल दिया गया कि आप इसी हाउस के हो और यहीं पे वो बिल उत्पन्न हुआ है, इसको जरा पढ़ लेना। जॉइंट कमेटी माने ऐसे ये वो कमेटी जिसमें मेंबर्स होते हैं both the houses of parliament के, सही बात है, ठीक है। अब इसके बाद कमेटी स्टेज पे चला गया है बिल। कमेटी स्टेज पे examines the bill thoroughly and in detail, clause by clause, हर एक उसका अस्थि पंजर खोल दिया जाएगा बिल का कि इसमें क्या क्या होने जा रहा है बिल में, देखें पूरा पढ़ लें। फिर can also amend its provisions but without altering the principles underlying it. ये जो कमेटी जब स्टेज पे है बिल, इस कमेटी स्टेज पे जो कमिटीज होंगी वो बिल का सारा कच्चा चिट्ठा खोल के तो रखेंगी, पर वो बिल में अमेंडमेंट ला सकती हैं, कुछ बता भी सकती हैं, छेड़खानी कर सकती हैं, पर उसका अंडरलाइंग जो प्रिंसिपल है, जो मेजर उसका पॉइंट है, वो नहीं छुएगी ये कोई कमेटी, वरना वो बिल ही बदल गया, लो बिल ही गया। फिर गया कंसिडरेशन स्टेज पे, यहां पे house after receiving the bill from the select committee और the joint committee considers the provisions of the bill clause by clause. फिर हो रहा है, कंसिडर किया जा रहा है कि क्या ये जो अमेंडमेंट लाई गई है, जो कमेटी ने रिपोर्ट दी है और जो नए जो अमेंडमेंट हैं, क्या इसको सुना जाए, इसको इसको रखा जाए या इसको हटा दिया जाए। Each clause is discussed and voted upon separately, ठीक बात, अलग अलग इसका वोटिंग होगी, अलग अलग हर एक क्लॉज की। इसके बाद the members can also move amendments and if accepted they become part of the bill. Members यहां भी खड़े होकर कह सकते हैं, जो कमेटी के मेंबर नहीं होंगे या पूरे हाउस के मेंबर है, वो कह रहे हैं सर सबसे बड़ी मुद्दे की बात तो हम बता रहे हैं, देखो ये और रह गई, ये ले आओ जल्दी से इसी बिल में अभी के अभी आ भी जाएगा। अगर हाउस ने एक्सेप्ट कर लिया वो ऐड हो जाएगा।
थर्ड रीडिंग में मोटी मोटी बात होती है, एक्सेप्ट कर रहे हो या रिजेक्ट कर रहे हो इस बिल को, बस ये बता दो, साफ बात। वोटिंग होगी और कुछ नहीं होगा। इस समय अमेंडमेंट की बात नहीं होगी, अब अमेंडमेंट हो चुके हैं, यहां ऊपर होके खत्म हो गए। Now no amendment are allowed as the general principles underlying the bill are already discussed, already been scrutinized and during the stage of second reading. अब हो गया, अब बस ये बता दो है कि नहीं है बिल। अब उसके बाद बिल चला गया सेकंड हाउस में, अगर पास होता है तो ठीक है, बिल चला गया सेकंड हाउस में। यहां पे if the first house rejects the amendments suggested by the second house, और the second house rejects the bill altogether, और the second house does not take any action for 6 months, तो मतलब समझ में आ रहा है कि दोनों हाउसेस में लड़ाई छिन गई। अब क्या हो रहा है, बिल एक हाउस से पारित होकर जा चुका है जहां से वो उत्पन्न हुआ था, चला गया दूसरे हाउस में। अब जो दूसरे हाउस में गया तो सेकंड हाउस, तो, तो, तो दूसरे हाउस ने बोला कि हमारे पास एक तरीका है ये, ठीक है, हम कुछ सजेशन देना चाह रहे हैं आपको, क्या आप सजेशन मानोगे? फर्स्ट हाउस ने कहा नहीं। या दूसरी बार क्या बोला गया, सेकंड हाउस ने रिजेक्ट कर दिया, ये बिल रिजेक्ट हो गया। या तीसरी बार सेकंड हाउस ने कुछ नहीं एक्शन लिया 6 महीने तक, ठीक है, तीसरा यही है पेंडिंग वाला। तो इन तीनों केस में यह माना जा रहा है कि जो बिल पिछले हाउस से पास होके आया है वो बिल यहां आके अटक गया है, यहां आके वो तैयार नहीं हो पा रहा है, एक्ट नहीं बन पा रहा है, दोनों हाउसेस के बीच में डेडलॉक छिड़ चुका है और दोनों हाउसेस के बीच में आपस में ठन गई है। इसका मतलब इसको सॉल्व करना पड़ेगा through a joint sitting. Joint sitting होगी, दोनों हाउस साथ में बैठेंगे और majority of members, total member present and voting, इनका काउंट होगा कि ये मेजोरिटी क्रॉस हो रही है कि नहीं। 543 प्लस 235, हो सकता है ये और भी कम बैठे, इस दिन जो आ रहे हैं वो लोग कम ही आए, क्या पता, हम नहीं जानते। अब ये टोटल जो नंबर आ रहा है कितना भी हो सकता है, ये 750, 700, 600, जितना भी जा रहा है ये नंबर। अब इसमें से देखा जाएगा मेजोरिटी, जो लोग उस दिन है प्रेजेंट हैं और जो वोट कर रहे हैं। अब इन लोगों ने अगर उसको हां बोल दिया, that means bill is passed by both houses, बस सही बात। नाउ आगे चलो, जब दोनों हाउस से पारित हो ही गया आखिरकार लड़ झगड़ के ये बिल और पहुंच गया राष्ट्रपति जी के पास। फिर राष्ट्रपति जी ने खुद और काम किए इस पे। राष्ट्रपति जी ने अपना असेंट को विदहोल्ड कर लिया। The bill ends and does not become an act, खत्म हो गई कहानी इसकी। राष्ट्रपति ने असेंट दे दिया एंड बिल एक एक्ट बन गया। राष्ट्रपति जी ने बिल को रिकंसिडरेशन के लिए दे दिया वापस, और बिल वापस Parliament के पास गया। Parliament ने चेंजेस किए या नहीं किए देखी जाएगी। अगर चेंजेस करने के बाद या नहीं करने के बाद भी वो वापस गया राष्ट्रपति जी के पास, फिर राष्ट्रपति जी के पास कोई, कोई, कोई और रास्ता नहीं है सिवाय उस बिल को एक्ट बनाने से, और वो उस पर अपनी हाँ देंगे ही देंगे। ऑर्डिनरी बिल हो गया, मनी बिल पे आ जाओ। मनी बिल बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है। You know why it is important? क्योंकि, अ, मॉन्टेस्क्यू ने कहा था जो एडमिनिस्ट्रेशन की जो सोर्ड होती है ना, तलवार, वो होती है एग्जीक्यूटिव के पास, और जो एडमिनिस्ट्रेशन का जो वॉलेट होता है, जो पर्स होता है, जो पैसा होता है, बटुआ, वो होता है Parliament के पास। Parliament के पास होता है तिजोरी की चाबी। तो आपको जो पैसा चाहिए, जो भी खर्चा पानी चाहिए, Parliament देगा। इसलिए money matters are very important. अब आर्टिकल 110, आर्टिकल 110 ये क्लियर कर रहा है संविधान में कि मनी बिल क्या है। नाउ मनी बिल्स वो सारे बिल होंगे विच कंटेन ओनली, ये देखना इस आर्टिकल में भी लैंग्वेज में only is in parenthesis, is in, is in apostrophes, तो ये कॉमा लगे हुए हैं इसके ऊपर। नाउ डबल कोट्स लगे हुए हैं। Provision, only provisions dealing with all or any of the matter specified in article 110 sub clauses. क्या है सब क्लॉजेस अभी देखते हैं कि करके। क्या कहना चाह रहा हूं मैं? मैं ये कहना चाह रहा हूं कि मनी बिल्स वो बिल होंगे जो सिर्फ और सिर्फ ऐसे किसी मैटर से ताल्लुक रखते होंगे और कोई से मैटर से नहीं। ठीक है, क्या मैटर है? टैक्स लगाना, टैक्स हटाना, टैक्स कम करना, टैक्स बदलना, टैक्स को रेगुलेट करना, ये सारे मैटर मनी बिल कहलाएंगे। रेगुलेशन ऑफ बोरोइंग और ऑफ मनी और the giving of any guarantee by government, के कैसे सरकार जब पैसा उधार लेती है कहीं बाहर से, किसी और बैंक से, किसी नवरत्न से, किसी और जगह, किसी एनबीएफसी से, तो वो पैसा उधार ले रही है, अब वो सरकार के कर्जे पे लग गया है। सरकार माने स्टेट मतलब Parliament, अब उसको कहीं से तो उसको पे करना पड़ेगा बाद में आगे चल के, या सरकार कहीं गारंटी दे रही है अपने आप ही जा जाके कि तुम उधार ले लो, हम गारंटी दे रहे हैं। सरकार अबे तुम हमसे पहले बात करो, Parliament से बात करो, बाद में कुछ। Custody of the consolidated fund और the contingency fund of India, हमारा पूरा राजकोष जो कंसोलिडेटेड फंड होता है, हमारा पूरा खजाना हमारा देश का वो, और हमारा इमरजेंसी फंड, कंटिजेंसी फंड, किसी एक किसी एक रेनी डे के लिए, जिस दिन कोई आ, ऐसी प्रॉब्लम हो कि हमारे पास बस एक अलग से स्टेपनी पैसा रखा होना चाहिए, स्पेयर पैसा रखा होना चाहिए किसी भी दिन के लिए, वो अगर उस पैसे की कस्टडी, उस, उस हमारे राजकोष की कस्टडी की बात हो रही है, the payment of monies into और the withdrawal of money from any such fund, अगर ऐसे किसी फंड में पैसा जा रहा है या आ रहा है, उस पैसे से रिलेटेड अगर कोई बिल आ रहा है वो मनी बिल है। दूसरा, तीसरा, appropriation of monies out of CFI, कि कैसे इसमें से पैसा निकाल के, सीएफआई में से पैसा निकाल के कहां कहां बांटा जा रहा है, देखा जाए जरा, कौन दे रहा है, किसको दे रहा है, लाओ दिखाओ हमको। इसके बाद declaring of any expense to be expenditure charge on the CFI और the increasing of the amount of any such expenditure, कि ऐसा कोई भी खर्चा जो चार्ज होता है सीधे सीएफआई पे, या ऐसा कोई खर्चा जो खर्चा बढ़ रहा है किसी तरीके से जो सीएफआई से निकल, जो सीएफआई से निकाला जा रहा है। Receipt of money on account of CFI और पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया और द कस्टडी और issue of such money और the audit of the accounts of the union of state, के देख रहे हो आप, पैसा जहां से भी आ रहा है into the, into the, into the CFI या, या पब्लिक अकाउंट या इशू ऑफ सच मनी, जो ऐसा पैसा जब कहीं इशू हो रहा है, या audit of accounts of union और स्टेट, जहां भी इसके कोई ऐसे, ऐसा कोई विधेयक आ रहा होगा इसको छेड़ने के लिए, तो वो मनी बिल है। A bill which has any provision other than money provision is not a money bill. साफ बात है, जिस बिल में मनी, मनी प्रोविजन नहीं होंगे तो वो मनी बिल ही नहीं होगा। साफ बात है। Constitution gives power to the Lok Sabha Speaker to take a final call if any question arises whether a bill is money bill or not. Speaker साहब तय करेंगे कि ये मनी बिल है कि नहीं। ठीक है, मैंने पीछे एक फोटो लगाई थी, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, uh, मैटर के ऊपर थी वो, एक बिल आया था जिसको स्पीकर साहब ने बोला था कि ये मनी बिल है, उस पर कंट्रोवर्सी भी हुई थी कि ये कैसे मनी बिल है, सब कुछ है। ठीक है, एनीवे स्पीकर साहब के ऊपर ये, अ, पूरा जिम्मा है, दायित्व है कि वो तय करें कि क्या कोई बिल मनी बिल है कि नहीं। नाउ स्पीकर का decision is final and can not be challenge in any court of law. बस है तो है, क्या करें। Rajya Sabha has limited powers with respect to money bills, इनके पास नहीं बची पावर, राज्यसभा के पास नहीं। लोकसभा, जो लोग चुन के आए लोगों से, ये साढ़े पांच सौ लोग जो एक्चुअल ग्राउंड रियलिटी रिप्रेजेंट करते हैं, जो लोगों के प्रतिनिधित्व हैं, अ, सॉरी प्रतिनिधि हैं, उनके पास, उनके कलेक्टिव लोगों के पास, मेजोरिटी के पास जिम्मेदारी है कि वो तय करें कि मनी बिल के ऊपर चर्चा के बारे में। राज्यसभा का वहां रोल नहीं है, राज्यसभा का रोल आप ऊपर बैठे रहो, हाउस ऑफ एल्डर्स, पैसे वाली बात हो रही है, अभी हम सुनेंगे। नाउ लोकसभा है supreme power in terms of money bill, बस राज्यसभा से भी ऊपर है। अब ये समझो, a bill is not to be deemed a money bill for, by reason only that it provides for. अगर सिर्फ ऐसी बातें हो रही हैं तो उसका मतलब नहीं है कि वो मनी बिल है, ठीक है। अगर इंपोजिशन ऑफ फाइन्स या अदर कोई पेनल्टी की बात हो रही है तो मनी बिल नहीं है वो। या फिर द डिमांड और payment of fees for the licence और फीस फॉर सर्विसेज रेंडर्ड, अगर इसकी बात हो रही है तो मनी बिल नहीं है वो। तीसरा, the imposition, abolition, remission, alteration और regulation of any tax by any local body, ठीक है। अभी बात हो रही थी सेंटर वाली, पीछे वाले इस पे स्लाइड पे, बाय एनी लोकल अथॉरिटी और बॉडी फॉर लोकल पर्पसेस, यहां बात हो रही है, वो मनी बिल नहीं है, ठीक है। मनी बिल होगा देश के लिए, पूरे ऑल ओवर इंडिया वो वैलिड होगा। अब money bill can only be introduce in the Lok Sabha, क्योंकि लोकसभा के पास ये पावर है, लोकसभा के पास हमारे देश का सीएफआई का पूरा चाबी है, खजाने की चाबी है। एंड ये रक-, ये ता-, ये, अ, मनी बिल ओरिजिनेट ही तब होगा on the recommendation of the president, राष्ट्रपति जी के पहले से रिकमेंडेशन हो कि हाँ मैं चाह रहा हूं कि ये बिल आए। Every such bill is considered to be a government bill and can be introduced only by a minister. अगर मनी बिल फेल होता है देन ग्रेव कॉन्सिक्वेंसेस बहुत होंगे। नाउ राज्यसभा यहां पे इनके पास रेस्ट्रिक्टेड पावर्स है with regard to money bill, that is it can not reject और अमेंड अ मनी बिल, नहीं हो सकता उनसे, उनसे है ही नहीं, उनसे कोई लेना देना इसमें। उनके पास आएगा बिल, पास, डन, ओके, बस वो यही करेंगे। It can only make the recommendations, बस रिकमेंडेशन दे देंगे, हम चाह रहे थे ऐसा कर लेते तो देख लेते, बस इतना बोल सकते हैं, उससे ऊपर नहीं बोल सकते। Must return the bill to the Lok Sabha within 14 days. अगर वो उन्हें कुछ वो चाहते हैं कि हम उनकी कोई रिकमेंडेशन सुने हम लोकसभा, तो उन्हें 14 दिन के भीतर इस मनी बिल के ऊपर अपना रिकमेंडेशन हमको देनी है। अगर रिकमेंडेशन नहीं दी, हम मान लेंगे वो ठीक है, डन, पास। तो ये रिकमेंडेशन ये बाइंडिंग भी नहीं है लोकसभा के ऊपर, not binding whether with और विदाउट रिकमेंडेशन, वो लोकसभा को वापस भेज देंगे अपना। हम if the Rajya Sabha does not return the bill to the Lok Sabha within 14 days, the bill is deemed to have been passed. मान लिया जाएगा कि राज्यसभा ने पास कर दिया है। 14 दिन के भीतर उन्होंने कोई बिल नहीं भेजा है हमको वापस रिकमेंडेशन के साथ या रिकमेंडेशन के बिना, हम मान लेंगे कि वो बिल पास है by both the houses in the form of originally passed by the Lok Sabha. जैसा लोकसभा ने पास किया था वैसा का वैसा ही। एंड राष्ट्रपति के पास चले जाएगा, he may either give his assent to the bill और withhold his assent to the bill, but cannot return the bill for reconsideration for the president, uh, for the house. अब ये क्या कहना चाह रहे हैं कि जो मनी बिल जो राष्ट्रपति जी की रिकमेंडेशन की वजह से उत्पन्न हुआ है हाउस में, वो लोकसभा में, वो बिल दोनों हाउस से पारित होने के बाद राज्यसभा से तो कोई मतलब ही नहीं रहा। राज्यसभा बस रिकमेंडेशन दे दे, सुन लेंगे तो सुन लेंगे, नहीं सुनेंगे तो नहीं सुनेंगे, ठीक है। और नहीं दी रिकमेंडेशन, हम मान लेंगे वो पास है ऑलरेडी दोनों हाउस से, जैसा लोकसभा ने पास किया वैसा का वैसा ही फॉर्म में। अब ये गया राष्ट्रपति जी के पास, तो राष्ट्रपति जी ने जिस बिल का रिकमेंडेशन दिया था ये उस बिल पे हाँ भी दे सकते हैं, अपनी असेंट विदहोल्ड कर लेंगे <laughs> जिस बिल को उन्होंने बोला कि हाँ ये पास करो इसको, जैसा मैं चाह रहा हूं वैसा का वैसा ही, ठीक है। और पर वो बिल को वापस नहीं भेजेंगे हाउसेस को। क्या है मतलब, कैसा, कैसी स्टेटमेंट है ये, क्यों है हमारे संविधान में, इसको सही कर लो। खैर ठीक है, अब यहां पे हमारे पास फर्क दिख रहा है दोनों ऑर्डिनरी बिल और मनी बिल्स के बीच में, ये एक बार देख लेते हैं। टेबल इंपॉर्टेंट है, ऐसी की ऐसी एग्जाम में आ सकती है, आपको खटाक लाइन बना के दोनों तरफ लिखनी पड़ेगी। अब it can be introduced either in the Lok Sabha और the Rajya Sabha. Money bill only in the Lok Sabha and not in the Rajya Sabha. It can be introduced only by a minister. ये it can be introduced by minister और a private member. It can be introduced without the recommendation of the president. It has to be introduced only with the recommendation of the president. बोलना ही पड़ेगा राष्ट्रपति जी को ही कहना पड़ेगा। Now it can be amended और rejected by the Rajya Sabha, नहीं हो सकता। It can not be amended और rejected by the Rajya Sabha. Rajya Sabha should return the bill within 14 days with और without recommendations which may be accepted और rejected by the Lok Sabha. सुने तो सुने, नहीं तो नहीं सुने। It can be detained by the Rajya Sabha for a maximum period of 14 days only. बस हो गया। यहां पे for a maximum of 6 months only, for 6 month, 6 महीने के ऊपर गए तो डेडलॉक। अब it does not require the certification of speaker when transmitted to the Rajya Sabha if it has original, if it has originated in the Lok Sabha. यहां पे जब वो लोकसभा से राज्यसभा जाएगा, it requires certification of speaker when transmitted to the Rajya Sabha. ठीक है।
It is sent for the president assent even if it is approved by only Lok Sabha. ठीक बात है, राज्यसभा से तो हम मान ही नहीं रहे उनकी, आ, उनकी दुश्मनी यहाँ पे नहीं है, उनकी दुश्मनी कोई हमसे, मनी बिल पे नहीं हो सकती है। There is no chance of any disagreement between the two houses and hence there is no provision of joint sitting of both the houses in this regard. Money bill के समय पे कोई मानना नहीं किसी की, बोल दिया तो बोल दिया लोकसभा ने कि पैसा अप्रोप्रिएट करना है या पैसा सीएफआई से निकाल के इस, इस पॉलिसी में, नीति में लगाना है या नया टैक्स लगाना है, जो भी है। खैर मनी बिल है, लोकसभा ने पास किया, बस वो है तो है। अब it is sent for the president's assent only after being approved by both the houses. बस अगर डेडलॉक है तो जॉइंट सिटिंग में बैठना पड़ेगा and which can be summoned by the president to resolve the deadlock. बस इट्स डिफीट, और इस, अगर ऑर्डिनरी बिल की डिफीट हुई तो it may lead to the resignation, may may may, बस if it is, if it is introduced by a minister. सही बात है, मे के साथ। यहां पे अगर मनी बिल डिफीट हो गया, जो आपको इतनी बड़ी चौड़ में आपने पास करवाने के लिए भेजा था, इफ अगर ये डिफीट हो गया, this leads to the resignation of the government. Government is over, done, forgiven, अब हो गया, forgotten. It can be approved और rejected but can not be return for reconsideration by the president. नहीं हो सकता है। यहां पे it can be approved और रिजेक्टेड और return for the reconsideration by the president. यहां ये कर सकते हैं, वहां वो नहीं कर सकते थे कुछ भी। फिर finance bill, finance bill money bill से थोड़ा सा अलग होते हैं। चक्कर ऐसे समझ लो, सारे मनी बिल फाइनेंस बिल होते हैं, ठीक बात, पर सारे फाइनेंस बिल क्या मनी बिल हैं? नहीं है, नहीं है, एक्चुअली नहीं है। मनी बिल खाली आर्टिकल 110 में आते हैं। फाइनेंस बिल्स पार्ट, पार्ट 1 आते हैं आर्टिकल वन सेवन, वन वन सेवन क्लॉज 1 और 117 क्लॉज 3, दो जगह आते हैं। हमने ऐसे इसको, हमने ऐसे इसको रख के देख दिया है। तो money bills are simply a species of financial bills, वो एक तरीके के फाइनेंशियल बिल्स हैं, पर मनी बिल एक सेपरेट अपने आप में पूरी एंटिटी है। Bills that deal with fiscal matters, that is revenue और एक्सपेंडिचर, जहां इसकी बात होगी, कमाई की, खर्चे की बात होगी, तो वहां हम कहेंगे कि ये एक, ये एक फाइनेंशियल बिल है। और संविधान यूज करता है word financial bill in a technical sense, कि देख लो अब आप कितना बहुत टेक्निकल डिटेल है ये। So financial bills are of three kinds, कैसे कैसे? मनी बिल है, financial bill 1, financial bill 2, 110, 117 clause 1, 117 clause 3, बस ये है। अब फाइनेंस बिल के बारे में जो पहला, जो कैटेगरी है वो ये कहती है, a finance bill clause, sorry, category 1 is a bill that contains not only any or all the matters mentioned in Article 110, but also Other matters of general legislation, ठीक है, जिसमें और भी कानून आते हैं। कायदे से आधार एक्ट जो है वो फाइनेंशियल बिल होना चाहिए था, पर ठीक है, वो स्पीकर साहब ने बोला कि ये मनी बिल है तो मनी बिल है। अब for instance a bill that contains a borrowing clause, कि ठीक है उसमें उधारी का एक क्लॉज है, but does not exclusively deal with the borrowing, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो प्रॉपर मनी बिल ही हो गया, नहीं, वो, वो फाइनेंस बिल है, उसमें एक क्लॉज है जो खाली बोरोइंग से रिलेटेड है। अब in two respects financial bill 1 is similar to a money bill. कैसे कैसे? Both of them can be introduced only in the Lok Sabha and not in the Rajya Sabha, ठीक है। Both of them can be introduced only on the recommendation of the president. ये दो चीज सेम दिख रही है हमको, फाइनेंस बिल पार्ट 1 और मनी बिल। अब बाकी सारे मैटर्स, बाकी सारे रिस्पेक्ट में finance bill clause 1 is governed by the same legislative procedure applicable to an ordinary bill. बस ये है, दो जगह हमको दिख रहा है कि हाँ मनी बिल जैसा दिखने लग गया ये बिल, पर वो मनी बिल पूरा नहीं है। अब बाकी सारे मैटर्स में वो कुल मिला के एक ऑर्डिनरी बिल की तरह काम करेगा। Now in case of a disagreement between the two houses, president can summon a joint sitting. आएगी जॉइंट सिटिंग, यहां बैठेगी, मनी बिल में नहीं बैठ सकती ना, यहां तो बैठेगी बैठेगी। यहां पे हम देख रहे हैं when the bill is presented to the president, he can either give his assent to the bill, withhold या return the bill for reconsideration of the house. So normal ordinary bill की तरह देना ही देना पड़ेगा। अब finance bill clause two, sorry category 2, मैं क्लॉज आ जाएगा बार बार। So contains provisions involving expenditure from the CFI, के जहां पर एक्सपेंडिचर हो रही है सीएफआई की बात। अब आपको दूर से देखने में लगेगा कि finance bill clause two, sorry category 2 भी भी मनी बिल जैसे ही है, क्योंकि सीएफआई की बात हो रही है, खजाने की बात हो रही है, राजकोष की बात हो रही है, but does not include any of the matters mentioned in article 110। के लग तो रहा है कि सीएफआई की बात हो रही है, मतलब मनी बिल होना चाहिए, पर मनी बिल वही बिल होगा जो शुरू के 5-6, अ, उसमें सब क्लॉजेस में लिखा हुआ है। अगर वो सारे एस्पेक्ट टच हो रहे होंगे, सिर्फ वही सारे एस्पेक्ट टच हो रहे होंगे, तब वो मनी बिल कहलाएगा। किसी और केस में वो मनी बिल नहीं कहलाएगा। अगर उसमें और भी कुछ छेड़खानी है उस बिल में, और भी अगर इस सीएफआई से एक्सपेंडिचर या खर्चे की बात हो रही है, पर उसमें कोई और एंगल भी है, लॉ का एंगल भी है, मेडिसिन का एंगल भी है, जो भी है, हेल्थ का एंगल भी है, दैट मींस वो मनी बिल नहीं रहा, वो एक फाइनेंस बिल बन गया। Now this will be treated as an ordinary bill and in all respects, and in all respects only special feature of this bill is कि it can not be passed by either house of the parliament unless the president has recommended to that house the consideration for the bill. ठीक है, it can not be passed by either house of the parliament unless the president has recommended to that house the consideration of the bill. के राष्ट्रपति जी ने दोबारा उस हाउस को बोल दिया स्पेशली कि तुम्हें ये बिल पे चर्चा करनी है, ध्यान से करना। The recommendation of the president is not required at the introduction stage but is required at the consideration stage. यहां इनकी जरूरत पड़ेगी, शुरुआत में नहीं, कंसिडरेशन के समय पे।
जॉइंट सिटिंग, जॉइंट सिटिंग बहुत कम बार हुई है और बहुत मुश्किल से होती है, बहुत मुश्किल हालातों में ही होती है। तो जॉइंट सिटिंग क्या है? Is an extraordinary machinery provided by the constitution. ये क्यों है? To, to resolve a deadlock between the two houses over the passage of a bill. के बिल अटक चुका है, लड़ाई हो गई है, दोनों हाउस ठने बैठे हैं आपस में, बात नहीं कर रहे एक दूसरे से, तो बात करने का तरीका क्या है? दोनों को साथ बैठाओ तब बात करेंगे। राष्ट्रपति can summon both the houses to meet in a joint sitting. आओ बैठो दोनों के दोनों, क्यों नहीं बात कर रहे हो, क्या है? अब जब डेडलॉक कंडीशन क्या है कि bill is is rejected by, by other house, एक हाउस ने पारित कर दिया, दूसरे ने फेल कर दिया। दूसरा, if the houses have finally disagreed as to the amendments to be made in the bill, एक हाउस कह रहा है कि नहीं नहीं तू अमेंडमेंट इसमें ये वाले करने हैं, दूसरा हाउस कह रहा है मैं नहीं करूंगा अमेंडमेंट। अरे यार कर लो जो कह रहा है अमेंडमेंट, नहीं नहीं करने, नहीं करने, हो गया, डेडलॉक हो गया। If more than 6 months have, have elapsed from the date of the receipt of bill in the second house of the bill by the other house without the bill being passed by it, कि साहब 6 महीने हो गए बिल लिए बैठे हैं, हमने पास करके दे दिया है, वहां जाके रखे बैठे हैं वो लोग। अब कहां कहां एप्लीकेबल होता है ये? The provision of joint sitting is applicable to ordinary bills और financial bills only, only and not to money bills और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल्स। नहीं हो सकता है, वहां लोकसभा की पावर है, लोकसभा की औकात है, वहां पे हैसियत है, क्योंकि वो जनता की मैंडेट है, वो जनता की आवाज है। Now in the case of money bill the Lok Sabha has overriding powers while constitutional amendment bill must be passed by each house separately. ये तो पास होने पड़ेंगे। यहां जॉइंट सिटिंग का कोई मकसद नहीं है, यहां कोई चीज नहीं है। जब संविधान संशोधन अधिनियम की बात होगी, that means both the houses have to pass the bill separately. और constitutional amendment bill meaning 368, article 368, बहुत बड़ी मेजोरिटी चाहिए उसमें पास करने के लिए। यहां पे स्पीकर का रोल अहम हो जाता है। The speaker of Lok Sabha presides over the joint sitting of the two houses and the deputy speaker in his absence. अगर स्पीकर साहब नहीं है तो डेप्यूटी स्पीकर, अगर ये दोनों ही एब्सेंट हैं then the, then the deputy chairman of the Rajya Sabha presides, कि ठीक है साहब फिर तो इनको आना पड़ेगा। अब कोरम, कोरम की बात कर लो। Quorum, the quorum to constitute a joint sitting is 1/10 of the total of, uh, of the total number of members of the two houses. वही 550 ये थे, 250 वो थे, दोनों को ऐड कर लो, दोनों का 1/10 कर लो, कम से कम इतने लोग आ जाएं। ये टोटल अगर कोरम है इतना भी तो हम मान लेंगे कि हाँ कोरम इज इन प्रेजेंट है, और कोरम प्रेजेंट है meaning house can be in session, फिर मीटिंग हो सकती है, सिटिंग हो सकती है। अब संविधान has specified that at a joint sitting new amendments to the bill can not be proposed, नहीं हो सकते। फिर अमेंडमेंट प्रपोज नहीं हो सकते हैं सिवाय दो केस में। क्या दो केस हैं वो? कि वही अमेंडमेंट जिनकी वजह से ये फाइनल डिसएग्रीमेंट हुआ है, या ऐसे amendment that might have become the necessary due to delay in the passage of the bill. ठीक है, वो अमेंडमेंट जिनकी वजह से बिल में लफड़ा हुआ है, जो एक हाउस कह रहा है कि नहीं अमेंडमेंट कर दो, दूसरा हाउस कह रहा है नहीं करूंगा, या वो अमेंडमेंट जिनके होने से ये बिल में डिले नहीं होता, तीसरी कोई चीज, ठीक है, तीसरी कोई चीज नहीं होगी। कब कब हुए हैं जॉइंट सिटिंग हमारे यहाँ? जॉइंट सिटिंग हमारे यहाँ हुई है कुल मिला के तीन बार। डाउरी प्रोहिबिशन बिल के ऊपर 1960 में, banking service commission repeal bill आया था 1977 में, प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म बिल 2002 पोटा, तो इस एक्ट, इस एक्ट के लिए हमारे, अ, तीन बार हमारे लोकसभा राज्यसभा एक साथ बैठी है। Now comes to the budget. Budget means the statement of estimated receipts and expenditures of the government of India in a financial year. क्या मतलब हुआ कि ये बजट होता है जो फरवरी में जो आता है, जब आप और आपके फादर, जब आप लोग सब बैठ के देखते हो कि क्या टैक्स कम हुआ, किस चीज़ पे टैक्स बढ़ा, कहाँ सरकार पैसा खर्च करेगी, कहाँ से पैसा कमाएगी, तो वो सारा जो कच्चा चिट्ठा होता है सरकार का, वो सारा जो बुक होती है, वो स्टेटमेंट होती है प्रॉपर, वो सरकार ये डिफाइन करती है कि हम इस साल कहाँ कहाँ से पैसा कमाएँगे और कहाँ कहाँ पैसा लगाएँगे। ठीक है, अब ये एक अप्रैल को शुरू होता है, ends on thirty first March of the following year. क्या चीज? फाइनेंशियल ईयर जो शुरू होता है। बजट जो वर्ड है ये संविधान में तो मेंशन नहीं है, संविधान में नहीं है मेंशन। आर्टिकल 112 क्या कहता है? कॉरेस्पॉन्डिंग टर्म जो यूज्ड है वो है एनुअल फाइनेंशियल एनुअल फाइनेंस, वाओ ये कैसे हो रहा है, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है, कि संविधान बजट बजट वाला वर्ड यूज नहीं करता, वो बोलते हैं कि ये है एक एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, बस इतनी सी बात कर लो। अब फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपकी कैसी होगी? जैसी आपकी बैंक स्टेटमेंट होती है, अकाउंट की स्टेटमेंट होती है, तो ऐसे ही देश की अकाउंट की स्टेटमेंट। अब यहाँ पे क्या क्या लिखा होता है, इस, इसमें, इसमें होता है एस्टिमेट्स, अंदाजा लगाया गया होता है of revenue and of capital receipts, कहां कहां से पैसा आने वाला है, ways and means to raise the revenue, कि कैसे कैसे पैसा हम बढ़ाने वाले हैं और कमाई, एस्टिमेट्स ऑफ एक्सपेंडिचर, कि कहां कहां हमारा खर्चा होने वाला है, details of the actual receipts and expenditure of the closing financial year, कि हमने जो अभी ये जो ईयर खत्म हुआ है पिछला, इस ईयर में हमने कहां कहां पैसा खर्च किया, कहां कहां से कमाया, वो सारा चीजें। रीजंस फॉर एनी डेफिसिट और सरप्लस इन दैट ईयर, कि कहां से पैसा ज्यादा आ गया या कहां हमारा पैसा ज्यादा लग गया जो हमारा एक बार इस बार का लॉस ज्यादा दिख रहा है। Economic and financial policy of the coming year, क्या आने वाले समय में हम हमारी नीति कैसी होगी, फाइनेंशियल कैसी होगी। यह है बजट की रूपरेखा। 45 लाख करोड़ का बजट, ठीक है। अब इस बजट का साइज देख के अंदाजा हो रहा है कि देश का जो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है कितना बड़ा होता होगा, बहुत बड़ा होता है। इसमें ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू हमारा आया है 33 लाख करोड़, इसमें से हमने कस्टम से इतना आया, जीएसटी से इतना आया, एक्साइज ड्यूटी से इतना आया, टैक्स ऑन इनकम से इतना आया, ये सारा लिखा हुआ है। डेट रिसीप्ट्स हमारी, हमारी उधारी, कैपिटल रिसीट्स हमारी, हमारी जितनी हमारी पैसे की कमाई है, ये है वो है, ठीक है। Small savings and state provident fund, ये सारी आप देख लेना बाद में, ये बहुत अच्छी, ये, ये, ये बहुत अच्छी PDF है, आपके लिए बहुत काम आएगी। सो, आगे चलो, रेलवे बजट, आपको याद होगा कुछ समय पहले तक ना रेलवे बजट होता था, पर 2017 से वो बजट को मर्ज कर दिया गया है यूनियन बजट के साथ ही। तो 1924 में एक्वर्थ कमेटी की रिपोर्ट आई थी, जब इंडिया आजाद नहीं था, उस समय ही बोला गया था 1921 में कि आप एक काम कीजिए, यूनियन बजट में से रेलवे बजट को अलग कर दीजिए। उस समय याद है यूनियन बजट हमारा पेश कहाँ होता था? हमारा जो देश के लिए जो बजट पेश होता था वो इंडिया में नहीं होता था, वो कहीं और होता था। सो, वहां पे बोला गया कि रेलवे का बजट अलग से कर दो। क्यों? क्योंकि to introduce flexibility in railway finance, कि रेलवे फाइनेंस जितना भी है रेलवे का उसमें थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी आ जाए, थोड़ा लचीला हो सके। To facilitate a business approach to the railway policy, कि रेलवे अपनी कमाई खुद करना शुरू करे। Now to secure stability of the general revenues by providing an assured annual contribution from railway revenues, के रेलवे भी अब रेवेन्यू देना शुरू करेगा। चौथा, to enable the railways to keep their profits for their own development, कि रेलवे अपने आप पैसा कमाई करे, अपने आप अपना पैसा खर्च करे, अपना खुद ही विकास खुद ही कर ले। सो 2017 में ये चीज को खत्म कर दिया गया। हमने बोल दिया कि नहीं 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 नहीं, railway budget will be merge with the general budget from 2017। अब एक ही आता है यूनियन बजट, ठीक है, बस। अब will end the British era practice that started in 1924, ये तब का था। नाउ इसके बाद चलो आगे, फिर ये बजट के पार्ट्स हैं, पोर्शंस हैं। बजट का एक होता है रेवेन्यू बजट होता है, एक होता है कैपिटल बजट। कैपिटल बजट में आता है capital receipts, capital expenditure. Capital माने हमारा कैपिटल, हमारा जितना हमारा जो पूंजी है वो चीज। रेवेन्यू बजट जहां से हमारी कमाई का हम, हमारे सोर्सेज हैं, रेवेन्यू के रिसीप्ट्स, रेवेन्यू का एक्सपेंडिचर। अब रेवेन्यू के रिसीप्ट्स में टैक्स रेवेन्यू और नॉन टैक्स रेवेन्यू, ठीक है। ये बजट का एक खाका है, इसको भैया याद कर लेना, ये इसी तरीके से बना देना चार्ट, आराम से समझ में आ जाएगा। पॉलिटी, पॉलिटी ऐसा टफ लगे, ऐसा टफ लगता है लोगों को, है नहीं। नाउ जो चार्ज एक्सपेंडिचर की बात हो रही है, कुछ ऐसे चार्ज एक्सपेंडिचर होते हैं आ, जो सीएफआई पे चार्ज होते हैं। तो चार्ज एक्सपेंडिचर बजट में दो तरीके से होता है, एक होता है expenditure charge upon the CFI, एक होता है expenditure made from the CFI. तो चार्ज माने जो सीएफआई, मतलब आप जैसे आपके फादर हैं, तो आपके फादर को आपने बोला कि मुझे अगले महीने पिकनिक पे जाना है तो मुझे चाहिए हजार रुपए। पापा बोलेंगे क्यों चाहिए, कहाँ जा रहे हो, कितने लोग जा रहे हैं, कौन कौन जा रहा है, किसके साथ जा रहे हो, क्या स्कूल के टीचर भी जा रहे हैं, कॉलेज के टीचर भी जा रहे हैं, ठीक है। तो यानी expenditure is charge upon the expenditure is made from the CFI. अब इसके ऊपर फिर Parliament में बहस होगी, इसके ऊपर फिर पापा मम्मी आपस में, भाई बहन सब बैठ के आपस में चर्चा करेंगे कि क्या ये सही है इसका जाना पिकनिक का इस समय, या जरूरी है इस समय, नहीं है। और कुछ एक्सपेंडिचर ऐसे होते हैं जो चार्ज होते हैं अपॉन the CFI वो आप वोट नहीं कर सकते। जैसे राशन है, ग्रोसरी है, तो खाना आएगा ही आएगा घर में, चाहे उस पर चर्चा हो चाहे ना हो, खाना तो खाओगे ही खाओगे। आलू टमाटर की सब्जी हर घर में बनती है, चाहे अंबानी का घर हो, चाहे मेरा घर हो, चाहे आपका घर हो। तो ये अब हमारे एक्सपेंडिचर, ये वाला हमारा चार्ज होता है सीएफआई पे, इस पे वोटिंग नहीं होती है बाय Parliament, बट ये डिस्कशन हो सकता है, इस पे कर लो डिस्कशन, डिस्कशन करके भी क्या हो जाएगा, हाँ ही बोलनी है आपको। तो the list of charge expenditure is as follows. क्या क्या? Emoluments and allowances of the president, देने ही देने खर्चे, ये तो जाएंगे ही जाएंगे। Salaries and allowance, salaries and allowance of chairman and deputy chairman of the Rajya Sabha and speaker and deputy speaker of the Lok Sabha, ये भी जाएंगे। Salaries, allowance, pension of the जजेस ऑफ the supreme court, अभी आगे और भी हैं इसके नीचे। Expenditure made from the CFI जो होंगे, they need to be voted upon, they need to be voted by the parliament, इनके ऊपर चर्चा होगी। पिकनिक है ये आपकी, ये हो गई आपकी पिकनिक, और ये हो गई आपकी आलू टमाटर की सब्जी इधर वाली, ठीक है, ये हो गया हमारा ग्रोसरीज। तो ये तो खर्चा होना ही होना है, ठीक है साहब, होगा तो होगा, देखी जाएगी। अब जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, जजेस of high court, pension and salary of CAG, salaries, allowance, pension chairman of, uh, of the chairman and members of UPSC, ठीक बात है। Administrative expenses of Supreme Court, office of CAG and UPSC, सारे जितने ये खर्चे हैं, जो, जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं, इन सब के खर्चे जितने होंगे सीएफआई बस, including the salary, allowance, pension of the person serving in these offices, होंगे ही होंगे उनके भी खर्चे। The debt charges for which the government of India is liable, के जिनके लिए सरकार जिम्मेदार है, जो जो उन्होंने उधार लेके कर लिए हैं इधर उधर से काम। Any sum required to satisfy any judgment, decree or award of any court or arbit or arbitral tribunal, के जब कोई कोर्ट कोई फैसला देती है और कहती है कि इस फैसले को मनवाने की जिम्मेदारी Parliament की है, एग्जीक्यूटिव की है, तो उसके लिए जो खर्चा आएगा सीएफआई से आएगा। Any other expenditure declared by parliament to be so charged, parliament अगर और कोई डिस्कशन कह दे कि हाँ साहब ये भी डिस्कशन, ये भी जो एक्सपेंडिचर है ये भी जाना चाहिए सीएफआई से ही। चलो बजट में वापस, तो बजट प्रेजेंट हुआ, जनरल डिस्कशन हुआ यूनियन बजट का in both Lok Sabha and Rajya Sabha. फिर इसके बाद हाउस की कुछ दिन छुट्टी हो गई, house adjourns for a few weeks, standing committees scrutinise individual ministries demand for grants. तेईस चौबीस कमेटियां होती है जो इस पर फिर, इस पर फिर लगती हैं बैठ के, अच्छे से काम करती हैं। ये पूरी कमेटियां सारी बैठ के इस पे जितने दिन हाउस की छुट्टी रहती है इन तीन चार हफ्ते की, उस बीच में ये सारी कमेटी उसको, उसको पढ़ती है बजट को पूरे पूरे, और इंडिविजुअल मिनिस्ट्री ने जहां जहां डिमांड कर रखी है पैसे की उसके ऊपर चर्चा होती, उसके ऊपर स्क्रूटनी होती है। फिर इसके बाद डिटेल डिस्कशन होता है and voting on certain ministry की demand for grant in Lok Sabha, ये होगी होगी। इसके बाद demand for grants of remaining ministries are voted upon together, इनको एक साथ कर दिया जाता है। Then appropriation and finance bills are passed, हो जाता है, पास हो गया हमारा बिल, ऐसे हमारा पास हुआ।
बिल पेश हो रहा है, ठीक है, बजट पेश हो रहा है। अब 2017 से तो हम देख रहे हैं budget is presented in the parliament on the first week, on the first working day of February, that is first Feb. पहले होता था 5 फरवरी या फरवरी का पहला संडे कह लो, कुछ भी कह लो उसको। अब होता है फर्स्ट फेब और शाम को होता था, अब होने लग गया सुबह, सुबह होना है, टाइम पे होना है, ठीक है। तो जनरल बजट जो होगा it is presented in the Lok Sabha by the finance minister and he makes a speech introducing the budget, after which it goes to the Rajya Sabha. कि इस दिन ये खाली स्पीच देते हैं and can only discuss it. ये जो राज्यसभा है and has no power to vote on the demands for grant, नहीं होगा इनसे, इनसे ना हो पाएगा। अब no discussion on the budget takes place on the day it is presented to the parliament. जिस दिन इसका प्रेजेंटेशन होगा बजट का, उस दिन डिस्कशन नहीं हो सकता है। Now budget can also be presented to the house in two और more parts and when such presentation takes place each part is separately dealt with कि ये, कि ये, कि ये पूरा पूरा बजट है, ठीक है। हो सकता है बजट एक दिन में पेश ना हो पाए, एक पार्ट में पेश ना हो पाए, लंबा बजट है, देश का बजट है, 45 लाख करोड़ के बारे में बात हो रही है, तो अब उस पर चर्चा, अ, लंबी भी जाएगी, क्या करें। अब इस बजट में कितनी चीजें होती हैं देखो, बजट का स्पीच, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो प्रॉपर जो स्टेटमेंट ही है वही, demand for grants, appropriation bill, finance bill, statements statements mandated under the FRBM act, full form पता है ना इसकी, तो फुल फॉर्म नहीं बतानी पड़ेगी। सो एफआरबीएम एक्ट के तहत मैक्रो इकोनॉमिक, भाई इसका फ्रेमवर्क स्टेटमेंट होती है, फिस्कल पॉलिसी स्ट्रेटेजी स्टेटमेंट होती है, medium term fiscal policy statement होती है, ठीक है। स्टेटमेंट्स जो एफआरबीएम के तहत इन्हें देनी पड़ती है सरकार को। एक्सपेंडिचर बजट कहां कहां होगा, कहां कहां से आएगा, एक्सपेंडिचर प्रोफाइल कैसी होगी, memorandum explaining the provisions in the finance bill, ये देनी पड़ेगी इनको पूरी अलग से, budget at a glance and outcome budget, ये सब चीजें हमारे बजट का हिस्सा बनती हैं। अब पहले आता था इकोनॉमिक सर्वे भी आता था, अगर आपको याद होगा तो इकोनॉमिक सर्वे Parliament के सा-, Parliament में आता था अलॉन्ग विद द बजट। अभी ये कुछ दिन या कुछ हफ्ते पहले आ जाता है बजट से पहले, और इसमें ये पूरा बता देते हैं कि हमारे देश की नेशनल इकोनॉमी का स्टेटस कैसा है, क्या होने वाली है आगे, कैसी जाएगी। और इकोनॉमिक सर्वे आपको पता है ना कौन सी, कौन सा डिपार्टमेंट निकालता है, prepared by the finance ministry, ठीक है। सो ये यहां हो जाएगा। अब चलो जनरल डिस्कशन पे कि बजट आया है। अब begins a few days after its presentation, budget को पेश कर दिया गया है, बजट के ऊपर डिस्कशन शुरू हो चुका है। Takes place in both the houses of the parliament and last usually for 3 to 4 days. मोटी मोटे मुद्दों पे बात। Lok Sabha can discuss the budget as a whole और on any question of principle involved therein, but no cut motion, no cut motion can be moved, nor can the budget be submitted to the vote of the house. अभी नहीं होगा। कट मोशन लगाया जाता है कि हमने कट कर दिया है, हमने आपके ऊपर, अ, टोकन कट कर दिया है, इकोनॉमी कट कर दिया है, अभी आगे आएगा ये क्या है। तो ये इस समय नहीं होगा, जो भी कट मोशन है बाद में आएगा, अभी इस समय खाली बस आप मोटे-मोटे मुद्दों पर चर्चा कर सकते हो। फाइनेंस मिनिस्टर यहां पे क्या करते हैं, has a general right of reply at the end of the discussion, कि जब ये पूरा डिस्कशन हो जाता है इसके बाद फाइनेंस मिनिस्टर को एक बार रिप्लाई देना पड़ता है सब चीजों का। अब चलो स्क्रूटनी की तरफ। अब हो रही है डिपार्टमेंटल कमिटीज के द्वारा स्क्रूटनी प्रॉपर। इसके बाद जनरल डिस्कशन के बाद बजट जब ओवर हो जाता है, houses are adjourned for about 3 to 4 weeks. ऐसे में इस गैप में ऐसी 24 डिपार्टमेंटल कमेटियां होती हैं जो Parliament की कमेटियां ये पूरी पढ़ती हैं कि ये कहां कहां पैसा मांग रहे हैं, किस किस काम के लिए पैसा मांग रहे हैं। They examine and discuss in detail the demands for grants, के सरकार जो ग्रांट की डिमांड कर रही है Parliament से कि हमें पैसा दे दो, हमें ये काम करवाना है, वो काम लाना है, वो वहां से इक्विपमेंट आएगा, ये आएगा, ठीक है, जो भी चीज है, demand for grant of the concerned ministers and prepare reports on them. करेंगे भाई, क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि अब सरकार ने अगर पैसा मांगा है तो Parliament काम है पहले तो पैसे को पढ़े, जो पैसा देगा उसका हक बनता है ये बताने का ये पैसा कहाँ खर्च होना चाहिए, तो वो पूरा फिर खोल के पढ़ाई करते हैं उसकी। फिर ये reports are submitted to both the houses of parliament for consideration, फिर ये चली जाएंगी इनके पास। नाउ ये याद रखना, the standing committee system establish in 1993 ये हुआ था और 2004 में इसको और बढ़ा दिया गया, makes parliamentary financial control over ministries much more detailed, close, in depth and comprehensive. बना दिया गया है, जरूरी है क्योंकि सरकार कुछ भी डिमांड मांग ले क्या दे देंगे सब? नहीं, पर उस पर कमेटी पहले रिपोर्ट देगी अपनी कि क्या ये मिनिस्ट्री की डिमांड जायज है या ये मिनिस्ट्री पर डिमांड यूं ही कर रही है अपना प्रचार करने के लिए, तो नहीं, उस पर नहीं, फिर ऐसे नहीं होगा। फिर वोटिंग होगी on the demands for grants. ये जो डिमांड्स हैं आर प्रेजेंटेड मिनिस्ट्री वाइज, कि साहब मिनिस्ट्री ऑफ कोल को इतना चाहिए, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज को इतना चाहिए, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल को इतना चाहिए, इस मिनिस्ट्री को इतना चाहिए। And a demand becomes a grant after it has been duly voted. कि जो डिमांड है, जो आस्क है, जो मांग है, वो ग्रांट तब बनती है जब वो पास हो जाए, ठीक है। तो voting of demands for grants is the exclusive privilege of Lok Sabha और राज्यसभा का यहां game over. That is Rajya Sabha has no power of voting over the demands, ठीक है। Voting is confined to the votable part of the budget. That is, the expenditure charged on the Lok Sabha, on the CFI is not submitted to the vote. It can only be discussed. Expenditure made, expenditure charged. समझ में आ गई बात? एक्सपेंडिचर मेड आपकी पिकनिक है जो आप अलग से मांग रहे हो, डिमांड फॉर ग्रांट, और एक्सपेंडिचर चार्ज जो है, जो पहले से ही खर्चा होना ही होना है, ग्रोसरी हमारी, ठीक है। नाउ जो मेंबर्स होते हैं, they can also move motions to reduce any demand. जब कोई मिनिस्ट्री ने डिमांड मांगी हुई है कि मुझे चाहिए 1 लाख करोड़, अब कोई मेंबर कहेगा एक लाख करोड़ मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल को, अच्छा देखते हैं चलो क्या चाहिए इनको। तो फिर वो, फिर वो मेंबर बोलेंगे, एमपी बोलेंगे कि नहीं नहीं नहीं, हम चाहते हैं इसमें इस डिमांड को कम किया जाए, आप डिमांड ज्यादा कर रहे हो, इतनी डिमांड, इतना एक लाख करोड़ मत मांगो, आप मांगो पैंतालीस हजार करोड़। अच्छा ठीक है, तो जब ऐसी बात बोली गई तो इसको हमने बोल दिया कि यह है कट मोशन, कट लगा दिया गया आपके डिमांड पे। सो, एक होता है policy cut, policy cut motion बड़ी बेइज्जती की बात है। तो it represents a disapproval of the of the policy underlying the demand, के हाउस ने मना ही कर दिया, ये इतना पैसे क्यों मांग रहे हो, एकदम खत्म कर दिया। It states that the amount of the demand be reduced to rupees one, एक रुपए की डिमांड, बस तुम जो बोल रहे हो एक रुपए लो बस खाली, बस that's it. And the members can also advocate an alternative policy. हो सकता है मेंबर्स ही बता ही दे कि काम करो तुम्हारी पॉलिसी ही बेकार है, रहने दो, उससे बढ़िया तो मैं बता रहा हूं, हम, हम बता के दे रहे हैं तुमको, ये ले लो। एक होता है इकोनॉमी कट, इकोनॉमी कट में थोड़ी हौले हौले, मतलब हिसाब से काम करो, एक लाख की जगह पैंतालीस हजार करोड़ ले लो, ये वो चीज है। Represent the economy that can be affected in the proposed expenditure, यानी amount of the demand be reduced by a specified amount, ये हो सकता है, which may be either a lump sum reduction in the demand और omission और reduction of an item in the demand. हो सकता है कोई मना ही कर दे सरकार, अ, सरकार को parliament के, इतना मत करो, इतना ले लो बस, ये बात ठीक है, इससे ज्यादा नहीं। Token cut, token cut motion कहता है बस नाम के लिए ले लो, ठीक है। Ventilates a specific grievance that is within the sphere of responsibility of the government of India. It states that the amount of the demand be reduced by rupees 100, reduced to rupees 1, rupee 1, reduced by rupees 100. तो सौ रुपए से कम कर दी गई है। जैसे अगर मान लो, आ, दस हजार थी तो दस हजार में से सौ रुपए कम कर दो बस, माइनस हंड्रेड, बस। यहां पे एक लाख करोड़ से बस एक, बस बस दैट्स इट। तो ये है बस खाली टोकन कट, टोकन नाम के तौर पे बस दे दिया एक टोकन के तौर पे। A cut motion to be admissible must satisfy the following conditions. क्या क्या? It should relate to one demand only. जो टोकन कट आप लगवा रहे हैं, जो सारे मेंबर्स कह के, एमपीज कह के कि पॉलिसी कट कर दो, आई एम सॉरी, सो जो इतने मेंबर्स कह रहे हैं कि इसको आप कट कर दो, पॉलिसी कट, इकोनॉमी कट या टोकन कट, ये सब के सब ये मोशन जो होंगे तब एडमिसिबल माने जाएंगे जब ये खाली एक डिमांड की बात कर रहा हूं। It should be clearly expressed and should not contain arguments और डेफेमेटरी स्टेटमेंट। क्या आप तो बेइज्जती करने निकले हो सरकार की बिना बात के लिए, कोई बात ही नहीं कर रहे हो, बस लड़ाई कर रहे हो बैठ के, वो नहीं हो सकता। It should be confined to one specific matter only, एक मैटर पर बात होगी, ये नहीं कि पचासों मैटर घेर के ले आए सरकार को, नहीं, एक मिनिस्ट्री की बात हो रही है, एक डिपार्टमेंट की बात हो रही है, उसी पे करो। It should not make suggestions for the amendment और रिपील ऑफ एग्जिस्टिंग लॉज।
लो, कानून उड़ा-, उड़ाने में लग गए हो आप लोग, कानून बदलने में लग गए हो आप लोग, तरीका बात कुछ और थी, तरीका कुछ और ले आए आप वो करने के लिए। It should not refer to a matter that is not primarily the concern of a union government. के कोई ऐसे मैटर पे बात कर ली जो यूनियन गवर्नमेंट का है ही नहीं, उस पर टोकन कट लगाने निकले हो आप लोग, क्यों कर रहे हो भाई, मत करो, रहने दो। It should not relate to the expenditure charge on the CFI, expenditure made, expenditure charged. Again फिर से बता रहा हूं, बार बार बता रहा हूं मैं आपको, it should not relate to a matter that is under adjudication by a court. Court में अगर मैटर लंबित है, बस वहीं के वहीं खत्म कर दो। It should not raise a question of privilege, privilege पे क्वेश्चन नहीं होना चाहिए। नाउ इसका significance क्या होता है कट मोशन का? ये होता है, इट ये फैसिलिटेट करता है the initiation of a concentrated discussion on a specific demand for grant. ठीक है, डिमांड फॉर ग्रांट पे डिस्कशन करवाना है, इसीलिए टोकन कट लेके आए थे कि डिस्कशन करो पहले हमसे। Upholding the principle of responsible government by probing the activities of the government, के सरकार की नीतियों पे, गतिविधियों पे पूरी, पूरा ये लोग हिसाब रख रहे हैं, नजर रख रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, वो चीज। Cut motion do not have much utility in practice, नहीं है यूटिलिटी। क्यों? क्योंकि पहली बात तो कट मोशन लाना कौन चाहेगा? ऑपोजिशन, साफ बात है। अब they are only moved and discussed in the house but not passed as the government enjoys majority support. सरकार के पास मेजोरिटी ही है तो Parliament का क्या ही रोल रह जाता है? जब सरकार मेजोरिटी में जी रही है, मेजोरिटी 273 प्लस इनके पास मेजोरिटी है, that means they are the ruler. अब इनके पास पावर है, इनके पास ऑपोजिशन को कुचलने की पावर भी होगी, तो कट मोशन लगाते रहो, आप लोग कहते रहो, हाउस एडमिट ही नहीं कर रहा है, करते रहो, आप चिल्लाते रहो। Now their passage by the Lok Sabha amounts to the expressions of want of confidence. अब हो गया, अगर ये कट मोशन पास ही हो गए, क्या पता, तो भैया क्या होगा कि सरकार के कॉन्फिडेंस के ऊपर सवाल उठ जाएगा, क्या सरकार कॉन्फिडेंस एंजॉय कर रही है, and may lead to इस, इस रेजिग्नेशन। तो ये तो जाहिर बात है कि ये तो बहुत बड़ा काम हो जाएगा अगर होने लग गया तो। अब हमें ये समझ में आ गया है कि बजट क्योंकि इतना बड़ा प्रोसीजर है, इतना लंबा चौड़ा इसका काम चलता है और लंबा चौड़ा डिस्कशन है, चौबीसों कमेटियां इस पर काम करती हैं, इसके बाद डिस्कशन होता है। On the last day of the days allotted for the discussion and voting on the demands for grants, क्या होता है कि स्पीकर क्या करते हैं, जितना डिस्कशन हुआ हुआ ठीक है ठीक है ठीक है, बाकी जितना रिमेनिंग डिमांड है, जितना रिमेनिंग डिमांड्स टू वोट, और वो उसको एक साथ वोट पे लगा देते हैं। बताओ वोट बताओ, हाँ या ना, बस ठीक है। And whether they have been discussed by the members और नॉट, फर्क नहीं पड़ता, वी डोंट नो, और सबको एक बार एक बार में वोट पे ला दो, बस हाउस के सामने पूरा पूरा वोट पे रख दिया, डिस्कशन हो पाया तो हो पाया, नहीं हो पाया ठीक है, कोई बात नहीं, बस गिलोटीन चला दिया, ब्लेड एकदम से कुचल दिया, पूरा काट दिया, जो डिस्कशन हुआ पहले डिबेट हुई हुई होती रही, ठीक है, बाद में समय नहीं था, हमने बदल लिया, हमने सारा काम उसको आगे कर लिया।
ठीक है, पासिंग ऑफ एप्रोप्रिएशन बिल। अब एप्रोप्रिएशन बिल पास होने का दौर आ चुका है। अब ब-, जो, अ, डिमांड फॉर ग्रांट था गिलोटीन के, अ, मोशन के थ्रू, वो हमने आगे बढ़ा दिया उसको। संविधान ने बोला है कि देखो, बहुत सिंपल भाषा में कह रहा हूँ तुमसे कि no money shall be withdrawn from the CFI except under appropriation made by law, कि जब तक उस पैसे का एप्रोप्रिएशन, वो पैसा कहाँ जाएगा, किसके लिए जाएगा, कौन ले रहा है, क्या पर्पज है, जब तक वो तय नहीं होगा तब तक हमारे देश के संचित राजकोष से कोई पैसा नहीं निकलेगा। No money shall be withdrawn, कुछ पैसा नहीं निकल सकता। इसी के लिए एक एप्रोप्रिएशन बिल लाया जाता है, is introduced to provide for the appropriation out of the CFI of all the money required to meet, क्या क्या required to meet the grants voted by the Lok Sabha and the expenditure charge on the CFI. हर चीज का पैसे का हिसाब होना है। इसका मतलब है no such amendment can be propose to the appropriation bill, नहीं हो सकता, जो होना है हो चुका, डन डस्टेड, पहले ही कर लिया हमने डिस्कशन। अब that will have the effect of varying the amount और altering the destination of any grant voted और of varying the amount of any expenditure charge on the CFI. नहीं हो सकता। एक बार जो पहले बिल दे दिया, जो पहले डिस्कशन इतना होना था वो कर लिया गया है, अब उसको हम आगे उसको और जा-, उस-, उसमें अमेंडमेंट नहीं करेंगे। So coming to vote on account. अब एप्रोप्रिएशन बिल जो है, turning to appropriation act, it takes time and usually goes on till the end of April. फरवरी में बजट आया है, ठीक है, वर-, फरवरी फर्स्ट को बजट आया है और अप्रैल के एंड में, फरवरी मार्च अप्रैल पूरा ऑलमोस्ट तीन महीने लग गए, इसीलिए इसको हम बोलते हैं बजट सेशन कि ठीक है ये पूरा सेशन ही बजट पे चला गया। But the government needs money to carry on its normal activities. क्या करे, पैसा तो चाहिए और काम कराना ही कराना है। सो हम क्या करते हैं, आफ्टर थर्टी फर्स्ट मार्च, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर तो उस दिन खत्म हो गया, तो हमने बोला है कि ये डिफिकल्टी जो आ रही है, हम संविधान इसको ऑथोराइज करता है to the Lok Sabha to make any grant in advance in respect to the estimated expenditure for a part of the financial year. थोड़े समय के लिए संविधान पहले कहता है लोकसभा को कि हाँ, क्योंकि समय लग सकता है, अप्रैल आ जाता है, अप्रैल पूरा लग जाता है बातें करने में, लेकिन थर्टी फर्स्ट मार्च को तो हमारा फिस्कल ईयर खत्म हो गया, अब नए दौर के लिए, नए पॉलिसी के लिए पैसा चाहिए, नई नीति के लिए। सो लोकसभा के पास पावर है to make any grant in advance. आगे कर, अभी, अभी मैं अभी दे दिया पैसे, लेकिन इस पे बात हो जाएगी। It is passed और granted after the general discussion on budget is over. उसी समय कर दिया, जनरल डिस्कशन हुआ, उसके बाद, अ, भाई vote on account, vote on account करके आगे बढ़ा दिया। It is generally granted for two months for an amount equivalent to one sixth of the total estimation. के जितना टोटल एस्टिमेशन था उसका वन सिक्स्थ हमने दे दिया। Now to avoid a vote on account क्या हुआ, from 2017 onwards the budget session is advanced to 31st January and the union budget is presented on 1st February, almost a month ahead of the usual date in the in the past. So this change is intended to enable the parliament to avoid a vote on account and pass a single appropriation bill for the year before the close of the financial year. कि ठीक है, हमने सहूलियत के लिए ताकि फाइनेंशियल ईयर जब एंड हो रहा हो उस समय दिक्कतें ना आए, हमने उसको पहले ही सॉल्व करने के लिए हमने क्या किया है, 17 से हमने ये देखा है कि बजट, कि बजट सेशन जो होता है वो थर्टी फर्स्ट जनवरी से शुरू कर देते हैं। अब ये करने से क्या फायदा है कि हमारा मार्च तक का साइकिल बच जाता है, मार्च ही मार्च में हम अपना सब निपटा लेते हैं। अब यहां पे आगे चलते हैं। <coughs> अप्रोप्रिएशन बिल अभी पास हो गया है, appropriation bill vote on accounts pass हो गया है। अब पासिंग ऑफ फाइनेंस बिल हो रहा है। फाइनेंस बिल यहाँ क्या है? Finance bill means the bill ordinarily introduced in each year to give effect, to give effect to the financial proposals of the government of India for the next financial year. कि आने वाले समय में हमारे क्या-क्या वित्तीय हमारे पॉलिसी होनी चाहिए, वित्तीय हमारे प्रपोजल क्या-क्या हो सकते हैं, and includes a bill to give effect to supplementary financial proposals for any period. के उसी बिल के साथ-साथ ऐसे और भी सप्लीमेंट्री फाइनेंशियल प्रपोजल हैं जो आगे कि, कितने भी समय के लिए, कुछ महीने के लिए, कुछ हफ्ते के लिए, कुछ अरसे के लिए जो हो सकते हैं। And this is subjected to all the conditions applicable to a money bill. साफ बात है, मनी बिल वाली कंडीशन सब लगेंगी इस पे, 110 के सारे सब क्लॉज लगेंगे। फिर the amendments seeking to reject और reduce a tax can be moved in the case of a finance bill. जो अमेंडमेंट है, जो एक कोई टैक्स को रिड्यूस करना है, रिजेक्ट करना है, हटाना है, दे, ये, these can be moved in the case of a finance bill, ये जा सकते हैं। नाउ अ मेंबर, एक कोई भी MP can discuss matters relating to general administration, local grievances within the sphere of the responsibility of the responsibility of the government of India और द मॉनेटरी और financial policy of the government. के कोई मेंबर जो हो सकता है वो यहां पे डिस्कशन करवा सकता है ऐसे किसी मैटर का जो किसी जो, आ, स्टेट की सर, सॉरी सेंटर की सरकार के किसी भी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, लोकल ग्रीवांसेस, कोई भी तरीके का जो उनके प्रशासन के रिस्पॉन्सिबिलिटी के उनके दायरे में आ रहा है, उनके घेरे में आ रहा है, उस पर वो चर्चा करवा सकता है ऑन द मॉनेटरी और financial policy of the government, कि पैसे की और वित्तीय, पता है ना, monetary policy committee, fiscal policy, monetary policy दोनों अलग अलग होती है। एक आरबीआई देखता है, एक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी देखती है। So according to the provision, according to, according to the Provisional Collection of Taxes Act of 1931, कितना लंबा चौड़ा एक्ट है, the finance bill must be enacted, that is passed by the parliament and assented to by the president within the 75 days, within 75 days of budget. वहां से the Finance Act legalizes the income side of the budget and completes the process of the enactment of the budget. बस जब यहां फाइनेंस बिल पास हो गया, इसका मतलब बजट हमारा प्रूव हो गया, आगे निकल गया, हम अब आगे चलेंगे, आगे हमारा काम शुरू होगा। ठीक है, अब ऐसे और भी कुछ ग्रांट्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट अदर ग्रांट्स हैं जैसे जो Parliament से मांगती है सरकार। In addition to the budget, other grants are made by the parliament under extraordinary और स्पेशल सर्कमस्टांसेस। क्या है सर्कमस्टांसेस? सप्लीमेंट्री ग्रांट के भाई अलग से ही पैसा चाहिए, पैसा कम पड़ गया और चाहिए। It is a grant when the amount authorized by the parliament through the Appropriation Act for the a particular service for the current financial year is found to be insufficient for that year. कम पड़ गया पैसा, हमें तो और चाहिए था, क्या करें, मजबूरी हो गई, खर्चा हो गया, कुछ अनफोर्सीन सर्कमस्टांस आ गए, क्या हो सकता है कभी भी कुछ भी। एडिशनल ग्रांट के ये तो सप्लीमेंट्री है, वो सप्लीमेंट्री मींस और अलग से चाहिए, कम पड़ गया था। एडिशनल माने अभी कम नहीं पड़ा है पर मांग रहे हैं आपसे। It is a grant, it is a grant when a need has arisen during the current financial year for additional expenditure upon some new service not com-, not contemplated in the budget for that year. Similar हैं दोनों, सप्लीमेंट्री ग्रांट भी एडिशनल ग्रांट भी, और दोनों के दोनों केस में सर्कमस्टांस अनफोर्सीन थे, पैसा उतना पूरा नहीं पड़ा, जरूरत पड़ी बीच में ही और पैसे की ले लिया हमने। एग्जाम्पल क्या है? The demand for grants for the year 2019-20 also includes allocation of more than 8000 crore to the newly formed union territories of Jammu Kashmir and Ladakh and 20 crore for the upkeep of Ayodhya. सोचा नहीं था खर्चा आ गया, खर्चा आ गया तो झेलेंगे भैया, क्या करें। अब express grant, excess grant, sorry, excess grant क्या है कि over and above, it is granted when money has been spent on any service during a financial year in excess, in excess of the amount granted for that service in the budget for that year. कि अब बस, अब अपॉलजी कह लो, अब बस वोट कह लो, अब बस वेरीफाई करवाना है, अब खर्चा तो कर चुके देखो ऊपर। So it is voted by the Lok Sabha after the financial year, since it is regulated by the same body, by the same procedure which is applicable in the case of regular budget, that is voted by the Lok Sabha. उन्हीं की जिम्मेदारी है। Before the demands for excess grants are submitted to the Lok Sabha for voting, इनके पास जरूरी है कि they must be approved by the Public Accounts Committee of the Parliament, कि यहां से अप्रूव करवा के लाओ पहले। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी बहुत बड़ी कमेटी होती है, सबसे बड़ी कमेटी होती है Parliament की। तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में क्या होता है, ये एक्सेस ग्रांट की डिमांड पहले से पास करवा के लेके आओ, तो Parliament उस पर पूरी पे हाँ कर देगी, ठीक है। पर अगर इस कमेटी ने मना कर दिया, हम्म, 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 टफ कॉल, फिर तो टफ लक आगे। अब vote of credit, it is granted for meeting an unexpected demand upon resources of India when on account of the magnitude or the indefinite character of the services, the demand cannot be stated with the details ordinarily given in budget. बता नहीं सकते भाई, हमें नहीं पता अभी कितना लगेगा पैसा, लेकिन अभी दे दो, क्योंकि जो मैग्नीट्यूड है और जो कैरेक्टर है सिचुएशन का, जो अभी भी, जो अभी हमें काम करना है, नीति हम लेके आए हैं बहुत बड़ी है, we don't know, but, but, but हमें जरूरत है पैसे की। Hence it is like a blank cheque given to the executive by the Lok Sabha, कि अब लोकसभा चाहे उस पर, अब लोकसभा ने दे दिया है, अब स-, अ, सरकार चाहे उस पर कितना भी अपना नंबर लिख ले, चेक ब्लैंक है वो, ठीक है, ले लो भैया पैसा।
Exceptional grant granted for a special purpose and forms no part of the current service of any financial year. नहीं, नहीं है पार्ट उसका, वो एक्सेप्शनल है, आई तो आई, बस समय समय पे आ गई, किसी समय के लिए आ गई। Token grant, it is granted when funds to meet the proposed expenditure on a new service can be made available by reappropriation. Reappropriation ठीक है, जैसे a demand for the grant of a token sum, that is एक रुपए की demand, is submitted to the vote of Lok Sabha and if assented funds are made available. कि इसके तहत मांगा है हमने, टोकन ग्रांट मांगा है हमने, पहले आपसे टोकन मांगा है ताकि आपका हमें सहमति मिल जाए। When funds to meet the proposed expenditure, जो हमने एक्सपेंडिचर सोचा है on a new service can be made available by reappropriation. हम चाह रहे हैं कि आप उसको करवा देना। रीअप्रोप्रिएशन यानी फिर से पैसा अलॉट करवाना है, फिर से पैसा एलोकेट करवाना है, अप्रोप्रिएट करवाना है। Reappropriation involves transfer of funds from one head to another head. It does not involve any additional expenditure. नहीं आएगा इसमें और कोई एक्सपेंडिचर, सिंपल है, जो इतना मांगा है उतना ही दे दो बस। फिर हमारा funds of the central government, देख रहे हो कैसा है, structure of government accounts, government accounts ये रहे हमारे, इसमें हमारा संचित राजकोष ये है बड़ा भाई, कंटिजेंसी फंड ये है हमारा रेनी डे अकाउंट, जिस दिन हमारा कोई घटना हो जाए कोई हमारे देश में, और हमारा पब्लिक अकाउंट। अब इसके ऊपर यहां देखो सीएफआई में revenue, capital, public debt, loan, सारी चीजें इसमें आएंगी। रेवेन्यू के अंदर रिसीट्स, एक्सपेंडिचर आएगा, और भाई रिसीट के अंदर आएंगे टैक्स, नॉन टैक्स, जहां से हमारी कमाई हो रही है, एक्सपेंडिचर जो जनरल सर्विस हम दे रहे हैं, सोशल सर्विस हम कर रहे हैं, इकोनॉमिक सर्विस हम कर रहे हैं, ग्रांट्स एंड एड हम कर रहे हैं। अब कैपिटल, पब्लिक डेट, लोन्स में हम देखेंगे हमारी उसमें भी रिसीट्स हैं कुछ, उसमें भी एक्सपेंडिचर हैं कुछ, पेमेंट हमें जो करने हैं। सेम जनरल सर्विस हम करेंगे, सोशल सर्विस हम करेंगे, इकोनॉमिक सर्विस हम करेंगे, पब्लिक डेट जो हमारी उधारी है, लोन्स एंड एडवांस हम जो देते हैं, इंटर स्टेट सेटलमेंट हम कराते हैं, अप्रोप्रिएशन कराते हैं, वो सारी चीजें इसमें आएंगी। पब्लिक अकाउंट में small savings, PF, deposits and advances, reserve fund, suspense, ये सारे के सारे ये, ये जो अपने रेमिटेंस इसमें आते हैं ये आ रहे हैं। अब सीएफआई, सीएफआई क्या है? It is a fund to which all receipts are credited and all payments are debited. यही है हमारे देश का बैंक अकाउंट, हमारे देश का खजाना। अब all revenues received by the government of India, all loans raised by the government by the issue of treasury bills, loans और ways and means of advances. यहां से ही इसके दम पे हम लोन ले भी लेते हैं। Now all money received by the government in repayment of loans forms the consolidated fund of India. ठीक है। All the legally authorized payments on behalf of the government of India are made out of this fund. जितने भी हम पेमेंट करते हैं, सरकार जो करती है on behalf of the government of India, इसमें से होते हैं। पेमेंट यहीं से आता ही है, कहां और कहां से आएगा? राजकोष ही यही है, हमारा बैंक अकाउंट ही यही है। Now no money out of this fund can be appropriated, issued और drawn except in accordance with the parliamentary law. कानून लाओ पहले।
पहले आपका पैसा निकालने से पहले हमको ये दिखाना पड़ेगा कि आपके पास आ, उसके लिए कानून है कि नहीं। So public account of India ये आता है हमारा ऑल अदर पब्लिक मनी जो सीएफआई में नहीं है। <coughs> I am sorry, ऐसे सारे पब्लिक मनी, बाकी जितना पैसा जो which are other than those which are credited to the CFI are received by on behalf of the government of India shall be credited to the public account of India. बस ये होता है, ठीक है। जैसे इसमें क्या क्या होता है, पीएफ डिपॉजिट होते हैं हमारे, इसमें होते हैं जुडिशियल डिपॉजिट्स होते हैं, इसमें सेविंग्स बैंक डिपॉजिट्स होते हैं, इसमें डिपार्टमेंटल ये अपने ये जाते हैं, डिपॉजिट जाते हैं, इसमें रेमिटेंस जाते हैं, इसमें सो ऑन। तो रेमिटेंस क्या होते हैं, जो बाहर से जो एनआरआईज लोग जब पैसा भेजते हैं इंडिया, तो वो लोग तो भेजते हैं डॉलर्स में। अब वो डॉलर्स और वो फिर डॉलर कन्वर्ट हो गए रुपीस में जब आपके अकाउंट में आता है, आपके एनआरआई दोस्त या आपके रिश्तेदार जब भेजते हैं, तो वो रेमिटेंस हमारे जुड़ते हैं हमारे देश के पब्लिक अकाउंट में। Now this account is operated by executive action. The payments from this account can be made without parliamentary appropriation. क्यों? क्योंकि पब्लिक अकाउंट्स parliament के उसमें नहीं आता, एम्बिट में नहीं आता है। नाउ वो सीएफआई नहीं है। Now such payments are mostly in the nature of banking transactions. इसी में से सरकार अपना लेन देन निकलवा के करना कहीं ना कहीं से कर लेती है। हमारा कंटिजेंसी फंड, ये दिख रहा है आपको, फायर एक्सटिंग्विशर है, मतलब कोई आपदा का समय रहा होगा। So the constitution authorised the parliament to establish a contingency fund of India. Contingency meaning कोई ऐसी एकदम ऐसा मौका जब कुछ ज्यादा हम सोच नहीं सकते थे, कंटिजेंसी आ गई थी, हमें नहीं पता था ऐसा हो सकता है, कोविड, ठीक है। सो ऐसे मौके पे into which amount determined by law are paid from time to time, इसमें डालते रहो पैसा, ये आपकी गुल्लक है, ये किसी दिन हमारे काम ही आएगी। So parliament enacted the contingency fund of India act 1950। उसी समय ही हमने बना के रेडी कर दिया। हमने कहा भाई इसको मत छेड़ना, ये हमारी सबसे पीछे की गुल्लक है, इसमें रखे रहो पैसा, अभी इस, इसको देखो ही मत। Now this fund is placed at the disposal of the president and he can make advances out of it. ये एडवांस इसमें से निकाल सकते हैं पैसा राष्ट्रपति, पर it has to be, it has to be authorise, it has it is pending authorisation by parliament. Advances out of it to meet unfortunate ये, ये, ये expenditure pending its authorisation by the parliament. ठीक है, parliament इसको बाद में अप्रूव करना पड़ेगा, पर राष्ट्रपति के पास मजबूरी थी कि समय नहीं था, निकालना पड़ा, वैसा निकाल लिया। नाउ ये जो फंड की जो चाबी होती है, it is held by the finance secretary on behalf of the president. आपके जैसा फ्यूचर ऑफिसर, इसके पास जिम्मेदारी आई, रात में दो बजे भी कॉल आ सकता है कि सुबह सुबह भाई फंड में से, इस वाले फंड में से निकाल लेना दो हजार करोड़, ठीक है साहब, निकलवा के रख लेंगे, देख लेंगे पैसा कहाँ लगवाना है। Now like the public account of India, it is also operated by executive action and not legislative action. फिलहाल नहीं, यहां पे एग्जीक्यूटिव एक्शन इंपॉर्टेंट आ रहा है। यहां पे कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं, जैसे जो हमारे बजट के अराउंड है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अराउंड है, वो एक एक करके हमको देखने चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर ये नहीं देखोगे ना तो टेक्स्ट, आ, कंफ्यूजन आएगा। एक एक करके देखते हैं। Article 112, president shall in respect of every financial year cause to be laid before houses, before both the house of parliament, the annual financial statement, that is the budget. ठीक है। 113 कह रहा है no demand for a grant shall be made except on the recommendation of the president, कि राष्ट्रपति की बिना सहमति मंजूरी के कोई डिमांड फॉर ग्रांट नहीं होनी चाहिए। आर्टिकल 114 कह रहा है no money shall be withdrawn from the CFI except under appropriation made by law. CFI से पैसा नहीं निकलेगा जब तक उसका अप्रोप्रिएशन पहले से रेडी ना हो, लॉ के तहत, कानून के तहत उसका कहां जा रहा है वो पैसा, किसके पास जा रहा है, कौन ले रहा है, क्या करेंगे उस पैसे से, सब चीजें तय होनी चाहिए। 117, 117 कहता है no money bill imposing taxes shall be introduced in the parliament except on the recommendation of president and such a bill shall not be introduced in the Rajya Sabha. गई राज्यसभा के पास ये पावर इससे ले ली गई। Now parliament can reduce और abolish a tax but can not increase it. अब ये बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है। सो कैन नॉट इंक्रीज इट, तो फिर कैसे इंक्रीज होता है? नया एक्ट लगाया जाता है। Now article 265, no tax shall be levied और collected except by authority of law. लो आ गया अथॉरिटी ऑफ लॉ, लग गया ना। अब the constitution has also defined the relative roles of the positions of both houses of the parliament with regard to the enactment of budget in the following way. कैसे कैसे? 109 कह रहा है a money bill of or a finance bill dealing with taxation cannot be introduced in the Rajya Sabha, it must be introduced only in the Lok Sabha. साफ बात है। 113, Rajya Sabha has no power to vote on the demand for grants. नहीं है पावर उनके पास। वो जितनी भी डिमांड फॉर ग्रांट्स होंगी वो सारी की सारी डिमांड फॉर ग्रांट्स आएंगी सिर्फ लोकसभा से। It is exclusive privilege of the Lok Sabha. ठीक बात। 109, the Rajya Sabha should return the money bill और finance bill to the Lok Sabha within 14 days. The Lok Sabha can either accept or reject the recommendation made by the Rajya Sabha in this regard. नहीं दिया तो नहीं दिया रिकमेंडेशन, और दे दिया तो भी सुन लेंगे, ठीक है। द एस्टिमेट ऑफ एक्सपेंडिचर, जो हमारे खर्चे जो होने वाले हैं embodied in the budget shall show separately the expenditures charged on the CFI and the expenditure made by the CFI. ठीक है, दोनों चीज अलग-अलग हो गई, समझ में आ गई, पिकनिक और ग्रोसरीज। अब the budget shall distinguish expenditure on revenue account from other expenditure. जो बजट होगा वो ये डिस्टिंग्विश कर दे कि एक्सपेंडिचर रेवेन्यू अकाउंट में कैसे होगा और बाकी एक्सपेंडिचर कैसे होता है नॉर्मल। फिर 113 पे वापस जाओ, the expenditure charge on the CFI shall not be submitted to the vote of parliament, that is it can be discussed by the parliament. सिर्फ बस डिस्कशन करवा लो, हो गया, बहुत हो गया। क्योंकि कहां तक इस पे वोट करवाओगे? तो लोकसभा कैन अप्रूव और रिफ्यूज एनी डिमांड और reduce the amount specified in the demand but can not increase it. ठीक बात है, टेक्सचुअल है, थ्योरेटिकल है। 114 पे जाओ। No such, no such amendment can be propose to the appropriation bill in either house of the parliament. जब अप्रोप्रिएशन बिल की बात हो रही है, ऑलमोस्ट बजट का लास्ट स्टेज रहती जा रही है, बस कुछ खत्म होता जा रहा है, ठीक है, फिर उस समय कोई अमेंडमेंट नहीं हो सकता। Can be propose in the appropriation bill in either house of the parliament that will have the effect of varying the amount और altering the destination of any grant voted. के अभी तक हमने कोई ग्रांट पे चर्चा करी थी कहीं और के लिए, उस पैसे को जाने के लिए, या वो अमाउंट की आपने नंबर ही बदल दिया, अब नहीं हो सकता वो। और varying the amount of any expenditure charge on the CFI नहीं हो सकता, फिर नहीं हो सकता है। 116, the Lok Sabha can make any grant in advance, vote on account, याद है, जो पहले से ही पैसा छोड़ के रख दिया है, दे दिया है, ब्लैंक चेक दे दिया आपको, with respect to the estimated expenditure for a part of the financial year pending the completion of the voting of the demands for grants and the enactment of the appropriation bill. This is the blank check. यही है ब्लैंक चेक। तो ये Parliament, ये Parliament कभी-कभी दे सकता है क्योंकि जरूरी है, क्योंकि जब vote for demand for grant तो लंबा काम में चलता रहेगा। अब लेकिन काम कराना तो कैसे कराएं, ये बी बड़ा टेढ़ा नहीं है, सो इसको सीधा करते हैं, बी, हाँ ठीक है। सो अब यहां पे Parliament के मल्टी फंक्शनल रोल्स हैं, कई ऐसे सारे रोल्स हैं जो Parliament निभा रहा है। क्या क्या? कानून बनाने की power and functions, executive power and function, इसके बाद एग्जीक्यूटिव पावर भी है, इसके पास फाइनेंशियल पावर और फंक्शन भी है, कॉन्स्टिट्यूएंट पावर्स एंड फंक्शंस भी। कॉन्स्टिट्यूएंट माने अपने उस अपने आप से ही, अपने संवैधानिक। नाउ जुडिशियल पावर्स भी है, न्यायिक पावर भी है, देखते हैं कैसे। इलेक्टोरल पावर्स है और फंक्शंस भी है, फिर अदर पावर्स एंड फंक्शंस, एक एक करके देखते हैं इनको। सो विद दैट हम Parliament के मल्टीफंक्शनल रोल को एक एक करके शुरू करते हैं। इनका जो पहला और इकलौता जो सबसे दूर से एक काम दिखता है वो है कानून बनाना, लेजिस्लेटिव पावर्स, कि कानून बनाने की प्रक्रिया को इन्हें फॉलो करना है और पूरे देश के, पूरे देश की गवर्नेंस इनके हाथ में है। इनके पास पावर है, एक्सक्लूसिव पावर है। यूनियन लिस्ट में जितने भी सारे सब, जितने भी हमारे टॉपिक लिखे हुए हैं, 97, 98 टॉपिक्स, उन पे ये कानून बनाएंगे। ऐसा कोई रेसिडरी सब्जेक्ट जिसके बारे में कभी किसी ने सोचा नहीं है अभी तक, उसके ऊपर कानून बनाने की पावर है तो खाली इन्हीं के पास है। ओवरराइडिंग पावर है स्टेट्स के ऊपर जब ये कॉन्करेंट लिस्ट में किसी टॉपिक पे कानून बनाते हैं। Parliament ऐसे कुछ टॉपिक, ऐसे कुछ मौके पे भी स्टेट लिस्ट वाले कानून बनाता है जब ऐसा कुछ मामला सामने आ जाए, जैसे making laws from the state list. कब कब? वो तब जब राज्यसभा बोले कि हाँ हम आप लो-, हम Parliament से गुजारिश कर रहे हैं, हम राज्यसभा काउंसिल ऑफ स्टेट्स, हम अपने आप से एक रेजोल्यूशन पास कर रहे हैं और ऑथोराइज कर रहे हैं Parliament को कि आप स्टेट लिस्ट में से किसी टॉपिक पे कानून बनाओ, ठीक है।
जब नेशनल इमरजेंसी का प्रोक्लेमेशन इन इफेक्ट हो, इन ऑपरेशन हो, जब दो या दो से ज्यादा स्टेट्स बोलें, अपने आप से रिक्वेस्ट करें कि parliament साहब हमारे लिए कानून बनाओ प्लीज, या जब नेसेसरी हो to give effect to international agreements, treaties, कुछ अपने कहीं जाके वादे करे आए, कन्वेंशन करे आए बाहर जाके, तब हमारी जिम्मेदारी बनती है parliament की कि हम स्टेट लिस्ट पे कानून बना दें बिना सोचे समझे। या जब राष्ट्रपति का रूल लागू हो किसी एक स्टेट में, ठीक है, तब उस समय स्टेट लिस्ट वाले जितने टॉपिक होंगे, प्रोडक्ट होंगे, उन सब के ऊपर parliament बनाएगा कानून। अब खाली कानून बनाने से ही सब कुछ नहीं हो रहा है। जब राष्ट्रपति जी अध्यादेश पारित करते हैं क्योंकि लोकसभा सेशन में नहीं है, during the recess of parliament, तब उस ऑर्डिनेंस को भी अप्रूव करना होता है parliament को within six weeks after its reassembly. ठीक है, मतलब वहां भी कानून को जो, जो ऑलरेडी बनी गया ऑर्डिनेंस के तहत उसको हमने अप्रूव कर दिया, ठीक है, वो भी किया। डेलीगेटेड लेजिस्लेशन या एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेशन या सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन, ये क्या हुआ सर? ये ये हुआ कि क्या होता है, parliament बहुत बार क्या करता है, जो कानून बना के देता है वो एक ऊपर ऊपर का खाका बना के दे देगा, मतलब एक ढांचा बना के दे देगा, स्केलेटन बना के दे देगा, और बाकी काम एग्जीक्यूटिव के ऊपर छोड़ देगा, कार्यपालिका मंत्रिमंडल के ऊपर, कि अब आपकी जिम्मेदारी है, इसके अराउंड पूरा कानून बना लो। जैसे animal welfare board of India, तो अब एनिमल वेलफेयर बोर्ड के लिए एक एक्ट आया। अब एनिमल वेलफेयर बोर्ड के तहत, एक्ट के तहत हमने एक एडब्ल्यूबीआई बनाई गई। एडब्ल्यूबीआई बनाने के बाद एक अथॉरिटी बनी, उस अथॉरिटी ने कई सारे सोसाइटीज को, कई सारे, अ, जिलों को, कई सारे कम्युनिटीज को हिदायतें दी कि कहां कहां पे गौशाला बनेंगी, कहां कहां पे, अ, जो स्ट्रे डॉग्स हैं, कम्युनिटी डॉग्स हैं, उनके लिए कहां कहां पे खाने पीने की जगह होंगी। तो ऐसे करके क्या किया, parliament ने तो अपना एक, मैं एक अम्ब्रेला कानून बना के छोड़ दिया, उन्होंने कहा कि बाकी काम अब एग्जीक्यूटिव का है, वो जाने, ठीक है। तो और एग्जीक्यूटिव बनाता है detailed rules and regulations within the framework of that parent law, जो पेरेंट लॉ अम्ब्रेला इन्होंने बना के दे दिया ऊपर skeleton. Such rules and regulations are placed before the parliament also for its examination. Parliament फिर जाते हैं, parliament कमेटी के पास जाते हैं, parliament फिर उसको अप्रूव करते हैं, हाँ ठीक है बना लिए होंगे, अच्छे ही होंगे। जैसे for example regulations and bylaws, law made by local authority which applies only in its area under legislations, ये बनवाती है। एग्जीक्यूटिव पावर्स हम देखते हैं parliament की कैसे, जब हम ये देखते हैं कि मंत्रिमंडल एग्जीक्यूटिव के पेट से पैदा हुआ, ठीक है, इन साढ़े पांच सौ, साढ़े सात सौ लोगों में से हमने देखा कि हमने सत्तर अस्सी मंत्रिमंडल चुन लिया है बस इन लोगों का। अब यानी कि इनके बनाए हुए कानून का पालन ये लोग करवा रहे हैं। Executive is responsible to the legislature, ठीक बात है, for its policies and actions, and जो parliament है it exercises control over the executive through all these methods, question hour, zero hour, half an hour discussion, short duration discussion, calling attention motion, adjournment motion, no confidence motion, censure motion. इन सब के तहत Parliament एक्सरसाइज करती है executive powers and functions over the executive also, कि कार्यपालिका की हरकतों के ऊपर भी निगाहें रहे, ये कम, ये, ये चीज। फिर आगे चलते हैं, और क्या देखती है ये कि एग्जीक्यूटिव की जो अथॉरिटी है, एक्टिविटी है, उसके ऊपर भी निगरानी और कैसे रखी जाती है, जो कमेटी ये बनाते हैं। कैसी कैसी, committee on government assurances, committee on subordinate legislation, जो अभी हमने देखा डेलीगेटेड लेजिस्लेशन या एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेशन, ये सबऑर्डिनेट, तो committee on petitions etcetera, comma यहाँ पे, ठीक है। ऐसी कमिटीज के तहत Parliament क्या करता है, सुपरवाइज करता है एग्जीक्यूटिव की एक्टिविटीज को, एग्जीक्यूटिव के एक्शंस को या इन एक्शंस को भी, कि काम नहीं किया तो क्यों नहीं किया भैया, तुम्हें तो दिया था काम करने को, तुम नहीं करोगे तो कौन करेगा। Now ministers are collectively responsible to the parliament, to the parliament in general and to Lok Sabha in particular. ठीक बात है। वैसे तो लोकसभा कोई रिस्पॉन्सिबल होते हैं, Parliament इन जनरल कह लो, पर council of ministers is responsible to the Lok Sabha, बस ठीक है। As a part of collective responsibility there is individual responsibility of ministers also. कैसी? Each minister is individually responsible for the efficient administration of the ministry under his और हर चार्ज। कि जो उनको मंत्रालय मिला है, जो पोर्टफोलियो मिला है, उसके ऊपर वो अपना पूरी पूरी तौर से आ, अच्छे से उसको एडमिनिस्ट्रेशन करवाएं उसका, वो मिनिस्टर साहब। Now the council of ministers can be remove from office by the Lok Sabha by passing an NCM. साफ बात है, बहुत बार ये बात रिपीट हो गई है। लोकसभा में जब एनसीएम आता है, can also express lack of confidence in the government in the following ways. By not passing a motion of thanks, नहीं पास किया, जो राष्ट्रपति जी का अभिभाषण हुआ था नहीं पास कर रहा, इनॉग्रल एड्रेस था उनका, नहीं पास किया। रिजेक्टिंग अ मनी बिल, लो गया। By passing a censure motion और एन एडजॉर्नमेंट मोशन, ये भी गया। By by defeating the government on a vital issue, बहुत इंपॉर्टेंट इशू था, गवर्नमेंट हार गई उस पर, वोट करने गए थे, लौटे आए खाली मुंह, बिल्कुल खाली हाथ आ गए, मुंह लटका के आ गए। By passing a cut motion. तो इन सब के तहत Lok Sabha can can express lack of confidence, that is जब कॉन्फिडेंस नहीं है लोकसभा का इसमें एग्जीक्यूटिव में, that means executive is done for, हो गया, सेवा समाप्ति इनकी। फिर फाइनेंशियल पावर्स एंड फंक्शंस, हमें पता है कि no tax can be levied और collected and no expenditure can be incurred by the executive without except under except under the authority and with the approval of parliament. For example the budget. Budget एक सबसे बड़ा एग्जांपल है कि एग्जीक्यूटिव का जो भी उन्हें पैसा चाहिए, जो भी उन्हें खर्चा करवाना है, वो सारा का सारा तब होगा जब वो Parliament की अथॉरिटी और Parliament के अप्रूवल के बाद हो। ठीक है। फाइनेंशियल कमिटीज, पार सॉरी हाँ, तो parliament also scrutinizes government spending and financial, जो इनकी परफॉर्मेंस है कैसी करती है, with the help of its financial committees, जैसे public accounts committee, estimates committee and committee on public undertakings. तो ऐसी तीन कमेटियों के तहत Parliament ये निगाह भी रखता है कि एग्जीक्यूटिव ने कहां कहां पैसा उड़ा दिया बिना मतलब का। अब parliamentary control over the executive in financial matters operates in two stages. कैसे? बजटरी कंट्रोल होता है और पोस्ट बजटरी कंट्रोल होता है। बजट के दौरान कंट्रोल बिफोर द जब, जब बजट से पहले जब अप्रोप्रिएट करना होता है पैसा, control before the appropriation of grants through the enactment of the budget. अगर बजट को अप्रूव करना है दैट मींस वो बजट की डिमांड पड़ रहे हैं कि कहां कहां इन्हें पैसा चाहिए, लाओ देखें। बजट के बाद कंट्रोल आफ्टर द अप्रोप्रिएशन, कि अप्रोप्रिएशन हो चुका है, पैसा तो अब अलॉट हो गया, after the appropriation of grants through the three financial committees, ये तीनों, ठीक बात, यानी ये फाइनेंशियल कंट्रोल भी रखे हुए हैं Parliament के ऊपर, इसके एग्जीक्यूटिव के ऊपर। अब एक जगह चलो, एक टर्म आता है रूल ऑफ लैप्स। ये इसलिए आ रहा है, मान लो कोई ग्रांटेड है कुछ पैसा इन द बजट, ठीक है, और पूरा स्पेंड नहीं हो पाया, and if the granted money in budget is not spent by the end of the financial year, then जो बचा हुआ पैसा है दैट बैलेंस एक्सपायर्स, वो बैलेंस चला गया and returns to the CFI. ठीक है, Parliament ने आपको दिए थे सौ रुपए, आपने खर्च किए साठ रुपए, आपने कहा वो ही नहीं पाए खर्च, लो छोड़ दिया हमने, चालीस रुपए बचे हैं। अब चालीस रुपए क्या तो सरकार लेके घूमेगी क्या पूरा अगले साल? ना, सॉरी, ये चालीस रुपए वापस जाएंगे और ये जाएंगे सीएफआई में। अब दोबारा जब पैसा चाहिए होगा निकलवाओ पहले हमसे, हाँ करके बोलो ऐसे, ठीक है। It facilitates effective financial control by the parliament, effective financial control by the parliament as no reserve funds can be built without its authorization. इसके बिना तो कोई रिजर्व फंड बनेंगे ही नहीं जब तक जब तक ऑथराइज ना करें। The observance of this rule leads to a heavy rush of expenditure towards the closure of the financial year. ये हमको पता है, इसको हम बोलते हैं मार्च रश। मार्च में एकदम तुरंत एक्सपेंडिचर हो जाता है, तुरंत पैसा कहीं ना कहीं अलॉट करवा दिया, खर्चा करवा दिया, दिखवा दिया कि हाँ ये पैसा लगवाना है, हमको देना है, अभी दिया नहीं है दे देंगे, ऐसे करके। सो, ये होता है हमारा मार्च रश। इसी को हम कहते हैं रूल ऑफ लैप्स। के रूल ऑफ लैप्स तब दिखेगा आपको जब पैसे का जो अनस्पेंट मनी है उसको उसको जब उसको जब सरकार चाहेगी कि इसको किसी तरह अपने पास रख लूं, क्योंकि ये पैसा नहीं तो लैप्स हो जाएगा, ये पैसा वापस चले जाएगा सीएफआई के पास। नाउ इनकी इनकी कॉन्स्टिट्यूएंट पावर, मतलब संविधान में छेड़खानी करने की पावर, ठीक है। तो parliament is vested with the powers to amend the constitution. कितनी दफे पढ़ चुके हैं हम, सबको ही पता है अब तक तो, मतलब कोई भी बता देगा कि खाली Parliament ही है जो by way of addition, variation और रिपील ऑफ एनी प्रोविजन संविधान में छेड़छाड़ कर सकती है, अमेंडमेंट ला सकती है। कैसे कैसे कर सकती है? By simple majority, by special majority, by special majority but with the consent of half of all the states legislatures. ठीक बात है, याद आ गया 368। नाउ The constituent power of the parliament is not unlimited, ये भी आपको पता है। क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने 1973 में बोल दिया था केशवानंद भारती केस में कि संविधान का एक मूल स्ट्रक-, मूल स्ट्रक्चर है, इस मूल स्ट्रक्चर को आप नहीं छेड़ सकते, बाकी संविधान में आप कुछ भी छेड़छाड़ कर लो सब मंजूर है, पर आप संविधान की मूल अंतरात्मा, मूल भावना, मूल जो संरचना है उसको हाथ नहीं लगाओगे। अब उसमें क्या आता है? उसमें बहुत कुछ आता है, छोड़ दो, अब आप बदल लो, बाद में हम बताएंगे क्या आता है क्या नहीं आता है। तो ऐसे है। तो it is ruled by the Supreme Court in the Kesavananda Bharati case 1973 and it was reaffirmed in the Minerva Mills case of 1980। ठीक बात है, ये हुआ था मिनर्वा मिल्स में भी, बोला था कि हाँ हाँ जुडिशियल के हाँ हाँ जो बेसिक स्ट्रक्चर है बहुत इंपॉर्टेंट है। Now judicial powers and functions क्या है इनकी, जब ये जुडिशरी की तरह एक्ट करते हैं, कैसे? जब ये राष्ट्रपति जी का इंपीचमेंट करते हैं for the violation of constitution, तब parliament acts as a judicial body, क्योंकि तब ये पढ़ता है कि parliament के जो प्रेसिडेंट ने किया है वो क्वेश्चन ऑफ लॉ है, क्वेश्चन ऑफ फैक्ट है, उसमें कितनी सच्चाई है उस बात में। It can remove the vice president from his office, उपराष्ट्रपति को भी हटाना। आप हटाने मतलब ये नहीं है कि बैठे हुए बॉस की तरह, नहीं, पहले उसकी तहकीकात होगी, उसके ऊपर पूरी, अ, रिपोर्ट बनेगी और मोशन के ऊपर फिर 50 लोग चाहिए, 20 लोग चाहिए जो पहले उसको सेकंड करें, सब कुछ करें। ठीक बात है। अब जब ये जजेस को रिमूव करवा रहे हैं, including the chief justice, Supreme Court के हों चाहे हाई कोर्ट के हों, सीईसी हो, सीएजी हो, कोई हो, तो यानी ये जब रिकमेंड कर रहे हैं राष्ट्रपति को कि हमको इन, इनको हटाना है इन लोगों को, that means ये एक जुडिशियल बॉडी की भूमिका निभा रहे हैं। It can punish its members और outsiders for the breach of its privileges और कंटेम्प्ट। कि जब भी किसी को पनिश करते हैं अपने ही मेंबर को या किसी बाहर वाले को, तब भी ये उसका सही गलत का निर्णय करते हैं कि ये सही है कि नहीं है, इसने गलत किया है कि गलत, इसने क्या किया है, तो यानी कि उस समय जुडिशियल बॉडी की भूमिका निभा रहे हैं। अब इलेक्टोरल पावर्स देखो, ये चुनाव भी करवाने में हिस्सेदार है। कैसे? Parliament participates in the election of the president along with the state legislative assemblies, भाई राष्ट्रपति के चुनाव में, and it itself elects the vice president, उसमें एमएलए तो आते नहीं है। Now Lok Sabha elects its speaker, deputy speaker, while Rajya Sabha elects its deputy chairman, ये भी होता है, ठीक है। Now parliament is also authorised to make laws to regulate elections to the offices of the president and vice president. यही तय करते हैं कि राष्ट्रपति जी का, उपराष्ट्रपति जी का चुनाव जो होगा वो किस मैनर में होगा, कैसे होगा। और यही नहीं, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, एमपीज, एमएलएज, इन सब के बारे में ये तय करवाते हैं कैसे चुनाव होगा, कब होगा, कौन करवाएगा, कौन खड़ा हो सकता है, कौन वोट दे सकता है, सब बातें। अब अकॉर्डिंगली parliament ने ये सारे काम किए हैं। क्या क्या? Presidential and vice presidential elections act 1952, फिर आरपीए 1951, सॉरी 50, आरपीए 1951, ठीक है। ऐसे करके इन्होंने काफी सारे एक्ट भी सामने खड़े करके ला दिए हैं। बाकी पावर्स देखो, और भी पावर्स हैं, खत्म ही नहीं हो रही इनकी power. It serves as the highest deliberative body in the country, यानी कि इस जगह से ऊपर और कहां ही डिस्कशन होगा, मतलब सबसे बड़ा है ये जगह, यहां पे देश के मुद्दों का डिस्कशन हो रहा है। It discusses various issues of national and international significance, जितने भी इंपॉर्टेंट मैटर हों यहां डिस्कस होने चाहिए। It approves all the three types of emergencies, जितनी भी इमरजेंसी हो, नेशनल, स्टेट, फाइनेंशियल, जो भी राष्ट्रपति प्रोक्लेम करते हैं, ठीक है। It can create और abolish the state legislative council, Vidhan Parishad जो स्टेट्स में होती है, ऑन the recommendation और the request of the concerned state legislative assembly. उनकी अगर रिक्वेस्ट हो, जैसे यूपी, तो यूपी ने रिक्वेस्ट करी साहब हमारे यहाँ विधान परिषद होनी चाहिए, ठीक है, बनवा देंगे आपकी विधान परिषद, कोई प्रॉब्लम नहीं है। It can increase और decrease the area, alter the boundaries and change the names of the state of the Indian Union, करवा सकते हैं। स्टेट कुछ कह ही नहीं सकते, कुछ भी नहीं बोल सकते। और इसमें कौन सी मेजोरिटी लगेगी ये करवाने में, याद है कि नहीं? It can regulate the organisation and jurisdiction of the Supreme Court and high courts and can establish a common high court for two और मोर स्टेट्स। ये भी इनके पास पावर है, ठीक है। अब ये देखो कि पार्लियामेंट्री कंट्रोल कितना इनइफेक्टिव हो जाता है कभी-कभी। कैसे हो रहा है ये? ये ऐसे हो रहा है क्योंकि Parliament जो है ना, ये इनके पास ना तो इतना समय है, ना इतना एक्सपर्टीज है टू कंट्रोल द एडमिनिस्ट्रेशन, कि देश में कितना बड़ा प्रशासन, इतना बड़ा जो कॉम्प्लेक्स, इतना बड़ा जो हमारा सिस्टम चल रहा है और जो इतना मतलब वॉल्यूमिनस हो गया है, ह्यूमंगस हो गया है, उसको ये कैसे इतने कॉम्प्लेक्स सिस्टम को कैसे ये लोग करें। ऑल्सो Parliament का फाइनेंशियल कंट्रोल जो होता है ये अटक जाता है क्योंकि टेक्निकल बहुत नेचर का होता है financial control. Vote of grant, excess का एक्सेस ग्रांट, कट मोशन, ये मोशन, कई सारे जो पार्लियामेंटेरियन होते हैं वो होते हैं लेमन, ले पर्सन, उन्हें नहीं पता है। अब कहा होगा मंत्री जी ने कहा था, हमने, हमने कह दिया हाँ ठीक है, कहा ही होगा। पार्टी के विप लीडर ने कहा था, चीफ विप ने कहा था, हमने हाँ कहा है, हम, हमें ज्यादा नहीं पता, ऐसा कुछ हो जाता है। तो मतलब क्या है कि कई सारे एमपीज को पता ही नहीं हुआ कि वो कहां हाँ बोल के आए हैं। ठीक बात है। अब जब हम देखते हैं the legislative leadership lies with the executive and it plays a significant role in formulating policies, तब समझ में आता है कि पार्लियामेंट्री कंट्रोल बचा ही नहीं। क्यों? क्योंकि जो लीडर ऑफ द हाउस होता है, लीडर ऑफ द एग्जीक्यूटिव है, पीएम है, उन्हीं के अराउंड ही तो सब कुछ घूमा है। Parliament भले ही सुप्रीम है, है बड़ा है, सब कुछ है, पर Parliament में अगर एग्जीक्यूटिव के पास मेजोरिटी है और एग्जीक्यूटिव ने ही कोई कानून बनवा के पेश करवाया है, हो गया, डन, पावर वो तो ओके है। The very size of the parliament is too large and unmanageable to be effective. और ये ऑलरेडी अब और बड़ा होने वाला है ये Parliament, फिर कैसे काम होगा और कैसे, फिर तो छोटी कैबिनेट से ही काम हो जाएगा। Now the majority support enjoyed by the executive in the parliament reduces the possibility of effective criticism. अगर Parliament के पास, अगर Parliament में एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटिव की बढ़िया मेजोरिटी है और तगड़ी मेजोरिटी है, करते रहो क्रिटिसाइज आप, क्या हो जा रहा है उससे, कुछ होना तो है नहीं, उनके पास तो मेजोरिटी है।
The financial committees like public accounts committee examines the public expenditure. अब ये जो कमिटी है, इस कमिटी ने एक्सपेंडिचर को एग्जामिन तो किया, पर कब किया? जब एक्सपेंडिचर हो चुका है, after it has been incurred by the executive, that is they do the postmortem work. Postmortem काम करते हैं ये। अब वो तो चला गया ना, अब उसके पीछे आप कुछ भी करते रहो, क्या फर्क पड़ रहा है, पैसा तो गया। Now increase recourse to guillotine reduce the scope of financial control. क्या करें जब बजट इतना लंबा चौड़ा है, 45 लाख करोड़ का बजट हम डिस्कस कर रहे हैं, वहां पे क्या हो रहा है? अब कितने मुद्दे आप डिस्कस कर लोगे दो महीने में? कर लो, चलो अच्छा करके देखो कितना समय लगता है, देखें ये 550 लोग हैं और दो हाउसेज हैं, तब ऐसे में क्या होगा, ज्यादा हो ही नहीं पाएगा डिस्कशन। अब आखिरी में डिस्कस नहीं होगा, स्पीकर साहब कहेंगे गिलोटिन मोशन, तो गिलोटिन मोशन में सारा का सारा जितना जितना पुराना डिस्कस हो गया हो गया, बाकी सब एक साथ उसको पुट टू वोट करो, डन, ओके फाइन। अब the growth of delegated legislation has reduced the role of parliament in making detailed laws and has increased the powers of the bureaucracy. क्या हुआ, parliament ने कई ऐसे काम कर दिए हैं कि जब अपना डेलीगेटेड लेजिस्लेशन दिया है, एग्जीक्यूटिव के हाथ में चाबी दे दी है कि अब तुम संभालो, हमने कानून बना के पकड़ा दिया है, अब तुम्हारी जिम्मेदारी है इसको बचा लेना, संभाल लेना। तो कानून बनाने की जो प्रक्रिया थी वो parliament ने दे दी एग्जीक्यूटिव को। अब parliament ने तो खाली हल्का फुल्का खाका ढांचा बना के दे दिया। अब इसके बाद एग्जीक्यूटिव की आ, फिर अब फिर पावर है, एग्जीक्यूटिव का के पास कंट्रोल है कि वो कैसे उसका डिटेल्ड लॉ बनाते हैं, कानून बनाते हैं। तो एग्जीक्यूटिव यानी ब्यूरोक्रेसी की पावर बढ़ गई और parliament की पावर डिमिनिश हो गई। फ्रीक्वेंट प्रोमलगेशन ऑफ ऑर्डिनेंसेस, जब हाउस सेशन में नहीं होता है, आ, धड़ाधड़ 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 अध्यादेश आते हैं, parliament क्यों ही बैठा है फिर, क्यों ही मिलता है parliament, छोड़ दो, जब सब कुछ ऑर्डिनेंस के हाथ में छोड़ दो। By the president dilutes the president's power of legislation, ठीक बात है। Parliament's control is sporadic, general and mostly political in nature. बस छोटा मोटा टुच्चा पिच्चा रोल रह गया है parliament का, ऐसा दिखता ऐसा दिखता है कि राजनीतिक रह गया है, पॉलिटिकल रह गया है, और बाकी इनसे ज्यादा बातें हो नहीं पा रही हैं। ठीक है। Now lack of strong and steady opposition in parliament और setback in the parliamentary etiquettes, जो पार्लियामेंट्री बिहेवियर होता है, तो इसकी वजह से भी क्या हो रहा है कि हमारे इनइफेक्टिवनेस ऑफ लेजिस्लेटिव कंट्रोल दिख रहा है ओवर एडमिनिस्ट्रेशन इन इंडिया है, दिख रहा है। ऑपोजिशन अगर स्ट्रांग हो, ऑपोजिशन अगर बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज करे सरकार को मौके बेमौके, दैट मींस कि ऑपोजिशन अलर्ट है और सरकार को भी अलर्ट रखे हुए है। अब जब पार्लियामेंट्री एथिक्स ही हम देखते हैं कि सब लोग बेच खाए हैं, पार्लियामेंट्री एथिक्स, पार्लियामेंट्री बिहेवियर, अल्लो हो गया फिर तो क्या ही आप, क्या ही आप कंट्रोल रखोगे इसके ऊपर, एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर, नहीं हो पाएगा। फिर अब राज्यसभा की पोजीशन देखो, राज्यसभा की पोजीशन लोकसभा के कंपैरिजन में देखी जाएगी। नाउ कैसे देखेंगे कहां वो बराबर है? ये इक्वल टू का साइन है, ये इक्वल टू का साइन नहीं है, ठीक है, इक्वल टू का साइन पे क्रॉस लगाया हुआ है, और ये है ग्रेटर देन कि कहां पे राज्यसभा बड़ी है लोकसभा से। अभी देखते हैं कहां कहां बराबरी है राज्यसभा लोकसभा की, कैसे कैसे। Introduction and passage of ordinary bills, CAB, financial bills, साथ में क्या involving expenditure from the CFI. ऐसे जब बिल्स आते हैं तब इसमें ये दोनों बराबर रहते हैं, Rajya Sabha Lok Sabha. Election and impeachment of the president and also vice president, पर वाइस प्रेसिडेंट के केस में इंपीचमेंट नहीं बोलेंगे, रिमूवल बोलेंगे। Making recommendations to the president for the removal of CJI, जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, यहां पे हाई कोर्ट के जजेस, सीईसी, सीएजी, इन सबका जब रिमूवल करवाना होगा, हटाओ उनको, ठीक है, तो राष्ट्रपति जी को रिकमेंडेशन राज्यसभा लोकसभा दोनों मिलकर दे देते हैं। Approval of ordinances and proclamation of all the three types of emergency by the president, यहां पे दोनों का पक्ष है, दोनों बराबर है। Selection of ministers including the prime minister, Rajya Sabha Lok Sabha दोनों बराबर है, ठीक है। Consideration of the reports of the constitutional bodies like finance commission, UPSC, इसके अलावा सीएजी और ऐसी बॉडीज की जो रिपोर्ट्स आती है दोनों हाउस में टेबल होती है, दोनों हाउस में इसकी स्टडी होती है। अब enlargement of the jurisdiction of the Supreme Court and UPSC commission, कि कैसे जब इनका जुरिस्डिक्शन, इनका साइज, इनका बढ़ाना होगा, कुछ भी करना होगा, तो वो जिम्मेदारी दोनों राज्यसभा लोकसभा दोनों के ऊपर आएगी। अब देखो कहां पे जब लोकसभा बड़ी है, ठीक है, अभी यहां पे अनइक्वल टू का साइन है, यहां पे यानी कि लोकसभा बड़ी हो रही है राज्यसभा से। कैसे कैसे मौके पे, जब मनी बिल की बात होगी, money bill can be introduced only in the Lok Sabha and not in the Rajya Sabha, ठीक है। अ फाइनेंशियल बिल जो कि not containing solely the matters of article 110, that is money bill, so also can be introduced only in the Lok Sabha. साफ बात है, ठीक बात हुई। With regard to its passage both houses have equal powers. जब पास कराना होगा दोनों हाउस में बराबर वो चाहिए, आ, अपनी मेजोरिटी चाहिए, लेकिन इंट्रोड्यूस कहां होगा, ओनली इन द लोकसभा, ठीक है। Now final power to decide कि क्या है ये बिल, मनी बिल है, कुछ और बिल है, it's the speaker of the Lok Sabha, इनके पास है। राज्यसभा कैन नॉट अमेंड और रिजेक्ट अ मनी बिल, नहीं हो सकता है। Should return the bill to Lok Sabha within 14 days, बस ये कर सकती है ये, विद और without recommendations, not binding on Lok Sabha, माने तो माने, ना माने तो ना माने, ठीक है। अब यहां पे a resolution for discontinuing for discontinuing the national emergency can be passed only by the Lok Sabha, कि कब इमरजेंसी हटानी है ये बात तय करेगी लोकसभा, और इसके लिए रेजोल्यूशन जो आना है वो पहले आएगा लोकसभा में। नाउ हम देखेंगे कि स्पीकर जो होते हैं लोकसभा के, ये प्रिसाइड करते हैं over the joint sitting of the both houses, पढ़ चुके हम, क्योंकि लोकसभा के स्पीकर जो हैं ज्यादा पावर एंजॉय कर रहे हैं, ये संविधान नहीं कहा इनसे। Rajya Sabha can only discuss the budget but can not vote on the demands for grants. वो डिस्कस करवा लो आप वहां पे, ठीक है करवा लो, वोट नहीं दोगे आप, वोट देगी खाली लोकसभा, उनके पास स्पेशल पावर है भाई, क्या करें, है तो है।
Rajya Sabha can not remove the council of ministers, no sorry, by passing an NCM. NCM only in Lok Sabha only, कहीं और नहीं हो सकता। Council of ministers is collectively responsible only to the Lok Sabha. ठीक बात, अंडरस्टूड, इजी। अब ये देखते हैं कि कहां पे राज्यसभा बड़ी है लोकसभा से। ठीक है, अभी देख लिया हमने बराबर थी, अभी देख लिया छोटी थी, अब देखेंगे बड़ी कहां पर है। सो, बड़ी होने के लिए आर्टिकल 249 देखो, जहां पे ये Parliament को ऑथराइज करती है to make a law on a subject enumerated in the state list. ठीक बात। Article 312 authorize the parliament to create a new all India service, Indian artificial intelligence services, ऐसी कोई सर्विस बनानी है तो ये बनाएगी खाली राज्यसभा, इनिशिएट ले सकती है इसका, बाद में Parliament इसको कानून बनाएगा, इसके लिए पूरा सारा खाका बनेगा, रेडी होगा। Article 67, that is the resolution for the removal of vice president can be initiated only in the Rajya Sabha and not in the Lok Sabha, क्योंकि राज्यसभा के ही भाई वो आ, इनके मॉनिटर हैं, क्लास इंचार्ज हैं। ठीक है, इमरजेंसी, इमरजेंसी में अगर प्रोक्लेमेशन हो गया राष्ट्रपति के द्वारा फॉर इंपोजिंग एन इमरजेंसी, ठीक है, ओके हो गया, नेशनल हो चाहे स्टेट हो चाहे फाइनेंशियल हो, at a time when Lok Sabha has been dissolved, जब लोकसभा भंग हो रखी हो तब उस समय क्या होगा, then the proclamation can remain effective even if it is approved by the Rajya Sabha alone. पर लोकसभा जब आए तब उसको पास कर दे, कितने कितने हफ्ते के अंदर बताना जरा। अब जब ये हमने तीन तरीके से देख लिया कि राज्यसभा छोटी बड़ी है लोकसभा से, तो हमें समझ में आ रहा है कि हुआ क्या यहाँ पे। इस एनालिसिस से समझ में आया कि हमारी राज्यसभा जो है इन हमारे संविधान में, वो हाउस ऑफ लॉर्ड्स की तरह ब्रिटेन का जो होता है उतनी वीक भी नहीं है और इतनी स्ट्रांग भी नहीं है जितनी यूएस की सेनेट होती है। अच्छा, तो मतलब हमारी क्या है, हमारी दोनों का कॉम्बो है, except in the financial matters and control over council of ministers, सब जगह R S is equal to L S. ठीक है, right side equal to left side, नहीं ये मतलब नहीं है इसका, Rajya Sabha is equal to Lok Sabha, बस। ठीक बात है। फाइनेंशियल मैटर को छोड़ दो और ऐसे मैटर को छोड़ दो जहां पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के ऊपर दबाव बनाया जा रहा हो, तब उन उसके अलावा बाकी सारे मैटर्स में Rajya Sabha is equal to Lok Sabha. अब तो फिर अगर इतना आप आपने सब पावर छिनवा ली तो इसका फायदा क्या बचा, इनका यूटिलिटी ऑफ, ऑफ राज्यसभा है क्या, ये हाउस ऑफ एल्डर्स है, अपर हाउस है, क्या कर क्या रहे हैं लोग? तो ये क्या करते हैं, it checks hasty, defective, careless and ill considered legislation. ऐसे कुछ, ऐसे कुछ कानून जो बन जाते हैं लोकसभा से, जो बहुत ज्यादा जल्दीबाजी में आ गए, जो बहुत ज्यादा डिफेक्टिव हैं, गलतियां हैं उसमें, त्रुटियां हैं उसमें, केयरलेस तरीके से बनाए गए हैं, इल इन्फॉर्म्ड है, इल कंसिडर्ड है, सोचा ही नहीं था, जो लोकसभा ने बना डाले by making provision of revision and thought.
राज्यसभा बोलेगी इसको रिवाइज कर लो थोड़ा सा, इसको रिकंसिडर कर लो थोड़ा सा, दोबारा सोचो इस पर, ठीक है। It facilitates giving representation to eminent professionals and experts who can not face elections, क्योंकि डायरेक्ट इलेक्शन में ये, ये लोग जा नहीं सकते। अब तेंदुलकर जी कहां से जीते हैं? चलो ठीक है, वो तो बहुत बड़े सितारे हैं, सब कुछ है, पर ऐसे कई और भी लोग हैं जो जीत नहीं, जो जीत नहीं सकते, इतने पॉपुलर नहीं है कि वो लोकसभा के एमपी बन सकें, पर क्योंकि उनको सीट देनी चाहिए, वो एमिनेंट पर्सन्स हैं, सब कुछ हैं, तो राष्ट्रपति जी ऐसे बारह लोगों को नॉमिनेट कर देते हैं और इन लोगों को वहां पे बिठवा सकते हैं अपने, अ, कानून बनाने की प्रक्रिया के, अ, प्रक्रिया के बीच में। So it maintains the federal equilibrium by protecting the interest of the states and UTs of the states against the undue interference of the centre. कि राज्यसभा प्रोटेक्ट करती है ऐसे स्टेट्स का इंटरेस्ट, ऐसे अनड्यू इंटरफेरेंस जो सेंटर जो दिखा सकता है। अब चलो पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस के ऊपर। प्रिविलेज, प्रिविलेज माने जो लोग एंजॉय करते हैं, ऐसी प्रिविलेज, ऐसी ज्यादा अच्छी पावर्स। तो क्या मतलब है इसका? Parliamentary privilege are the rights and immunities enjoyed by the members of parliament in India to enable them to discharge their duties and functions without interference or intimidation. ऐसे उनको जो अधिकार मिले हैं, ऐसे उनको जो इम्यूनिटीज मिली हुई हैं, जिससे कि वो अपने सारे, अ, ड्यूटी वगैरह निभा सकें, कर्तव्य निभा सकें, बिना डरे, बिना किसी, अ, और किसी इंटरफेरेंस के, आउटसाइड किसी भी चीज के। अब संविधान ने क्या बोला है कि ये पार्लियामेंट्री प्रिविलेज जो है ना, ये उन पर्सन्स को भी एक्सटेंड होगी जो Parliament का हिस्सा नहीं है, पर लेकिन वो Parliament की प्रोसीडिंग का, अ, पार्ट बन रहे हैं, जैसे कि अटॉर्नी जनरल। ठीक बात, अटॉर्नी जनरल हमारे Parliament के किसी हाउस के हिस्से तो है नहीं, तो क्या होगा कि इनको भी लेकिन वो इम्यूनिटी मिली होगी, क्योंकि ये Parliament की प्रोसीडिंग का हिस्सा बनते हैं, बैठते हैं वहां जाके, और इनको पूरा अधिकार है Parliament के किसी भी सेशन में जाने का, किसी भी सिटिंग में बैठने का, कमेटी में जाने का। लो, अब जो राष्ट्रपति जी हैं, राष्ट्रपति जी के पास ये सारी इम्यूनिटी एक्सटेंड नहीं होती हैं जो पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस हैं। वैसे राष्ट्रपति जी के पास इतनी सारी इम्यूनिटी है अलग से, वो अलग बात है, पर पार्लियामेंट्री प्रिविलेज नहीं है। भले ही वो Parliament का एक अभिन्न अंग होते हैं, इंटीग्रल पार्ट है Parliament का, पर ये वाली ये वाली प्रिविलेज राष्ट्रपति जी को नहीं मिल सकती है। सो, क्या क्या है? तो हमने प्रिविलेज को, अ, ऐसे क्लासिफाई किया है, कलेक्टिव प्रिविलेज और इंडिविजुअल प्रिविलेज। कैसे कैसे? कलेक्टिव कैसी होगी कि पूरे हाउस की एक साथ होती है, इंडिविजुअल माने एक मेंबर की इकलौती की इंडिविजुअल कैसी होगी। तो प्रिविलेज पहले देखते हैं कलेक्टिव कैसी है। The right to publish reports, debates and proceedings, कि एक हाउस की, दोनों हाउसेस की है ही अपने अपनी। सो, अपने हाउस की अपनी सारी रिपोर्ट पब्लिश करना, अपनी सारी डिबेट्स का रिकॉर्ड बना के बाहर पब्लिश जनता के सामने रखना, अपनी सारी प्रोसीडिंग्स को जनता के सामने रखना। Right to exclude strangers from its proceedings, जो बाहरी व्यक्ति है, जो अपने उनके मेंबर नहीं है हाउस का, उसको हटा दो वहां से, क्यों तुम क्यों बैठे हो यहां, जाओ यहां से, ऐसी वाली बात। Right to make rules to regulate its own procedures, कि वो अपना रूल खुद बनाते हैं, हम कैसे चलेंगे।
Right to punish members as well as outsiders for the breach of its privilege, कि जब इनके किसी प्रिविलेज का हनन होगा, इनके प्रिविलेज का जब कभी मखौल उड़ाया जाएगा, तब ये सजा भी देंगे उन मेंबर्स को भी और बाहरी व्यक्तियों को भी। कोर्ट्स को प्रोहिबिट किया हुआ है from inquiring into the proceedings of the house, नहीं कर सकते। Now no person can be arrested without the permission of the presiding officer. ये इंपॉर्टेंट है। ये क्या कहता है कि भले ही कोई शख्स, सुनना ध्यान से, भले ही कोई शख्स, चाहे वो हाउस का मेंबर हो चाहे ना हो, अगर वो हाउस के प्रेमिसेस में है, ठीक है, हाउस के प्रेमिसेस में मतलब parliament की बिल्डिंग में बैठा हुआ है, तो उसके खिलाफ ना तो उसे आप अरेस्ट करोगे, ना उसको कोई लीगल वारंट आप दोगे, सिविल क्रिमिनल कुछ भी होगा, without the permission of the presiding officer. भले ही parliament की सुरक्षा में खड़ा हुआ कोई पुलिस का गार्ड हो, ठीक है, या सीआरपीएफ का जवान हो, सीआईएसएफ का जवान हो, तो वो भी लेकिन parliament की अगर अगर, अगर प्रेमिसेस के अंदर है, कैंपस के अंदर है, दैट मींस कि वो देश के मंदिर में है, लोकतंत्र के। अब वहाँ पे अगर उसके खिलाफ कोई नोटिस भेजना होगा, दैट मींस हाउस के प्रिसाइडिंग ऑफिसर को पहले वो सूचना देनी पड़ेगी। वो अगर परमिशन दे दें तो ठीक है, नहीं तो नहीं। Now right to receive immediate information of the arrest, detention, conviction, imprisonment and release of a member. के अगर हाउस, हाउस का कोई मेंबर है, उनके खिलाफ कुछ ऐसा कोई बढ़िया काम हुआ है कि वो डिटेन हो गए हैं, कहीं कन्विक्ट हो गए हैं, कहीं जेल में हैं, कहीं रिलीज हुए हैं, कहीं किसी जेल से, तो तुरंत हाउस को सूचित हो, हाउस को सूचना मिले, ये चीज। Can institute inquiries and order the attendance of witnesses and send for relevant papers and records. भिजवा सकती है ये हाउस है भाई, ये कुछ भी इंक्वायरी मंगवा सकती है कहीं से भी, कोई पेपर लाओ हमको दिखाओ क्या हुआ है वहाँ पे। पार, ये हाउस है तो है तो है। अब इंडिविजुअल पे चलो, एक अकेले व्यक्ति के ऊपर, एक अकेला जो एमपी है, क्या क्या प्रिविलेज है? Members can not be arrested during, भाई देखो सुनो, during the session of the parliament, 40 days before the session and 40 days after the end of the session. Session 40 days पहले, 40 डेज बाद में नहीं हो सकते अरेस्ट, ठीक है। Members have freedom of speech in the parliament and no member is liable to any proceedings in any court. वो कोर्ट की फ्लो, सॉरी, वो सदन की फ्लोर पर खड़े होकर कुछ भी कह दें, किसी, कोई कभी उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकती किसी कोर्ट में। हाउस में ही हो जाए वो अलग बात है, वो दूसरी चीज है, पर किसी कोर्ट के अंदर कभी भी कोई उनके इस बात पे सुनवाई नहीं चलेगी कि इन्होंने देखो parliament में जाके क्या बोला था, नहीं हो पाएगा। Now they are exempted from jury service when the parliament is in session. मतलब इनको कोर्ट कचहरी के चक्कर नहीं लगाने हैं जब, जब सेशन, जब, अ, सदन सत्र में हो, ठीक बात।
अब breach of privilege and contempt of house, ये ऐसे दो नाम हैं जो ऐसा लग रहा है कि इंटरचेंजेबल है, ठीक है, पर दोनों अलग अलग है। कैसे? एम एन कौल साहब ने बोला है व्हेन एनी इंडिविजुअल और अथॉरिटी, चाहे अकेला कोई शख्स हो चाहे कोई अथॉरिटी हो, disregards or attacks any of the privileges, rights and immunities of the house, either of the member individually or of the house in its collective capacity, the offense is termed as the breach of privilege and is punishable by the house. ठीक है, ये होता है कि किसी शख्स ने या किसी अथॉरिटी ने इनके किसी प्रिविलेज पे अटैक किया है, डिसरिगार्ड किया है, इनके ऑर्डर को नहीं माना है, जो भी है, तो इनके राइट्स, इम्यूनिटीज, किसी मेंबर के किसी का हनन हो गया, कुछ हो गया, that means the offence is breach of privilege. अब कंटेम्प्ट ऑफ हाउस क्या होगा? एनी एक्ट और ओमिशन, यानी एक्शन और इनएक्शन दोनों चीजें, which obstructs a house of parliament, its members और इट्स ऑफिसर्स, सबके सब सारे इंक्लूड हो रहे हैं इसमें, in the performance of their functions or which has a tendency directly or indirectly to produce results against the dignity, authority and honor of the house is treated as a contempt of house. Similar चीजें लग रही हैं, दोनों चीजें सिमिलर हैं। ऐसा कोई कृत्य करना या ना करना, दोनों की वजह, दोनों की वजह से अगर हाउस की प्रोसीडिंग में या हाउस के Parliament में किसी उनके ड्यूटी डिस्चार्ज करने में, हाउस की डिग्निटी में, उसके अथॉरिटी में, उसके ऑनर पर कोई आंच आई, तो वो कंटेम्प्ट ऑफ हाउस माना जाएगा। अब नॉर्मली जो होता है, breach of privilege may amount to contempt of house, ठीक बात है, ये आपने नहीं किया तो ये तो लग ही गया आपके ऊपर। अब likewise contempt of the house may also include a breach of privilege also, ये किया तो ये तो डेफिनेटली है ही है। तो contempt of house however has wider implication, ये बड़ी बात है यार, ये कभी भी लग सकता है, किसी के ऊपर भी लग सकता है, कुछ भी हो सकता है। अब there may be a contempt of house without specifically committing a breach of privilege. For example, जैसे क्या हुआ था, disobedience, disobedience to a legitimate order of the house is not a breach of privilege, but it is a contempt of house. But ठीक है, ठीक है, अगर हाउस ने कोई ऑर्डर दिया है कि हाँ साहब ये हमारा ऑर्डर है, इसको मनवा देना, अगर ऑर्डर नहीं माना गया तो वो कंटेम्प्ट ऑफ हाउस है, वो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज नहीं हुआ। ठीक बात, ओके फाइन, अच्छा लग रहा है। अब ऐसे संवैधानिक प्रोविजन क्या क्या हैं जो Parliament को ऐसी पावर दे रहे हैं, धमाकेदार पावर दे रहे हैं, तो क्या क्या है वो? आर्टिकल 105, 122 ये प्रिविलेज ऑफ Parliament बताते हैं, 194 एंड 212 ये बताते हैं प्रिविलेज ऑफ स्टेट गवर्नमेंट्स। कैसे कैसे बता रहे हैं ये? ये ऐसे बता रहा है, 105 कहता है there shall be a freedom of speech in parliament. ठीक बात हो गई, Parliament में कुछ भी बोल दो जाके, कहीं भी बोल दो जाके, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। No member of parliament shall be liable to any proceedings in any court in respect of anything said or any vote given by him in parliament or any committee thereof. बोल के आ जाओ कुछ भी, डोंट वरी। अब 122 कह रहा है कि validity of any proceedings in parliament shall not be called into question in any court on the ground of any alleged irregularity of the procedure.
कि हाउस की कोई अगर कोई भी प्रोसीडिंग है वो इसलिए किसी कोर्ट में नहीं जाएगी कि वहां पे लग रहा है कि प्रोसीजर में इरेगुलरिटी थी, नहीं, इससे कुछ नहीं होने वाला। सेम चीज ये स्टेट्स के लिए है, सेम की सेम बात होने, सेम की सेम बात होने वाली है ये, तो इसको रिपीट करने का कोई पॉइंट नहीं है, बस आर्टिकल नंबर याद रहना चाहिए। Now comes के जब शुरू में क्या हुआ था, 105 आर्टिकल ने कहा था कि हम खाली दो तरह की बात बोल सकते हैं। कैसी? Freedom of speech in parliament and right of publication of its produce of its proceedings. के parliament की जो प्रोसीडिंग्स हैं वो कैसे कैसे आप उसको पब्लिश कर रहे हो। अब ये जब शुरू में ना संविधान ने क्या रखा था कि देखो ऐसा है, जब ये संविधान लागू हुआ है that is 26 जनवरी 1950 को, तो इस दिन with regard to other privileges it provided, हम कहते हैं कि जितने भी ये जो प्रिविलेज हैं, जितनी भी ये जो इम्यूनिटी ये सब लोग जी रहे हैं, ये लोग जो एंजॉय कर रहे हैं, ये सारी की सारी सेम है, वैसी की वैसी जो ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन्स में लोगों को मिली हुई है वहां पे। अभी नहीं पता हमें वहां पे, अभी नहीं पता हमें वहां पे क्या क्या है, पर हम मान के चल रहे हैं कि जिस दिन ये संविधान आया है और जब तक parliament इसके ऊपर कोई पूरी तरीके से अपना एक एक्ट वैक्ट ना ले आए तब तक ऐसा होगा। 26 जनवरी 1950 से लेके आने वाले समय में ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन्स में जो उन एमपीज को या वहां की कमिटीज को या वहां के मेंबर्स को जो वहां प्रिविलेज मिली हुई है, सेम प्रिविलेज इंडियंस, इंडियंस, हमारे पार्लियामेंटेरियंस को वो मिलेगी। फिर फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट आया 1978 का, इसने बोला कि अब हम बता रहे हैं, कोडिफाई कर रहे हैं, provided for the other privilege of each house of parliament. कैसे? इन्होंने बोला amendment has made only verbal changes by dropping a direct reference to the British history, British House of Commons, without making any change in the implication of the provision. बोल दिया इन्होंने। इन्होंने कहा हमें वो ब्रिटेन वाली बात अच्छी नहीं लग रही है, उसको हटा दो, हम इंडियंस ही ठीक है। Now it should be noted here कि parliament ने अभी तक कोई ऐसी स्पेशल लॉ एग्जॉस्टिवली बनाया नहीं है जिसने सारी प्रिविलेज को कोडिफाई कर दिया हो। तो अभी जो प्रिविलेज आ रही है ये आ कहां कहां से रही है? कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस, वेरियस लॉज जो parliament ने अभी तक बनाए हैं, rules of both the houses, और ये आ रहे हैं पार्लियामेंट्री कन्वेंशंस, ये आ रहे हैं जुडिशियल इंटरप्रिटेशन से ऑल्सो, कि यहां से भी आए हैं। फिर सॉवरेंटी ऑफ parliament, अब parliament की स्वाधीनता, parliament की सुप्रीमेसी, इसके ऊपर एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि क्या parliament सुप्रीम है, सॉवरेन है? नाउ ये जो सॉवरेंटी का जो क्वेश्चन है parliament का, ये ब्रिटेन के parliament से ही आता है। वहीं कैसे आता है? ये जो आप देख रहे हो ये सारे के सारे लॉर्ड्स जो बैठे हैं यहाँ पे, पुराने जमाने के लोग हैं ये, ये बहुत पुरानी फोटो है हाउस ऑफ कॉमन्स की। तो सॉवरेंटी का मतलब होता है वैसे तो supreme power within a state. अब ये कहां लाई करती है? ब्रिटेन में ये पावर लाई करती है विद the parliament, हमारे यहां वो चीज नहीं है। Now that supreme power in the Great Britain lies with the parliament, ठीक है, and no legal restrictions on its authority and jurisdiction. कुछ नहीं है इनके ऊपर, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कुछ नहीं है, कोई डर ही नहीं है इनको। एवी डाइसी साहब ने बोला था कि this principle has three implications. कैसे?
Parliament can make, amend, substitute और रिपील एनी लॉ। कुछ नहीं फर्क पड़ रहा इनको, ये लोग कुछ भी कर सकते हैं। नाउ जैसे हमारे डेलोम साहब थे, इन्होंने बोला कि British parliament can do anything, can do everything except make a man a woman and a woman a man. बस ये ये काम नहीं कर सकते, बाकी दुनिया जहान का सब काम कर सकते हैं। दूसरा, parliament can make constitutional laws by the same procedure as ordinary laws. ये ये करते हैं। हमारे यहां इसके लिए पूरा अलग प्रोसीजर है, बिल्कुल पूरा डेफिनेट अलग प्रोसीजर। नाउ द पार्लियामेंट्री जो लॉज हैं, they can not be declared invalid by the judiciary as being unconstitutional. That is, वहां पे जुडिशियल रिव्यू का कोई मतलब नहीं रहा। वहां पे ब्रिटेन के लोगों ने अपना सर्वत्र अपना जितना विश्वास है पूरा का पूरा इस एक बॉडी को दे रखा है, जिसका नाम है Parliament, ब्रिटेन की Parliament. ये Parliament यहां की सुप्रीम है, सॉवरेन है, बड़ी है। ये किंग से ही साइन कराती है, किंग से इन्होंने पावर छीन के अपना काम किया है। हमारे Indian कंटेक्स्ट में <clears throat> ऐसा है कि ये जो Parliament है ना, ये सुप्रीम सॉवरेन तो नहीं हो सकती यार। क्यों? क्योंकि इसके पीछे कुछ रीजंस हैं। कैसे कैसे रीजंस है देखते हैं। अब पहला रीजन ये है कि सबसे पहले तो हमारा संविधान रिटन है। लो, जब संविधान रिटन है इसका मतलब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो fundamental law of the land है। अब ब्रिटेन में ये चीज है ही नहीं, नॉट सेम इन ब्रिटेन। क्या है, जब हमारे संविधान आ गया, it means it defined the authority and jurisdiction of all the three organs of the of the government, of the union government and the nature of interrelationship between them. सब बता दिया इसने। संविधान आते ही उसने कह दिया देखो साहब ए बी सी, अब ये तीनों के तीनों इतना काम करेंगे, ये इतना काम करेंगे, ये इतना काम करेंगे, इसके ऊपर जिम्मेदारी इसको देखने की है, इसकी जिम्मेदारी इसको देखने की है, ये जिम्मेदारी इसकी देखने की, सब कुछ है। ठीक है। Parliament has to operate within the limits prescribed by the constitution. ठीक बात कि जो पार्ल-, जो संविधान ने जो लिमिट बना दी है कि इनको ब्रीच मत कर देना, वो नहीं कर सकती Parliament, नहीं कर पाएगी। कैसे करे? अब फेडरल सिस्टम है हमारे यहां, मतलब हमारे यहां डिवीजन ऑफ पावर्स है बिटवीन सेंटर एंड स्टेट, बड़ा भाई छोटा भाई। अब यहां पे क्या होगा, both have to operate within their sphere of, within the spheres allotted to them. जितना जितना जिसका दायरा है वो उसी उसमें अपना खेल कूद खेल कूद करेंगे। ठीक है। तो लॉ मेकिंग अथॉरिटी जो है Parliament की, वो कंफाइंड हो गई है। It does not extend to the subjects enumerated in the state list. यहां पे क्या होता है, केवल चार पांच पॉइंट्स पे, एक्सेप्ट इन फाइव एबनॉर्मल सर्कम, भाई जो सर्कमस्टांस हैं वो भी कुछ समय के लिए ही हैं, तब ये, तब ये अपना कर सकते हैं। Parliament, जब भाई ब्रिटेन में ये चीज, ब्रिटेन में कोई मतलब ही नहीं है स्टेट्स का, का, काउंटीज का, कंट्रीज का। जो ब्रिटेन के स्टेट्स होते हैं ना, जैसे स्कॉटलैंड हो गया, वेल्स, जब वेल्स हो गया तो वहां पे ब्रिटेन में स्टेट्स को बोलते हैं कंट्रीज, तो ठीक है। अब वहां की कंट्रीज का कोई मतलब ही नहीं रहा यार, वहां parliament ने जब सोचा करने की, ठान ली, कर लेगी, वो कर लेंगे, ठीक है। अब हमारे यहाँ जुडिशियल रिव्यू भी है, ये पार्ल-, ये वहां पे ब्रिटेन में है ही नहीं। Adoption of an independent judiciary with the power of judicial review also restricts the supremacy of our parliament. कई बार parliament के कितने ऐसे कदम हैं जो जुडिशरी ने कहा है थम्बा मत करना, हम बैठे हैं इधर, हम देख लेंगे तुमको। तब उस समय क्या होता है, parliament की पावर पे लगाम लगा दी गई। यानी कि both the Supreme Court and High Courts can declare the laws unconstitutional, unconstitutional as void and ultra vires. नहीं हो सकते, नहीं चल सकते if they contravene any provision of the constitution. अगर संविधान के किसी प्रोविजन का उल्लंघन होता है, that means that law enacted by the parliament is done and dusted, zero, reduce to atoms, गया। फिर आएंगे हमारे फंडामेंटल राइट्स, यहां जुडिशियल रिव्यू पढ़ चुके हैं। फंडामेंटल राइट्स क्या कहता है, आर्टिकल 13 हमको पता है। यहां पे ये कहता है कि state shall not make any law that is violative of fundamental rights. It prohibits the state from making a law that either takes away totally or abrogates in part a fundamental right. साफ बात है, यानी कि parliament की अथॉरिटी जो है is restricted by the incorporation of fundamental rights. Britain में फंडामेंटल राइट्स माने क्या, कोई क्या मजाक हो रहा है, कुछ नहीं है वहां पे, वहां, वहां ब्रिटेन में नहीं है। पर इसका मतलब नहीं है कि ब्रिटेन में लोग फंडामेंटल राइट्स एंजॉय नहीं करते, नहीं, वहां और ज्यादा लोग, अ, राइट्स एंजॉय करते हैं क्योंकि वहां पर रूल ऑफ लॉ चल रहा है। ठीक है, रूल ऑफ लॉ की बात हो रही है, यही है वो। Though there is no charter guaranteeing the rights, there is maximum liberty in Britain due to the existence of rule of law. ठीक है, रूल ऑफ लॉ। फिर आगे चलो, जब इतनी सारी कहानी पढ़ने के बाद अब हम बोलेंगे कि साहब ऐसा है, हमारा Indian parliament जो है बना तो भले ही ब्रिटेन parliament के तर्ज पे है, वो it is built on the lines of the Britain parliament, but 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 it is similar in function as to the American legislature, that is Congress. क्योंकि ब्रिटेन का parliament तो सॉवरेन है, सुप्रीम है, वो बस इंसान को औरत नहीं कर सकता, औरत को आदमी को औरत नहीं कर सकता, आदमी को औरत को आदमी नहीं कर सकता है। ठीक है, तो जो यूएस का parliament है कांग्रेस, अब वहां पे जो तरीका है वैसा तरीका हमारे यहां वो सिमिलर है। कैसे? क्योंकि यूएस में क्या है, सॉवरेंटी ऑफ द कांग्रेस जो है वो लीगली रेस्ट्रिक्टेड है by the written character of the constitution. वहां भी रिटन, वहां पे संविधान रिटन है। दूसरा, वहां पे फेडरल सिस्टम है, वहां पे सिस्टम जुडिशियल रिव्यू है, और वहां पे हमारा बिल ऑफ राइट्स है, फंडामेंटल राइट्स। तो इस तरीके से वहां का भी जो, अ, कांग्रेस है, जो वहां का parliament है, वो भी रेस्ट्रिक्टेड है। इसको ये इस जगह को बोलते हैं कैपिटल हिल, कैपिटल ये है वहां की कैपिटल हिल। अब यहां पे बैठती है इनकी सेनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, ठीक है, इस कांग्रेस में। तो हमारा parliament इस तरीके से हम देख रहे हैं कि हाँ, ब्रिटेन का, ब्रिटेन का फंडामेंटल देख लिया और यूएस का वर्किंग समझ लिया, बना लिया अपना बढ़िया वाला है, ठीक है। सो यहां पे हमारा parliament का चैप्टर खत्म होता है। और मैं आपको एक चीज बताऊं, जब आप parliament की, जब आप अपना एग्जाम निकाल लोगे ना, तब आपको parliament के भारत दर्शन के दौरान parliament की स्टडी पे जाना पड़ेगा। और ये है वो किताब जो आपको वहां पे प्रोवाइड कराई जाती है। अब ये ट्वेंटी एटीन सेशन नहीं, ट्वेंटी नाइनटीन सेशन की थी ये। सो ये है study material on parliamentary practices and procedures. अब ये कराता है bureau of parliamentary studies and training, BPST. तो लोकसभा सचिवालय में जब आप जाते हैं वहां पे, और वहां जाके आपको ये सारी किताबें <clears throat> मुहैया होती हैं। आपको एमपीज की कई सारे लेक्चर्स भी अटेंड करने पड़ते हैं। आपको इसके अलावा ऐसा भी होता है कि बीपीएसटी में आपको ट्रेनिंग मिलती है जब आप, अ, लोकसभा में जाते हो, और, जब राज्यसभा में जाते हो तो वहां पे आप मीडिया गैलरी में या विजिटर गैलरी में ऊपर जाके बैठते हो। और लोकसभा के इस मंदिर के बारे में ऐसी ऐसी बातें हैं कि जब हम इसमें जाते हैं मीडिया गैलरी में या किसी में विजिटर गैलरी में, तब हम पैर भी ऐसे क्रॉस करके नहीं बैठ सकते हैं, जैसे वो पैर के ऊपर पैर रख के नहीं बैठते हैं। क्यों? क्योंकि वहां जो लोग नीचे फ्लोर पे बैठे हैं वो माननीय हैं, वो राइट ऑनरेबल हैं, वो लोगों के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, लोगों का आशीर्वाद उनके साथ है, लोगों का प्रतिनिधित्व करने आए हैं, वहां जाके वो बहस कर रहे हैं। सो, ये एक बहुत ही कूल चीज है, बहुत ही ज्यादा एक अविस्मरणीय पल होता है जब हम जाते हैं भारत दर्शन पे। सो आई होप ये चैप्टर आपको क्लियर करता है अभी सारी theory, and I really really wish कि आप लोग पहुंचो इस जगह पे एंड सी फॉर योरसेल्फ कैसे फंक्शन होता है। सो, इसके क्वेश्चंस पीवाईक्यूज हम नेक्स्ट क्लास में लेंगे, चैप्टर क्योंकि ऑलरेडी बहुत लंबा खिंच गया है और क्वेश्चन सॉल्व करने में और ज्यादा समय जाएगा। सो, ये PDF आप लीजिएगा, क्वेश्चन खुद सॉल्व करने का ट्राई कीजिएगा, देन नेक्स्ट क्लास में हम ये सारे क्वेश्चन टेकअप करेंगे। टिल देन आप इसको चैप्टर रिवाइज कीजिए, एंड इतना बड़ा चैप्टर हमने आज समराइज किया। You welcome.